हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का to this amazing platform of PhysicsWallah. मेरा नाम है सचिन जाखड़ और आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही आसान और मासूम सा चैप्टर, that is limits. ठीक है, कैलकुलस, डिफरेंशियल कैलकुलस का ये चैप्टर है, आसान है। jee mains की अगर मैं बात करूं और jee advanced की बात करूं तो limits के क्वेश्चन आपको वहां मिलेंगे और बहुत ही आसान आसान से सवाल पूछते हैं। इसमें डिफिकल्ट क्वेश्चन आप समझो कि बनता ही नहीं है कुछ, या फिर आप समझो कि अगर आपने कॉन्सेप्ट सीख लिया तो डिफिकल्ट फिर से कुछ है भी नहीं। ठीक है, तो आसानी से देखिएगा, आराम से सारी बातें हम डिस्कस करेंगे, हर वैरायटी के बारे में बात करेंगे और at the last you will feel कि अब आपको इसमें कॉन्फिडेंस आ गया है। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, पहले ही बता देता हूं, जितने भी क्वेश्चंस मैं यहाँ करवा रहा हूं वो एक तो अच्छे सवाल हैं, दूसरा jee mains के हैं, jee advanced के हैं, सारी चीजें कवर की जाएगी। ठीक है, 2021 के जो क्वेश्चंस हैं वो मैं जानबूझ के यहाँ नहीं लाया हूँ इस स्लाइड में। ठीक है, हाँ, 2020 तक, 2019, 18, 16 ऐसे पुराने सवाल हैं। 21 वाले इसलिए नहीं लाया हूं क्योंकि जैसे ही आज आपका ये lecture खत्म हो, आपको क्या करना है, सबसे पहला काम 2000 नेट पे सर्च मारना है, हाँ गूगल पे जाके limits questions of JEE Mains 2021 asked, previous year questions, या 2021 के जितने भी पेपर हुए हैं सारे शिफ्ट के निकाल लो, उसमें ढूंढ ढूंढ के Limit के सवालों को फटाफट सॉल्व कर दीजिए यहां से पढ़ने के बाद। ठीक है, तो ये आपका टास्क है, ये आपका होमवर्क है। समझ गए मेरी बात? जो जो जैसे जैसे होमवर्क कंप्लीट कर ले, कमेंट करते जाइएगा वीडियो के नीचे और मैं आपके कमेंट पढ़ने वाला हूं, घबराइए नहीं। ठीक है, चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज का lecture. <clears throat> हाँ, ऑब्वियसली पूरी limits की पढ़ाई करेंगे, फ्रॉम बेसिक से लेके एसिडिक लेवल तक, कुछ नहीं छोड़ा जाएगा, जैसा कि आप जानते हैं नेचर हमारा। <laughs> ठीक है, बेसिक्स ऑफ Limit से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले छोटी सी बात, जहां पर हम <clears throat> Limit की कहानी स्टार्ट करेंगे उससे पहले आपको यह पता होना चाहिए what is neighbourhood of a point. एक पॉइंट का Neighbourhood क्या होता है। जैसे कि आपसे पूछूं कि Neighbourhood आपका मतलब आपके पड़ोसी, आजू बाजू वाले लोग, समझ गए? तो ये तो हुआ जनरल टर्म वाला Neighbourhood. यहां पर हम एक पॉइंट के Neighbourhood की बात कर रहे हैं, तो ध्यान सुनिएगा। यस, हेलो हेलो, नजरें एकदम स्क्रीन पर। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कोई भी एक पॉइंट लिया, सामने देखना, x इक्वल्स टू ए, ठीक है। अब इसके ये वाला जो पार्ट है ना, इसके बिल्कुल राइट वाला पार्ट, ए को छोड़कर ये वाला जो पार्ट है, ये कहलाता है राइट Neighbourhood. क्या कहलाएगा? राइट Neighbourhood. समझ गए? पूरा लिख लीजिएगा, this is right Neighbourhood वाला पार्ट। और ये जो इस तरफ वाला पार्ट है, ये वाला कहलाएगा सर लेफ्ट Neighbourhood. क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? तो आंसर इज सर यस। ठीक है, अब इस पार्ट और इस पार्ट का क्या मतलब है सर? राइट Neighbourhood का मतलब अगर मैं आपको सिंपल भाषा में समझाऊं तो ए से थोड़े से बड़े नंबर। जैसे कि मान लो अगर मैं x बराबर टू की बात करता, x बराबर टू की बात करता, तो इस पार्ट में मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, दो से थोड़ा सा बड़ा नंबर। अब दो से थोड़ा सा बड़ा नंबर हर एक की वैरायटी के हिसाब से अलग अलग है। कोई बोलेगा सर मेरे हिसाब से तो two point zero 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 one, ये एक छोटा नंबर, मतलब दो से थोड़ा सा बड़ा नंबर है। फिर एक बोलेगा कि सर इसमें जीरो और बढ़ा दो, दुगने कर दो और लास्ट में जाके वन लगा देना, ठीक है। तो सबके हिसाब से अलग अलग नंबर आएगा। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? तो इसका कोई अंत नहीं है, ऐसे चलता ही जाएगा। इसलिए हम ऐसे ना रिप्रेजेंट करके हम इसको मैथमेटिकली ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। किसी भी नंबर के ऊपर प्लस साइन लगा हो मतलब हम उस नंबर से जस्ट बड़े की बात कर रहे हैं, समझ गए? आगे प्लस साइन वाली बात और आगे माइनस साइन वाली बात अलग होती है, ऊपर प्लस साइन वाली बात और ऊपर माइनस साइन वाली बात अलग है। इसका मतलब है दो से थोड़े से बड़े नंबर की बात कर रहे हो, इसका मतलब है दो से थोड़े से छोटे नंबर की बात कर रहे हो। जब मैं आगे चल के कभी भी टू प्लस या ए प्लस या थ्री प्लस या वन प्लस कुछ लिखूं, इसका मतलब समझ जाना कि आप थ्री से थोड़े से बड़े नंबर की बात कर रहे हो। और सर देखने में ये है, दिमाग में कैलकुलेशन कौन सी चलेगी? थ्री से थोड़ा सा बड़ा number three point zero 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 one ऐसा। फिर थ्री माइनस की बात करूं सर, थ्री से थोड़ा सा छोटा नंबर, दिमाग में क्या चलेगा? दिखने में तो ये, दिमाग में क्या चलना चाहिए सर? Two point nine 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 इस टाइप का। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? हाँ है ना? तो ये है Neighbourhood की कहानी। और मैं अगर आपको Limit की बात बताऊं तो Limit is basically आप क्या करते हैं किसी भी क्वेश्चन में या किसी भी सवाल में जब हम Limit निकालेंगे तो उस पॉइंट पर फंक्शन क्या कर रहा है, जैसे x बराबर a पर आपको Limit निकालनी है तो उस पॉइंट पे फंक्शन क्या कर रहा है हम उसकी चर्चा करेंगे ही नहीं, वो उसके राइट Neighbourhood और लेफ्ट Neighbourhood में क्या कर रहा है वो हम देखने हैं, समझ गए? मतलब आजू बाजू में वो कैसा बिहेव कर रहा है वो अपने को देखना है। उस पॉइंट पर वो डिफाइंड है, not defined है, वैल्यू आ रही है, नहीं आ रही है, कॉन्टिन्यूअस है, डिसकॉन्टिन्यूअस है, हमें कोई लेना देना नहीं है। हम तो राइट Neighbourhood और लेफ्ट Neighbourhood में बात करेंगे, समझ में आया? तो राइट Neighbourhood का मतलब क्या लिखोगे? That means, अच्छा एक और चीज, <clears throat> कभी कभी आप ऐसा बोलते हो कि x बराबर टू, इसका मतलब आपने x को एग्जैक्ट पुट किया टू। अब राइट Neighbourhood में मैं बोलूं कि a से थोड़ा सा बड़ा नंबर बताओ, तो सर a से थोड़ा सा बड़ा नंबर आपने बोला सबके हिसाब से अलग अलग आएगा, ऐसे बहुत सारे लिखेंगे। तो इस वजह से हम क्या करते हैं यहाँ पर राइट Neighbourhood में ऐसे लिखेंगे। राइट Neighbourhood का मतलब है x approaches to a plus, x approaches to a plus. या अभी अगर आप अप्रोचेस वाली बात नहीं लिखना चाहते तो कोई बात नहीं, x equals to a plus आप ऐसा लिख लीजिए, ठीक है, x equals to a plus. Approach वाली कहानी मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। और लेफ्ट Neighbourhood में क्या बोलोगे सर? X बराबर a minus. क्या मेरी बात समझ गए? आया ना? तो ये लेफ्ट और राइट Neighbourhood की बात हमारे सामने निकल के आई। Now sir अब Limit क्या होती है उसकी चर्चा करते हैं, ध्यान सुनिएगा please. <clears throat> What is this Limit? ठीक है, हाँ आ जाओ।
Limit को हम क्या बोलते हैं, मतलब what is limit, पहले तो डेफिनेशन सुन लो, फिर इसमें जो तुम्हें बेसिक बात है जो बताई जाएगी सीधी सीधी तुम्हारे दिमाग तक पहुंचनी चाहिए वो भी बताऊंगा। अगर आप एलएचएल की बात करो, मतलब लेफ्ट हैंड Limit की बात करो, ध्यान सुनना, एट एक्स बराबर ए, ठीक है, हाँ, तो आप क्या करो, जो भी फंक्शन है, जो भी फंक्शन है, ठीक है, जो भी फंक्शन है, हम्म, मैं आपको बताऊं, मान लो हमारे पास कोई फंक्शन है एफ एक्स, हम इसमें x बराबर a पर कौन सी Limit कैलकुलेट करना चाहते हैं, लेफ्ट हैंड Limit कैलकुलेट करना चाहते हैं। सर लेफ्ट हैंड Limit का यहां पर बेसिकली मतलब क्या होगा वो आप हमें समझाओ, वो बताता हूं। इसका मतलब है कि x बराबर a पर या a के लेफ्ट वाले हिस्से में फंक्शन का बिहेवियर कैसा है। समझ में आया कि x बराबर a पर अगर आप लेफ्ट हैंड Limit कैलकुलेट कर रहे हो तो फंक्शन जो है वो x बराबर a के लेफ्ट में कहां जा रहा है। इसको अगर डिटेल में आप सोचना चाहते हो तो ऐसे सोचो कि अगर मैं x axis पर लेफ्ट साइड से a की तरफ मूव करना स्टार्ट करूं, लेफ्ट हैंड Limit का मतलब बता रहा हूं, ध्यान सुनना मेरी बात। अगर मैं x बराबर a पर लेफ्ट साइड से x axis पर लेफ्ट साइड से a की तरफ मूव करना स्टार्ट करूं, ठीक है, इसको हम बोलते हैं x approaches to a minus. A minus मतलब a से छोटा और लेफ्ट साइड से, लेफ्ट साइड से कैसे पता चला सर, क्योंकि छोटा नंबर लेफ्ट साइड में लाई करता है, ठीक है, इसको हम ये बोलते हैं। तो जब आप x axis पर a को लेफ्ट साइड से अप्रोच करोगे उस वक्त फंक्शन किस वैल्यू को अप्रोच करेगा, फंक्शन का Graph किस पॉइंट की तरफ जा रहा है, जिस भी पॉइंट की तरफ जा रहा हो उस पॉइंट का y coordinate is our answer. समझ में आया? ये वाला जो y coordinate होगा दिस इज our answer. हाँ है ना, मान लेते हैं यहां पे लिखा हुआ है हमारे पास लेट से p, समझे कि नहीं समझे? तो लेफ्ट हैंड Limit में आपने क्या किया, दोबारा सोचो, Graph पर जब हम x बराबर a को अप्रोच करते हैं लेफ्ट साइड से, उस वक्त Graph जो होगा, फंक्शन का Graph, वो किस पॉइंट की तरफ जा रहा है। अब वो पॉइंट डार्क सर्कल भी हो सकता है, हॉलो सर्कल भी हो सकता है, उससे कोई लेना देना नहीं है। जिस भी पॉइंट की तरफ जा रहा है उसका y coordinate, उस पॉइंट का एग्जैक्ट y coordinate, exact, समझ में आया कि नहीं समझ में? एग्जैक्ट y coordinate. तो लेफ्ट हैंड Limit आप बोल सकते हो सर आएगी p। सिमिलरली अगर मैं आपको राइट हैंड Limit निकालने के लिए बोलूं x बराबर a पर, ठीक है, राइट हैंड Limit, सर इसमें क्या करना है, सेम सिचुएशन, सेम सिचुएशन, कैसी सिचुएशन बेटा, सेम। आप x बराबर a को प्लॉट करो अब आप क्या करो, राइट हैंड Limit निकालना चाहते हो, मतलब राइट साइड में कहानी जज करना चाहते हो, अब फंक्शन को राइट साइड से अप्रोच करो ना। राइट साइड से अप्रोच करने का मतलब है राइट में थोड़ा सा दूर खड़े होके अब एक ही तरफ चलना स्टार्ट करो। लेफ्ट साइड से अप्रोच करने का मतलब है लेफ्ट में थोड़ा सा दूर खड़े होके ए की तरफ चलना स्टार्ट करो। ये मत बोल दीजिएगा कि ये ए को अप्रोच करना है लेफ्ट साइड से, नहीं जी, आप तो दूर जा रहे हो, आपको यहाँ खड़े होके ए की तरफ मूव करना है। वैल्यू वाइज बात करूँ अगर मैं लेफ्ट साइड से अप्रोच करने का मतलब क्या है, वैल्यू वाइज बात करूँ, जैसे मान लो यहाँ पर टू है तो आपने पहले बोला सर 1.999, थोड़ा दूर, और नजदीक आ गए 1.99999, फिर और नजदीक आ गए सर और 9 बढ़ा दो। तो ये जो वैल्यूज हैं ये लेफ्ट साइड से टू को अप्रोच कर रही है। वैसे ही राइट साइड से सर टू को अप्रोच करने का मतलब क्या है, थोड़ा दूर 2.01 ले लिया, और नजदीक आओ सर ये कितना हो जाएगा 2.00001, और नजदीक आ जाओ 2.000000001। समझ पा रहे हो, आया ना? तो ये है राइट साइड से अप्रोच करना, ये है लेफ्ट साइड से अप्रोच करना। ये तो हुआ एक्स अप्रोच कर रहा है, एक्स की वैल्यू। सर Limit किसको बोलेंगे? Limit आप बोलोगे जब आप ऐसा कर रहे होगे, जब आप ऐसा कर रहे होगे तो फंक्शन भी एक पॉइंट को अप्रोच करेगा, फंक्शन भी एक पॉइंट को अप्रोच करेगा। फंक्शन बोल दो या फंक्शन का Graph बोल दो। जब आप एक्स एक्सिस पर एक ही तरफ राइट साइड से मूव कर रहे हो तो Graph फंक्शन का या फंक्शन की वैल्यू बोल दो, Graph बोल दो, इस पॉइंट की तरफ जा रहा है। इस पॉइंट का जो एग्जैक्ट वाई कोऑर्डिनेट है, कौन सा कोऑर्डिनेट? एग्जैक्ट वाई कोऑर्डिनेट है, that will be our limit. तो इस केस में आंसर क्या आ जाएगा सर? इस केस में आंसर आ जाएगा क्यू। समझे कि नहीं समझे? इस केस में आंसर क्या आ जाएगा? क्यू। <clears throat> मेरे ख्याल से ये सिंपल सी बात आपको समझ में आती है, हाँ या ना? मेरे ख्याल से ये सिंपल सी बात आपको क्या करती है, समझ में आती है, हाँ या ना? हाँ सर। नाउ ये हुई हमारी लेफ्ट हैंड Limit और राइट हैंड Limit, समझ पा रहे हो? अब सर आपने एक जगह यहाँ पे हॉलो, एक जगह डार्क बनाया, जानबूझ के बनाया, समझ में आ रहा है? ऐसे मत बोल देना फंक्शन अलग अलग है, हॉलो भी हो सकता है डार्क भी हो सकता है, ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। हॉलो भी हो सकता है और डार्क भी हो सकता है, मतलब एक्स बराबर ए पर फंक्शन डिफाइंड भी हो सकता है, नॉट डिफाइंड भी हो सकता है। हमें तो लेफ्ट साइड से और राइट साइड से अप्रोच करना है, तब हमें वैल्यू की तरफ देखना है, समझ में आया? हाँ या ना? <clears throat> और मैंने एक वर्ड यूज किया एग्जैक्ट, एग्जैक्ट, और ग्राफिकली समझेंगे तो और अच्छे समझ में आया, घबराइए नहीं। अब जरा देखना एक्स एक्सिस पर लेफ्ट साइड से अप्रोच करने के कितने तरीके हैं। आप एक काम करो, ए से छोटी वैल्यू रखो, है ना, लेफ्ट साइड में अगर एक्स बराबर ए से छोटी वैल्यू रखो तो आप लेफ्ट साइड से अप्रोच कर रहे हो। या आपने क्या किया, एक्स की जगह ए माइनस एच रख दिया, सुनना जरा ध्यान से, और ए में से अगर आप कुछ पॉजिटिव नंबर घटा रहे हो, ये जो वैल्यू है ये जीरो प्लस है, जीरो प्लस समझ गए, जीरो से थोड़ा सा बड़ा, मतलब अगर मैं ए में से इस टाइप की कोई चीज घटाता हूं जीरो प्लस टाइप की चीज घटाता हूं, तो ये वैल्यू ध्यान से देखकर बताइए क्या ये वैल्यू पूरी ए से थोड़ी सी छोटी है कि नहीं, तो आंसर इज यस। तो आप ऐसे की जगह ऐसे भी लिखते हैं, ऐसे की जगह ऐसे भी लिखते हैं, समझ में आया? और इसकी जरूरत कब पड़ती है सर? वैसे तो एक दो सवाल हैं जहां पर आपको एक्सपेंशन लगाना हो, वहां, वहां इसकी जरूरत पड़ती है, अदरवाइज हम इसके बगैर भी काम चला देंगे, ये पता होना चाहिए। और कोई बोले कि सर ये कैसे लिख दिया अब की बार ए प्लस एच, तो मैं ए में जोड़ रहा हूं एक जीरो से छोटी क्वांटिटी, और जीरो प्लस का मतलब होता है बेटा जी ये वाली quantity zero point zero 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 one, और जीरो माइनस का मतलब होता है minus zero point zero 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 one. समझ पा रहे हो? मैंने यहाँ पे पांच जीरो लगाए, इसका मतलब ये नहीं है बहस मत करने लग जाना कि सर जीरो प्लस में पांच ही जीरो आएंगे या छह लगा दूं तो कुछ नहीं, ये सिर्फ हम एक आइडिया ले रहे हैं। जीरो प्लस का मतलब पॉजिटिव नंबर, जीरो माइनस का मतलब एक थोड़ा सा जीरो से थोड़ा सा छोटा, मतलब नेगेटिव नंबर। अगर आप ए में एक जीरो से थोड़ा सा छोटा नंबर जोड़ते हो तो बेसिकली आप ए में से कुछ घटा रहे हो, है ना, क्योंकि वो नंबर खुद नेगेटिव है जो आप जोड़ रहे हो। तो ए में से कुछ घटा तो वैल्यू ए से थोड़ी सी छोटी हुई कि नहीं? यस सर। तो ये पूरी वैल्यू क्या कहलाएगी? लेफ्ट हैंड लिमिट। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? या, अ, पूरी लेफ्ट हैंड लिमिट नहीं कहलाएगी कि आप एक्स एक्सिस पर ए को लेफ्ट साइड से जा रहे हो, बस ये बोलने की बात है। तो चाहे ऐसे लिखो, चाहे ऐसे लिखो, चाहे ऐसे लिखो, ये वाली चीज सबसे फेमसली यूज होगी, समझ गए? सिमिलरली राइट हैंड लिमिट में क्या होगा सर? <clears throat> राइट साइड से अप्रोच करो, या फिर आप एक काम करो ए प्लस एच कर दो। अब की बार ए में आपने जीरो प्लस जोड़ा है, मतलब ए में zero point zero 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 one जोड़ दिया तो ए से थोड़ा सा बड़ा हो गया। या फिर आप एक काम करो, ए में से एक नेगेटिव नंबर घटाओ, जीरो माइनस घटा रहे हो, जीरो माइनस खुद एक नेगेटिव नंबर है, तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। समझ में आया? तो मतलब ए में एक थोड़ा सा नंबर आपने जोड़ दिया। ये हमारे पास लेफ्ट हैंड लिमिट है, ये हमारे पास राइट हैंड लिमिट है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? अब हम x बराबर a पर लिमिट एग्जिस्टिंग कब कहेंगे? लिमिट एग्जिस्टिंग कब कहेंगे? दिस इज व्हेन, जब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों बराबर हों और दोनों की वैल्यू क्या आ जाए? फाइनाइट। समझ में आया? दोनों की वैल्यू क्या आ जाए? फाइनाइट, है ना। जब आपने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाली, राइट हैंड लिमिट निकाली, दोनों की वैल्यू फाइनाइट आ जाए और बराबर आ जाए। फाइनाइट का मतलब है अगर दोनों प्लस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी आती है, मतलब आपने ये निकाला ये प्लस इन्फिनिटी, ये निकाला ये भी प्लस इन्फिनिटी। अब बहुत सारे बच्चों को लगेगा सब प्लस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी तो बराबर है, तो बराबर बोलना भी गलत है, बट फिर भी आप देखो दोनों बराबर होने के बाद में फाइनाइट थोड़ी है। समझ में आ रहा है? फाइनाइट थोड़ी है, तो फाइनाइट होंगी तब आप बोलोगे कि लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। इसके बाद में एक चीज हमेशा याद रखना कि जब आपको पता चल गया कि लिमिट एग्जिस्ट कर गई है तो उसके बाद में चीजों को ऐसे लिखा जाता है, ध्यान सुनना।
Limit x approaches to a f of x बराबर p, समझे कि नहीं समझे? F ऑफ x बराबर p। यहां पर मैं आपको यह बात ध्यान दिलवाना चाह रहा हूं कि इसकी वैल्यू भी मान लो पी आई, इसकी वैल्यू भी पी आई, और ये दोनों बराबर है और फाइनाइट है। तो जब आपको पता चल गया कि लिमिट एग्जिस्ट कर गई तो वो ऐसा लिखेगा। अब ना यहां पर ए प्लस लिख रहा है, ना यहां पर वो ए माइनस लिख रहा है, वो मिक्स करके लिख दे रहा है। तो इसका मतलब ये है और इसका मतलब ये है। क्या मेरी बात समझ गए? आज के बाद कभी ऐसा लिखा हुआ दिखाई दे कि भैया limit x approaches to two f x जो है वो आ रहा है थ्री, इसका मतलब है कि टू प्लस पर भी वैल्यू थ्री आई होगी और टू माइनस पर भी वैल्यू थ्री आई होगी, तभी वो ये बात लिख पा रहा है। समझ में आया? तभी वो ये बात लिख पा रहा है। तो ऐसा लिखा हो तो ये और ऐसा लिखा हो तो ये। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? This is the basic of limit. Left hand limit और राइट हैंड लिमिट कैसे निकालते हैं, मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। ठीक है, अभी सॉल्व करेंगे, अभी बेसिक बेसिक पढ़ रहे हैं नाउ। ठीक है, नाउ कई कई बार आपको ऐसा पता चलेगा कि हम दोनों तरफ, अभी मैं आपको समझा के आया कि एक पॉइंट पे आप दोनों साइड की लिमिट निकालो। अब मैं आपको बता रहा हूं concept of one sided limit, एक ही तरफ की लिमिट निकलती है कई कई बार, समझ पा रहे हो? और ऐसा कब होता है, ध्यान सुनना, आराम से समझ में आएगी बात। End points of the interval of the domain, domain के एंड पॉइंट्स पे, डोमेन के एंड पॉइंट से मेरा मतलब है कि मान लो कोई फंक्शन डिफाइंड है टू से लेके फाइव तक, उसका Graph ये रहा, ठीक है, उसका Graph मान लो ये रहा, एक पे हॉलो सर्कल एक पे डार्क सर्कल, मतलब डोमेन की अगर बात करूं तो ओपन ब्रैकेट टू से लेके फाइव है। यहां देखने की कोशिश करना, ये वाली बातें अपने आप समझ में आ जाएंगी। यस, सामने देख रहे हो, मैंने बोला कि बीच में एक पॉइंट होगा बेटा थ्री, सर थ्री पे दोनों तरफ की लिमिट निकल सकती है क्या? हाँ, आप थ्री को लेफ्ट साइड से भी अप्रोच करो, राइट से भी अप्रोच करो, आपको लिमिट मिलेगी। मतलब थ्री पे हम L H L R H L दोनों कैलकुलेट कर सकते हैं। बट जब मैं एंड पॉइंट्स ऑफ डोमेन की बात करता हूं या एंड पॉइंट्स ऑफ डोमेन के इंटरवल, डोमेन के अलग अलग कई बार इंटरवल भी लिखे जाते हैं यूनियन लेके, है ना, तो जहां पर इंटरवल शुरू और खत्म हो रहा है उन पॉइंट्स की अगर मैं बात करूं तो उन पॉइंट्स पे आप सिर्फ एक ही तरफ की लिमिट निकाल सकते हो। जैसे अगर मैं x बराबर फाइव की बात करूं, कॉमन सेंस से सोच के बताइएगा कि कॉमन सेंस से सोच के बताइएगा कि क्या मैं इसमें राइट हैंड लिमिट निकाल सकता हूं? ये बताऊं सर, इसमें आप सिर्फ लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल सकते हो। क्यों? क्योंकि आप सिर्फ Graph को एक्स एक्सिस को लेफ्ट साइड से ही अप्रोच कर सकते हो, तब पॉइंट ये जो Graph है जिस पॉइंट की तरफ जाएगा उसका y coordinate will be our answer. फिर मैंने बोला इस पे राइट हैंड लिमिट क्यों नहीं निकाल सकता? बोले सर राइट हैंड लिमिट में आप इस तरफ से आओगे और ये वाला जो रीजन है ये डोमेन में ही नहीं है, समझ में आया? ये वाला जो रीजन है ये डोमेन में ही नहीं है। हम ये देखते हैं कि किसी पॉइंट में अगर हम इस तरफ से एक्स एक्सिस को अप्रोच करें तो फंक्शन की वैल्यू कहां जा रही है। तो अगर मैं इस तरफ से अप्रोच करूंगा और इस तरफ वाले वैल्यूज रखूंगा फंक्शन में तो फंक्शन नॉट डिफाइंड हो जाएगा। नॉट डिफाइंड मतलब वो वैल्यू नहीं देगा क्योंकि ये वाला पार्ट डोमेन में ही नहीं है। तो ऐसे पॉइंट्स के लिए, ऐसे पॉइंट समझ गए, जैसे फाइव पर हम यहां पर सिर्फ क्या कैलकुलेट करेंगे, ओनली एल एच एल। और जैसे ये वाला पॉइंट है, अब एक बच्चा जो है वो बहुत उस्ताद है, बोले सर इस पे कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं है। मैंने पूछा क्यों, बोले टू पे ये नॉट डिफाइंड है। वापस आप अपनी इस बात को रीथिंक कीजिए, पॉइंट पर फंक्शन क्या कर रहा है हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। डिफाइंड है, नॉट डिफाइंड है, उछल रहा है, कूद रहा है, हमें हम आजू बाजू की कहानी पढ़ते हैं limits में। कहां की पढ़ते हैं? आजू बाजू की। तो भैया एक बात बताओ, जब मैं इसमें पहले बताओ कौन साइड से अप्रोच कर सकता हूं, सिर्फ राइट साइड से। लेफ्ट साइड से ये वाला जो पार्ट है सर ये डोमेन में ही नहीं है, मतलब आप अप्रोच नहीं कर सकते। अप्रोच नहीं कर सकते का मतलब ये नहीं है कि आप लिमिट नहीं निकाल सकते, लिमिट निकलेगी और इस तरफ कौन सी निकलेगी इस बार, ओनली आर एच एल। समझ में आया? तो इस पे only L H L left side वाला और इस पे ओनली आर एच एल। अब फिर एक बेसिक सा डाउट आया बच्चे के दिमाग में कि सर जब आप दोनों निकाल रहे थे तब तो उनके बीच में कंपैरिजन था, अब आप एक ही निकाल रहे हो तो इसको कंपेयर किससे करें? तो इसके लिए बात लिखी जाती है कि जब भी, अब यहां देखो f x is defined from a to b, हाँ ओपन हो क्लोज हो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, मैं पांच दस बार बता चुका हूं। अब अगर x बराबर a की बात करते हो तो सिर्फ और सिर्फ कौन सी लिमिट डिफाइंड होगी, L H L, sir sorry R H L, क्योंकि a से लेके b तक की बात कर रहा है वो, इसके बीच में फंक्शन डिफाइंड है, तो a पर आप सिर्फ राइट हैंड लिमिट निकाल सकते हो। तो आप क्या करोगे, लिखेगा ऐसे कि भैया हम तो a को अप्रोच कर रहे हैं, लिखेगा वो ऐसे कि भैया x अप्रोचेस टू a बताओ। हमें अपनी समझदारी से यह समझना है कि सिर्फ हम a की तरफ से अप्रोच कर सकते हैं और वो है राइट हैंड लिमिट। और सर राइट हैंड लिमिट कैसे पता चलेगा कि लिमिट एग्जिस्ट कर गई है? वो अकेली ही अगर है, राइट हैंड लिमिट आपने एक ही वैल्यू निकाली है तो इसको किसी और से तो कंपेयर नहीं कर सकते, सिर्फ ये चेक कर लो कि ये फाइनाइट है कि नहीं, ठीक है, ये चेक कर लीजिए कि ये फाइनाइट है कि नहीं। अगर ऐसा हो तो आप इसको क्या बोलोगे कि x बराबर a पर लिमिट एग्जिस्ट कर गई है। सिमिलरली x बराबर b पे कौन सी लिमिट निकलेगी, लेफ्ट हैंड लिमिट निकलेगी। लिखेगा पूरा, वो तो यही बोलेगा कि पूरी लिमिट बता भाई। हमें समझना है कि इस पॉइंट पे सिर्फ हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल सकते हैं। सर कब कहेंगे उसको एग्जिस्टिंग, जो आपने वैल्यू निकाली है वो फाइनाइट आ जाए। फाइनाइट समझ पा रहे हो? हम्म, नॉन मतलब इन्फिनिटी को छोड़ के, प्लस माइनस इन्फिनिटी को छोड़ के फिर आप उसको फाइनाइट बोल दीजिए, ठीक है जी। <clears throat> I hope this make sense. अब सर बच्चों को पता है डाउट क्या आता है, वो डाउट ये आता है कि सर ये तो चलो समझा दिया आपने, ग्राफ व्राफ से बताया, एकदम टिक, एकदम क्लियर है, बट सर समस्या ये है कि कौन से सवाल में एक साइड वाली लिमिट निकलेगी, कौन से सवाल में एक साइड वाली लिमिट नहीं निकालनी, दोनों तरफ वाली निकालनी है, ये थोड़ा समस्या है रे बाबा। मैंने कहा ये ले <laughs> ये भाई <laughs> ध्यान से पढ़ो इस बात को, ठीक है, कि हमें कब पता चलेगा, बिकॉज एक मैं बढ़िया सवाल अभी जो आईआईटी ने पूछा था वो करवाऊंगा, उसमें मैक्सिमम जनता 99.99% लोग लिख के आए थे Limit डज नॉट एग्जिस्ट। अभी मैं आपको कारण बताता हूं, पहले आप इस बात को पढ़िए और इस बात को अपने दिमाग में बसा लीजिए। क्या है? हाँ पढ़ो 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 पढ़ो, शाबाश, यस यस, पढ़ा जाएगा बेटा, पढ़ा जाएगा, ऐसा क्या कर रहा है। <laughs> अगर एलएचएल या आरएचएल को कैलकुलेट करते वक्त डिनोमिनेटर में कौन सा जीरो, एग्जैक्ट जीरो, डिनोमिनेटर में कौन सा जीरो, एग्जैक्ट जीरो, या फिर रूट के अंदर नेगेटिव साइन बने तो समझ जाना कि आपको वो कैलकुलेट ही नहीं करना था। मतलब समझ जाना कि वन साइडेड Limit का कॉन्सेप्ट है। मतलब आपके सामने कोई सवाल आया, मैं आपको नहीं बोल रहा हूं, वैसे तो आइडियल तरीका तो ये है कि भैया कोई सवाल आया तो उस एक्सप्रेशन की पहले डोमेन निकालो, फिर देखो कि हमें उस तरफ जाना है कि नहीं जाना है। उतना काम सर हमारे पास करने का टाइम नहीं है। डोमेन शब्द लेते ही आपने limits को और डिफिकल्ट कर दिया। मैंने कहा हटाओ इस बात को, अब ध्यान सुन क्या करना है। कोई भी सवाल आता है तू तो उसमें left hand limit right hand limit दोनों निकाल। बट जब तू कोई कैलकुलेट करने जाए, <clears throat> आपने किसी एक साइड की Limit कैलकुलेट की, आपको दिखा कि उसको कैलकुलेट करते वक्त डिनोमिनेटर में एग्जैक्ट जीरो बन गया, एग्जैक्ट जीरो की बात हो रही है, या फिर सर रूट के अंदर नेगेटिव साइन बन गया, समझ जाना कि आपको उस तरफ वाली Limit कैलकुलेट ही नहीं करनी है। अब ये वन साइडेड Limit की कहानी है, समझ गए? ये क्या है? हिंट। ये क्या है? हिंट। कितने लोगों को बात समझ में आई? कितने लोगों को बात समझ में आई? फटाफट बताइए, कमेंट करके बताइए भैया, कमेंट करके। Yes, your comments are very much valuable. तुम्हें लगता है कि कौन पढ़ता होगा, उसी से तो डिसाइड होता है कि हाँ भाई कैसा चल रहा है माहौल, समझ पा रहे हो? <laughs> और दूसरे पार्टी वाले तो <laughs> बहुत ज्यादा पढ़ते हैं, बोले जे का है। मेरे ख्याल से समझ में आता है left hand limit right hand limit दोनों, वन साइडेड Limit का कॉन्सेप्ट। हिंट कैसे पता चलेगा? जैसे कुछ बेसिक सवाल, कुछ बेसिक सवाल वन साइडेड Limit पे, बहुत आसान आसान सवाल है। उसने बोला कि x बराबर जीरो पर रूट एक्स की Limit बताओ। रूट एक्स का अगर मैं Graph की बात करता हूं, वैसे Graph की जरूरत है नहीं बट फिर भी, तो रूट एक्स में सर दिख रही है डोमेन या x की वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ी हो सकती है। अब की बार वो सिर्फ जीरो को अप्रोच करने के लिए बोल रहा है, नहीं बोला उसने खुद, वो नहीं बोलेगा कभी भी, आपको पहचानना है कि सर राइट साइड से अप्रोच करें कि लेफ्ट साइड से। ऑब्वियसली आप लेफ्ट साइड से अप्रोच कर ही नहीं सकते, दिस इज ओनली डिफाइंड, या फिर इसमें एक ही तरफ की Limit निकलेगी और वो कौन सी है, जीरो प्लस, है ना, और रूट एक्स। अब एक बात बताओ, अगर मैं x को जीरो से थोड़ा सा बड़ा नंबर रखूं, ठीक है, जीरो से मतलब x बराबर जीरो को राइट साइड से अप्रोच करता हूं, तो जो Graph है वो किस पॉइंट की तरफ अप्रोच कर रहा है?
अबे ये आवाज मेरी है, कुछ लोग और <laughs> मम्मी इसे, इसे, कुकर बंद करो। अबे मैं ही सिखा रहा हूं, इधर देखो, लेफ्ट साइड से या राइट साइड से अप्रोच करोगे तो ये Graph इस पॉइंट की तरफ जा रहा है। इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट कितना है? जीरो। बस सर ये exact zero is our answer, है ना। तो इस केस में आप क्या बोलोगे sir? Left hand limit not defined, right hand limit zero, दोनों बराबर नहीं है तो Limit डज नॉट एग्जिस्ट। नहीं जी, एक ही तरफ की Limit आप निकाल सकते हो और वो जो है ये फाइनाइट आई है, इसलिए आप क्या बोलोगे इसमें? Limit एग्जिस्ट्स। समझ में आया क्या बोलोगे बेटा? Limit एग्जिस्ट्स। हाँ ठीक है। अगला एल एन एक्स की अगर मैं बात करूं तो Graph सभी लोग जानते हैं। हाँ सर, लॉग एक्स का Graph ऐसा होता है। फिर से, फिर से उड़ चला, हाँ उड़ के छोड़ा है जहान बीच में तुम्हारे। ओ, ओ गाना नहीं गाना है भाई। कौन से साइड वाला डिफाइंड है सर? सिर्फ राइट साइड वाला। आप जीरो के राइट में ही सिर्फ निकाल सकते हो, लेफ्ट में तो जीरो के नेगेटिव हो जाएगा, लॉग के अंदर जीरो पे नेगेटिव, समस्या है रे बाबा। अब एक बार बताओ, अगर मैं जीरो को लेफ्ट साइड से अप्रोच करता हूं तो जो Graph है वो कहां जा रहा है? पाताल लोक की ओर। और पाताल लोक में कौन बैठा है? माइनस इन्फिनिटी। कौन बैठा है बेटा? माइनस इन्फिनिटी। समझ में आया? तो अब की बार आप क्या बोलोगे? एल डी ई। क्या बोलोगे? L D E, limit does not exist. Reason क्या है? ये रीजन नहीं है कि आप एक ही तरफ की कैलकुलेट कर पा रहे हो, एक ही तरफ की कैलकुलेट कर पा रहे हो, बट वो जो Limit आई वो नॉन फाइनाइट आई है। समझ गए? फाइनाइट नहीं है, इस वजह से हमने क्या बोला? Limit डज नॉट एग्जिस्ट। समझ पा रहे होंगे शायद। हाँ, कॉस इनवर्स ऑफ एक्स की भैया जो डोमेन होती है वो पता होनी चाहिए। एक्स की वैल्यू माइनस वन से वन ये होती है। कॉस इनवर्स ऑफ एक्स का अगर मैं Graph की बात करूं तो ये Graph होता है बेटा, ठीक है, जीरो, यहां पे माइनस वन, वन, ये वाली वैल्यू पाई। चाहे आप Graph से सोच लो, चाहे जैसे सोचना है सोच लो। तो मैंने बोला माइनस वन में आप क्या लेफ्ट साइड से Limit निकाल सकते हो? तो answer is sir no, answer is no, because इसके इधर Graph ही नहीं है। कहां से अप्रोच करोगे? राइट साइड से। तो अगर वो ऐसा लिख रहा है, इसका मतलब उसका साफ साफ मतलब है कि माइनस वन के ऊपर प्लस, कंफ्यूज नहीं होना है। माइनस वन के ऊपर प्लस का मतलब है माइनस वन से थोड़ा सा बड़ा नंबर, और माइनस वन से थोड़ा सा बड़ा नंबर का मतलब है ऐसे आप जा रहे हैं। समझ गए? आए ना। अब एक बच्चा ऐसे सोच रहा है कि सर अगर हम माइनस वन से थोड़ा सा बड़ा नंबर रखें तो इसकी लगभग वैल्यू कितनी बनती है? समझ पा रहे हो? इसकी लगभग वैल्यू कितनी बनती है सर? इसकी वैल्यू बनेगी हमारे पास, आप ऐसा बोल सकते हैं पाई, ऑब्वियसली। क्या वैल्यू बनेगी? पाई। वरना ऐसे देख, जब आप एक्स एक्सिस पर माइनस वन को राइट साइड से अप्रोच कर रहे हो तो Graph जो है वो इस पॉइंट की तरफ जा रहा है। इस पॉइंट का जो वाई कोऑर्डिनेट है दैट इज पाई।
क्या मेरी बात समझ में आए? तो आंसर इज सर यस, हाँ है ना। तो एक ही तरफ की लिमिट निकली और वो पाई है। और फिर इसमें क्या बोलोगे सर, इसमें हम फिर से बोलेंगे हाँ ब्रेट ली, बिल्कुल सही, ली मतलब सर लिमिट एग्जिस्ट। और क्या <clears throat> नाउ ये वाला जो सवाल है ये आईआईटी का पूछा हुआ है, दिस इज द क्वेश्चन जो आईआईटी में पूछा गया, फटाफट बता दीजिए। हम्म, ठीक है, जिसका वो 99.99% लोग जो है वो गलत जवाब टिक करके आए थे। आ जाओ फटाफट, तुम गलत मत करना यार। X approaches to 1 plus, sir आपने बोला था देखते ही हमें तो दोनों साइड की लिमिट कैलकुलेट करनी चाहिए, बिल्कुल यस, मैंने डोमेन नहीं कैलकुलेट की है, इन सब में तो मुझे डोमेन दिख रही थी, ठीक है। यहां पर जीरो माइनस क्यों नहीं निकाला? बिकॉज जीरो माइनस रूट के अंदर नेगेटिव हो जाता है, इस वजह से नहीं निकाला। सर यहां पर आप जीरो माइनस में क्यों नहीं गए? बिकॉज लॉग के अंदर नेगेटिव नंबर रखना नॉट डिफाइंड होता है। यहां पर जो फंक्शन बैठा है ये उसकी पर्सनल डोमेन का सवाल है। सर यहां पर यह भी इसका पर्सनल डोमेन का क्वेश्चन है। यहां पर मैंने डोमेन नहीं कैलकुलेट की, मैं तो दोनों साइड की लिमिट कैलकुलेट करने जा रहा हूं, कुछ जीडी बीडी होगा तो देख लेंगे। राइट हैंड लिमिट का मतलब है कि limit x approaches to 1 plus x upon greatest integer of x, और यहां पर लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब है limit x approaches to 1 minus और x upon greatest integer of x। मेरी बात ध्यान सुनना, अब इसको सोचते कैसे हैं, बहुत आसान है। जब आप x को 1 प्लस की तरफ ले जाओगे, मतलब 1.00001, तो ऊपर वाला तो सर 1 की तरफ जाएगा और नीचे वाला जो है वो एग्जैक्ट 1 हो जाएगा। ऊपर वाला 1 अप्रोचिंग, 1 के बगल में ऐसे तीर लगाया मतलब 1 की तरफ जाएगा, आप जो भी वैल्यू रखोगे वो यहां रखी जाएगी। बट 1.0000001 का ग्रेटेस्ट इंटीजर एग्जैक्ट 1 होता है, और ये पूरा जो फ्रैक्शन है ये कहां जाने की कोशिश करेगा सर, ये 1 की तरफ अप्रोच करने की कोशिश करेगा। मैं आपको फिर से बता दूं कि लिमिट होती क्या है, जब हम x की तरफ जाते हैं तो ऐसा करते वक्त फंक्शन जिस वैल्यू की तरफ जा रहा हो वो एग्जैक्ट नंबर, जिस नंबर की तरफ वो जा रहा हो वो एग्जैक्ट नंबर, एग्जैक्ट नंबर हमारा आंसर होता है। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? हाँ है ना। तो आपने 1 प्लस रखा तो ये 1 प्लस, ये एग्जैक्ट 1, पूरा रेशियो जो है वो 1 की तरफ जाएगा, तो 1 की तरफ जाएगा तो exact 1 is our limit. समझ में आया? लिमिट का आंसर कभी ये नहीं देते कि सर 1 अप्रोचिंग, हाँ दिमाग में जरूर रखते हैं कि 1 की तरफ जा रहा है, but exact 1 is our answer. मेरी बात ध्यान रखिएगा प्लीज। अब जब मैं यहां आया जीरो माइनस की बात, अ, 1 माइनस की बात करता हूं तो 1 माइनस का मतलब है 1 से थोड़े से छोटे नंबर, 1 से थोड़े से छोटे नंबर का मतलब है 0.9999, ऐसी सिचुएशन। इनका ग्रेटेस्ट इंटीजर बेटा एग्जैक्ट 0 होता है, और ऊपर जो लिखा हुआ है वो 1 से थोड़ा सा छोटा नंबर लिखा हुआ है, समझ गए? हाँ है ना।
या फिर इसको भी वन अप्रोचिंग लिख देता हूं लेफ्ट साइड से। अब एग्जैक्ट जीरो नंबर जो लिखा हुआ है सर, इसको हम बोलते हैं नॉट डिफाइंड। डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। अब इसको देखकर बच्चों ने क्या किया sir, right hand limit one, left hand limit not defined, दोनों बराबर नहीं है, इसलिए इसका जवाब दे दिया Limit डज नॉट एग्जिस्ट। जबकि एक्चुअल आंसर क्या है कि आपको ये पार्ट कैलकुलेट ही नहीं करना था। समझ में आया? नो नीड, ये कैलकुलेट ही नहीं करना है, कैलकुलेट नहीं करना है। क्यों सर? देखो ध्यान से, क्योंकि डिनोमिनेटर में एग्जैक्ट जीरो बन गया, नॉट डिफाइंड होगी चीज। ये वाला जो रीजन है वन माइनस वाला, वो इसकी डोमेन में नहीं है, डोमेन में नहीं है तो यहां आना नहीं है। तो फाइनल आंसर क्या बोलोगे आप? ये सिर्फ राइट हैंड Limit कैलकुलेट होगी, वन के बराबर है, और इसका जवाब दिया जाता है Limit एग्जिस्ट्स। क्या जवाब दिया जाता है बेटा? Limit एग्जिस्ट्स। मेरे ख्याल से बात समझ में आती है, मेरे ख्याल से ध्यान रखोगे। तो मैंने यहाँ पे सारे एग्जाम्पल ले लिए, रूट के अंदर negative, denominator exact zero. Sir ये जो दोनों फंक्शन है इनमें वन साइडेड Limit क्यों? क्योंकि इनकी पर्सनल डोमेन का ध्यान रखो, पर्सनल डोमेन माइनस वन के आप लेफ्ट में नहीं जा सकते, इधर सर आप जीरो के लेफ्ट में नहीं जा सकते। मेरे ख्याल से आप समझ गए। <clears throat> फटाफट हम बात करते हैं limits By Graph. Graph आपको दे रखा है किसी रैंडम फंक्शन का y बराबर एफ एक्स का, ठीक है। Graph आपको दे रखा है किसी रैंडम फंक्शन का y बराबर एफ एक्स का। हम <clears throat> यहां से कुछ बढ़िया बढ़िया चीजें कैलकुलेट करेंगे, समझने वाली बातें हैं, ध्यान रखिएगा, बिकॉज यहां से आपको एक बढ़िया एक थॉट प्रोसेस, मतलब बोलते हैं ना, क्लिक हो जाएगा कि अच्छा ये है Limit. ध्यान सुनना, जैसे फॉर एग्जांपल मैं एट एक्स बराबर जीरो की बात करता हूं, ठीक है, फटाफट मैं x बराबर जीरो की बात करता हूं, मैं यहां पर लेफ्ट हैंड Limit और राइट हैंड Limit दोनों लिखूंगा। मैं x बराबर जीरो की बात करता हूं, लेफ्ट हैंड Limit और राइट हैंड Limit दोनों की बात करूंगा, ध्यान सुनना। <clears throat> सर जीरो पर लेफ्ट हैंड Limit का मतलब है Graph को लेफ्ट साइड से अप्रोच करो तो थोड़ा जीरो से दूर खड़े होके फिर लेफ्ट की तरफ मूव करो। ऐसा करते वक्त Graph भी इधर ही जाएगा, ठीक है, और ये इस पॉइंट की तरफ जा रहा है। जैसे जैसे आप जीरो के नजदीक आओगे Graph इस पॉइंट के नजदीक आएगा, इस पॉइंट का y coordinate is obviously zero. फिर मैंने बोला राइट हैंड Limit कैलकुलेट करना हो तो सर राइट साइड से अप्रोच करो, ये Graph जो है इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इस पॉइंट का y coordinate is exact zero. दोनों फाइनाइट है, दोनों बराबर है, ये दोनों चीजें देखकर हम क्या बोलेंगे, Limit एग्जिस्ट और not exist? Sir limit exist. समझ में आया? Limit एग्जिस्ट x बराबर जीरो पर, और वो किसके बराबर है? जब दोनों बराबर होगी तो आप ऐसा लिख सकते हो limit x approaches to zero f x बराबर जीरो है। मतलब ऐसा लिख दिया तो लेफ्ट हैंड Limit भी जीरो है, राइट हैंड Limit भी जीरो है, तभी आप ऐसा लिख पा रहे हो। मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। अब आता हूं मैं एट एक्स बराबर वन पर, ध्यान सुनना, x बराबर वन पर क्या सिचुएशन है सर? पहली चीज तो फंक्शन x बराबर वन पर नॉट डिफाइंड है, ध्यान से देखो, F x is not defined. फिर सर हमारे दिमाग में तो वही बात आई, फंक्शन नॉट डिफाइंड हो या डिफाइंड हो उससे क्या लेना देना है, फंक्शन नॉट डिफाइंड हो या डिफाइंड हो उससे क्या लेना देना है, ध्यान सुनना, ठीक है। हमें तो राइट हैंड Limit और लेफ्ट हैंड Limit की बात करनी है, बिल्कुल सही। तो ये एक इंफॉर्मेटिव पार्ट था जो मैंने आपको बताया। अब मैं लेफ्ट हैंड Limit की बात कर रहा हूँ और राइट हैंड Limit की बात कर रहा हूँ। मेरी बात ध्यान सुनना। <clears throat> जब मैं वन को लेफ्ट साइड से अप्रोच करता हूँ एक्स एक्सिस पर, तो Graph जो है वो इस पॉइंट की तरफ जाता है, इस पॉइंट की ओर। इस पॉइंट का जो वाई कोऑर्डिनेट है दैट इज वन, तो लेफ्ट हैंड Limit आ गई बेटा वन। राइट हैंड Limit जब मैं एक्स एक्सिस पर Graph को वन की तरफ जाता हूँ एक्स एक्सिस पर राइट साइड से, तो Graph जो है वो इस पॉइंट की ओर जा रहा है, इस पॉइंट का फिर से वाई कोऑर्डिनेट इज वन। इन दोनों को बराबर देखकर आप क्या बोलोगे, L E, that is limit exists, बिल्कुल सही। और फंक्शन एक्स बराबर वन पे नॉट डिफाइंड है, ठीक है। फिर टू पर अगर आप फटाफट देख लो, टू पर लेफ्ट साइड से आओगे तो Graph इस पॉइंट की ओर जाएगा, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट इज, कुछ लोग बोलेंगे इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट टू, अरे वो एक्स कोऑर्डिनेट है, वाई देखकर बता वाई एक्सिस पर, सर वाई कोऑर्डिनेट इज जीरो, बहुत बढ़िया। राइट साइड से अप्रोच करोगे तो Graph ऐसे जाकर इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इस पॉइंट का अगेन वाई कोऑर्डिनेट इज जीरो। क्या मेरी बात समझ गए आप? तो एक्स बराबर टू पर भी Limit आ रही है जीरो। <clears throat> एट एक्स बराबर थ्री की बात करता हूं, जल्दी से देखना। पहली चीज एक्स बराबर थ्री पर फंक्शन डिफाइंड है तो आंसर इज यस सर, यहां पे डार्क सर्कल लगा रखा है, वैल्यू बिल्कुल सही। फिर मैंने बोला फटाफट बताओ इस पे लेफ्ट हैंड Limit क्या है और इस पे राइट हैंड Limit क्या है। जब मैं एक्स एक्सिस पर थ्री को लेफ्ट साइड से अप्रोच करता हूं तो Graph जो है वो ऐसे जाएगा नीचे की तरफ, नीचे की तरफ जाएगा मतलब से Graph जा रहा है पाताल लोक की ओर, मतलब माइनस इंफिनिटी। बस एक भी लेफ्ट हैंड Limit या राइट हैंड Limit एक भी अगर आपके पास माइनस इंफिनिटी या प्लस इंफिनिटी आ जाए, that means limit does not exist, क्योंकि दोनों फाइनाइट होनी बड़ी जरूरी है। और फिर बराबर, और राइट साइड से अगर मैं अप्रोच करता हूं तो Graph जा रहा है इस पॉइंट की ओर, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है टू, तो राइट हैंड Limit कितनी आ गई बेटा टू। यहां पर आप क्या बोलोगे, यहां पर आप बोलोगे L D E, limit does not exist. Four पर वैल्यू आएगी जीरो, और जैसा कि आप यहां देख रहे हैं एट एक्स बराबर फाइव, एक्स बराबर पांच पर कौन सी सिचुएशन होगी जल्दी से बता दे सर। पहली चीज फाइव के राइट में कोई Graph नहीं है, मतलब ये वन साइडेड Limit वाला कहानी है, because these are the end points of the domain, समझ पा रहे हो? तो पांच पर हम सिर्फ कौन सी Limit कैलकुलेट करेंगे, सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट हैंड Limit कैलकुलेट करेंगे, राइट हैंड Limit हम कैलकुलेट ही नहीं करेंगे और कर भी नहीं सकते। तो मैं जब एक्स एक्सिस पर फाइव को लेफ्ट साइड से अप्रोच करता हूं तो Graph जा रहा है इस पॉइंट की ओर, यहां पर भले ही होलो सर्कल है बट इस पॉइंट का y coordinate is minus one. बोलिए एक्स बराबर पांच पर Limit एग्जिस्ट कहलाएगी या डज नॉट एग्जिस्ट? तो answer is sir limit exist, और किसके बराबर होगी वो माइनस वन के बराबर। समझ पा रहे हो? हम्म। ठीक है, आ जाओ और आ जाओ फटाफट।
माइनस वन पे बता दे फटाफट। हाँ इस पे वैल्यू जो है Limit एट या फिर limit x approaches to minus one. Sir दोनों साइड से आप एक ही पॉइंट की तरफ जाओगे, दोनों पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट जो है वो सेम है और वो कितना आ रहा है? माइनस वन। तो x बराबर माइनस वन पर भी Limit एग्जिस्ट करेगी। सर माइनस टू पर गड़बड़ हो जाएगी। माइनस टू पर जरा बताना फटाफट लेफ्ट हैंड Limit क्या है। जब लेफ्ट साइड से अप्रोच करोगे तो Graph जो है इस पॉइंट की ओर आएगा, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है जीरो। जब आप राइट साइड से Graph को जाओगे इधर, मतलब एक्स एक्सिस पर राइट साइड से जाओगे तो Graph इस पॉइंट की ओर जाएगा, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है माइनस वन। आराम से देख देख के, खुद देख देख किसी को मजे आएंगे। जीरो और minus one, L D E, limit does not exist. Similarly sir यहां पर लेफ्ट साइड से अप्रोच करोगे y coordinate zero, left hand limit minus three पर जीरो। राइट साइड से अप्रोच करोगे ये इस पॉइंट की तरफ जा रहा है सर वन, तो जीरो और one, limit does not exist. At x equals to minus four, कौन सा वन साइडेड Limit, कौन सी Limit? वन साइडेड Limit लगाएंगे। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? हाँ सर। और वो भी कौन सी कैलकुलेट करेंगे, वो भी कौन सी, ए, कौन सी? राइट वाली sir, that is x approaches to minus four plus. Minus four को अगर हम राइट साइड से अप्रोच करें तो सर Graph जो है वो जा रहा है पाताल लोक की ओर, ये आएगा माइनस इंफिनिटी। तो इस केस में आप क्या बोलोगे इस पर? सर एक ही Limit आ रही है एक ही साइड की और वो फाइनाइट नहीं है, तो हम बोलेंगे L D E, limit does not exist. मेरे ख्याल से आपको Graph से देखना आया कि left hand limit, right hand limit और Limit एग्जिस्ट और Limit डज नॉट एग्जिस्ट कब कब बोलते हैं। ठीक है जी, आसान है, आसान। <clears throat> एक बढ़िया सवाल, गुड क्वेश्चन, ठीक है। हाँ चॉकलेटी सवाल है। कैसा सवाल है? Chocolate, chocolate question. Sir chocolate question कैसे बोल रहे हो? <laughs> चॉकलेट आपको कब मिलती है? जब कोई बढ़िया सा काम करते हो ना, किसी और के चेहरे पे स्माइल ले आओ तो आपको चॉकलेट मिलती है। हाँ सर, हमने तो जिस जिसको चॉकलेट दी है उस वजह से हमारे चेहरे की स्माइल चली गई। हाँ कोई बात नहीं, वो एक ही बात है। यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो चॉकलेट मिलेगी मेरी तरफ से, बिल्कुल सही, ठीक है। इमेजिनरी चॉकलेट आप तक पहुंचाई जाएगी, घबराइएगा नहीं। <laughs> आ जाओ सर, ये कुछ बोल रहा है कि लैम्डा की वैल्यू निकालो, ठीक है। ये क्या बोल रहा है? लैम्डा की वैल्यू निकालो, ठीक है। अलग अलग चीजें कैलकुलेट करते हैं। जैसे यहां लिखा हुआ है limit x approaches to zero, f के अंदर x cube minus x square है, ठीक है। ऑब्वियसली सर अभी हमने, आपने हमें और सारी बातें नहीं बताई है, तो हम इसमें दो पार्ट कैलकुलेट करेंगे, zero plus and zero minus. कौन कौन से कैलकुलेट करेंगे बेटा? जीरो प्लस और जीरो माइनस दोनों। बट जब मैं x की वैल्यू ज़ीरो प्लस लिखूं तब भी ये पूरा ज़ीरो माइनस ज़ीरो प्लस है, और जब मैं इसमें x की वैल्यू ज़ीरो माइनस रखूं, सॉरी वापस देखो, हम्म, थोड़ा जल्दबाजी में हो गया। ज़ीरो प्लस का क्या मतलब है बेटा? ज़ीरो से थोड़ा सा बड़ा नंबर, ध्यान सुनना, zero point zero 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 one type की सिचुएशन मान लेते हैं। उस बात पर x cube minus x square कहां जाएगा? सर आपको यह तो पता होगा कि अगर आप नंबर वन से छोटा रखते हो तो जितनी बड़ी पावर होगी नंबर और कम होता जाता है। तो आपने नंबर लिया जीरो प्लस, जिसको मैं दिमाग में मान के चल रहा हूं कि ये वैल्यू है मान लो, तो सर ये वाला जो नंबर है ये है छोटा और ये वाला जो नंबर है बड़ा, तो छोटे में से बड़ा गया तो सर नंबर वैल्यू क्या आएगी? नेगेटिव। ये बात समझ में आती है? कैसे पता चला सर ये नंबर बड़ा है? क्योंकि इसकी पावर कम है। तो जैसे जैसे नंबर जीरो और वन के बीच में आप जैसे जैसे नंबर की पावर बढ़ाओगे वैसे वैसे वो और छोटा हो जाता है। मतलब ये पूरा नंबर है नेगेटिव, ये बात तो समझ में आई। और इसकी लगभग वैल्यू कितनी है? ये भी जीरो, ये भी जीरो, सर ये भी लगभग जीरो, तो ये पूरा लगभग जीरो आ रहा है बट नेगेटिव वाला आ रहा है, तो क्या मैं इसको जीरो माइनस बोल सकता हूं? तो x को जब मैं जीरो प्लस की तरफ ले जा रहा हूं तो ये मेरे को जाता हुआ दिखाई दे रहा है जीरो माइनस की तरफ, मतलब लगभग जीरो बट जीरो से छोटा। ठीक है, ये बात समझ में आई है ना? अब आते हैं जीरो माइनस की ओर। जीरो माइनस का मतलब है सर ये वाली वैल्यू, ध्यान सुनना। तो x cube minus x square, ध्यान सुनना सर, अगर ये नेगेटिव नंबर है, चाहे छोटा है जीरो से बट लगभग जीरो है, बट है तो नेगेटिव, मैंने कहा तो ये भी नेगेटिव, बीच में माइनस साइन, नेगेटिव नंबर का स्क्वायर, सर ये पॉजिटिव। पूरा ध्यान से देख, क्या ये पूरा नेगेटिव आ रहा है? तो आंसर इज सर यस। देख ले, ये नेगेटिव जीरो माइनस के लिए और बीच में माइनस साइन ये पॉजिटिव, तो दोनों मिलकर सर नेगेटिव, तो लगभग नेगेटिव बट मतलब आंसर नेगेटिव है बट लगभग जीरो। तो इस पूरे को आप क्या बोलोगे? आप इसके अंदर चाहे जीरो प्लस साइड से जाओ चाहे जीरो माइनस साइड से जाओ, ये हमेशा जीरो माइनस की तरफ ही जा रहा है। आराम से देखो, ठीक है। फंक्शन के अंदर ये y बराबर fx का Graph है, उसने ऊपर मेंशन किया गया है, कंसीडर द फिगर. ऑब्वियसली ये जो Graph है ये fx का ही है। फंक्शन के अंदर अगर आप जीरो माइनस रखते हो, मतलब जीरो माइनस का मतलब है कि फंक्शन को लेफ्ट साइड से, फंक्शन के Graph पर एक्स एक्सिस को लेफ्ट साइड से जीरो की तरफ जाया जाए, जीरो माइनस का मतलब है लेफ्ट साइड से, तो फंक्शन का जो Graph है वो किस पॉइंट की तरफ जा रहा है बेटा? थ्री की तरफ। किस पॉइंट की तरफ जा रहा है बेटा? थ्री की तरफ। तो ये वाली जो पूरी वैल्यू होगी, फंक्शन की जो पूरी वैल्यू होगी वो तीन की तरफ जाएगी। चाहे आप जीरो प्लस लो चाहे जीरो माइनस, मैंने दोनों अलग अलग कैलकुलेट करके दिखाई है, ध्यान रखना, ये मत बोलते ना सर आपने अलग अलग क्यों नहीं कैलकुलेट की, करके दिखाई है आपको। जीरो प्लस पे भी ये जीरो माइनस की तरफ जा रहा है, जीरो माइनस पे भी ये जीरो माइनस की तरफ जा रहा है। थोड़ा दिमाग लगाएं। <clears throat> अब इसकी बात कर लेते हैं, सर ये क्या है?
Limit x approaches to zero plus या जीरो माइनस, एफ के अंदर, हाँ, टू एक्स की पावर फोर माइनस एक्स की पावर फाइव। ठीक है, अब ध्यान सुनना, टू एक्स की पावर फोर माइनस एक्स की पावर फाइव में अगर आप जीरो से थोड़ा सा बड़ा नंबर, जीरो प्लस की बात करते हैं, ऐसा नंबर रखते हो तो ऑब्वियसली इसकी पावर कम है और इसकी पावर ज्यादा है, तो ये छोटा है और ये बड़ा है और इसको टू से और मल्टीप्लाई कर दिया तो बड़ा माइनस छोटा मतलब सर एक पॉजिटिव नंबर, हाँ है ना, और लगभग वैल्यू दोनों की जीरो। वापस सुनो, जीरो से थोड़ा सा बड़ा मतलब नंबर जो है वो वन और जीरो के बीच में है, जिसकी पावर कम होगी वो ज्यादा बड़ा नंबर होगा, ये बड़ा ये छोटा, बड़े में से छोटा गया नंबर आएगा पॉजिटिव, लगभग वैल्यू जीरो, तो ये वाली जो पूरी चीज है ये कहां जा रही है अब की बार, जीरो प्लस की तरफ। सर अगर आप इसी में ही जीरो माइनस रखो तो, तो ले, क्या दिक्कत है, नेगेटिव नंबर का स्क्वायर ये पूरा क्या आएगा पॉजिटिव, या पावर फोर पॉजिटिव, माइनस इसकी पावर फाइव सर ये भी नेगेटिव, तो negative into negative sir positive, और positive plus positive sir positive. तो जब आप वैल्यू जीरो माइनस रख रहे हैं तब ये पूरा फिर से पॉजिटिव आ रहा है, तो चाहे आप जीरो प्लस की तरफ जाए चाहे जीरो माइनस की तरफ जाए, ये पूरा क्या आएगा पॉजिटिव। तो जब आप x को जीरो प्लस या माइनस की तरफ लेके जाओ तो फंक्शन के अंदर जो लिखा हुआ वो जीरो प्लस की तरफ जाएगा, मतलब आपको फंक्शन के ग्राफ में जीरो प्लस से जीरो को राइट साइड से अप्रोच करना है, तो फंक्शन जो है उस वक्त पॉइंट टू की तरफ जा रहा है, तो इसकी वैल्यू होगी टू। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं, वहां लिखा हुआ है टू और यहां क्या लिखा हुआ है बेटा, इस पूरे की वैल्यू आ गई थ्री बराबर लैम्डा इंटू इस पूरे की वैल्यू अभी पता चली दैट इज टू। सर यहां से लैम्डा की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। कोई परेशानी है तो आंसर इज सर नो। ठीक है, हाँ, जिन लोगों को ये चीज कैच करने में थोड़ी दिक्कत हो रही है तो कोई बात नहीं, आप सीखेंगे टीचर कैसे कर रहा है, घबराइए नहीं। ठीक है, आई होप एंड बिलीव बात समझ में आई होगी। ठीक है भाई, <clears throat> आगे कुछ Indeterminate Forms की मैं बात करता हूं। Limit वाला कॉन्सेप्ट जो है आपको वहीं लगाने की जरूरत पड़ती है जहां पर, या Limit की जो बेसिक टेक्निक्स है वो आपको वहीं लगाने की जरूरत पड़ेगी जहां पर इनडिटर्मिनेट फॉर्म बने। जैसे मान लो मैं आपको एक फंक्शन दूं एफ एक्स, जो कि फंक्शन है एक्स स्क्वायर प्लस वन, मैं पूछूं कि limit x approaches to two, बताओ ये कहां जाएगा? सर ये तो देखते ही पता चल रहा है, जब आप एक्स को टू की तरफ लेके जाओगे तो उसका स्क्वायर लगभग फोर की तरफ जाएगा, प्लस वन, ये पूरा नंबर फाइव की तरफ जाएगा सर। वरना और नहीं समझ में आता तो आप एक्स स्क्वायर प्लस वन का ग्राफ बनाए, ठीक है, और यहां पर एक्स कहीं टू होता है, इस पर वैल्यू आती है फाइव। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? तो एक्स को आप चाहे लेफ्ट साइड से टू लेके जाओ, राइट साइड से टू लेके जाओ, एक बार ग्राफ इस पॉइंट की तरफ जाएगा लेफ्ट साइड से, एक बार राइट साइड से इस पॉइंट की तरफ, दोनों का वाई कोऑर्डिनेट सेम है, आंसर इज फाइव। समझ पा रहे हो? तो यहां पर मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आपने Limit की वैल्यू निकाल दी, आपने लिमिटिंग वैल्यू निकाल दी।
है ना? बट इसमें तो सर कोई ज्यादा दिमाग लगा ही नहीं, जो बेसिक डेफिनेशन थी उसी से काम आ गया। हाँ, नाउ जो हमें Limit की जो टेक्निक्स है, रैशनलाइजेशन, फैक्टराइजेशन, एक्सपेंशन का यूज, Standard Limits, Sandwich Theorem, ये सब कहाँ काम आता है? ये सब तब काम आता है जब वहाँ पर कोई इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बने। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म का मेरा मतलब है कि ऐसी फॉर्म जिसको फर्स्ट इंस्टेंस पे आप वैल्यू नहीं बता पाओगे। समझ में आया? फर्स्ट इंस्टेंस पे आप वैल्यू नहीं बता पाओगे, बट हम उसको थोड़ा सिंप्लीफाई करें, मॉडिफाई करें, उस पर Limit सॉल्व करने की टेक्निक लगाएँ तो हम जवाब बता पाते हैं। बट सीधा सीधा जवाब जैसे आप यहाँ पाँच बता पा रहे हो वैसे नहीं बता पाते, समझे? तो ऐसी कितनी फॉर्म्स है बेटा? सेवन इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स है, जिसमें से these are the must one. बस सारा सवाल ले दे के इसी पे आके रुकेगा हमेशा। That is zero upon zero and infinity upon infinity. अच्छा, जीरो अपॉन जीरो की बात करता हूँ, पहले आपने देख लिया अच्छे से। यही सेवन इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बने, मतलब आपको Limit की चीजें लगानी है, ध्यान सुनना। अब जीरो अपॉन जीरो में भी चार वेराइटी है। कैसी वेराइटी है? चार वेराइटी। यहाँ पर जीरो अपॉन जीरो लिखने का मतलब है zero approaching upon zero approaching. Basically ये होता है बेटा, जीरो अप्रोचिंग, ऐप नहीं लिखा है, अप्रोचिंग लिखा है, upon zero approaching, this is indeterminate form, पहला पार्ट। इसमें कई कई बार आपको ऐसा भी बनेगा, exact zero, exact zero upon zero approaching, फिर sir exact zero upon exact zero, और अगला ये है exact zero upon exact zero हो गया ना, और ऊपर लिख दो zero approaching upon exact zero, zero approaching upon exact zero, ठीक है। हाँ, मैं आपको मतलब समझा देता हूं। ये इसके जीरो बाय जीरो के आपके सामने ये चार वैरायटी आएगी किसी ना किसी सवाल में। इनमें से अगर इनडिटर्मिनेंट की बात करूँ तो सिर्फ ये अकेली इनडिटर्मिनेंट है, बाकी इन सब की वैल्यू आप देखते ही बताएँगे। ध्यान सुनना, ऊपर एग्जैक्ट जीरो और नीचे जीरो अप्रोचिंग की बात हो रही है। ऊपर एग्जैक्ट जीरो, नीचे भी एग्जैक्ट जीरो, ऊपर जीरो अप्रोचिंग, नीचे एग्जैक्ट जीरो। सर पहली चीज तो आप, हम जानते हैं कि जब जब गणित में चाहे कोई सा भी चैप्टर हो, जब जब गणित में डिनोमिनेटर एग्जैक्ट जीरो बनता है, ठीक है, ऊपर भी चाहे एग्जैक्ट जीरो बने, जब जब डिनोमिनेटर एग्जैक्ट जीरो बनता है तो दिस इज नॉट डिफाइंड, ठीक है। नॉट डिफाइंड का मतलब है, वैसे आप वन साइडेड वाला कॉन्सेप्ट समझ चुके हो, तो इस तरफ वाली Limit अपने को कैलकुलेट करनी ही नहीं है, है ना। डिनोमिनेटर में एग्जैक्ट जीरो बन गया तो सर Limit के सवाल में डिनोमिनेटर में एग्जैक्ट जीरो बना, मतलब आप उस तरफ आगे जहाँ पे आपको आना ही नहीं था। बट फिर भी मैं आपको एज ए क्लैरिटी के हिसाब से बता रहा हूँ, ये दोनों इनडिटर्मिनेंट फॉर्म नहीं है जी, ये दोनों इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स नहीं है।
आया ना सर? ये क्या है? Exact zero upon zero approaching, बिल्कुल सही। Exact zero upon zero approaching, इसकी वैल्यू जीरो होती है। जैसे ही आपको ये वाली चीज दिखाई दे, इसकी वैल्यू एग्जैक्ट जीरो होती है, सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। ये कभी होगा नहीं, या होगा तो आपको यहां आना नहीं है, ये हुआ तो जवाब जीरो। अब बचा हमारे पास ले दे के ये वाली कहानी, इसको हम सॉल्व करने के लिए limits वाला जो चैप्टर है, जो टेक्निक्स है, limits वाली टेक्निक लगाएंगे, limits वाली मेथड या limits वाले मेथड आप बोल दीजिए। limits वाले हम क्या लगाएंगे बेटा, इसमें मेथड लगाएंगे, समझ गए? तो चार रूप दिखे जिसमें से दो होंगे नहीं, एक हुआ तो जवाब सीधा सीधा। जैसे मान लो इसका एग्जाम्पल बताऊं, एग्जाम्पल बहुत आसान है। अब जब आप इसको चेक करोगे तो मैंने बोला कि x को वन से थोड़ा सा छोटा नंबर रख, मैं सिर्फ लेफ्ट हैंड Limit पूछ रहा हूं, ध्यान रखना। हाँ, मैं मेरी मर्जी, मैं लेफ्ट हैंड Limit पूछ रहा हूं। तो मैंने बोला वन से थोड़ा छोटा नंबर रख, ऊपर जो है वो अब की बार जीरो अप्रोचिंग नहीं है। हाँ, नीचे वन से थोड़ा सा छोटा नंबर का मतलब समझ पा रहे हो, वन से थोड़ा छोटा नंबर का मतलब है सर zero point nine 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 types. तो उसमें से जब आप वन घटाओगे तो ये जीरो नहीं आएगा, बट कि ये जीरो अप्रोचिंग आएगा, minus zero point zero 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 one, exact zero नहीं बना है, जीरो अप्रोचिंग बोलते हैं इसको। तो ये वाली जो फॉर्म है, कितने लोगों को समझ में आया कि denominator is not exact zero, this is zero approaching, but numerator is exact zero, this answer is exact zero. समझ गए? आप वन से छोटा सा नंबर कोई रखो, वन से थोड़ा सा छोटा नंबर रखो, जैसे कि आपने zero point nine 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 ऐसा रखा, इसका एग्जैक्ट, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जो है वो एग्जैक्ट जीरो होता है। तो this is not an indeterminate form. समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? ठीक है, मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। तो पहली फॉर्म ये होगी, इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी, इन्फिनिटी जब भी आएगा तो इन्फिनिटी हमेशा ही अप्रोचिंग होता है, कभी भी एग्जैक्ट इन्फिनिटी हम पहुंचते ही नहीं है। क्या कभी पहुंच पाए हो एग्जैक्ट इन्फिनिटी पे या माइनस इन्फिनिटी, माइनस इन्फिनिटी पे? तो आंसर इज सर नो। अब ये जो अगली फॉर्म है that is zero into infinity, इसका भी बता देता हूं, ठीक है, हाँ, क्योंकि ये चीजें क्लियर होनी चाहिए। जीरो इंटू इन्फिनिटी में ध्यान रखना, इन्फिनिटी कभी एग्जैक्ट होता ही नहीं है। सर कौन कौन एग्जैक्ट हो सकता है? जीरो एग्जैक्ट हो सकता है। तो एक तो आपने बोला zero approaching multiplied by infinity. अब अब कुछ लोग बोलेंगे सर आपको इन्फिनिटी के बगल में भी इन्फिनिटी अप्रोचिंग लिखना चाहिए, तो मेरी बात ध्यान सुन, इन्फिनिटी हमेशा अप्रोचिंग ही होता है, हम इन्फिनिटी की तरफ ही जा रहे हैं, आज तक कोई नहीं पहुंच पाया वहां तक, समझ पाए? तो जब भी इन्फिनिटी लिखे मतलब वो इन्फिनिटी अप्रोचिंग ही है। एक फॉर्म इसका ये निकल के आता है। दूसरा exact zero Exact zero multiplied by infinity. तो ये कोई इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं है जी, इसकी वैल्यू एग्जैक्ट जीरो आती है और ये हमारे पास इनडिटर्मिनेट फॉर्म है जिसपे हम LIMITS वाली टेक्निक लगाएँगे, जिसपे हम लिमिट वाली टेक्निक या लिमिट वाले मेथड लगाएँगे। कोई बोले सर इसका एग्जाम्पल अभी दे के आया था, <laughs> अभी दे के आया था, अभी तो बताया था। हम्म, ओहो सर एक्स अगर वन से थोड़ा छोटा होगा ये होगा लगभग minus zero point zero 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 one. Sir ये पूरी वैल्यू लगभग माइनस इन्फिनिटी। मैं जब इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी की मतलब जब मैं यहाँ पे इन्फिनिटी लिख रहा हूँ इसका मतलब पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है। तो ये जा रहा है सर माइनस इन्फिनिटी की ओर, ये जा रहा है एग्जैक्ट जीरो की ओर। तो exact zero into minus infinity जवाब आपने जीरो बताया था, बिल्कुल सही, समझ गए। तो ये है। और क्या है भैया, ये हो गया वन की पावर इन्फिनिटी में भी वापस इन्फिनिटी हमेशा अप्रोचिंग है, तो इसमें भी देख लो। हम्म, वन की पावर इन्फिनिटी में इसकी सिर्फ एक ही इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, दैट इज वन अप्रोचिंग की पावर इन्फिनिटी। अगर मैं इसमें ऐसा कर दूँ दैट इज एग्जैक्ट वन की पावर इन्फिनिटी, तो ये कोई इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं है जी, इसकी वैल्यू होती है वन। एग्जैक्ट वन की पावर इन्फिनिटी इज वन। वन की तरफ अप्रोच कर रहा है तब आप बोलोगे कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। जीरो की पावर जीरो और इन्फिनिटी की पावर जीरो, इसको और देख लेते हैं, इनको क्यों छोड़े ऑब्वियसली। सर जीरो की पावर जीरो, इसमें आप जिसको इनडिटर्मिनेट फॉर्म बोल रहे हो वो ये वाली है, जीरो अप्रोचिंग की पावर जीरो अप्रोचिंग, ठीक है। कहीं भी मान लो यहां पर एग्जैक्ट जीरो और यहां पर जीरो अप्रोचिंग, ठीक है, और यहां पर जीरो अप्रोचिंग, इसकी पावर एग्जैक्ट जीरो, और लास्ट इज एग्जैक्ट जीरो की पावर एग्जैक्ट जीरो, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, ये है वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म जो आपको, जिसपे आपको LIMITS वाली टेक्निक लगानी पड़ेगी जो आप सीखने वाले हैं इस चैप्टर में। एग्जैक्ट जीरो की पावर जीरो अप्रोचिंग, <clears throat> तो दैट इज जीरो, ठीक है, दैट इज क्या बोलोगे आप, जीरो, बिल्कुल सही। जीरो अप्रोचिंग की power exact zero, zero approaching की पावर एग्जैक्ट जीरो, इसको आप बोलोगे दैट इज वन, ठीक है, इसको आप क्या बोलोगे जी, वन। एग्जैक्ट जीरो की power exact zero, this is not defined, ये क्या होता है बेटा? नॉट डिफाइंड। तो चार वैरायटी आपके सामने आ सकती है, जिसमें से तीन का तो सीधा सीधा ही जवाब पता चल रहा है। यहाँ जाके आप बोलेंगे कि भैया ये कहानी है, समझ गए। एक और रह गया, कौन सा है? इन्फिनिटी की पावर जीरो। इन्फिनिटी की पावर जीरो में बेटा एक ही फॉर्मेट है। मान लो इन्फिनिटी की पावर जीरो में, ठीक है, तो इन्फिनिटी की पावर जीरो अप्रोचिंग और इन्फिनिटी की पावर में एग्जैक्ट जीरो, इसकी वैल्यू वन होती है, ये वाली इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है जिसके लिए हम वैल्यू निकालने के लिए लिमिट की टेक्निक लगाएँगे, ठीक है। तो सारा मैंने आपको बता दिया, ध्यान रखिएगा प्लीज। अच्छा, इनको इनडिटर्मिनेंट क्यों बोलते हैं उस पर भी हम जा सकते हैं, बट इतना भी कैलकुलेशन मतलब कैलकुलेशन या फिर ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बेसिकली <clears throat> जैसे मान लो कोई न्यूमरेटर टू की तरफ जा रहा हो और डिनोमिनेटर थ्री की तरफ जा रहा हो, तो हम ये देखते ही बता सकते हैं कि ये एक्सप्रेशन जो है ये टू अपॉन थ्री की तरफ जाएगा, ठीक है। But in many of the cases जब न्यूमरेटर जीरो की तरफ जा रहा हो, डिनोमिनेटर जीरो की तरफ जा रहा हो, तो ये वैल्यू वन की तरफ भी जा सकती है, ये फाइव की तरफ भी जा सकती है, ये सेवन की तरफ भी जा सकती है, ये माइनस हंड्रेड की तरफ भी जा सकती है, समझ गए। तो अभी जो मैंने इससे पहले वाला फॉर्मेट लिखा, आप इसको हल्के से हिंट से समझने की कोशिश करना कि इन्हीं को ही इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स क्यों बोलते हैं। क्योंकि जैसे मैंने बोला कि न्यूमरेटर टू की तरफ, डिनोमिनेटर थ्री की तरफ, तो पूरा एक्सप्रेशन टू अपॉन थ्री की तरफ गया, देखते ही पता चल रहा है सबको, कोई इनडिटर्मिनेंट फॉर्म नहीं है, सीधा सीधा जवाब आ रहा है। बट सर इस पर्टिकुलर केस में हम ऐसे बहुत सारे सवाल देखेंगे जिसमें जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म बन रही है, कभी कभी आंसर वन आ रहा है, कभी कभी हाफ आ रहा है, कभी कभी माइनस हाफ आ रहा है, कभी कभी फाइव आ रहा है। मतलब ये जो फॉर्म है ये आप देखते ही नहीं बता सकते कि ये किस नंबर की तरफ जाएगी, तो हमें पता करना पड़ेगा कि ये किस नंबर की तरफ जा रही है, इस वजह से ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है। इसमें एक मेजर कंफ्यूजन बच्चों को वो भी रहता है, जीरो की पावर इंफिनिटी, ठीक है। तो वैसे ही सर जो जीरो की पावर इंफिनिटी वाली चीज है वो कोई इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है ही नहीं। मैं आपसे पूछूं कि जीरो की पावर इंफिनिटी, एग्जैक्ट जीरो की पावर इंफिनिटी है तो, तो भैया एग्जैक्ट जीरो, समझ गए। जीरो अप्रोचिंग की पावर इंफिनिटी, जीरो अप्रोचिंग मतलब जीरो के आसपास कोई नंबर है, उसकी पावर एक बहुत बड़ा नंबर, समझ पा रहे हो, तो this value is zero obviously दोनों ही केस में। तो ये कोई इनडिटर्मिनेंट फॉर्म नहीं है, बच्चे अपने मर्जी से, समझ पा रहे हो, अपनी मर्जी से कैसे कि सर जीरो की पावर जीरो है, इन्फिनिटी की पावर जीरो है, तो जीरो की पावर इन्फिनिटी भी एक इनडिटर्मिनेंट फॉर्म लिखो। भैया ये मैंने अपनी मर्जी से नहीं लिखा है, ये वो फॉर्म्स हैं जो हम जब इनको देखते हैं, सॉल्व करते हैं तो किस नंबर की तरफ जाएगा नहीं बता सकते, जबकि इस पर्टिकुलर केस में मैं बता सकता हूं जीरो की तरफ जाने वाले नंबर की पावर इन्फिनिटी रखोगे तो जवाब जीरो ही आएगा, हम्म, हमेशा। वैसे ही एक इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी वाली फॉर्म, ये कोई इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है ही नहीं, इन्फिनिटी और इन्फिनिटी को जोड़ोगे तो जवाब इन्फिनिटी ही आएगा, ये कोई इनडिटर्मिनेंट फॉर्म नहीं है। बीच में माइनस साइन हो तब इन्फिनिटी, तब इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बनती है। मेरे ख्याल से आप बात समझ गए होंगे, मेरे ख्याल से इतना थ्योरेटिकल एनालिसिस बहुत है। फटाफट अब हम बात करते हैं कि आगे आने वाले क्वेश्चंस में सबसे बेसिक फॉर्म जो है ना वो बता देता हूं। हम्म, ऑल्दो मैं अभी एक्सप्लेन करूँगा यहाँ पे, सबसे बेसिक फॉर्म ये दोनों है और इन दोनों का सबसे बेसिक इलाज भी आपको बताया जाएगा। ये बाकी सब जो भी फॉर्म्स है ये घूम फिर के लास्ट में जाकर इन्हीं पे आके अटकती है, घूम फिर के लास्ट में जाकर इन्हीं पर ही आके अटकती है। बहुत बढ़िया सर, फटाफट आ जाओ। वो बोल रहा है कि अगर आपको जीरो बाई जीरो फॉर्म दिखे तो आप फैक्टराइजेशन का यूज करोगे, ठीक है। ये एक टेक्निक है, हम सारे तरीके से सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस को, घबराइए नहीं। फैक्टराइजेशन अगर आपको लगाना है, मतलब आपको पता चल रहा है कि एक्स को कहीं ले जाने पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों जीरो की तरफ जा रहे हैं। इसका मतलब सर वो जो नंबर आप जिस तरफ एक्स को लेके जा रहे हो, न्यूमरेटर भी उस पर जीरो हो जा रहा है, डिनोमिनेटर भी जीरो हो जा रहा है। इसका मतलब सर वो नंबर उन दोनों का फैक्टर है। उस फैक्टर को कॉमन लो जिसकी वजह से न्यूमरेटर डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है, दोनों को कैंसिल करो, जवाब लिख दिए। इसको बोलते हैं फैक्टराइजेशन। <clears throat> ये एक बेसिक टेक्निक है जीरो बाय जीरो की। दूसरा जो पॉइंट है, ये सारे नौ के नौ पॉइंट पढ़ने से पहले शायद आपने इस लाइन पे ध्यान नहीं दिया। हाँ, These lines will make your concept of limit super fine. These nine lines will make your concept super fine. हाँ, थोड़ा राइमिंग करने की कोशिश करने की कोशिश किया है ना। हाँ, हाँ, ये नाइन पॉइंट से ध्यान रखिएगा बैक ऑफ द माइंड में, बाकी सवाल करेंगे तो और अच्छे से बात आपको पच जाएगी। <clears throat> जीरो बाय जीरो में फैक्टराइजेशन, इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी में हम क्या करते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से highest power of variable common लेते हैं। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से हम क्या करते हैं, highest power of variable common लेते हैं, ठीक है। ये दोनों zero by zero into infinity वाली में ये वाला जो तरीका है स्लाइट चेंज, ठीक है, एक तो ये वाला एक्स की जगह वन अपॉन टी रखने वाला, या फिर स्लाइट चेंज। स्लाइट चेंज का मतलब है सिंप्लीफिकेशन आ जाता है इसमें, सिंप्लीफिकेशन आ जाता है, कैंसिलेशन आ जाता है, सब्स्टिट्यूशन आ जाता है। मतलब बेसिकली जीरो इंटू इन्फिनिटी वाले जो सवाल आपको दिखाई दे उसमें अगर आप x की जगह वन बाई टी रखोगे, ये एक जनरल अप्रोच है, ऐसा नहीं कि हर बार x की जगह वन बाई टी रखने से सॉल्व हो जाएगा, बट ये एक जनरल अप्रोच अगर आप ऐसा करते हैं तो वो जो फॉर्म है वो या तो जीरो बाई जीरो या इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी में कन्वर्ट हो जाएगी। और zero by zero infinity by infinity कैसे सॉल्व करते हैं वो मैं आपको समझा चुका हूं। फिर हमारे पास अगली फॉर्म आती है इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, इसमें भी सब्सटीट्यूशन और स्लाइट चेंज। यहां पर स्लाइट चेंज का मतलब, बेसिक मतलब जो मेरे दिमाग में आ रहा है वो मैं बता देता हूं, that is taking LCM. Sir इस सवालों में भी आप अगर कुछ किसी को कुछ बोल दो, इसको टी मान लो, उसको टी मान लो, तो ये फॉर्म्स भी रिजल्ट करती है डायरेक्टली या तो जीरो बाय जीरो या इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी में। मतलब ये दो मेन फॉर्म्स हैं। ये सर ये वाली और ये वाली तो आपने ऐसा ऐसा करने के बाद में इसमें बदलना सिखा दिया। ये सब एक सोचने का तरीका है बेटा जी, आगे हम सवाल सॉल्व करेंगे तो और अच्छे से बातें क्लियर होगी, समझ पा रहे हो। फिर एक सबसे मजेदार रूल <laughs> जिसके तुम सब लोग फैन हो, that is L H rule. समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? कौन सा रूल बेटा? L H rule, L hospital rule, ठीक है। हाँ, वैसे इसको लॉपिटल बोलते हैं, हॉस्पिटल नहीं बोलते हैं। इसको हम कौन सा रूल बोलते हैं? L H rule.
ठीक है सर, एल एच रूल सबसे पहली चीज कौन सी दो फॉर्म्स पे एप्लीकेबल है, सब जगह नहीं लगता ये, जीरो बाय जीरो और इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी पे। सर ये एल एच रूल बोलता क्या है कि limit x approaches to a f x upon g x. ये सवाल आपको सॉल्व करने के लिए दिया। आपने इसमें फॉर्म चेक की, या तो form zero approaching upon zero approaching या फिर इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी वाली बनी। इसके बाद में ये जो रूल है वो ये बोलता है, <clears throat> ये जो रूल है वो ये बोलता है, आप क्या करो, limit x approaches to a ही रखो, न्यूमरेटर में एफ का डेरिवेटिव, फंक्शन का डेरिवेटिव, मतलब न्यूमरेटर की जगह उसका डेरिवेटिव लिख दो, डिनोमिनेटर की जगह उसका डेरिवेटिव लिख दो, ठीक है, आया ना। न्यूमरेटर की जगह उसका डेरिवेटिव लिख दो, डिनोमिनेटर की जगह उसका डेरिवेटिव लिख दो। U अपॉन वी रूल नहीं लगाया गया है जी, न्यूमरेटर की जगह न्यूमरेटर का डेरिवेटिव, सिंपल डिफरेंशिएशन, न्यूमरेटर की जगह न्यूमरेटर का डेरिवेटिव, समझ गए, हाँ है ना, वेरी गुड। नाउ सर इसमें अब एक बताए क्या होता है, ये कोई साइकिल या कोई कहानी नहीं है कि चलानी शुरू कर दी चलते ही जाओ। आपको इसमें बस एक ही चैलेंज है, हर स्टेप के बाद में यहां पर फॉर्म चेक करो, फॉर्म चेक करो, समझ गए। मतलब आपने एक बार डिफरेंशिएशन किया, क्या अभी भी जीरो बाय जीरो और इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी बन रहा है? अगर अभी भी जीरो बाय जीरो और इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी बन रहा है तो आप आगे चल सकते हैं। आगे चलने का मेरा मतलब है कि आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एक बार और फंक्शन का डेरिवेटिव, हाँ ये चलता जाएगा। कब तक चलता जाएगा? जब तक है जान नहीं, जब तक जीरो बाय जीरो और जब तक जीरो बाय जीरो और इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म खत्म ना हो, समझ गए? हाँ, अब सर हमें कैसे पता चलेगा कि कहां खत्म होगी बीच में? तो आपको हर स्टेप के बाद में चेक करना पड़ेगा, हर स्टेप के बाद में आपको जो है वो फॉर्म चेक करनी पड़ेगी, भैया अब जीरो बाय जीरो बन रहा है कि नहीं बन रहा है, बन रहा है या फिर इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी बन रहा है तो लगाते जाओ, और अगर आपको लगे कि रुक खत्म हो गया है तो वहीं पे जवाब आ जाएगा, समझ गए? तो मेरे ख्याल से बात समझ में आती है, ठीक है। हाँ, अब मैं आपको एक मजेदार चीज बताता हूँ। बच्चे इस देखकर एज ए स्टूडेंट जब मैं था <laughs> इलेवेंथ या ट्वेल्थ में जब हमें पढ़ाया गया, हम्म, तो मैं बड़ा खुश हुआ। मैं कहा वाह यार ये तो बढ़िया हो गया, डिफरेंशिएशन सबको आता है, मतलब लिमिट के आपने सर सारे सवाल बता ही दिए कि घूम फिर के zero by zero infinity by infinity पे आके रुकेंगे, और zero by zero infinity by infinity को सॉल्व करने का ये रहा तरीका। <laughs> मैंने कहा ये एक क्या है, कैंडी टाइप की सिचुएशन है, समझ में, लॉलीपॉप। हाँ हर जगह नहीं लगा पाओगे। हाँ डिफरेंशिएशन इतना भयंकर हो जाता है, डिफरेंशिएशन इतना भयंकर हो जाता है कि आँसू आ जाएँगे, ध्यान रखना। तो आपको L-Hospital, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यूज नहीं कर रहा, इसको अपने दिमाग में रखना है। पैरेलल में बाकी टेक्निक भी सीखनी है, फैक्टराइजेशन, एक्सपेंशन का यूज, रैशनलाइजेशन, ठीक है, हाँ, Standard Limits, ये सब भी सीखना है, इसको भी दिमाग में रखना है। और ये जो है ये किसी के साथ भी मिक्स किया जा सकता है, समझाऊँगा जब सवाल सॉल्व करके दिखाऊँगा तब। तो भैया पॉइंट चार तो ये, पॉइंट नंबर पाँच ये, पॉइंट नंबर छह ये। वो बोल रहे हैं कभी भी स्क्वायर रूट्स आ जाएँ आपको किसी भी लिमिट के सवाल में, ये एक जनरल अपीयरेंस है, कहीं पे आपको रूट आता हुआ दिखाई दे तो आप क्या करें, रैशनलाइजेशन करें, दिमाग में रखिएगा, ठीक है। Greatest integer fractional part signum mod x, ये लोग जब आ जाएँ तो आपको लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग अलग कैलकुलेट करनी चाहिए। आगे चल के कुछ सवालों में आप देखेंगे कि मैं अब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग अलग कैलकुलेट नहीं करूँगा। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? आया ना? मैं क्या करूँगा, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट एक साथ कैलकुलेट करूँगा। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक Graph बना के दिखाया था, <clears throat> x बराबर टू पर वैल्यू आ रही है पांच। Now sir आप ध्यान से देखोगे तो इसमें आप चाहे टू लेफ्ट साइड से अप्रोच करो चाहे राइट साइड से अप्रोच करो, आंसर फाइव ही आएगा, ठीक है। तो ये वाले जो ग्राफ्स होते हैं ना बेटा, ये कैसे Graph है, कॉन्टिन्यूअस है। तो इसमें आप ऐसा ही बोल देते हो इन जनरल कि हम एक्स को टू की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, कौन साइड से कर रहे हैं उससे फर्क नहीं पड़ता। अब सर ये वाले लोग आने की वजह से क्या होगा, या कोई भी ऐसा फंक्शन आ जाए जिसकी वजह से डिसकंटिन्यूटी है, मैं आपको हर सवाल में बताऊँगा कि अब अलग अलग कैलकुलेट करो, अब अब साथ में कैलकुलेट करो। ये क्या है, ये फंक्शन टूटते हैं। ग्रेटेस्ट इंटीजर का Graph ऐसा होता है, अबे हट जा, मतलब टूटा हुआ Graph होता है। फ्रैक्शनल पार्ट का Graph ऐसा होता है, समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? हाँ है ना। फिर सर मॉड एक्स का Graph ऐसा होता है, टूटता तो नहीं बट इस पे डेफिनेशन बदलती है। फिर Signum ऑफ एक्स का Graph में सर ऐसा होता है, ठीक है। तो बेसिकली मैं I am trying to से कि कहीं पर भी आपको ऐसा लगे कि किसी की वजह से फंक्शन की डेफिनेशन बदल रही है या डिसकंटिन्यूटी आ रही है, तो आप वहाँ पर लेफ्ट हैंड लिमिट या राइट हैंड लिमिट अलग अलग कैलकुलेट करोगे। और उसका सबसे बढ़िया हिंट है कि ये लोग बैठे हो तब आपको L H L R H L अलग अलग कैलकुलेट करनी है। सबसे बढ़िया कि भैया यहाँ पर ध्यान रखना कि मॉड रूट या फिर मॉड दिखाने का एक ही तरीका नहीं है, मॉड दिखाने का यहाँ पर सिर्फ एक ही तरीका नहीं है कि आपको ऐसे मॉड के साइन लगा के दिखाएँ। कई कई बार ऐसा भी जादू करता है, ध्यान रखना, और उस जादू में तुम पिघल जाओगे। वाह सर डिनोमिनेटर रूट के अंदर तो सर एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, पता नहीं भाई साहब कौन सी जल्दी में थे और सीधा सीधा एक्स प्लस वन लिख दिया। जैसे तुमने सीधा सीधा एक्स प्लस वन लिखा, समझ जाना जी डी बी डी होगी। और जी डी बी डी भी कैसी हुई, पाँच नंबर का नुकसान हो गया, क्योंकि अगर मॉड लगाते तो सही जवाब आता, चार मिलते। ऐसा करके आए हो अब कुछ नहीं सर, घर पे माइनस वन लेके आएँगे तो चार वो और एक माइनस वन, पाँच नंबर गए सर हमारे से, समझ पा रहे हो? तो ये मैंने अलग से लिख दिया है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा प्लीज, ठीक है। Point number nine is the most critical point. किसी भी क्वेश्चन में सबसे पहले फॉर्म चेक करो। फॉर्म चेक करो मतलब कि जीरो बाय जीरो है, इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी है, इनडिटर्मिनेट फॉर्म है कि नहीं है, और अगर है तो कौन सी फॉर्म को कैसे अप्रोच करना है वो बताएँगे, और अगर नहीं है तो सीधा जवाब बताओ। तो सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, सबसे पहले फॉर्म चेक करो, फॉर्म कि कौन सी फॉर्म का क्वेश्चन है ये, ठीक है। जब इनडिटर्मिनेट फॉर्म बनेगी तभी one of the above methods लगाने हैं, जो ऊपर सिखा गया हूँ बातें वो तभी लगानी है जब इनडिटर्मिनेट फॉर्म बने, अदरवाइज डायरेक्ट आंसर आएगा। डायरेक्ट आंसर मतलब वही एक्स स्क्वायर प्लस वन में अगर एक्स को टू की तरफ ले जाऊँ तो ये पूरा फंक्शन फाइव की तरफ जाएगा। कोई मेथड या कोई टेक्निक लगाने की जरूरत ही नहीं है। क्या मेरी बात समझ गए? हाँ है ना? हाँ, बस एक दो थ्योरेटिकल बातें और, क्योंकि ये बातें बतानी बड़ी जरूरी हैं, ये बातें बतानी बड़ी जरूरी है, क्योंकि अगर ये बातें नहीं जानोगे तो तुम्हारा जो जवाब है वो कहीं ना कहीं जाके गलत होगा, ठीक है। हाँ, तो मैं नहीं चाहता कि आपका जो ये आसान सा और सिंपल सा मासूम सा चैप्टर है इसमें आप गड़बड़ करो। ध्यान सुनना मेरी बात। अब अगर ये पॉइंट्स ध्यान रखोगे तो आंसर कभी गलत नहीं आएगा। ये वो मिस्टेक्स हैं जो बच्चे जनरली क्लास में, क्वेश्चंस में करते हैं, जिसकी वजह से उनका गलत जवाब आता है। ध्यान सुनिएगा प्लीज। बीच क्वेश्चन में आप उन्हीं एक्सप्रेशंस की वैल्यू पुट कर सकते हो जो पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लिकेशन में हो और उनकी वैल्यू नॉन जीरो फाइनाइट हो। मैं आपको दो सिचुएशन देता हूं, मेरी बात ध्यान सुनना। यहां पर आपको अभी मैं एक मोटा मोटा आइडिया दे रहा हूं, असली बातें आपको सवाल में जाने पर ही समझ में आएँगी, ठीक है। जैसे कि limit x approaches to a, जो जी एक्स फंक्शन है उस पूरे की वैल्यू आ रही है टू, ठीक है। फिर मैंने आपको एक सवाल दिया कि limit x approaches to a f x into g x minus three upon, ऐसे ही कुछ भी लिख रहा हूं यार, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, एक ये, ठीक है। और दूसरा फिर मैंने आपको सवाल दिया ये वाला, और ये वाला। इससे मैं आपको एक हल्का हल्का आइडिया बताना चाह रहा हूं बेटा, समझ में आया? बाकी सिचुएशन कहां सीखेंगे, ठीक है। हमें अभी ये जानकारी पता है कि जब हम x को a की तरफ लेके जाते हैं तो gx जो भी फंक्शन है, gx जो भी फंक्शन है मतलब समझो कि x की खूब सारी टर्म्स हैं, वो सारी टर्म्स मिलके टू की तरफ जाती हैं, हमें ये पता है। Fx कहां जाता है और वो कहां जाता है मुझे नहीं पता।
तो एक बच्चे ने पता है क्या किया, जब इससे अगले स्टेप में आया तो बोला सर आपको इस एक्सप्रेशन की वैल्यू पता है ये टू की तरफ जाता है? मैंने कहा हाँ। तो बोले इसकी जगह टू रख दो। तो अगले अगले स्टेप पे आते ही उसने इसको ऐसा बना दिया, मतलब और भी एक्स की टर्म्स वहाँ बैठी थी, और भी एक्स की टर्म्स वहाँ बैठी थी, पर उसने सिर्फ इस एक्स की टर्म्स का वैल्यू, मतलब जी एक्स में जो एक्स थे उनको हटाकर सिर्फ वहाँ टू रखा और बाकी सारी टर्म्स को उसने एज इट इज रखा। ठीक है, और फिर वो आगे इस सवाल को सॉल्व कर रहा है। तो ये जो पॉइंट मैंने यहाँ लिखवाया है ये बोल रहा है कि ऐसा नहीं करना है। जिस एक्सप्रेशन की आप वैल्यू पुट कर रहे हो उसमें दो खास बात होनी चाहिए। पहले ही उसकी वैल्यू नॉन जीरो फाइनाइट होनी चाहिए, जीरो भी नहीं होनी चाहिए और फाइनाइट भी होनी चाहिए। तो ठीक है सर, इसकी वैल्यू नॉन जीरो फाइनाइट है। दूसरा, आप उसकी वैल्यू तभी पुट करोगे जब वो बाकी पूरे एक्सप्रेशन के साथ, बाकी पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लीकेशन में हो। तो सर ये जो है ये बीच में फंसा हुआ है, ये सिर्फ एफ एक्स के साथ मल्टीप्लीकेशन में है, फिर थ्री घट रहा है और डिवाइड में ये कुछ लिखा हुआ है। तो आप ऐसे चलते सवाल में आधे एक्स की वैल्यूज पुट करके उनको गायब नहीं कर सकते। आगे चल के कुछ सवालों में मैं ऐसा करूँगा तब तुम्हारे दिमाग में तुम खुजाओगे सर कि आपने बोला था नहीं कर सकते, तो कब नहीं कर सकते वो ध्यान समझना। चलते सवाल में जिस एक्सप्रेशन की आप वैल्यू पुट कर रहे हो, बाकी एक्स आप नहीं हिला रहे हो, बस आपने एक एक्सप्रेशन को या कुछ टर्म्स को गायब कर दिया, उनकी वैल्यू रख दी, आपको पता था, ऐसा कुछ जानकारी थी। ये आप तभी कर सकते हो जब वो एक्सप्रेशन पूरे फंक्शन के साथ, बाकी पूरे के साथ मल्टीप्लीकेशन में हो, और अब की बार ये मल्टीप्लीकेशन में नहीं है, इस वजह से आप ये वैल्यू नहीं पुट कर सकते। मैंने बोला यहाँ इसमें सर हमें ये तो नहीं पता इसकी वैल्यू क्या होगी, बट ये वाला जो एक्सप्रेशन है इसकी वैल्यू टू जा रही है। बोलो हाँ या ना? बोलो हाँ सर। फिर ये क्या बन जाएगा, इसको क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, f x minus three upon x square minus five, बिल्कुल सही। और सर इसकी जगह टू पुट कर सकते हैं, तो आंसर इज यस. अब की बार कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैंने जिस एक्सप्रेशन की वैल्यू पुट की वो बाकी पूरे के साथ मल्टीप्लीकेशन में है और इसकी वैल्यू नॉन जीरो फाइनाइट है। जीरो होती तब भी नहीं पुट करता, इन्फिनिटी होती तब भी नहीं पुट करता, और अगर ये मल्टीप्लीकेशन में नहीं होता तब भी नहीं पुट करता। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? आया ना। अब यहाँ आ जाओ सर, क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, जी एक्स की जगह टू, तो ये आ जाएगा पूरा माइनस टू, तो ये भी आंसर यस है। अब कुछ लोग बोलेंगे सर ये तो डिवीजन में है, अब इसको डिवीजन की जगह ऐसे देखना, हाँ है ना, और Limit x लेके जा रहे हो ए की तरफ। सर ये पूरा जो एक्सप्रेशन है इस पूरे की वैल्यू कितनी आ रही है, जब आप जी एक्स की जगह टू रखोगे तो ये आ रहा है माइनस हाफ। क्या हम ये वैल्यू यहाँ पुट कर सकते हैं? तो आंसर इज सर यस। कैसे? ये वैल्यू नॉन जीरो है, फाइनाइट है और बाकी पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लीकेशन में है, तो ये करना भी सही है। क्या मेरी बात समझ गए कि नहीं समझे? बोलो। ऐसा चल के करेंगे आगे, ठीक है, ये वाला काम मत करना। अब एक बच्चा बोलता है कि सर क्या हम, ध्यान सुनना मेरी बात, मजेदार बात है ये, क्या हम यहां से यहां जाते वक्त इसकी value a square plus five लिख सकते थे क्या? हाँ लिख सकते हो, क्योंकि ए कोई भी नंबर हो, ए स्क्वायर प्लस फाइव क्या होगा, हमेशा नॉन जीरो कांस्टेंट, मतलब नॉन जीरो ही तो होगा। और ये ए स्क्वायर प्लस फाइव जो है या one upon x square plus five पूरे एक्सप्रेशन मल्टीप्लीकेशन में है, हम्म, ठीक है, ये तुम्हें डिवीजन में दिख रहा है, बट आप इस पूरे एक्सप्रेशन को one upon x square plus five से मल्टीप्लीकेशन भी देख सकते हो, तो उसकी वैल्यू पुट कर दो, समझ पा रहे हो? तो ये वाला जो पॉइंट है दिस इज इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिएगा प्लीज, ये मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। अगली बात पे आइए। <clears throat> बहुत सारी किताबों में ऐसा लिखा होता है और उसके साथ साथ जानकारी भी लिखी होती है। <clears throat> Limit x approaches to a, आपको दो अलग अलग फंक्शंस दिखाई दिए, ठीक है, तो ऐसा लिखा जाता है, ये अलजेब्रा ऑफ limits वाली बातें बताते हैं कई बार, ठीक है, कि दोनों पर Limit अलग अलग बांट दो, प्लस और माइनस साइन जो लिखा हुआ है वो ऐसे अलग अलग बांट दो, ठीक है। पहली चीज आप ये तभी कर सकते हो जब ये दोनों वैल्यूज क्या हो, फाइनाइट, ठीक है, ये पूरा आंसर फाइनाइट होना चाहिए। अब मैंने फाइनाइट बोला है, नॉन जीरो नहीं बोला है, फाइनाइट मतलब कोई भी फाइनाइट नंबर, और सर ये भी पूरा क्या होना चाहिए, finite. Then this thing is clear, एकदम ट्रू है। But sir maximum number of questions में हमें ये पता ही नहीं होता एफ एक्स और जी एक्स खुद अलग अलग वैल्यू कहाँ जाएंगे, या दोनों फाइनाइट नहीं है। तो जब फाइनाइट नहीं हो तो तब आप ऐसे नहीं बांट सकते, तब आप ऐसे नहीं बांट सकते। पहली चीज ये देखो, दोनों की वैल्यू फाइनाइट है, इसकी वैल्यू आ रही है पांच, इसकी वैल्यू आ रही है तीन, बांट दो, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों पे अलग अलग Limit सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। फिर एक सबसे इंपॉर्टेंट बात सर, कई कई सवालों में हमें ऐसा होगा कि हमें ये पता ही नहीं होगा कि ये दोनों फाइनाइट आ रहे हैं कि नॉन फाइनाइट आ रहे हैं। तो फिर एक हमने क्या किया सर, बच्चों वाला काम हमने क्या, हमने इस पे Limit बांट दी बिना जाने कि ये फाइनाइट है कि नहीं। मेरी बात पूरी ध्यान सुनोगे ना तब बात समझ में आएगी, वरना फिर तुम बोलोगे कि सर आपने ये बताया था, उसने ये बताया था, वहां ये लिखा हुआ है, यहां ये लिखा हुआ है। मैं आपको प्योर एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं कि ऐसा ऐसा करते हैं, ध्यान रखना प्लीज। हमें ये नहीं पता कि ये फाइनाइट है कि नहीं है, हमने सर ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, हमने दोनों पे अलग अलग बांट दिया। अब ध्यान सुनना, अब इनको दोबारा रीक्लब नहीं कर सकते आप। हम्म, दोनों का अलग अलग जवाब निकालो, अगर फाइनाइट आ रहा है तो, मतलब दोनों का अलग अलग जवाब निकालो। रीक्लब का मतलब कि आपने पहले दोनों पे अलग अलग बांट दिया बिना जाने, बिल्कुल सही बांट सकते हैं। फिर आप क्या करो, इनको रीक्लब नहीं कर सकते। रीक्लब मतलब इसको थोड़ा सॉल्व किया, इसको थोड़ा सॉल्व किया, फिर limit x approaches to a फिर से कॉमन ले लिया, समझ में आया? तो नो रीक्लब, दोबारा नहीं मिला सकते। अगर आपका यहाँ से जवाब आता है तो ठीक, वरना पूरे सवाल को सॉल्व करो, रीक्लब मत करना। और अगर आपको रीक्लब करने की ज़रूरत पड़े, आपको लगे कि सर बड़ी इच्छा हो रही है, तो पूरे पे लगाओ काटा, फिर इनको यहीं से स्टार्ट करो वापस सवाल को, फिर लिमिट मत बांटना। तो अगर मैं संक्षिप्त में बताने की कोशिश करूँ, शॉर्ट में मैंने क्या बताया कि आप बांट सकते हो जब दोनों फाइनाइट हो, वो एक अलग कहानी है। बट हमेशा कई बार ये नहीं पता होता, हमने ऐसे ही बांट दिया, बांट दिया। अब मैं ये बोल रहा हूं कि बांट दो तो दोबारा मत मिलाना, बस दोनों को अलग अलग सॉल्व करो, फिर दोनों को अलग अलग सॉल्व करो। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? आया ना? और अलग अलग सॉल्व करके जवाब तक पहुंच पाओ तो अच्छी बात है, वरना फिर आपको बस एक ही चीज ध्यान रखना है कि रीक्लब मत करिएगा बीच में चल के, कि सवाल को आपने बीच में जाके वापस से रीक्लब कर दिया इनको, नहीं जी, ठीक है। और अगर फाइनाइट नहीं है तो बांट ही नहीं सकते। जैसे कि सबसे बढ़िया एग्जांपल ये वाला सवाल है, limit x approaches to two, one upon x minus two minus one upon x square minus four. मुझे नहीं पता इसका जवाब क्या आएगा, बट अभी सर जब आप एक्स को टू की तरफ लेके जाओगे, ये है इन्फिनिटी और ये भी इन्फिनिटी, तो ये इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी की फॉर्म बन रही है, ध्यान सुनना। बट अगर कोई इंसान इस पे बांट दे कि मैं तो इस पे भी बांट दूंगा और इस पे भी बांट दूंगा, समझ पा रहे हो, मैं इस पे भी बांट दूंगा और इस पे भी बांट दूंगा, तो उसको तो ऐसा दिखाई देगा इन्फिनिटी, फिर ये अलग इन्फिनिटी, तो इसका जो लिमिट का जवाब आया वो आ रहा है non finite, does not exist, और ये भी डज नॉट एग्जिस्ट। तो ऐसे तो इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी का कोई भी सवाल नहीं सॉल्व कर पाओगे बांटने के बाद, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशंस में हम बांटते ही नहीं है लिमिट को, ठीक है। तो एक पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बहुत होगी ज्ञान की बातें, अब धीरे धीरे सवालों की ओर चलते हैं, फटाफट देखना जरा। <clears throat> एक ये और देख लो, limit x approaches to a, ये जो यहां लिखा हुआ है ना, ये इसके नीचे लिखा हुआ है, एक ही बात है, ठीक है। हाँ, limit x approaches to a mod of f x, तो ये अंदर लेके जा सकते हैं, बिल्कुल सही। लिमिट को जो है वो आप अंदर लेके जाओ, मॉड बाद में लगा देना। Limit x approaches to a, ये ऐसा लिखा हुआ है, limit x approaches to a, function जो है वो ई की पावर में बैठा है, तो इस पूरी लिमिट को ई की पावर में लेके जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ऐसा सिर्फ आप तब तब कर सकते हो जैसे किसी फंक्शन के अंदर, बेसिकली आपको ये देखते पता चलेगा कि ये कंपोजिट फंक्शन लिखा हुआ है, ई की पावर में एफ एक्स, तो ई की पावर में आपने फंक्शन बिठा दिया, तो आप इसको अंदर लेके जा रहे हो, जैसे वहां पे दिख रहा है मॉड के अंदर एफ एक्स, तो किसी फंक्शन के अंदर अगर एफ एक्स बैठा है और एक्स पे लिमिट लगी है, तो आप वहां पर लिमिट तभी लेके जा सकते हो उस एक्सप्रेशन के पास जब ये बाहर वाला फंक्शन क्या हो, कॉन्टिन्यूअस। ई की पावर एक्स भी कॉन्टिन्यूअस होता है और मॉड एक्स भी कॉन्टिन्यूअस होता है, ई की पावर एक्स भी कॉन्टिन्यूअस होता है और मॉड एक्स भी कॉन्टिन्यूअस होता है। अब की बार यहां पर जो बॉक्स इस्तेमाल किए गए हैं, these box are nothing but greatest integer function. कौन सा फंक्शन है बेटा ये? GIF. अब की बार देखो यहां पे बाहर लगी हुई थी लिमिट, बॉक्स के अंदर एफ एक्स था ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले में, अंदर आप नहीं लेके जा सकते बिकॉज ये जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है ये कैसा होता है, डिसकंटिन्यूअस।
ये कैसा होता है बेटा? डिसकंटिन्यूअस, इसलिए ये हमेशा बराबर नहीं है। ऊपर वाली दोनों बातें एकदम क्लियर है, ट्रू है, समझ पा रहे हो? हम्म, आ, हम्म, एक ये वाली चीज और देख लो, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, फिर सवालों पे। यहां पर भी जो जो आपको ये दिखाई दे रहा है, this is GIF. GIF मतलब ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, बॉक्स का मतलब है GIF. ये एक कंफ्यूजन वाला पॉइंट है, बट मैंने यहां पर आपको, अगर आप इस चीज को ध्यान से देखोगे तो ये क्लियर ही हो जाएगा। पूरे फंक्शन की आपने पहले निकाली Limit, फिर उस पर ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाया। Sir according to concept Limit एक अप्रोचिंग वैल्यू है कि एग्जैक्ट वैल्यू है? जो भी हम Limit निकालते हैं सॉल्व करने के बाद में, वो एक अप्रोचिंग वैल्यू होती है कि एग्जैक्ट वैल्यू होती है? इन दोनों में से आप किस पे क्लिक करोगे? एग्जैक्ट वैल्यू सर। Limit का जवाब होता है एग्जैक्ट वैल्यू, अप्रोचिंग वैल्यू नहीं होती वो। तो यहां पर आपको क्या करना है, पहले Limit कैलकुलेट करना है, फिर उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाना है। तो बहुत अच्छी बात है सर, हो जाएगा। यहां पर क्या हो रहा है, एफ एक्स जिस तरफ से अप्रोच कर रहा है, अप्रोचिंग के ऊपर ही उसने ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा दिया, क्योंकि जैसे जैसे आप एक्स को ए की तरफ ले जाओगे वैसे वैसे एफ एक्स कहीं ना कहीं जाना स्टार्ट करेगा और जाते वक्त ही ग्रेटेस्ट इंटीजर लग देगा, तो उस पर वैल्यू बदल जाती है। ठीक है, अभी इन दोनों एग्जांपल्स पे आने की बजाय मैं उस Graph पे चलता हूं जहां पर आपको कहानी अच्छे समझ में आएगी। एक Graph हमने डिस्कस किया था, हाँ है ना, एक Graph हमने डिस्कस किया था, ये वाला, आ जाओ, ठीक है, हाँ हाँ, घबराइएगा नहीं, ये मत सोचना कि सर आपने सारा Graph हटा दिया, नहीं जी, Graph सारा नहीं हटाया, घबराए नहीं। हाँ, वो जो सॉल्यूशन था वो एज इट इज कॉपीड है, घबराए नहीं, कॉपीड है मतलब पिछली स्लाइड पे है वो, मैंने उसका कॉपी कर लिया है। वाह सर आप तो टेक्निकली बड़ी साउंड है हमसे। हाँ बेटा साउंड है, और <laughs> आजकल हमारी शेप थोड़ी राउंड है। हाँ सर मोटे हो रखे हो, अबे तुम्हें समझ में आ रहा है कि नहीं ये बता देना। हाँ, सर कौन सी बात पूछ रहे हो आप, मोटे हो रखे हो वो? अबे वो नहीं बे, ये Limit वाली चीजें। सर सवाल कब आएंगे? अभी आएंगे सवाल, का टेंशन ले रहे हो, ठीक है। अब जैसे मैं यहां पे आपसे दो तीन सवाल पूछता हूं, ध्यान सुनना मेरी बात। <clears throat> जैसे मैंने पूछा, पहली चीज Limit x approaches to one, f x क्या है? मतलब ये वाली वैल्यू आप तभी बता पाओगे जब वो एग्जिस्ट कर रही हो। तो वन को लेफ्ट साइड से राइट साइड से अप्रोच करोगे तो इस पॉइंट की तरफ Graph जाएगा, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है वन, ठीक है। अब मैंने आपसे ये सवाल पूछा कि Limit x approaches to one f x का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या है?
और फिर मैंने आपसे ये वाला सवाल पूछा, limit x approaches to one, f x पे सिर्फ ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा दूं तो क्या है? मेरी बात ध्यान से, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसमें पहले Limit निकालो, फिर ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा दो उस पर, और इसमें फंक्शन जिस तरफ जाते हुए पर ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाए, पहले हम इसको समझते हैं, ध्यान रखना। अब एक बार बताओ, ये तो सर साफ साफ बहुत आसान है, अंदर वाली वैल्यू हमें पता है, अंदर वाली वैल्यू जो है वो हमें पता है, दिस इज एग्जैक्ट वन, हाँ है ना? कैसे पता सर? Limit की वैल्यू एग्जैक्ट वन आ रही है। एग्जैक्ट वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है सर? एग्जैक्ट वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर वन होता है। No need to say this, हमें ये बात आपको बताने की जरूरत ही नहीं है, हमें पता है एग्जैक्ट वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर ये। इस सिचुएशन में क्या हो रहा है, अब इसको आप ऐसे डिटेल में देखो। जब आप x को वन की तरफ लेके जा रहे हो, x को वन की तरफ जा रहे हो लेफ्ट या राइट से, तो ये फंक्शन का Graph किस तरफ से जा रहा है सर? जा तो इस पॉइंट की तरफ रहा है, वन की तरफ जा रहा है, जा तो इस पॉइंट की तरफ रहा है, वन की तरफ जा रहा है, मतलब पूरा फंक्शन। बट मैं आपसे पूछ रहा हूं कि वन को भी किस साइड से अप्रोच कर रहा है सर? ये नीचे वाली तरफ से। Sir what do you mean by नीचे वाली तरफ से? नीचे वाली तरफ से मतलब है कि जब जब x वन प्लस या वन माइनस की तरफ जा रहा है तो जो फंक्शन है उसकी अप्रोचिंग देखो किस तरफ है सर। अप्रोचिंग वन, वन की तरफ जा रहा है, बट वन की तरफ भी कहां से? नीचे से वन की तरफ। देख पा रहे हो ये Graph नीचे से वन की तरफ जा रहा है, मतलब वन को अप्रोच किया जा रहा है, बट कौन सी साइड से? वन माइनस से। अब इसमें कंफ्यूज मत होना, ये मत बोल देना कि सर इस Limit का जवाब होगा वन माइनस, नहीं जी, जिस नंबर की तरफ जा रहा होता है वो exact number will be our answer. But हम ये देखते हैं कि उस नंबर की तरफ भी हम किस तरफ से जा रहे हैं, तो उस नंबर की तरफ हम जा रहे हैं सर वन माइनस की तरफ से। मतलब जैसे जैसे आप x को वन की तरफ ले जाओगे वैसे वैसे फंक्शन ये जा रहा है वन माइनस। सर ये कभी वन भी नहीं होगा और ये कभी वन प्लस भी नहीं है, दोनों ही सिचुएशन में दोनों तरफ से ही नीचे की तरफ से अप्रोच कर रहा है। तो एक बार बताओ वन से छोटे नंबर्स के ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होते हैं भैया? जीरो। इसका जवाब क्या आया? एग्जैक्ट जीरो। अब की बार हमें फंक्शन उस पॉइंट की तरफ किस साइड से अप्रोच कर रहा है वो भी देखना बड़ा जरूरी है। समझ गए कि नहीं समझे? हाँ है ना, ठीक है। जैसे एक सवाल और पूछता हूं, यहां भी पूछूंगा, घबराओ मत। जैसे इस पे, इसकी लेफ्ट हैंड Limit की तो बात नहीं कर रहा हूं। जैसे limit x approaches to three plus f x का ग्रेटेस्ट इंटीजर और limit x approaches to three plus, अब सिर्फ एफ एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर। और थ्री प्लस सिर्फ क्यों? क्योंकि थ्री माइनस तो एग्जिस्ट ही नहीं करती, इस वजह से थ्री प्लस की बात कर रहा हूं। तो राइट साइड से अगर जाता हूं तो सर ये पूरा Graph जा रहा है इस पॉइंट की ओर, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है टू, तो पहले हम जब अंदर वाले को सॉल्व करेंगे तो उसका जवाब आएगा एग्जैक्ट टू, और एग्जैक्ट टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर बेटा जी होता है टू। क्या आपको ये बात समझ में आई? तो आंसर इज यस।
नाउ सर जब आप थ्री प्लस की तरफ से जाओगे तो ये Graph जो है ये इस पॉइंट की तरफ जाएगा और ये टू को नीचे से अप्रोच कर रहा है, समझ पा रहे हो, ऐसे जाएगा, ये नीचे से टू की तरफ जा रहा है, तो मतलब ये जो फंक्शन है ये जा रहा है टू माइनस की तरफ से, जा टू की तरफ ही रहा है बट टू को भी नीचे से, मतलब ऐसे, तो टू से छोटा होकर टू की तरफ जा रहा है, मतलब टू से थोड़ा सा कम है बट जा टू की तरफ रहा है, तो टू माइनस का ग्रेटेस्ट इंटीजर इज वन। क्या मेरी बात समझ में आती है? अरे बोलो। हाँ सर। अब जैसे इस पे आ जाओ, जैसे मैं इसकी बात करूं, हाँ, limit x approaches to minus two, minus two के राइट में जाते हैं और फिर हम आ जाते हैं माइनस टू के लेफ्ट में, ठीक है। और अब की बार मैंने दोनों में ही एफ एक्स पे ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाया, ध्यान रखना एफ एक्स पे ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाया। तो अब मैंने बोला कि ध्यान से सुन के बता कि जब मैं इस तरफ से जाऊंगा तो ये फंक्शन इस पॉइंट की तरफ जा रहा है, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है जीरो और ये जीरो से जीरो की तरफ जा रहा है बट जीरो को कौन साइड से, ऊपर वाली साइड से, कौन साइड से बेटा, ऊपर वाली साइड से। तो ये जो अंदर लिखा हुआ है ना, ये लिखा हुआ है जीरो प्लस, एफ एक्स जा जीरो की तरफ रहा है बट कैसा लिखा हुआ है, जीरो प्लस, और जीरो प्लस का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो है ना। फिर मैंने बोला कि लेफ्ट साइड से अगर मैं अप्रोच करूं तो, तो सर अगर लेफ्ट साइड से अप्रोच करोगे अब की बार ना ही Graph ऊपर से ना ही नीचे से, एग्जैक्ट माइनस वन, समझ में आया? अब की बार जो Graph है वो कैसा जा रहा है, this is exact minus one. हाँ, क्योंकि अब की बार देखो ना आप माइनस टू को लेफ्ट साइड से अप्रोच करो, मैंने एक गड़बड़ कर दी, ठीक है, एक गड़बड़ क्या है, आ, ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। माइनस का मतलब है लेफ्ट साइड से, तो लेफ्ट साइड वाला, और प्लस का मतलब है राइट साइड से, ठीक है। हाँ, अब अगर मान लो आप राइट साइड से अप्रोच करते हो तो सर जो फंक्शन है ना वो इस पॉइंट की ओर जा रहा है। मैंने बोला इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है माइनस वन, मैंने कहा Graph माइनस वन को ऊपर से आ रहा है कि नीचे से? बोले सर कहीं से नहीं, बराबर से, बराबर मतलब एग्जैक्ट माइनस वन, और एग्जैक्ट माइनस वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है बेटा माइनस वन, ठीक है। तो आप ऐसे इसको सोच सकते हैं, ठीक है, आया ना, ऐसे आप इसको सोच सकते हैं। वैसे ही जब मान लो फटाफट बस लास्ट है ये, limit x approaches to minus three minus minus three को लेफ्ट साइड से अप्रोच करेंगे और जो फंक्शन है सिर्फ उस पर ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाया है। तो जब आप लेफ्ट साइड से अप्रोच करोगे तो फंक्शन ऐसे नीचे से जीरो की तरफ आएगा। नीचे से जीरो की तरफ आने का मतलब है कि अंदर वाला फंक्शन है वो जीरो माइनस की तरफ जा रहा है, जीरो से थोड़ा सा छोटा, और जीरो से थोड़े से छोटे नंबर्स का greatest integer is minus one. मेरे ख्याल से बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो ये वैल्यूज मैंने आपको बताई और ये फिर ग्रेटेस्ट इंटीजर वाली कहानी बता दी।
ठीक है, आई होप एंड बिलीव बात समझ में आती होगी। यहाँ पर साइन एक्स और एक्स वाली कहानी समझाने के लिए मैं एक आपको ग्राफ याद रखने के लिए बोलूँगा, and this graph is very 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 useful, believe me. ठीक है, इसको याद रखिएगा। ठीक है सर, एक तो इस पे टेन एक्स का ग्राफ बना दो इसी पे, और एक इस पे साइन एक्स का ग्राफ बना दो। ठीक है, तो भाई साहब ये वाला जो ग्राफ है ये है साइन एक्स का, ये वाला जो ग्राफ है ये y बराबर x वाली लाइन है, और सर ये वाला जो ग्राफ है ये है टेन एक्स का। ठीक है, अब आपको ये सब बताने की जरूरत, अच्छा ये आपको अभी जो मैंने बनाया इसमें हो सकता है ये यहाँ पर आपको तीनों मिलते हुए दिखाई दे, बट अगर मैं इसको जूम करके बनाऊँ तो जूम करके भैया जीरो पर ये सिचुएशन होगी, ये ऊपर से ऐसे आएगा और साइन एक्स वाला नीचे से निकल जाएगा, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ जीरो पे ही मिलते हैं। तो मैं अगर आपसे पूछूँ, ध्यान सुनना, कि as x approaches to zero plus, अगर फंक्शन जीरो प्लस की तरफ आप ग्राफ में जाना स्टार्ट करते हो, ये जो साइन एक्स अपॉन एक्स वाला एक्सप्रेशन है ये किसकी तरफ जाएगा, टेन एक्स अपॉन एक्स वाला एक्सप्रेशन है वो किसकी तरफ जाएगा, ये बताइए आप मुझे। ठीक है, और similarly as x approaches to zero minus, sine x upon x वाला एक्सप्रेशन किसकी तरफ जाएगा और टेन एक्स अपॉन एक्स वाला एक्सप्रेशन किसकी तरफ जाएगा। ठीक है, मैं आपसे क्या पूछने की कोशिश कर रहा हूं अभी समझा देता हूं, घबराइएगा नहीं। मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि जीरो से थोड़ी बड़ी वैल्यू पर, वैसे आप सभी लोगों को पता होगा कि sine x upon x standard limit है, वैल्यू आती है वन, इसको हम देखेंगे भी ट्रिग्नोमेट्रिक Standard Limit जब पढ़ेंगे, बट अभी मेरी बात ध्यान से ऐसे सुनो आप कि साइन एक्स और एक्स, ये रहा साइन एक्स, ये रहा सर वाई बराबर एक्स वाली लाइन। जैसे जैसे आप जीरो की तरफ जाओगे राइट साइड से, वैसे वैसे सर साइन एक्स और एक्स की वैल्यू बराबर होनी स्टार्ट हो जाएगी। हाँ, बराबर एग्जैक्ट कब होगी, जब एक्स बराबर जीरो होगा, बट उससे पहले तो हम यही बोल सकते हैं जैसे जैसे मैं जीरो की तरफ जा रहा हूं राइट साइड से, साइन एक्स और एक्स की वैल्यू बराबर होनी स्टार्ट हो गई, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों बराबर होने स्टार्ट हो गए। इसका मतलब सर ये वन की तरफ अप्रोच करेगा ये पूरा एक्सप्रेशन, क्योंकि जब जब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बराबर हो रहे हैं मतलब वैल्यू क्या आएगी, वन। अब मैंने पूछा कि वन भी किस साइड से, वन प्लस या वन माइनस, वो बता। तो सर आप देख पा रहे हो कि न्यूमरेटर हमेशा छोटा है, क्योंकि y बराबर x की जो लाइन है वो हमेशा ऊपर लाई कर रही है। कोई सा भी x ले लो उस पर x ज्यादा साइन x कम, कोई सा भी x ले लो x ज्यादा साइन x कम।
तो ये हो तो वन के बराबर रहा है, वन को अप्रोच करेगा पूरा एक्सप्रेशन, बट हमेशा वन से छोटा, क्योंकि न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर बड़ा है, तो वन माइनस। समझ पा रहे हो? Similarly tan x upon x, अब की बार सर ये भी, ये इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, तो वापस न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर फिर से बराबर हो रहे हैं, तो ये एक्सप्रेशन फिर से वन की तरफ जाएगा, कोई इश्यू नहीं है। बट वन की तरफ भी किस साइड से जाएगा सर? न्यूमरेटर बड़ा है, डिनोमिनेटर छोटा है अब की बार, क्योंकि टेन एक्स का Graph हमेशा बड़ा है, ऊपर लाई कर रहा है पॉजिटिव एक्स पे, तो ये जाएगा वन प्लस की तरफ। समझेगी नहीं समझे? आया ना? अब यहां आ जाओ, sine x upon x, x zero minus के लिए, तो जीरो माइनस में भी वही कहानी है। जीरो माइनस में सिर्फ इतना हुआ है कि दोनों नेगेटिव हो गए, ठीक है। बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि सर अब साइन एक्स बड़ा हो गया और एक्स छोटा हो गया। नहीं जी, न्यूमेरिकली सोच, न्यूमेरिकली अभी भी कोई सा भी एक्स लोगे तो उस पर न्यूमेरिकल वैल्यू, न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब बिना साइन के, एक्स की ही ज्यादा आएगी, साइन की तो कम आएगी। समझ में आया? तो अभी भी ये वन की तरफ जा रहा है और किस साइड से? वन माइनस से। हाँ मैं समझ सकता हूं ये वाला पॉइंट थोड़ा सा परेशान करेगा कि सर ये वन माइनस कैसे, वन से छोटा कैसे। ऑब्वियसली कोई सा भी एक्स ले ले, कोई सा भी एक्स ले ले, न्यूमेरिकल वैल्यू ज्यादा किसकी आएगी? न्यूमेरिकल वैल्यू ज्यादा आएगी सर एक्स की। न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब जितना नीचे जाते हैं तो न्यूमेरिकल वैल्यू बढ़ती जाती है। समझ पा रहे हो? तो दोनों नेगेटिव है, इस वजह से वापस से प्लस वन, क्योंकि साइन एक्स भी नेगेटिव और एक्स भी नेगेटिव, तो प्लस वन की तरफ ही जाएगा और वन से छोटा होगा। Same logic is valid for tan x, दोनों नेगेटिव है तो प्लस वन की तरफ जाएगा, बट अब की बार वन प्लस वापस से। वन प्लस क्यों सर? क्योंकि ये जो एक्सप्रेशन है इसमें न्यूमरेटर बड़ा है, डिनोमिनेटर छोटा है, ठीक है। न्यूमेरिकल वैल्यू सोचो, कोई सा भी एक्स लोगे टेन एक्स की वैल्यू ज्यादा आएगी, एक्स की वैल्यू कम आएगी, साइन एक्स की वैल्यू उससे कम आएगी। न्यूमेरिकल ऑर्डर है ये। हम्म, ठीक है जी, बस इसी पॉइंट पे ये बता दो। अब उसने बोला कि पहले आप इसकी Limit कैलकुलेट करो, जिसको नहीं याद है कोई बात नहीं, अभी पता चल जाएगा। इसकी वैल्यू होती है एग्जैक्ट वन, एग्जैक्ट वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर इज वन। पहले हमने Limit कैलकुलेट की, दैट इज एग्जैक्ट वन, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर वन। अब की बार उसने क्या किया सर, अप्रोचिंग पर ही ग्रेटेस्ट इंटीजर चिपका दिया कि जब वो जा रहा होगा Limit की वैल्यू बनने से पहले ही ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा दिया। तो ये बताओ साइन एक्स अपॉन एक्स किस साइड से जाता है सर? वन माइनस से, और वन माइनस का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है? जीरो। वन माइनस का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है? Zero. Similarly you can also say कि limit x approaches to zero tan x upon x, sir इसकी वैल्यू फिर ग्रेटेस्ट इंटीजर, एक पार्ट ये पूछा और दूसरा मैंने पूछा limit x approaches to zero tan x upon x का ग्रेटेस्ट इंटीजर। नाउ सर इसकी value exact one, exact one का ग्रेटेस्ट इंटीजर वन, वैल्यू निकालने के बाद में ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाना है। और sir tan x upon x जो है वो वन प्लस की साइड से जाता है, तो वन प्लस का ग्रेटेस्ट इंटीजर इज वन। इसमें दोनों में वन आता है, इसमें जीरो और वन आता है। आपको कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए कि ग्रेटेस्ट इंटीजर कैसे लगाए। मैंने बहुत सारे सवाल करवा दिए।
Now now we are moving to directly the questions of limit. सीधा आपको आने वाले सवालों में फॉर्म पहचाननी है और Limit का जवाब देना है। मैं फटाफट आता हूं इस सवाल पे। Limit अप्रोचेस टू वाई, मतलब Limit y approaches to zero. मैंने इस एक्सप्रेशन को ध्यान से देखा, क्या इसमें Modulus, greatest integer, fractional part, Signum x, क्या कोई ऐसी चीज है जिसकी वजह से ये टूट सके? तो आंसर इज नो। डिसकंटिन्यूटी आ सके तो आंसर इज नो, कोई नहीं है सर। तो इसको सीधा सॉल्व करेंगे हम। जैसे जैसे आप x को जीरो की तरफ ले जाओगे, ये होगा जीरो, ठीक है, वन, वन का root one, one plus one two, root two minus root two, sir numerator जाएगा जीरो की तरफ, डिनोमिनेटर भी जाएगा जीरो की तरफ। कौन सी फॉर्म है? जीरो बाई जीरो की फॉर्म है। मैंने पूछा कौन से तरीके से आप लगाना चाहते हो, तो एक बच्चा बोला कि सर आपने L-Hospital सिखाया था, एल एच रूल। मैंने बोला कि भैया एल एच रूल सिखाया था, बट आपको हर जगह एल एच रूल आपको आसानी से जवाब दे दे, दिस इज नॉट ट्रू। समझ में आया? अभी बता देता हूं, इस पे आपको चार बार डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, चार बार, या एक बार करके देखो। आ, चलो करके देखते हैं एल एच रूल से भी, क्योंकि डिनोमिनेटर से y तभी गायब होगा जब आप y को चार बार डिफरेंशिएट करोगे। सर चार चार बार डिफरेंशिएट करेंगे हम तो पागल हो जाएंगे। <laughs> मैंने कहा कोई बात नहीं, पहले इसको फटाफट रैशनलाइजेशन से कर दे फटाफट। तो सर आपने बताया था कि रूट आ जाए तो रैशनलाइज करते हैं, मैंने कहा बिल्कुल सही। और कैसे करोगे रैशनलाइज, ध्यान सुनना। वन प्लस वन प्लस वाई की पावर फोर, ठीक है, और यहां पर है माइनस रूट टू अपॉन ये रहा y की पावर फोर। इसको हमने किससे मल्टीप्लाई किया सर? हम जानते हैं बचपन में मैडम ने सिखाया था बेटा बीच में प्लस साइन लेके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड। बहुत बढ़िया, कितना बढ़िया सिखाया था मैडम ने। <clears throat> ठीक है भाई, अबे देख रहे हो ना, हाँ यस, हेलो हेलो, नजरें एकदम स्क्रीन पर, ठीक है जी। नाउ जब ऊपर वाले का मल्टीप्लीकेशन करोगे तो ऊपर वाले में क्या आ जाएगा बेटा, root of a minus b into root of a plus b is, ये आ जाएगा ए माइनस बी, एक एक रूट हटा दो ऊपर ऊपर वाला, और डिनोमिनेटर में y की पावर फोर, ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके तो ये लिखा। अब मैं एक कॉन्सेप्ट यूज कर रहा हूं, ध्यान रखना, मैंने इस पूरे एक्सप्रेशन की अगले स्टेप में आते वक्त वैल्यू ही पुट कर दी। यहां से यहां जाते वक्त है ना, कुछ y की टर्म्स को तो रख रहा हूं और कुछ की वैल्यू पुट कर दे रहा हूं। सोचो सोचो सोचो, ऐसा कैसे? जीरो रखोगे, वन, वन का root one, one plus one two, root two, ये आ जाएगा सर टू रूट टू। तो यहां पर मैं लिख दे रहा हूं one upon two root two. Sir वापस वही लॉजिक है, जिस एक्सप्रेशन की आपने वैल्यू पुट की है वो पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लीकेशन में है और उसकी वैल्यू जो है वो नॉन जीरो फाइनाइट है। मल्टीप्लीकेशन यहां पर कुछ लोग बोलेंगे सर ये तो डिवीजन में है, तो one upon this thing is multiplication में ही है, ठीक है। तो वैल्यू पुट कर सकते हैं, तो आंसर इज सर यस, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने पूछा क्या अभी भी, अभी भी क्या ये हो गया गायब? बोले नो सर, अभी भी जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है। Y को जीरो की तरफ ले जाओगे, one plus one two, two minus two zero upon zero. मैंने पूछा ऊपर वाले को थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं क्या? तो आंसर इज सर यस, वन में से माइनस टू गया तो इसको हटाओ और यहां पर माइनस वन की बत्ती लगाओ, बहुत सही। <laughs> <laughs> सर ये कैसी लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हो आप, चलता है, ठीक है, हाँ है ना। अब सर वापस से रूट आ गया तो ले आओ, कोई दिक्कत, वापस से रूट आ गया तो वापस हटाओ, कोई बात नहीं, दो रूट है तो दो बार रैशनलाइजेशन। फिर से कहानी, ऊपर वाले को सॉल्व करोगे तो सर वन प्लस वाई की पावर फोर रूट हटा दो और वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, नीचे वाई की पावर फोर ये भी ठीक है, और एक डिनोमिनेटर में one upon two root two था, बिल्कुल सही। और सर इस पूरे एक्सप्रेशन की भी आप वैल्यू पुट कर सकते हो, तो आंसर इज यस। क्यों? क्योंकि ये वाला पूरा एक्सप्रेशन बाकी सबके साथ मल्टीप्लीकेशन में है और इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, अ, इसकी वैल्यू आ रही है टू, जब आप वाई की वैल्यू जीरो रखोगे। हम्म? और सर ये, ये गया, उसके बाद में ये और ये गया, फाइनल आंसर आ गया sir one upon four root two, one upon four root two. तो ये वैल्यू एग्जिस्ट करती है और ये one upon four root two के बराबर है। मेरे ख्याल से बात समझ में आई होगी। नाउ मैं चाहूँगा कि आप इसको एक बार L-Hospital से भी करें, डिफरेंशिएशन से भी करें, ठीक है, बिल्कुल सही। मैंने आपको दूसरे वाले मेथड से बता दिया। <clears throat> एक्स को माइनस टू की तरफ लेके जा रहे हैं, ग्रेटेस्ट इंटीजर मॉड Signum और वो सब नहीं है, तो हम एक ही साथ कैलकुलेट करेंगे। मैंने पूछा जब मैं एक्स को माइनस टू लेके जाऊँगा तो सर ये जाएगा लगभग जीरो की तरफ, तो ये जाएगा सर इन्फिनिटी की तरफ, बीच में माइनस साइन है, बिल्कुल सही। माइनस टू का cube minus eight, minus eight plus eight zero, twelve upon zero वापस से इन्फिनिटी। हम्म, कौन सी फॉर्म बनी sir? Infinity minus infinity. Sir infinity minus infinity के लिए आपने क्या हमें ज्ञान की बात बताई थी, वो ज्ञान की बातें रखनी याद बड़ी जरूरी है। या तो कुछ सब्स्टिट्यूट करो या स्लाइड चेंज करो, और स्लाइड चेंज में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है एलसीएम लेना। <laughs> हो, हो, हो। सर ये तो बहुत ही आसान हो गया। मैंने पूछा कैसे, बोले सर बहुत आसान है। ये लिखा हुआ है one upon x plus two minus बारह अपॉन, एक बात बता, ये ऐसा नहीं लग रहा कि एक्स क्यूब प्लस एट वो आपको ऐसा दिखाना चाह रहा है? Sir a cube plus b cube बोलना चाह रहे हो क्या? मैंने कहा हाँ। तो a plus b into a square plus b square minus a b, ठीक लिख रहा हूं क्या? A square plus b square minus a b, है ना? बहुत बढ़िया। हाँ हाँ ठीक है। सर आपने बोला था स्लाइड चेंज का मतलब है कि आप यहां पर सिर्फ और सिर्फ क्या लेंगे, एल सी एंड एम। बहुत बढ़िया, तीनों ले लो फटाफट, एल सी और एम। सर जब आप एलसीएम लोगे तो यहां पर आ जाएगा एक्स प्लस टू इंटू ये वाली पूरी कहानी, ये वाला फैक्टर सिर्फ वहां जाएगा, ठीक है। तो x square minus two x plus four minus twelve, और तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, ये ठीक है? क्या तुझको समझ में है आर? बता भाई समझ में आ रहा है कि नहीं? सही से बताना। रिकॉर्डेड है बट बिल्कुल फील नहीं आएगी कि रिकॉर्डेड है। सर यहाँ प्लस चार था और यहाँ माइनस बारह आपने रखा, मैंने कहा बिल्कुल रखा, तो क्या समस्या है? बोले x square minus two x, तो वो बन जाएगा माइनस एट। मैंने कहा ये भी ठीक है। हाँ, ऊपर वाले के फैक्टर दिखाई दे रहे हैं क्या? हाँ सर। सर ऊपर वाले को ही आप फैक्टराइज कर दे रहे हो। अबे वहां नहीं बात कर रहा हूं, यहाँ न्यूमरेटर की बात कर रहा हूं महाराज। हाँ <laughs> तो सर आप इसको लिख सकते हो x square minus four x plus two x minus eight. वाह वाह सर वाह, ऐसा मास्टर कहाँ मिलेगा जो एक एक छोटा छोटा स्टेप करके दिखा रहा है। <laughs> एक बोले स्टेप नहीं करके दिखा रहा है, ये खुद चेक कर रहे हैं कहीं गलत ना लिख दूं। <laughs> हाँ जैसी जिसकी सोच। X plus two into x minus four, ऊपर वाले के फैक्टर, डिनोमिनेटर के factor is x plus two into x square minus two x plus four. ठीक है बेटा जी? हाँ जी बेटा जी। क्या मेरी बात समझ में आई? हाँ सर। अब एक बात बता सर, ये वो फैक्टर, अच्छा <laughs> ओहो हो, आ, थोड़ा जल्दबाजी हो गई, बिल्कुल सही, घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। पहले फॉर्म थी इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, एलसीएम लेके सिंप्लीफाई किया, तो जब आप x को माइनस टू की तरफ ले जाओगे तो ये पूरा फैक्टर जीरो, क्योंकि ये जीरो की तरफ जाएगा, और ये वाला पूरा फैक्टर भी जीरो। तो जैसे ही आप यहां पहुंचे हो ये वाली फॉर्म बन गई है अब जीरो बाय जीरो, और जीरो बाय जीरो में आपने बताया कि फैक्टराइजेशन करो, उस फैक्टर को कॉमन निकाल लो जिसकी वजह से जीरो बाय जीरो बन रहा है, तो वो कॉमन लिया, उड़ा दिया। ऊपर क्या बच रहा है? X माइनस फोर, और नीचे बच रहा है बेटा x square minus two x plus four. जब आप x की जगह माइनस टू रखोगे, अब ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं बची, सीधा जवाब आएगा। X की जगह माइनस टू तो ऊपर लिखा हुआ है माइनस सिक्स, माइनस टू का स्क्वायर फोर। सर यहां पे अगर आप माइनस टू रखोगे तो ये भी फोर, और सर ये भी फोर, चार इंटू तीन बारह माइनस छह बटे बारह, मतलब सर आंसर आ गया minus half. Answer is minus half. तो इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी की फॉर्म थी, एलसीएम लेते ही गायब हो गई। फटाफट फॉर्म बताएं सर। जब हम x को माइनस थ्री की तरफ ले जाएंगे, ध्यान से सुनना, x को माइनस थ्री की तरफ ले जाएंगे उसकी पावर फोर हो जाएगा sir eighty one minus six into nine fifty four होता है क्या? हाँ सर। तो एटी वन माइनस फिफ्टी फोर सात छ बम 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 सत्ताईस, बहुत बढ़िया सर। न्यूमरेटर जा रहा है जीरो की तरफ और आ, माइनस थ्री थ्री ज़ीरो, सत्ताईस प्लस का और माइनस का zero. Sir zero by zero form है, बहुत बढ़िया। वैसे तो सर हमें फैक्टराइजेशन लगानी चाहिए, बिल्कुल सही। X को माइनस थ्री रखने पर, x बराबर माइनस थ्री रखने पर पूरा फंक्शन जो है वो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों जीरो हो रहे हैं। इसका मतलब जो x प्लस थ्री होगा वो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों का फैक्टर होगा। तो ऊपर से x प्लस थ्री और x प्लस नीचे से x प्लस थ्री कॉमन लें। बट सर ये सब बढ़िया सवाल है, तो क्यों ना थोड़ा सा <clears throat> हाथ आजमा लिया जाए। मैंने पूछा किस पे? एल एच रूल पे। बहुत बढ़िया, क्योंकि डिफरेंशिएशन आसान लग रहा है। एल एच रूल ये बोलता है कि जो भी Limit है वो एज इट इज चलेगी। Limit x approaches to minus three, ऊपर वाले का डेरिवेटिव सर वो आ जाएगा four x cube minus twelve x, बहुत बढ़िया है ना, four x cube minus twelve x. अब डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव बता अलग से हम, आ, तो ये आ जाएगा sir three x square plus six x plus one, हाँ है ना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि डिफरेंशिएशन पहले जाओ, नहीं भैया रुक जाओ। सर आपने वहां पे चेक किया जीरो बाई जीरो फॉर्म थी, एल एच रूल में न्यूमरेटर का अलग से डिफरेंशिएशन, डिनोमिनेटर का अलग से। Now we should check the form, हम अब फॉर्म चेक कर रहे हैं। तो एक बात बता, जब मैं माइनस थ्री रखूंगा तो यहाँ पे माइनस सत्ताईस हो जाएगा, बिल्कुल सही। माइनस बारह इंटू माइनस तीन, बारह तीन छत्तीस। सर ये ऊपर जीरो नहीं बन रहा तो नीचे भी जीरो हाँ <laughs> नहीं बनेगा ऑब्वियसली, वरना फिर नॉट डिफाइंड हो जाएगा ना। तो सर ये लो, हाँ ट्वेंटी सेवन इंटू फोर कितना होता है, आठ दस, ये क्या है सर, आठ दस minus one zero eight plus thirty six upon nine into three twenty seven minus eighteen plus one, यही आपका जवाब है। सर ये कैसा जवाब है, इसको सिंप्लीफाई कौन करेगा? <laughs> वाह, अब नहीं पूछेंगे सर ये बात कि सिंप्लीफाई कौन करेगा। अगला सवाल बहुत ही मासूम, बट इसमें एक चीज जोरदार, जो भी आपको इंफिनिटी बाय इंफिनिटी की फॉर्म मैंने सिखाई, जैसे for example limit x approaches to infinity minus x square plus three x plus one divided by x minus seven x square plus two, जैसे ये वाली फॉर्म है, ठीक है। तो इसमें आपने बताया कि सर जब x इंफिनिटी जाएगा तो ऊपर वाला भी इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी और डिनोमिनेटर वाला भी माइनस इंफिनिटी, ठीक है। हाँ, तो ये इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी की फॉर्म होगी। जितनी भी आपको इनडिटर्मिनेंट में जहां पर जहां पर इंफिनिटी लिखना सिखाया है मैंने, या जहां जहां पर इनडिटर्मिनेंट फॉर्म में इंफिनिटी लिखा हुआ है, तो वो इंफिनिटी प्लस हो या माइनस हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। हाँ, नाउ मैंने अब क्या बोला, ध्यान सुनना सर, कैसे सॉल्व करते हैं। न्यूमरेटर से x की सबसे बड़ी पावर और डिनोमिनेटर से x की सबसे बड़ी पावर कॉमन ले लो। तो जैसे ही मैं अगले स्टेप में जाऊंगा, ये एक अलग सवाल है जो मैं आपको सॉल्व करवा रहा हूं।
तो सर यहाँ क्या बचेगा? यहाँ बचेगा माइनस वन, यहाँ बचेगा थ्री अपॉन एक्स और यहाँ बचेगा वन अपॉन एक्स स्क्वायर। और डिनोमिनेटर से जब आप एक्स स्क्वायर कॉमन लोगे तो यहाँ बचेगा one upon x minus seven plus two upon x square. ठीक है जी, ये बच गया। आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि जब जब एक्स अब इन्फिनिटी की तरफ जाता है, या प्लस या माइनस दोनों में से कोई सा भी, तो one upon x, one upon x square इस टाइप की चीजें कहाँ जाती है सर? जीरो की तरफ। ऑब्वियसली इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल इज जीरो, है ना। आ, और वो डिपेंड करता है जीरो, अगर आपने प्लस इन्फिनिटी है तो जीरो प्लस आएगा, माइनस इन्फिनिटी है तो जीरो माइनस आएगा, बट लगभग वैल्यू जीरो होगी। तो भैया ये भी जीरो की तरफ, ये भी जीरो की तरफ, ये भी जीरो की तरफ और ये भी जीरो की तरफ। X square x square cancel हो गया, ऊपर बचा माइनस वन, नीचे बचा माइनस सेवन, तो आंसर आ गया सर वन अपॉन सेवन। कोई परेशानी वाली बात है नहीं। ये था इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी का एक छोटा सा सवाल, जिसमें हमने सीखा कि एक्स और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से हाईएस्ट पावर कॉमन ले लो। <clears throat> वही सेम काम एक बच्चे ने यहां करने की कोशिश की। Limit x approaches to minus infinity, ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन लूंगा तो बाहर आ जाएगा एक्स, और डिनोमिनेटर में सबसे बड़ी पावर सर एक्स है तो उसको कॉमन लूंगा तो ये लो। ठीक है, हाँ है ना। अब उसने क्या किया, ये एक्स और ये एक्स उड़ा दिया, जैसा कि आपने बताया sir one upon infinity zero, zero plus one one, और वन अपॉन मतलब सिक्स अपॉन इन्फिनिटी ये भी जीरो, तो ये आंसर आ गया वन बाई थ्री। और वो ये आंसर टिक करके घर पे खुशी खुशी से आ गया। ठीक है, फिर मैंने पूछा बेटा जीडीबीडी का कौन ध्यान रखेगा? सर जीडीबीडी का क्या मतलब है? जीडीबीडी का मतलब है गड़बड़। आपको एक पॉइंट याद रखने के लिए बोला गया था और मैंने ये भी लाइन लिखी थी कि these line nine points will make your limit super fine. ठीक है, <laughs> देखा होगा ना कार्टून वो करता रहता है, वैसे ही सेम, वैसे ही सेम यहां पर होगी ना जीडीबीडी। क्या सर आपने एक्स स्क्वायर को कॉमन लिया तो बाहर एक्स ही आएगा कि मॉड एक्स आएगा? <laughs> सर ये मॉड भी लगाना होता है क्या? और क्या भाई साहब, ऐसे ना चला वो काम, समझ गए? हाँ, ऊपर तो मॉड एक्स, नीचे एक्स सिर्फ। क्या बोलती है जनता? बिल्कुल सही बोलती है सर, क्योंकि एक्स स्क्वायर से निकाला ना आपने बाहर। अब एक बात बता, अगर एक्स मॉड को जब पता चलता है कि उसके अंदर लिखा हुआ एक्स नेगेटिव है, सर कैसे पता चला कि मॉड को कि उसके अंदर लिखा हुआ एक्स नेगेटिव है? क्योंकि एक्स माइनस इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है। अरे वाह, तो जब एक्स माइनस इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है तो ये ओपन होगा माइनस एक्स के साथ, तो बाहर आएगा माइनस एक्स। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? पहले आया मॉड कॉमन लेने के बाद में, और उसको ओपन करोगे माइनस एक्स, because x जो है वो है माइनस इन्फिनिटी मतलब नेगेटिव, तो इसको वो एक और नेगेटिव साइन के साथ ओपन करेगा। अब ये और ये एक्स उड़ाओगे, बाकी सारी कहानी ठीक है, ये एक माइनस साइन बचेगा, ये वैल्यू वन और ये वन बाई थ्री।
<laughs> ये है करेक्ट आंसर। क्या है? करेक्ट आंसर। हम्म, ये एक बढ़िया सवाल है। कैसा सवाल है? बढ़िया सवाल, गुड क्वेश्चन। सोचो सोचो सोचो। रिकॉर्डेड होने का यही तो फायदा है कि आप एक बार वीडियो पॉज करके फटाफट सोच सकते हो सवाल के बारे में कि आपको क्या समझ में आ रहा है और आप इसको कैसे टैकल कर सकते हैं। ठीक है, फटाफट देखिएगा। <clears throat> नाउ सर, उसने बोला कि एक इक्वेशन है जिसकी पावर है n, मतलब उसके n रूट्स हैं। बिकॉज गणित में एक सिंपल सा हिसाब चलता है और वो सिंपल सा हिसाब क्या है कि जितने उसके रूट्स होते हैं, मतलब जितनी पावर होती है उतने ही उसके रूट्स होते हैं। तो इसके जो रूट्स हैं वो कौन-कौन है? x1, x2, x3, कहां तक? xn। ठीक है, ये इसके रूट्स है। <clears throat> बढ़िया सवाल है, ध्यान रखना, जोरदार। उसने बोला कि x को x1 की तरफ लेके जाऊं तो ये वाली पूरी लिमिट कहां जाएगी वो बताइए। यहां से देखकर आपको समझ में आना चाहिए कि एक फॉर्मेट होता है, ध्यान रखिएगा प्लीज, एक फॉर्मेट होता है, ध्यान रखिएगा, वो बता देता हूं। हाँ वैसे बता रखा है शायद, क्योंकि क्वाड्रेटिक पढ़ा चुका हूं। ठीक है <laughs> सर, क्वाड्रेटिक हो चुकी है ना आपकी manzil में कंप्लीट। तो अगर आपको कभी किसी भी, मैं सिर्फ क्वाड्रेटिक की बात कर रहा हूं, and this situation is valid for every equation. जैसे ये क्वाड्रेटिक है, आपको पता चला, जैसे ये क्वाड्रेटिक है और आपको पता चला कि इसके रूट्स अल्फा बीटा है। इसके रूट्स क्या है बेटा? अल्फा और बीटा। तो आप उस क्वाड्रेटिक को राइट साइड में ले जाकर in terms of roots factorise कर सकते हैं। यू कैन राइट, इसके फैक्टर कौन कौन से हैं sir? X minus alpha into x minus beta. ठीक है, और जो यहां पर लीडिंग कोफिशिएंट होता है वो यहीं आता है। लीडिंग कोफिशिएंट मतलब सबसे बड़ी पावर का कोफिशिएंट। तो आपको रूट्स पता थे, राइट साइड में ऐसे फैक्टराइज करके लिख दिया, और जो भी लीडिंग कोफिशिएंट होगा सबसे बड़ी पावर का कोफिशिएंट वो इस तरफ आएगा। और जैसे ही आप इसको फैक्टराइज करके लिखते हो, मतलब अब ये बन जाती है आइडेंटिटी। क्या बन जाती है? आइडेंटिटी। आइडेंटिटी का मतलब कोई सा भी एक्सपर्ट को डिफरेंशिएट करो, इंटीग्रेट करो, दिस इज ऑलवेज वैलिड। ठीक है, समझे कि नहीं समझे? तो सर आपके दिमाग में ये वाला थॉट क्यों आया? क्योंकि इसके दो रूट्स थे और ये दोनों रूट्स ब्रैकेट में कब आए? जब हम ये वाली चीज लगाते हैं। अब मान लो क्यूबिक होती तब भी ये बात वैलिड है, तीन रूट्स होते इस तरफ, तीन फैक्टर आ जाते। पावर फोर वाली हो तो चार फैक्टर्स आ जाएंगे, पावर एन वाली हो तो क्या फर्क पड़ रहा है सर, पावर एन वाले आ जाएंगे। सेम लॉजिक को इस्तेमाल करते हुए मुझे बताइए कि इसी इक्वेशन के x की power n plus a x plus b कितने रूट्स हैं सर? n रूट्स हैं। X माइनस एक्स वन सबको ब्रैकेट में लिख दो, x minus x two dot dot dot, सर लीडिंग कोफिशिएंट क्या है? सबसे बड़ी पावर का कोफिशिएंट वन है, तो यहाँ पे वन आएगा। समझ गए? सर आपको कैसे पता चला कि ये चीज लगानी है? ध्यान से देख, जिसकी Limit पूछी है उसमें सभी फैक्टर्स अलग अलग ब्रैकेट में है x के साथ, और ऐसा तभी होता है जब हम ये काम करते हैं। तो मैंने अब इसको क्या किया, ये हमारे पास क्या बन गई, आइडेंटिटी। क्या बन गई बेटा? आइडेंटिटी। सर अगर आप ध्यान से सवाल को देखोगे तो फैक्टर स्टार्ट हो रहा है x2 से, बहुत बढ़िया। फैक्टर कहां से स्टार्ट हो रहा है? x2 से, मतलब उसने इतने लोगों को रखा है, बहुत बढ़िया। तो x माइनस एक्स वन को डिवाइड कर दे, तो x की power n plus a x plus b whole divided by x minus x one बराबर यहां क्या क्या बचेगा, x minus x two, x minus x three. X one वाला फैक्टर डिवाइड कर दिया, बस बाकी सारे फैक्टर्स यहां पे एज इट इज है, है ना, है ना। बहुत बढ़िया, शाबाश। अब सर उसने क्या किया, उसने इस पे Limit लगाई है। किस पे Limit लगाई है? इस पे, कि limit x approaches to x one. और सर इस पे Limit लगाओ या इस पे Limit लगाओ एक ही बात है। मैंने पूछा कैसे एक ही बात है बेटा? क्योंकि सर ये वाली पूरी चीज इसके ही बराबर तो है। आपको इस पे Limit लगाने के लिए बोल रहा है और हमने इस पूरी चीज को सिंप्लीफाई करके इसके बराबर लिख लिया। तो how many of you agree कि ये वाली चीज जो उसने पूछी वो इसी के ही बराबर है, आया ना? तो अब हमारा फाइनल आंसर आने का वक्त आ गया है। तो जो हमारा फाइनल आंसर होगा उसमें हम limit x approaches to one, sorry x approaches to one लिख दे रहा हूं सब जगह, हम्म, यहाँ पे एक्स वन होगा, limit x approaches to x one, ठीक है। हम्म। अब हम उस पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं। तो यहां पे आ गया x की power n plus a x plus b upon x minus x one. Sir ये एक बहुत ही सिंपल Limit का सवाल बन गया, बट इस सिंपल Limit के सवाल तक पहुंचने के लिए हमने जो कैलकुलेशन की, जो सिंप्लीफिकेशन की, जो बातें बोली, उनको याद रखिएगा, ठीक है। अब मैंने पूछा कि भैया कौन सी फॉर्म बन रही है, जब जब Limit का सवाल आएगा सबसे पहले फॉर्म चेक करते हैं। बोले सर जीरो बाय जीरो की। मैंने पूछा कैसे? बोले x को x1 की तरफ ले जाओगे, x1 इस इक्वेशन का रूट है, किसी भी इक्वेशन में जब उसका रूट रखते हैं तो उसकी वैल्यू जीरो की तरफ जाती है, और सर यहां पे x1 रखोगे तो ये भी जीरो आया ना। मैंने पूछा कौन सी फॉर्म बनी? बोले सर जीरो बाय जीरो। मैंने कहा क्या इलाज है इसका? बोले सर बहुत बढ़िया इलाज है, गजब का। मैंने कहा गजब वाला ही बता दे, पहले तो बताओ फॉर्म क्या है, जीरो बाय जीरो। बोले सर एल एच रूल। मैंने कहा वाह यार, दिल खुश कर दिया। क्या कर दिया? दिल खुश।
L H rule में क्या होता है भाई साहब? न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन, सर एक्स की पावर एन का derivative x n n x की power n minus one plus a, b का कोफिशिएंट, बी जो है उसका differentiation zero, x minus x one का डेरिवेटिव वन, और Limit कहाँ जा रही है सर? एक्स वन की ओर। अब जहाँ पर एक्स दिख रहा है वहाँ पे एक्स वन पटक दो, एन एक्स वन की power n minus one plus a, ये हमारा आंसर हो गया, ये वाला। हाँ, मैं यहाँ पे ऑप्शन नहीं लेके आया हूँ, बट ऑप्शन में आपको ये वाली चीज दिखाई देगी, answer is in terms of x one. क्या मेरी बात समझ में आती है? एल एच रूल लगा सकते हैं। एल एच रूल में जब आप डिफरेंशिएशन स्टार्ट करोगे तो एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा। किसके रिस्पेक्ट में? एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन। मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। बढ़िया सवाल है, ध्यान रखिएगा प्लीज। नाउ जो अगली मेजर टेक्निक्स है जिनके बेसिस पर हम, अगली जो मेजर टेक्निक्स हैं जिनके बेसिस पर हम limits वाले क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, एक तो ये रैशनलाइजेशन होगी, फैक्टराइजेशन होगी, एल एच रूल हो गया, और एलसीएम एलसीएम लेकर ये सब हो गया, ये सब चीजें हैं। साथ में हम एक्सपेंशन भी रखते हैं। टोटल मैं आपके लिए चार और चार आठ एक्सपेंशन लेके आया हूं, ठीक है। जिसमें पहला एक्सपेंशन है वन प्लस एक्स की पावर एन का, ये है binomial theorem for any index वाली जो एक्सपेंशन है वो है। इसमें ध्यान रखना जो एक्स की वैल्यू होती है वो माइनस वन से वन के बीच में होनी चाहिए। हाँ, this is only valid if mod of x is less than one, minus one से वन के बीच में हो। ई की पावर एक्स का एक्सपेंशन ये रहा। अच्छा, अब इसमें मैं आपको कुछ समझा नहीं सकता, समझ में आया? ये एक्सपेंशन होते हैं, एक सीरीज होती है हमारे पास टेलर सीरीज, मैकलरन सीरीज, उनसे ही आता है ये सब, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन ना लें, आप इन सबको क्या करें, मेमोराइज करें, बिल्कुल सही करने ही पड़ेंगे बेटा, कोई इलाज नहीं है। कोई और इलाज होता तो सबसे पहले वही बताता, क्योंकि मुझे पता है इस पॉइंट पे सबसे ज्यादा बच्चे उखड़ते हैं। बोले सर ये कैसे, आसान है, ये जो पहले वाली है ये इसकी तीन चार टर्म्स तो तुम्हें वैसे ही सिखाई जाती है, याद है क्या? बाइनोमियल कोफिशिएंट ऐसे तो लिखते हो, एन सी जीरो, फिर एन सी वन एक्स, फिर N C two x square, यही तो होता है। बस जब आप किसी के लिए भी लिखो तो इनकी वैल्यू ओपन कर करके लिख दो। ये होता है n n minus one upon two factorial, फिर n n minus one n minus two upon three factorial, और एन सी जीरो होता है वन, तो ये तो वहाँ से याद हो जाएगी। ई की पावर एक्स तो सबसे आसान है, ठीक है, ई की पावर एक्स तो है वो सबसे आसान है, because ये जो एक्सपेंशन है, this expansion is nothing but ये है सिग्मा एक्स की पावर आर अपॉन आर का फैक्टोरियल, ठीक है, आर की वैल्यू जीरो से लेके इंफिनिटी। ये है हमारे पास ई की पावर एक्स का एक्सपेंशन, ये है हमारे पास ई की पावर एक्स का एक्सपेंशन। क्या मेरी बात समझ गए?
हाँ है ना, कोई परेशानी है बोलो। नाउ अगले वाला जो है सर, इसमें तो कुछ भी नहीं करना। अगर आपने ये वाला याद कर लिया तो ये वाला एज इट इज याद हो जाएगा। कैसे भैया? बिकॉज सर आप क्या करो, बस <clears throat> पहले इसमें अच्छे से याद हो गया ना, x की power zero upon zero factorial, x की पावर जीरो भी वन, जीरो फैक्टोरियल भी वन, x की power one upon one factorial, two upon two factorial, three upon three factorial. तो इसमें कुछ नहीं, बस आपको ए की पावर x को पहले बस इतना सा करके लिखना है, e की power x L N A, ठीक है, ये दोनों बराबर होते हैं, पहले तो आप ये समझो। तो ए की पावर x को पहले ऐसे लिखा, अब e की पावर में जो लिखा हुआ है वो ऊपर वाली सीरीज में जहां जहां पे x है वहां पर पटक दे। तो पहली टर्म वन, दूसरे में x अपॉन वन फैक्टोरियल में x की जगह x l n a, x square की जगह x l n a का स्क्वायर, तो ऊपर वाले में तो पटका है। तो बस आपको दूसरे वाली सीरीज तो यहां तक याद करनी है। मेरे ख्याल से बात समझ में आ रही होगी, आया ना। तीसरी है वो लॉग की सीरीज है, L N one plus x की, एल एन एक्स की नहीं है ये, L N one plus x की, ध्यान रखना। इसमें भी जो एक्स है वो वन के बराबर हो सकता है बट माइनस वन से बड़ा होना चाहिए, ध्यान रखना। <clears throat> नाउ इन दोनों सीरीज में बस इतना सा डिफरेंस है, इन दोनों सीरीज में इतना डिफरेंस है, इसके डिनोमिनेटर में फैक्टोरियल आते हैं और सबके साइन सेम चलते हैं, दैट इज प्लस। लॉग की जब सीरीज आएगी तो पहली चीज L N one plus x की होगी, डिनोमिनेटर में फैक्टोरियल नहीं, अब की बार नंबर आएंगे। जो ऊपर पावर होगी एक्स की, जो ऊपर पावर होगी एक्स की वही डिनोमिनेटर में, जो पावर होगी वही डिनोमिनेटर में, जो पावर होगी वही डिनोमिनेटर में। और इसमें साइन सबके सेम प्लस प्लस चलते हैं, इसमें साइन ऑल्टरनेट चलेंगे, plus minus plus minus plus minus plus minus, ठीक है, कहां तक, इन्फिनिटी तक। और L N one plus x की सीरीज ये है, तो कई कई बार आपसे मान लो L N one minus x की सीरीज पूछ ली, एक्स की जगह माइनस एक्स रख दिया, तो कुछ नहीं सर, जहां पे आपको एक्स दिख रहा है वहां पे माइनस एक्स रख दो, तो सारी टर्म्स नेगेटिव हो जाएंगी। सर सारी टर्म्स नेगेटिव क्यों होंगी? बिकॉज पावर इवन वाली होंगे तो आगे पहले से ही नेगेटिव साइन है, ऑड वालों के आगे माइनस एक्स की वजह से आ जाएगा, बस फिर समझ पा रहे हो, तो ये चलता जाएगा ऐसे। तो ई और लॉग वाली सीरीज में क्या खास बात है सर, फैक्टोरियल और जो ऊपर पावर है वही उसी का फैक्टोरियल नीचे, इसमें जो ऊपर पावर है उसी वही नंबर नीचे, साइन सारे same, sign alternate plus minus. Sir ये सीरीज स्टार्ट होती है वन से, ये वन से नहीं स्टार्ट होगी, ठीक है, क्योंकि आप ऐसे याद रख लो, जैसे इसमें x की वैल्यू जीरो रखोगे तो इसमें x की वैल्यू जीरो रखोगे तो एल एन वन जीरो होता है, तो राइट साइड में जीरो बनना चाहिए, यहाँ पे भी x जीरो रखा जाएगा। यहाँ पे अगर आप x की वैल्यू जीरो रखोगे तो लेफ्ट साइड में क्या बनेगा वन, और राइट साइड में ये वाली टर्म्स हो जाएंगी जीरो, तो यहाँ बचेगा वन, ठीक है। तो e की पावर x की सीरीज वन से स्टार्ट होती है, ये x से स्टार्ट होती है, बस। फिर <clears throat> साइन एक्स वाली सीरीज और कॉस एक्स वाली सीरीज जो है वो बहुत आसान है, ऐसे याद रखो। e की पावर x में क्या था sir, one plus x upon one factorial plus x square upon two factorial plus x cube upon three factorial, है ना।
सर ई की पावर एक्स से ही हम साइन और कॉस निकाल लेते हैं, ध्यान रखना, साइन और कॉस। साइन एक्स कैसा फंक्शन है? ऑड फंक्शन है, इसके अंदर माइनस साइन रखोगे बाहर आ जाएगा। कॉस एक्स कैसा फंक्शन है? इवन फंक्शन है, बहुत सही। अब आप एक काम करो, इससे इवन वाली टर्म्स उठा लो। इवन मतलब x की power zero upon zero factorial, x की power two upon two factorial, x की power four upon four factorial, x की power six upon six factorial. मैं आपसे वो चीजें डिस्कस कर रहा हूं, ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, जिस तरीके से मैंने याद कर रखा है बचपन से, मतलब वो इलेवन ट्वेल्थ से, वो आपको बता रहा हूं। अगर आपके पास और कोई बेटर तरीका आप देखते ही याद कर ले रहे हो, फोटोग्राफिक मेमोरी है, बहुत अच्छी बात है, फिर ये सुनने की जरूरत नहीं है। कॉस एक्स इवन फंक्शन, इसमें से इवन पावर्स अलग कर ली या इवन टर्म्स अलग कर ली, इवन पावर्स वाली। और सर साइन एक्स कैसा फंक्शन है? ऑड फंक्शन, तो एक्स की power one upon one factorial, x की power three upon three factorial, x की power five upon five factorial चलता जाएगा ऐसे। बस इनको अलग करने के बाद में ऑल्टरनेट प्लस माइनस साइन, ठीक है, इनको अलग करने के बाद में ऑल्टरनेट प्लस माइनस साइन, ऐसे चलता जाएगा। ये रही ये सीरीज सेम। तो मेरे ख्याल से ये अगर आपने e की पावर x याद कर ली तो उसमें से साइन और कॉस निकाल लेंगे। भैया सबसे मजेदार है tan और एक ये, इनकी जरूरत बहुत कम पड़ती है, इसकी तो कम पड़ेगी, लीस्ट मतलब यूज्ड बहुत कम, बट इसको भैया तीन टर्म्स तक याद कर लेना यार। हाँ, x, x क्यूब और x की पावर फाइव, टेन एक्स भी एक ऑड फंक्शन है तो सिर्फ और सिर्फ ऑड पावर्स आ रही हैं। बट ये वन अपॉन थ्री और टू अपॉन फिफ्टीन का जो लॉजिक है वो बाद में कभी समझाएंगे, अभी हमारे पास सिर्फ इसको याद करने का टाइम है सर। और एक सबसे इंपॉर्टेंट सीरीज ये वाली, वन प्लस एक्स की power one by x, one plus x की पावर वन बाई एक्स में बच्चे क्या है, कई कई बार नेता बन के इसको ये वाली सीरीज समझ लेते हैं और उसका एक्सपेंशन लगा देते हैं। वन प्लस एक्स की पावर एन का मतलब है बेटा ये कांस्टेंट होगा और ये वेरिएबल होगा, और वन प्लस एक्स की पावर वन बाई एक्स का मतलब है ये भी वेरिएबल और ये भी वेरिएबल, तो इसके लिए ये वाली सीरीज लगेगी, इसके लिए पिछले स्लाइड वाली सीरीज लगेगी, ठीक है। तो पहले आप इसको ऐसे लिखो और फिर इसको आप ऐसे ओपन कर लो वापस। कम से कम आपको ये तीन टर्म्स तक तो याद होनी चाहिए, और ये जेई यूज कर चुका है, ठीक है, used by JEE two three times, ठीक है, यूज्ड बाय जेई मतलब जेई इस पे सवाल पूछ चुका है इस एक्सपेंशन पे। जिस जिसको अब याद था तो उसके लिए सवाल जो है वो बहुत आसान हो गया, जिसको नहीं याद था या तो वो सवाल सॉल्व छोड़ के आए हैं या फिर उन्होंने बैठकर ये पहले सीरीज ड्राइव की है। सर ये ड्राइव कैसे होगी? इसको वन प्लस एक्स की सीरीज को लिख, L N one plus x की सीरीज को, सर वो ये रही। हम्म, अब सभी टर्म्स को एक्स से डिवाइड कर दे, ठीक है, सभी टर्म्स को एक्स से डिवाइड करने के बाद ई की पावर अलग कर ले, जो पीछे बचेगा उसको एक्सपेंड कर, एक्सपेंड कर, फिर कोफिशिएंट इकट्ठे कर, या तो फिर ये काम कर बैठ के पेपर में, या फिर इसको याद कर ले, या फिर जो कोई नहीं करना चाहता फिर सवाल छोड़ दे। सर नहीं छोड़ेंगे सवाल, कैसी बात कर दी, हमारे सारे के सारे जो बोलते हैं ना ड्रीम्स इंक्लाइंड है विद दिस। तो ये एक्सपेंशंस अगर आपको याद होंगे तो बहुत आसानी से आप क्वेश्चंस सॉल्व कर पाएँगे, ठीक है। हम्म, लगते हैं जी एक्सपेंशंस, ठीक है। <clears throat> ठीक है, है ना। ये एक्सपेंशन वाले क्वेश्चंस पे मैं आता हूं अभी, बिकॉज इसमें कुछ Standard Limits भी यूज हो रही है, इस वजह से पहले मैं आपको Standard Limits बता दूं, ठीक है। स्टैंडर्ड ट्रिग्नोमेट्रिक Limits, ठीक है, वो जो तीन क्वेश्चंस हैं या एक्सपेंशन वाले सवाल है वो अभी हम करेंगे। अब सबसे पहले स्टैंडर्ड ट्रिग्नोमेट्रिक Limits देख लो भैया। Sin x upon x, limit x approaches to zero, ये वैल्यू होती है वन, ठीक है। ऑल्दो हम इसको Sandwich Theorem से भी निकालते हैं या फिर उस तरीके से भी निकालते हैं, वो एक गोला बनाकर कि उसकी रेडियस जो है वो आप क्या ले लीजिए, <clears throat> एक्स ले लो, फिर इसकी जो वैल्यू आएगी ये एंगल थीटा होगा, थीटा को जीरो की तरफ ले जाओगे, वो सब भी। तो वहां से डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है, हमें पता है साइन एक्स का एक्सपेंशन क्या होता है sir, x upon one factorial minus x cube upon three factorial plus x की power five upon five factorial, ये होता है साइन एक्स। जब आप इसको एक्स से डिवाइड करोगे तो एक एक एक्स कम कर दो, यहां बचेगा वन, यहां बचेगा एक्स स्क्वायर, यहां पावर फोर। अब एक्स को जीरो लेके जाओगे तो सर जिस जिसमें एक्स बच रहा है ये सारी टर्म जीरो होगी, ये बचेगा सिर्फ और सिर्फ वन, ठीक है, हाँ है ना। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ है ना। अच्छा, जब आप ऐसा लिखते हो limit x approaches to zero sine x upon x, मतलब जीरो प्लस और जीरो माइनस दोनों पर वैल्यू वन आ रही है, तभी ऐसा लिखा गया। Sir tan x upon x, ये वाली वैल्यू भी वन होती है। अगेन आप टेन एक्स के एक्सपेंशन से जा सकते हैं। Sir one minus cos x upon x square, इसको आप चाहो तो कॉस एक्स में से वन घटा दो, जैसे कॉस एक्स वाला एक्सपेंशन है ना, ये रहा, हम्म, तो इस पूरी टर्म को उधर लेके जाओ, वन माइनस कॉस एक्स इधर, फिर एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेगा तो सिर्फ हाफ बचेगा। एक तरीका तो एक्सपेंशन से है, दूसरा तरीका इतना लोड लेने वाला नहीं है सर। <laughs> सर ये जीरो बाई जीरो की फॉर्म बन रही है, जीरो लेके जाओगे कॉस जीरो वन होता है, one minus one zero upon zero, इसका डेरिवेटिव कितना आएगा जरा बोलना। सर कॉस का डेरिवेटिव होता है माइनस साइन, तो माइनस इंटू माइनस प्लस और नीचे आ जाएगा टू एक्स। जब एक्स जीरो की तरफ जा रहा है तो sine x upon x one होता है, तो सर टू बच जाएगा, तो ये वैल्यू आती है हाफ। ये वाली जो आपके सामने लिखी गई है limits, ये सीधी सीधी है। सीधी मतलब जहां पर आपको ये वाली चीज बनती हुई दिखाई दे, आप इनको एज ए फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। Standard Limits का मतलब है ट्रिग्नोमेट्री, मतलब सॉरी, Standard Limits का मतलब है limits वाले चैप्टर के फॉर्मूलाज। ये फॉर्मूलाज हैं, ये वैल्यू आप डायरेक्टली चिपका सकते हैं। अब ये जो और करके यहां लिखा हुआ है ना, इनको समझने वाली बात है, बिकॉज ये मजेदार है, इनके बेसिस पे सवाल बहुत आते हैं। <clears throat> सर इसमें क्या कर रखा है, एक्स जीरो की तरफ जाना चाहिए, साइन के अंदर एक्स है, डिनोमिनेटर में एक्स है, तब आंसर वन आएगा, ठीक है। इन सभी में क्या है ध्यान रखना, एक्स अब की बार जीरो की तरफ नहीं जा रहा है, ए की तरफ जा रहा है, ए की तरफ, ए की तरफ। और इन सभी में पता है क्या खास बात है, ऊपर लिख देता हूं इन सभी की खास बात। जैसे जैसे आप एक्स को ए की तरफ लेके जाओगे, as x approaches to a, जो हमारा एफ एक्स है वो जीरो की तरफ जाएगा।
ठीक है? जैसे जैसे आप x को a की तरफ लेके जाओगे, बीच में लाइन खींचो, ये अलग हैं, ये सीधे सीधे तीन सवाल हैं जिसमें x zero की तरफ जाएगा और ये वाला एक्सप्रेशन हो तो जवाब ले लेना। यहां पर अब यहां से यहां जाते वक्त आपने x की जगह x की जगह x की जगह function of x, function of x मतलब x ना लिखकर वहां पर कोई भी टर्म्स हो सकती हैं x की, जो कि बहुत भयंकर भी दिख सकती हैं, बहुत बड़ी बड़ी भी हो सकती हैं। तो सर उस केस में हमें कैसे डील करना है वो आप सिखा रहे हैं, ठीक है। तो पहली चीज, x चाहे कहीं भी जाए, जो साइन के अंदर लिखा हुआ है और जो डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है वो दोनों सेम होने चाहिए, पहला कंडीशन, और दोनों जीरो की तरफ जाने चाहिए। समझ में आया? दोनों कहां जाने चाहिए? जीरो की तरफ। जो बात मैं आपको बोलना चाह रहा हूं वो ये है, जैसे ये वाला मैंने बोला कि ये वाली Limit सॉल्व करो Standard Limit की मदद से। वैसे ये जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, आप L-Hospital भी लगा सकते हैं। सर Standard Limit ये बोलती है कि साइन के अंदर और जो डिनोमिनेटर में लिखा हो वो सेम होना चाहिए, और x चाहे कहीं भी जाए वो अंदर और जो डिनोमिनेटर में लिखा हुआ सेम होने के बाद में वो जीरो की तरफ जाना चाहिए। मैंने बोला यहां पे क्या लिखा हुआ बताना जरा। सर यहां लिखा हुआ है साइन के अंदर x minus two into x minus three. पहले चेक कर लेना भैया ये फॉर्म जीरो बाई जीरो ही है। x की जगह टू रखोगे ये जीरो, साइन जीरो जीरो और ये भी जीरो, जीरो अपॉन जीरो। <clears throat> एक तो ये बन गया सर। अब यहां आओ, इसमें से एक फैक्टर x माइनस टू मैंने कॉमन लिया और एक फैक्टर यहां से x प्लस टू निकलेगा, ठीक है, इसके फैक्टराइजेशन। तो मैंने x माइनस टू यहां पे x प्लस टू डिनोमिनेटर में यहां लिख रहा हूं अलग से, ध्यान सुनना सर, सेम होना चाहिए, अंदर x माइनस टू है साथ में x माइनस थ्री भी है, तो मैंने x की जगह माइनस थ्री यहां पे मैंने डिवाइड किया और यहां पे मैंने क्या किया उससे मल्टीप्लाई कर दिया। मेरी बात ध्यान सुनना। और अब जो Limit है वो कहां जा रही है सर, Limit x जा रही है x टू की तरफ। क्या आपको Standard Limit दिखाई दी? तो आंसर इज सर यस। ये वाला जो फंक्शन है ये पूरा और ये पूरा सेम है और ये जीरो की तरफ जा रहा है, जब आप x को ए की तरफ या टू की तरफ ले जा रहे हो तो ये भी जीरो की तरफ जा रहा है, तो सेम अपॉन सेम दोनों जा रहे हैं जीरो की तरफ। अब आप इस पूरे की वैल्यू क्या बोल सकते हो, इस पूरे की वैल्यू वन। और सर बचे हुए एक्सप्रेशन में आप क्या करो, x की जगह टू रख दो, two minus three minus one, two plus two four, answer आ गया sir minus one upon four. ये हुआ Standard Limit की मदद से। Standard Limit बनाते वक्त मैंने आपको क्या बोला, सेम अपॉन सेम और वो दोनों सेम जीरो की तरफ जाने चाहिए, ठीक है। एक चीज तो ये, कोई बच्चा बोले सर मैं तो एल एच रूल से करूंगा, तेरी मर्जी है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन टू एक्स, न्यूमरेटर का differentiation cos of x square minus five x plus six, और सर कॉस के अंदर x नहीं लिखा हुआ, एक फंक्शन ऑफ x है तो उसका भी डेरिवेटिव मल्टीप्लीकेशन में आएगा, बिल्कुल सही, तो वो आ जाएगा two x minus five and limit x approaches to two. अब जब आप x को टू की तरफ ले जाओगे तो ये पूरी चीज जीरो, कॉस जीरो होता है वन। सर यहां पर जब आप x की जगह टू रखोगे तो four, four minus five that is minus one, और टू इंटू टू सर ये हो जाएगा फोर, तो ये भी आ रहा है माइनस वन अपॉन फोर। ये एल एच रूल, सॉरी ये Standard Limit से और ये हमारे पास एल एच रूल से। तो मेथड आप चाहे कोई सा भी लगाओ, बट अगर आप सही से लगा रहे हो तो जवाब क्या आएगा, सेम। ठीक है, हम्म, बहुत बढ़िया। ठीक है जी, तो मैं आपको यही बोलने की कोशिश कर रहा हूं कि फंक्शन अंदर और नीचे सेम होना चाहिए और x चाहे कहीं भी जाए दोनों सेम सेम, फंक्शन जाना चाहिए जीरो की तरफ, इसकी वैल्यू आएगी वन। सेम लॉजिक, अंदर और नीचे सेम सेम फंक्शन, इसकी वैल्यू भी वन आती है। अंदर और नीचे सेम फंक्शन, यहाँ पे x की जगह एफ एक्स रखा गया है तो ऑब्वियसली फंक्शन का square, one minus cos of f x और नीचे उसी एफ एक्स का स्क्वायर। अब की बार x जा रहा है a की तरफ और एफ एक्स जो है वो जा रहा है जीरो की तरफ, इस पूरे की वैल्यू आएगी हाफ। ठीक है, आई होप एंड बिलीव ये बात आप याद रखेंगे। Standard limits and limits which are depending on standard limits, ये तीनों इंपॉर्टेंट ज्यादा है, ये वाले सीधे सीधे ही हैं। ठीक है, अब आता हूं फिर उसके बाद में मैं standard exponential and logarithmic limits पे। बहुत आसान है, जैसे वो पहले वाला पूछ रहा है L N of one plus x upon x, इसमें क्या करें भाई, कुछ नहीं सर, Limit जब आप x को जीरो की तरफ ले जा रहे हो, आप एक तो एक्सपेंशन से कर सकते हो, लॉग वन प्लस एक्स का एक्सपेंशन मैंने आपको बता दिया है ना, उसको x से डिवाइड करके x को जीरो की तरफ ले जा, वरना सर क्या है इतनी मगजमारी करनी, ये जीरो बाई जीरो वाली फॉर्म बन रही है, तो आंसर इज यस, x को जीरो की तरफ ले जाओगे तो ठीक है, आया ना। अच्छा वैसे जो ये वाले जो मैं एक और बता दूं, हाँ कुछ वैज्ञानिक लोग भी होंगे यहाँ पर, मैंने जो आपको इनका डेरिवेशन बताया है वो साथ साथ में एक्सपेंशन से भी बताया है, वही मेन है, समझ में आया? वही मेन क्यों है, क्योंकि कई लोग क्या है फिर इस पे वो <laughs> कंट्रोवर्सी करेंगे, कंट्रोवर्सी का <laughs> सर साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स, एक्स का डेरिवेटिव वन, एक्स को जीरो की तरफ ले जाओगे कॉस जीरो वन होता है। ये बात मैंने बताई, आप लोगों ने यस सर बोल के आगे निकल लिए। कुछ लोग जब इसको खुरेदना स्टार्ट करेंगे तो वो ये बोलेंगे वैसे ही जो एल एच रूल है ना ये एनसीईआरटी के हिसाब से एग्जिस्ट नहीं करता है। ठीक है, आया ना। बेसिकली ये साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स जो होता है ना, साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स होता है, हम वो इसी चीज को यूज करके लेके आते हैं, समझ में आया? हाँ, तो कुछ लोग फिर ऐसा बोलना स्टार्ट करेंगे, वैसे ये ज्ञान की बातें हैं, इसका ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, ठीक है, तुम्हें जो बोला जा रहा है वो बिंदास करो, कहीं नहीं अटकोगे। तो कुछ लोग हो सकता है वो ये बोलेंगे सर आपने लिखा साइन एक्स अपॉन एक्स का L-Hospital से जवाब निकाल लो, जबकि हम ये तो प्रूव, अ, उसका डेरिवेटिव ही हम L-Hospital से ही प्रूव कर, अ, L-Hospital में आप डेरिवेटिव कर रहे हो, और डेरिवेटिव खुद हम लिमिट से निकालते हैं। तो ये आपने जिसके डेरिवेशन का यूज कर रहे हो उसी का ही प्रूफ आपने यूज कर लिया, ऐसा कुछ कुछ बोलेंगे तो ज्यादा दिमाग में मतलब समझ में आया? सर वैसे आपने जो बताया ना हमें कुछ नहीं समझ में आया। मैंने कहा बहुत बढ़िया, बिंदास, इनके प्रूफ आप एक्सपेंशन से देखेंगे और ये रिलेटेड है इनसे, ठीक है। अब यहां आ जा, मैंने एक एक्सपेंशन से इसका तरीका बताया, वन प्लस एक्स का एक्सपेंशन लिख ले भैया और फिर एक्स से डिवाइड कर देना, जवाब आ जाएगा अपने आप। वरना सर सीधा सीधा डिफरेंशिएशन, ऊपर वाले का derivative one upon one plus x, नीचे वाले का डेरिवेटिव वन, एक्स को जीरो की तरफ ले जाओगे ये पूरा जाएगा one, one upon one, one होता है। वाओ, ये मत पूछना हाउ, ठीक है, वाओ। सर अब की बार समस्या क्या है यहां पर, लॉग, इसमें समस्या इतनी है बस इसका बेस ए है, ई नहीं है। Always remember L N x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता है, ठीक है। Log x with base a का डेरिवेटिव क्या होता है सर, इसमें हमें क्या करना होता है, पहले एल एन एक्स बनाना होता है और log e with base a, ऐसा, sorry a with base e, नीचे एल एन ए, इसका डेरिवेटिव करोगे तो वो वन अपॉन एक्स आएगा और ये वाला फैक्टर एज इट इज रह जाएगा, समझ गए, यहां से यहां। तो basically what I am trying to say, तो एक फैक्टर इसमें वन अपॉन एल एन ए वाला आ जाएगा बस, ठीक है। वैसे इसका आंसर वन होता बट यहां पर इसका बेस जो है वो ई नहीं है इस वजह से, ठीक है। क्या मेरी बात समझ गए, आया ना? तो इसका जवाब वन अपॉन एल एन ए। अब सर अब की बार एक्स ए की तरफ जा रहा है, अंदर एक्स की जगह एफ एक्स, नीचे भी एक्स की जगह एफ एक्स, दोनों सेम, और एक्स ए की तरफ ले जाने पर ये जो फंक्शन है ये भी जीरो की तरफ, ये भी जीरो की तरफ, फंक्शन चाहे सेम होना चाहिए बस, चाहे हो कुछ भी, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी वन, समझ गए, आया ना। वापस यहां पे भी सेम है सर, वो ए की power x minus one upon x है, जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, और ऊपर वाले का डेरिवेटिव ए की power x L N A upon one, तो इसको एक्स को जीरो रखोगे अगर आप तो ये वन हो जाएगा, तो यहाँ पे जवाब आएगा एल एन ए। आप एक्सपेंशन से भी देख सकते हैं, यहाँ पर आपने ए की जगह ई रख दिया तो L N E that is one, ठीक है जी। अब यहां से यहां जाते वक्त आपने एक्स की जगह एफ एक्स रखा है और एक्स अब की बार जीरो की तरफ नहीं ए की तरफ जा रहा है, और ये एफ एक्स और ये एफ एक्स सेम होने के साथ साथ जीरो की तरफ जा रहे हैं, तो इसका जवाब भी क्या आएगा एल एन ए। तो ये हमारे पास standard exponential and logarithmic limits हैं, ये हमारे पास स्टैंडर्ड ट्रिग्नोमेट्रिक limits हैं। मेरे ख्याल से बात समझ में आती होंगी। और लास्ट एक और स्टैंडर्ड एल्जेब्राइक लिमिट होती है जिसका जवाब आता है एन ए की पावर एन माइनस वन। आप इसका जवाब L-Hospital से सोच सकते हैं, ऑल्दो हम इसको एक्सपेंशन से भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। सर इसमें L-Hospital से कैसे सोचेंगे, बहुत आसान है। जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, एक्स को ए की तरफ ले जाएगा, ए की पावर एन माइनस ए की power n, zero by zero, ऊपर वाले का डेरिवेटिव हो जाएगा एन एक्स की power n minus one upon one, और एक्स जो है वो ए की तरफ जा रहा है, ठीक है, तो एन ए की power n minus one is our answer. हमने इन सभी को ड्राइव कर लिया। धीरे धीरे जब हम आगे बढ़ेंगे, धीरे धीरे जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम इनको एज ए फॉर्मूला यूज करने वाले हैं। अब एक बच्चा बोलेगा सर इसमें एक्सपेंशन कैसे लगाएँगे, तो बहुत आसान है। आप क्या करें, आप x की जगह a plus h put कर दें, पुट a plus h कर सकते हैं सर? हाँ सर, क्योंकि सर जब आप एक्सपेंड करते हो तो आपको एक्सपेंशन के लिए दो टर्म्स की जरूरत होती है। वन प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन होता है, एक्स की पावर एन का कोई एक्सपेंशन नहीं होता है, वन प्लस, तो इसलिए मैंने क्या किया यहाँ पर a plus h put किया। तो ये क्या लिखी हुई है, लिमिट। अब ध्यान सुनना, जब जैसे जैसे आप x को a की तरफ ले जाओगे तो h नया वेरिएबल है हमारा, वो कहां जाएगा सर, जीरो की तरफ। H कहां जाएगा बेटा, जीरो की तरफ। ध्यान से देख ले आराम से, क्योंकि अगर आप x को a की तरफ ले जा रहे हो तो a minus A, h कहां जा रहा है सर, जीरो की तरफ। अब ध्यान से जहां जहां पे x दिख रहा है वहां पर ये पुट कर दे। ऑल्दो ये सब बताने की जरूरत नहीं है बट फिर भी बता देता हूं, ठीक है। ये और ये कैंसिल हो गया। अब आप एक काम कीजिए, इसमें से a कॉमन ले ले, तो a कॉमन लेगा बाहर a की power n, one plus h upon a की पावर n माइनस a की power n whole divided by h। Sir ये a की पावर n और a की पावर n फिर से कॉमन आ रहा है, मैंने कहा बहुत बढ़िया, तो a की पावर n कॉमन ले, पीछे बचेगा one plus h upon a की power n minus one whole divided by h, ठीक है। अब ये वाला जो है ये वही फॉर्मेट बन गया, ध्यान से देखना, कौन से वाला, ये लिखा हुआ है वन प्लस एक्स की पावर n और x की जगह हमें h अपॉन ए दिखाई दे रहा है, तो सर इसका एक्सपेंशन लगा देंगे आप, बिल्कुल लगा दो। तो सबसे बाहर है a की पावर n, उसकी टेंशन नहीं लेनी है। वन प्लस एक्स की पावर n का एक्सपेंशन होता है one plus n x, n into x मतलब n into h upon a, ठीक है। अगला आएगा n n minus one upon two factorial upon h square plus a square, sorry h h square upon a square. ऐसे चलता जाएगा, ऐसे क्या होगा बेटा, चलता जाएगा। लास्ट में सर एक टर्म, मतलब ये इन्फिनिटी तक चलेगा और लास्ट में यहाँ पे आपने माइनस वन बिठा रखा है, ठीक है। और नीचे हमारे पास है h। देखना जरा ध्यान से, ये माइनस वन और ये वन गया, बिल्कुल सही, ठीक है। अब ये जब ये उड़ने के बाद में हर एक टर्म से h को डिवाइड कर, तो जब ये इससे डिवाइड होगा तो ये तो टर्म गई, जब ये इससे डिवाइड होगा इसमें पावर वन बचेगी, अगले वाली टर्म में पावर एच स्क्वायर बचेगी। अब आपको पता है कि h कहां जा रहा है, सर h जा रहा है जीरो की तरफ, तो जिस जिस टर्म में h बचा जिस जिस टर्म में h बचा वो सारी टर्म्स कहाँ चलेगी सर? जीरो की तरफ। आगे वाली सारी टर्म्स कहाँ चलेगी? जीरो की तरफ। सिर्फ n अपॉन ए बच गया यहाँ पर, n upon a into a की पावर n। तो सर एक और a कैंसिल करोगे तो ये कितना आ जाएगा? A की पावर n माइनस वन, तो n इंटू ए की पावर n माइनस वन। मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आई होगी, कोई परेशानी इसमें होगी नहीं, समझ गए? अब अब हम इनका इस्तेमाल करेंगे, हाँ ना, Standard Limits का। शुरू हो जाए फटाफट। हाँ, Standard Limits पे बहुत सारे सवाल पूछे गए, बिंदास पेट भर के, बस आपको लगाना आना चाहिए, ध्यान रखना जो मैंने बताया। और अगर आप यहां से सीखना चाहते हो तो और अच्छे से सीख सकते हो। जैसे कि पहला सवाल हमारे सामने आता है, x जीरो की तरफ जा रहा है, वन माइनस कॉस जीरो वन होता है, ये जीरो हो गया। सर ये वाला factor zero one, one plus three four हो गया, और सर ये जीरो हो गया, बहुत सही। अब ध्यान सुनना, जब मैं यहां से यहां आ रहा हूं, सबसे पहले मैंने एक काम किया, मैंने इस फैक्टर की वैल्यू ही फोर पुट कर दी। कैसे सर? क्योंकि इसका वैल्यू क्या हम पुट कर सकते हैं? तो आंसर इज यस, क्योंकि इस ये एक्सप्रेशन पूरे के साथ मल्टीप्लीकेशन में है और इसकी value non zero finite number है। तो अगले स्टेप पे गया तो फोर तो यहां, यहां लिखा हुआ है sir one minus cos two x whole divided by sir यहां लिखा हुआ है एक्स और यहां लिखा हुआ है टेन फोर एक्स, और Limit जा रही है सर एक्स जीरो की तरफ। सर पता नहीं ये सवाल क्यों ऐसे चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि बेटा Standard Limit बनाओ, Standard Limit बनाओ। हमने कहा बिल्कुल बनाएंगे, टेंशन ना लाओ, ठीक है। इस एक्स को यहां से हटाया, यहां पर लगाया। सर वन माइनस कॉस वाले फॉर्मेट में जो अंदर लिखा हो डिनोमिनेटर में उसी का ही स्क्वायर होना चाहिए। वन माइनस कॉस के अंदर जो लिखा हो डिनोमिनेटर में उसी का ही स्क्वायर होना चाहिए। तो फोर एक्स स्क्वायर से आपने मल्टीप्लाई किया है तो फोर एक्स मतलब डिवाइड किया है तो मल्टीप्लाई भी कर दो। सर टेन वाली Standard Limit को बनाने के लिए जो अंदर लिखा हो वही डिनोमिनेटर में होना चाहिए सेम। तो फोर एक्स से अगर आपने डिवाइड किया है तो फोर एक्स से आप मल्टीप्लाई करें, ठीक है, हाँ है ना। अब आपको यहां पर दो तीन छोटी छोटी Standard Limits दिख रही होंगी। एक ये वाला सर कॉस के अंदर जो लिखा है और यहां जो लिखा है दोनों सेम है, इसके डिनोमिनेटर में इसका स्क्वायर भी है। एक्स को आप जीरो की तरफ ले जा रहे हो तो ये भी जीरो की तरफ जाएगा और ये भी जीरो की तरफ जाएगा। Standard Limit, Limit लगाने के लिए जवाब एकदम तैयार। इस पूरे की वैल्यू आ गई हाफ। सर सेम सेम और दोनों जा रहे हैं जीरो की तरफ तो वैल्यू आएगी one. X x x square और ये गया सर। बोलना स्टार्ट करते हैं, ऊपर एक फोर ये रहा, एक फोर ये रहा, सर ऊपर बचेगा सिक्सटीन। फिर इस पूरे की वैल्यू हाफ है मतलब वन अपॉन टू, डिनोमिनेटर में हाफ नहीं लिखा हुआ है वो मल्टीप्लीकेशन में हाफ बस, और एक हमारे पास बच गया वन अपॉन फोर।
तो सर इस पूरे की जवाब आ गया टू। इस पूरे का जवाब कितना आ गया? Option D that is two. समझ में आया कैसे कंप्लीट किया हमने? ठीक है, हाँ, यहाँ से यहाँ आते वक्त थ्री प्लस कॉस एक्स वाला फैक्टर पहले ही उड़ा दिया, रीजन पहले भी मैंने आपको दे रखा है, फिर से दिया। अगला jee main 2014 का सवाल, पहले पूछा फॉर्म कौन सी है, एक्स को जीरो की तरफ लेके जाओगे cos zero one, one into pi sine pi sir फिर से जीरो, और ये जीरो है ही। दोनों तरीके से सॉल्व करेंगे। एक बार फटाफट एल एच रूल बताओ सर। एल एच रूल तो बहुत आसान हो जाता है, जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है तो हम एल एच रूल लगा सकते हैं। साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस, और ये कितना आ जाएगा cos pi of cos square, है ना। अभी भी कहानी खत्म नहीं होगी सर, मैंने पूछा कैसे, पाई कॉस स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव, तो पाई कॉस स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव होता है बेटा two cos x, cos x का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, ठीक है, ये न्यूमरेटर का डेरिवेटिव है और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव आया two x, limit x approaches to zero. ध्यान सुनना, आपने अब एक स्टेप एल एच रूल का लगाया, अब दूसरे में समझ में आ रहा है सर अभी भी ये जीरो बाई जीरो फॉर्म है, एक्स को जीरो ले जाओगे ये जीरो और ये zero, zero by zero form, एक बार और डिफरेंशिएट करेगा तो आंसर इज नो। आपने एक बार एल एच रूल लगाया, अब एक बार Standard Limit लगा दो। हाँ सर ऐसे मिक्स कर सकते हैं स्टेप को, हाँ, क्योंकि एल एच रूल लगाने के बाद में ये जो है अब ये एक फ्रेश क्वेश्चन है, क्या है, ताजा सवाल, उसको कैसे भी सॉल्व करो। बहुत बढ़िया, क्या आप मेरे साथ रिलाई कर रहे हैं, एग्री कर रहे हैं? तो answer is sir yes. Sine x upon x value one, two two गया, कॉस जीरो वन, ठीक है, यहां पर पाई, यहां पर माइनस वन, अब भूलने का ना sir cos zero one, one cos pi क्या होता है माइनस वन, बोलना जरा सर, ऊपर बचा minus one pi one minus one, बस सर पूरा जवाब आ गया पाई। तो एक एल एच रूल और एक Standard Limit का सवाल। Standard Limit कहां लगाई sir? Sine x upon x, x zero की तरफ जा रहा है वहां वन लिख दिया। फिर एक बोला कि सर सीधा ही Standard Limit लगाओ ना यार, मैंने कहा ठीक है। इसमें आपको एक छोटी सी कला वाली कारी करनी पड़ेगी, छोटी सी कला वाली कारी। वो क्या है सर? ये मुद्दा नहीं है कि ये पूरा जीरो बाय जीरो जाना चाहिए, आपने Standard Limit समझी नहीं शायद। इसके अंदर जो लिखा होगा ना, साइन के अंदर जो लिखा होगा ये जीरो जाना चाहिए और डिनोमिनेटर में भी जीरो जाना चाहिए और दोनों सेम होने चाहिए। सर अभी तो अंदर वाला जीरो नहीं जा रहा, तो मैंने बोला कि क्या आपको एक ये सिंपल सा रूल पता है कि साइन थीटा हमेशा साइन पाई माइनस थीटा के बराबर होता है? तो आंसर इज सर यस। ऐसा करते ही भाग खुल गए हमारे, yes. Sine of that something को आप sine pi minus pi cos square x लिख सकते हैं। सर अब आप अगर x को जीरो की तरफ ले जाओगे तो cos zero one pi minus pi, अब अंदर वाला जीरो जा रहा है, जो अंदर लिखा हुआ है वही डिनोमिनेटर में होना चाहिए।
ठीक है, तो इससे डिवाइड किया, इसी से ही मल्टीप्लाई कर रहा हूं, मल्टीप्लाई करते वक्त वन माइनस ऐसा लिख दिया, है ना। ये एक्स स्क्वायर कहां से आया सर? पहले से था, इससे डिवाइड, इससे मतलब इससे डिवाइड किया और इसी से मल्टीप्लाई। सर ये जो one minus cos square x होता है, यही देखेंगे, one minus cos square x को आप अगर अलग से दो फैक्टर्स के टर्म्स में लिख सकते हो, one minus cos x into one plus cos x. अब ये एकदम भरपूर Standard Limit, कैसे भैया? ये वैल्यू वन, साइन के अंदर और जो डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है दोनों सेम है, एक्स को जीरो की तरफ ले जाने पर दोनों जीरो जीरो की तरफ जा रहे हैं, तो आंसर इज वन। सर यहां बचा है हमारे पास पाई, बहुत बढ़िया। One minus cos x upon x square, x जा रहा है जीरो की तरफ, सर इसकी Standard Limit होती है हाफ, और सर अगर एक्स जा रहा है जीरो की तरफ, cos zero one, one plus one two, two से टू कैंसिल हो गया सर, ये भी जवाब आ गया पाई। आप चाहे मेथड कोई सा भी लगाओ, जवाब सेम आएगा अगर आप कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग हैं तो। क्या मेरी बात समझ गए? चलिए जी, अगला क्वेश्चन जो है वो ये वाला क्वेश्चन है। अगेन दिस क्वेश्चन इज कहाँ पूछा गया है? JEE Mains 2019 में, और डायरेक्टली Standard Limit का सवाल है यार, देखते ही पता चलेगा आपको। फॉर्मेट साफ साफ समझ में आ रहा है। कौन सा फॉर्मेट है? एक्स की पावर एन माइनस ए की power n upon x minus a, limit x approaches to a. जवाब होता है सर एन ए की power a minus n, sorry a की पावर एन माइनस वन। ठीक है, मेरे ख्याल से बात समझ गए होंगे। लो भैया, हाँ लेफ्ट साइड का जवाब बताओगे सर। एक्स कौन है? एक्स तो एक्स है, एन कौन है? एन है फोर, फोर इंटू ए की पावर एन माइनस वन, तो एन माइनस वन हो जाएगा थ्री। ये तो लेफ्ट साइड का जवाब आ गया। Similarly limit x approaches to k, ठीक है। अब इसमें जब आप सॉल्व करोगे राइट हैंड साइड को, तो राइट हैंड साइड में दो फॉर्मेट आपको बनाने के लिए, मतलब वो Standard Limit वाला फॉर्मेट बनाने के लिए, वैसे चाहो तो इतनी मगजमारी के बगैर आप सीधा सीधा ही एल एच रूल लगा सकते हो, जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, बट मैं आपको Standard Limit लगा के दिखा रहा हूं, इस वजह से आप देख लीजिएगा भैया। ये है, तो आप इसमें क्या करो, इसको ऐसा लिखो, x cube minus k cube upon x minus k, और इसमें भी आप लिख दो x square minus k square upon x minus k. अब अगर मैं आपसे Standard Limit का जवाब पूछता हूं तो सर इसमें क्या हो जाएगा, एन है थ्री, पावर जो होती है वो होती है थ्री, और जो ए है वो है के, तो के की पावर टू। डिनोमिनेटर में आ जाओ सर, इस पूरे का जवाब आएगा एन है टू और के की पावर वन, है ना, एक कम। तो राइट हैंड साइड से वैल्यू कितनी आ गई, थ्री अपॉन टू के। क्यों, ऊपर के स्क्वायर है नीचे के है, तो ऑब्वियसली के आ जाएगा। ठीक है जी। <clears throat> तो सर यहाँ से के आ गया हमारे पास एट अपॉन थ्री। यहाँ से के कितना आ गया बेटा? Option C is correct, eight upon three. वरना आप डायरेक्टली एल एच रूल भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप डायरेक्टली एल एच रूल भी लगा सकते हैं, उसमें भी यही जवाब आ रहा है, कोई दिक्कत है? क्योंकि हमने ये सब रिजल्ट भी तो एल एच रूल से ही निकाले, ठीक है, उसमें ये सब रिजल्ट भी तो एल एच रूल से ही निकाले, तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> बिल्कुल सही, जोरदार सवाल, बढ़िया बेहतरीन क्वेश्चन है। पहले आपको हमेशा कोई सी, कोई सा भी सवाल आए, कौन सी चेक करनी है, सबसे पहले क्या चीज चेक करनी है, कौन चीज चेक करनी है सर? फॉर्म। फॉर्म कौन सी है? एक्स को जीरो की तरफ लेके जाओगे, टेन जीरो जीरो, ई की power zero one, sine zero zero, e की power zero one, one minus one zero, और सर टेन जीरो तो जीरो होता ही है। Now this is zero by zero form. Standard limit क्या बोलती है, ध्यान सुनना। Standard Limit के हिसाब से वीडियो पॉज करके आप अपना जवाब लिख सकते हैं। इसमें आप क्या करें, बढ़िया तरीका बताता हूं। अब आपको ई आ गया ना, तो वो वाला फॉर्मेट याद करो, ई की power something minus one upon something, जैसे ई आ जाए तो ये वाला फॉर्मेट याद किया Standard Exponential Limit में। अब उसमें आपको क्या है, एक जगह वन बनाना होगा, तो यहाँ वन बनाने के लिए आप क्या करो, ई की पावर साइन एक्स को कॉमन ले लो, ध्यान सुनना। तो मैंने ई की पावर साइन एक्स को कॉमन लिया, यहाँ बचेगा ई की power tan x upon e की पावर साइन एक्स, ध्यान सुनते जाना, और यहाँ आ जाएगा माइनस वन, ये वन बनाया मैंने। तो ये, ये लिखा हुआ है सर, ई की पावर दोनों जगह है, न्यूमरेटर में भी डिनोमिनेटर में भी, तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करके लिखोगे तो आप इसको लिख सकते हो ई की power tan x minus sine x, ठीक है। दो सेम नंबर अगर, अ, डिवीजन में लिखे हो तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाती है, तो इसको आप लिखोगे ई की power tan x minus sine x minus one whole divided by tan two x का क्यूब। बारी आई Standard Limit बनाने की। आपके पास Standard Exponential Limit आपको याद रहनी चाहिए भैया, ध्यान रखना। Standard Exponential Limit में क्या है, जैसे इसी को ही एक्सटेंड करूँ, जैसे इसका मैंने ये वाला वर्जन नहीं लिखा है तो आप संभाल सकते हैं। ई की पावर में f x minus one upon same f x and limit x approaches to a, इसका जवाब वन आएगा यदि एक्स को ए की तरफ ले जाने पर एफ एक्स जो है वो जीरो की तरफ जाए, ठीक है, मेरे ख्याल से बात समझ गए। तो ये वाला तो ऊपर और नीचे सेम होना चाहिए, बस इसी चीज को सोचकर मैं यहाँ पर जवाब लिख रहा हूं, बहुत आसान है। अब मेरी बात ध्यान सुनना सर, ई की पावर में यहाँ जो लिखा हुआ है ये जीरो की तरफ जा रहा है, बस इसको डिनोमिनेटर में ले आओ, तो मैंने यहाँ ले आया, तो इसको tan x minus sine x से मैंने किया डिवाइड और tan x minus sine x से ही मैंने कर दिया मल्टीप्लाई।
ठीक है जी। ना सबसे पहले जो पार्ट गया उसको तो मतलब जो पार्ट गया उसको तो सबसे पहले निपटाओ। सर ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वाला पूरा हो जाएगा one according to standard limits, ठीक है। नाउ जैसे ही आप x को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो, सुनते जाना, एक एक बात क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। सर e की पावर जीरो, सर ये भी पूरा वन, और सर क्या आप इसकी वैल्यू ऐसे पुट कर सकते हो? तो मैंने पूछा, मैंने कहा हाँ, क्यों नहीं पुट कर सकते, क्या दिक्कत है बता। पूरे की वैल्यू आ रही है नॉन जीरो और पूरे के साथ मल्टीप्लीकेशन है बाकी एक्सप्रेशन के साथ, बहुत बढ़िया। तो मैंने पूछा बचा क्या फिर? Sir tan x minus sine x और नीचे टेन टू एक्स का क्यूब। अच्छा इसको भी निपटा दें क्या? सर Standard Limit तो यहाँ भी बन सकती है। मैंने कहा हाँ, तो यहाँ पर टू एक्स क्यूब के अंदर है तो बाहर टू एक्स का क्यूब। क्या बोलता है सर, क्या हम ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल, क्या दिक्कत क्या ये तो बता। तो sir tan two x upon two x दोनों सेम, और ये जा रहा है जीरो की तरफ, इसकी वैल्यू वन। बहुत सारी चीजें निपट गई, अगर ध्यान से देखोगे तो सिर्फ ये बचा है tan x minus sine x upon two x का क्यूब मतलब एट एक्स क्यूब, और limit x approaches to zero, यहां बच गए, बाकी सबकी वैल्यू वन वन आ रही है, ठीक है, हाँ है ना। अब आपको दिख रहा है भैया कि जो टेन एक्स होता है वो होता है sine x upon cos x और माइनस साइन एक्स, और इसी चीज को मैं क्या लिख सकता हूं, साइन एक्स मैं कॉमन ले लूंगा और ये आ जाएगा one minus cos x upon cos x. क्या मेरी बात समझ गए? आया ना। Tan x minus sine x को ऐसे लिख रहा हूं, तो ऊपर लिखा हुआ है साइन एक्स, सुनता जाना, वन माइनस कॉस एक्स और एक कॉस एक्स बचेगा उसको लिख रहा हूं डिनोमिनेटर में। तो ये पूरी चीज तो अभी tan x minus sine x से लिखा हुआ है, यहां पे लिखा हुआ है एट एक्स क्यूब, तो एट को तो यहां लिख, एक्स क्यूब में से एक एक्स यहां, एक एक्स स्क्वायर यहां। देखते ही झमाझम बोले सर जे का होगा मजा आ गयो। Sine x upon x standard limit one, one minus cos x upon x square standard limit half. Sir x को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो, इसकी वैल्यू डायरेक्टली वन, सर ये value one upon eight, final answer is one upon sixteen. कोई परेशानी है? एकदम क्लियर होना चाहिए ऐसा। अब आप चाहो तो जीरो बाई जीरो फॉर्म समझ के अगर आप इस पे एल एच रूल लगाना चाहते हो तो ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, ठीक है, हाँ तो वैसे भी जा सकते हैं। और एल एच रूल के साथ अगर Standard Limit क्लब कर दो तो वाह वारे नहीं आ रहे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? अब मैं उन क्वेश्चंस पे आता हूं जिसमें हमें एक्सपेंशंस की भी जरूरत पड़ती है, जो कि दो तीन सवाल मैंने यहां छोड़ दिए थे, ठीक है, आया ना, ठीक है जी, मेरी बात ध्यान सुनना। अब जैसे ये वाला सवाल है, बढ़िया सवाल है, ध्यान रखिएगा प्लीज, बढ़िया सवाल है, एक बार आप इसको सोचो हम्म, कि कहां से स्टार्ट करें। पहले इसमें जो रॉन्ग तरीका है वो बता देता हूं। एक बच्चे ने पता है क्या किया, Standard Limit उसके दिमाग में ऐसी बैठ गई है बात, बोले कि सर ऐसा कर सकते हैं क्या, ठीक है, कुछ नहीं, कॉस के अंदर टेन एक्स था, उसके <clears throat> x से मल्टीप्लाई x से डिवाइड किया। बोले सर x जीरो की तरफ जा रहा है, इसकी वैल्यू वन पुट कर दो, और इसकी वैल्यू वन पुट करने के बाद में ऊपर यहां बचेगा कॉस एक्स, यहां भी कॉस एक्स, नीचे x की पावर फोर। सर ऊपर लिखा हुआ है एग्जैक्ट जीरो, सेम में से सेम घटाते हो तो एग्जैक्ट जीरो आता है, और नीचे अप्रोचिंग जीरो, तो इसका वैल्यू उसने बोल दिया जीरो, एग्जैक्ट अपॉन अप्रोचिंग के हिसाब से। क्या उसने सही किया या गलत किया? ठीक है, कमेंट करके बताएंगे, वैसे मैं अभी जवाब बता दे रहा हूं बेटा ये गलत है, और इसको आपको लॉजिकली समझना पड़ेगा कि गलती कहाँ हुई। जिस एक्सप्रेशन की वैल्यू आपने पुट की है, जिस एक्स की टर्म्स को आपने गायब किया टेन एक्स अपॉन एक्स को, वो वैल्यू उसकी नॉन जीरो फाइनाइट है, वो ठीक है, बट ये पूरे के साथ मल्टीप्लीकेशन में थोड़ी है, ये तो इस फंक्शन के बीच में फंसा हुआ है, आप आधों को गायब कर दे रहे हो, आधों को रह जा रहे हो, तो दिस इज रॉन्ग। समझ में आया? ये जो है ये क्या है, रॉन्ग तरीका है, ऐसा हमें नहीं करना है जी। समझ गए मेरी बात? तो फिर सर कैसे करना है, इधर आओ, किधर आओ, इधर। Cos c minus cos d, ऐसे तो काम चलेगा नहीं सर, तो फिर हमें कुछ फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, सिंप्लीफिकेशन। अच्छा एक और चीज, कितने लोगों ने फॉर्म चेक कर ली? ये जीरो बाय जीरो की फॉर्म है, आप चाहो तो एल एच रूल भी लगा सकते हैं। आप एल एच रूल लगा के खुद एक बार देखो कि हाँ कहाँ कठिनाई बढ़ जा रही है, कहाँ कम हो जा रही है। एल एच रूल हमें जवाब के नजदीक लेके तो जा रहा है, बट क्या उसका रास्ता बहुत सिंपल सा है या बहुत कॉम्प्लिकेटेड रास्ता है? समझ में आया? तो इसी वजह से एल एच रूल को सिर्फ एक अपना हथियार मान के आप पेपर में मत जाइएगा, बिकॉज गड़बड़ हो सकती है, आपको बाकी चीजें भी पता होनी चाहिए। Sir cos c minus cos d का जो फॉर्मूला होता है, ध्यान सुनना, minus two sine of c plus d upon two. तो एक जगह सी की जगह तो टेन एक्स लिखा हुआ है और एक जगह एक्स है, तो sine of c plus d upon two है ना। Cos c minus cos d में एक माइनस साइन आता है, फिर ये, और फिर आप बोलोगे sine of c minus d upon two, यही होता है, होल डिवाइडेड बाय एक्स की पावर फोर, और Limit x कहां जा रहा है, जीरो की ओर। ये ठीक है, है ना। अब मेरी बात ध्यान सुनना सर, जब आप x को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो तो टेन जीरो जीरो एक्स भी जीरो, तो कितने लोगों को ये बात समझ में आती है कि ये पूरा जीरो की तरफ जा रहा है, और कितने लोगों को ये बात भी समझ में आती है कि ये पूरा भी जीरो की तरफ जा रहा है? सर साइन के नीचे अंदर जो लिखा हुआ है फंक्शन वो जीरो की तरफ जा रहा है। Standard Limit लगाने के लिए आपको क्या करना है, उसी फंक्शन से डिवाइड और मल्टीप्लाई। तो मैंने इसको Standard Limit बनाने के लिए तो यहां पर डिवाइड, और इसको Standard Limit बनाने के लिए यहां पर डिवाइड। जिन दो लोगों से मैंने डिवाइड किया उनको कंपनसेट करने के लिए मैंने क्या किया, इससे multiply, a plus b into a minus b, a square minus b square, two into two four, बिल्कुल सेट है, चलने देना, ध्यान रखना। पहले ये बताओ Standard Limit कहां तक पहुंची? <clears throat> सर इस पूरे की वैल्यू वन। क्या मेरी बात समझ गए आप? हाँ sir. Sine of something upon something दोनों सेम है, एक्स को जीरो की तरफ ले जाने पे अंदर वाले भी जीरो जा रहे हैं। सर इस पूरे की वैल्यू भी वन, ठीक है, हम्म, ठीक है भाई। <clears throat> अब आता हूं इस पे। अब क्या बचा? Limit x approaches to zero, बाहर है माइनस टू, बहुत बढ़िया। सर यहां क्या बचा? Tan square x minus x square, और यहां पर एक था फोर, ये इधर, और यहां था एक्स की पावर फोर। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो आप? आया ना? तो अब यहां पहुंच के ये थोड़ा हल्का हो गया उससे। आप चाहो तो अभी भी एल एच रूल लगा सकते हो, बट जैसा कि मैं देख रहा हूं डिनोमिनेटर में एक्स की पावर फोर है, मतलब डिनोमिनेटर से एक्स पूरी तरीके से चार बार डिफरेंशिएशन के बाद जीरो होगा। सर जब तक है ना <laughs> डिनोमिनेटर का चार बार डिफरेंशिएशन करोगे मतलब न्यूमरेटर भी चार बार डेरिवेटिव होगा, तो इस कली का फ्लावर बन जाएगा। समझ पा रहे हो कि नहीं समझे? हाँ फ्लावर समझीगा, वहीं पे गड़बड़ हो जाएगी। अब सर हमें ले दे के हमें क्या लगाना पड़ेगा? एक्सपेंशन। एक्सपेंशन की टेक्निक अच्छी है, घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ध्यान सुनिएगा प्लीज। सर ये लिखा हुआ है limit x approaches to zero, limit x approaches to zero, बाहर है हमारे पास माइनस हाफ, है ना, माइनस टू अपॉन फोर, यहां है हमारे पास टेन एक्स का whole square minus x square upon x की पावर फोर, यही तो है, देख ले आराम से। बाहर है माइनस हाफ, टेन एक्स का whole square minus x square upon x की पावर फोर, ये चीज है। अब मैंने आपको टेन एक्स वाला एक्सपेंशन याद रखने के लिए बोला था, टेन एक्स एक ऑड फंक्शन है, है ना, तो पावर ऑड आती है, एक्स आता है, एक्स क्यूब आता है, एक्स की पावर फाइव आता है, एक्स का कोफिशिएंट वन होता है, एक्स क्यूब का कोफिशिएंट वन अपॉन थ्री होता है, एक्स की पावर फाइव का कोफिशिएंट टू अपॉन फिफ्टीन होता है। इतना आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। हाँ ये रहा एक्स, एक्स क्यूब, एक्स की power five, one, one by three and two upon fifteen, ठीक है। तो इन टर्म्स को यहां ले आओ, x plus x cube upon three plus two upon fifteen x की पावर फाइव। अब कुछ लोग बोलेंगे सर ये तो इन्फिनिटी तक जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, हर एक एक्सपेंशन इन्फिनिटी तक ही जाएगा। आप इसको ऐसे सोचो ना, डॉट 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 इन्फिनिटी और इसका स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, यही है क्या, है ना, ठीक कर रहा हूं ना, ये देखते रहना भाई, हम्म, ये ठीक है ना। अब एक बार बताओ मुझे, अब इसको आगे कैसे सर सॉल्व करें? बहुत आसान है, बहुत आसान है। आ, सर ये आसान आपके लिए तो है, हमारे लिए मुश्किल है। तो मैंने कहा कोई परेशान होने वाली बात है नहीं इसमें, ध्यान सुनना। अब मुझे ये बता, इस ब्रैकेट में से कौन कौन सी टर्म्स निकलेंगी?
इस ब्रैकेट में से। और आप चाहो तो इसको दो का ही मान सकते हो। <laughs> अब कुछ लोग परेशान हो जाएँगे, सर आप जवाब लाने के लिए ऐसा कर रहे हो नहीं जी, मेरी बात ध्यान सुनना। बेसिकली यहाँ पर इस ब्रैकेट का स्क्वायर है, मतलब यही ब्रैकेट दो बार लिखा हुआ है, ठीक है, यही ब्रैकेट दो बार लिखा हुआ है। जहाँ पर बढ़िया एक्सपेंशन लिखता है ना, वहाँ पर बच्चे जो है वो उनको थोड़ा थोड़ा सांस की कमी महसूस होती है, ध्यान रखना। तो आपके साथ ऐसा ना हो, उसी को ही हम डील कर रहे हैं, अब ध्यान सुनना। एक बढ़िया सवाल आपको सॉल्व करवाया जा रहा है, अच्छी से चीजें सीखिएगा, ये ठीक है। नाउ मैं आपसे पूछ रहा हूं सबसे छोटी टर्म कौन सी बनेगी सर? सबसे छोटी टर्म बनेगी एक्स स्क्वायर की। कैसे? जब यहां से भी एक्स और यहां से भी एक्स मल्टीप्लाई होगा। फिर उससे जो अगली पावर वाली टर्म बनेगी, क्या एक्स क्यूब की पावर वाली टर्म बन सकती है? तो आंसर is no, क्योंकि एक्स क्यूब की यहाँ से अगर आप टर्म उठाओगे, यहाँ पे एक्स से भी मल्टीप्लाई हुआ तो एक्स की पावर फोर वाली टर्म बनेगी। इसकी हर एक पावर इसकी हर एक पावर से मल्टीप्लाई होगी। सबसे छोटी पावर की टर्म बनेगी एक्स स्क्वायर, उससे बड़ी एक्स की पावर फोर वाली बनेगी। कैसे कैसे बनेगी? जब एक्स इससे मल्टीप्लाई होगा तो एक्स की पावर फोर अपॉन थ्री। एक और बनेगी सर, जब एक्स इससे मल्टीप्लाई होगा, ये वाला एक्स इससे, तो ये भी एक्स की पावर फोर अपॉन थ्री। अगर आप ध्यान से देखो तो ये नेट आ जाएगा सर हमारे पास टू अपॉन थ्री एक्स की पावर फोर। ठीक है, अब इससे अगली टर्म बता कौन सी बनेगी, ऐसे सोच जाए, सोच ले सर। फिर आप फोर के बाद में फाइव बता दो। फाइव कैसे? यहां से थ्री और यहां से वन, फोर, अगली सिक्स बनेगी, फाइव भी नहीं बनेगी। फाइव कैसे नहीं बनेगी सर? क्योंकि फाइव बनाने के लिए आपको थ्री के साथ टू लाना पड़ेगा या वन के साथ फोर, वो है नहीं, तो अगली सीधी सीधी सिक्स बनेगी जब ये दोनों। तो समथिंग कोफिशिएंट एक्स की पावर सिक्स, ऐसे चलता जा रहा है ये, बहुत सारी टर्म्स बनेंगी। हमें सिर्फ यहीं तक ही जाना है। जब भी आप एक्सपेंशन लगाओ सबसे बड़ी पावर्स को देखो, मतलब जब बड़ी बड़ी पावर्स आ जाए घबराने की जरूरत नहीं है। इसको एक छोटा तरीका और बताऊँगा सर। डिनोमिनेटर में जो सबसे बड़ी पावर प्रेजेंट है वो क्या है? फोर। जैसे ही आप x की पावर फोर बना लिए, इसके आगे के कोफिशिएंट कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, आपको अभी समझ में आ जाएगा क्यों। इन दोनों को सॉल्व किया तो कुछ ऐसा निकल के आ रहा है, माइनस के बाद में एक्स स्क्वायर है होल डिवाइडेड बाय एक्स की पावर फोर है, ठीक है, और बाहर है माइनस हाफ। मेरी बात ध्यान सुनिएगा प्लीज, ये एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर गया। अब एक्स की पावर फोर को सभी टर्म से डिवाइड कर। जब आप एक्स की पावर फोर को डिवाइड करोगे सभी टर्म से, सबसे बाहर माइनस हाफ, जब इसको इससे डिवाइड करोगे तो एक्स की पावर फोर हो जाएगा कैंसिल, प्लस सर जब आप इसको इससे डिवाइड करोगे कोफिशिएंट कुछ बचेगा, मुझे नहीं पता, बट हाँ इधर एक्स स्क्वायर बचेगा। फिर अगले वाली टर्म में सर कुछ एक्स की पावर फोर बचेगी, बिकॉज अगली जो बनेगी वो एक्स की पावर एट बनेगी, ठीक है। तो एक्स की पावर एट को फोर से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे एक्स की पावर फोर।
मतलब इसके अगली टर्म्स में मैं ये बोल सकता हूं सब में x बचेगा और x जा रहा है जीरो की तरफ। तो इनके कोफिशिएंट हमें जानकर करना भी क्या है, क्योंकि अगर x ही जीरो की तरफ जा रहा है तो यहां चाहे कुछ भी लिखा हो, ये पूरा कहां जाएगा सर मिलके जीरो की तरफ, ये पूरा भी जीरो की तरफ, ये पूरे भी जीरो की तरफ। तो क्या जवाब बचा सर? आंसर बचा माइनस वन बाई थ्री। ठीक है, समझ में आया? तो मैंने सिर्फ कोफिशिएंट कहां तक कैलकुलेट किया इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन में, x की पावर फोर तक ही। सर आप वहां क्यों रुक गए? क्योंकि डिनोमिनेटर में सबसे बड़ी पावर जितनी होती है वहीं तक देखते हैं। अगर यहां x की पावर सिक्स होता तो मैं x की पावर सिक्स तक भी जाता, इसका कोफिशिएंट भी कैलकुलेट करता, समझे? और दूसरा जो मैं आपको एक चीज बोल रहा था कि आप इसको दो का ही मान लो, दो का ही मान लो, समझ में आया? Because one x plus x cube upon three मान लो, बाकी टर्म्स को आप नेग्लेक्ट कर सकते हैं। मैं ये लॉजिक नहीं दे रहा हूं कि x बहुत छोटा है इसलिए उनको नेग्लेक्ट कर दो, नहीं जी, क्योंकि ये पावर फाइव है ना, कहीं इन्वॉल्वमेंट नहीं है इसका। इससे जो पावर्स बनेगी, पावर फाइव को अगर मैं वन से भी मल्टीप्लाई करूं, x की पावर वन से, x की पावर फाइव को x की पावर वन से, तो x की पावर सिक्स जनरेट होता है। तो इसका कोई इन्वॉल्वमेंट ही नहीं है, बिकॉज हमें x की पावर सिक्स तक जाना ही नहीं है। तो कोई बच्चा अगर आप इसको ऐसे भी सॉल्व करता, माइनस हाफ बाहर, और इसको बोल देता x plus x cube upon three का होल स्क्वायर, बिल्कुल सही, और minus x square upon x की पावर फोर, उसका जवाब भी यही आता। क्योंकि वो इसको कैसे ओपन करता सर, बाहर माइनस हाफ, ध्यान सुनना, कंफ्यूज मत होना यार, a प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है सर, ए स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बी स्क्वायर, इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा सर, x की पावर सिक्स अपॉन थ्री या sorry nine plus two a b, तो टू अपॉन थ्री एक्स की पावर फोर, ये तो इसका स्क्वायर आ गया और माइनस एक्स स्क्वायर ऑलरेडी वहां बिठा रखा है, होल डिवाइडेड बाय एक्स की पावर फोर। ये ये कैंसिल होगा, एक्स की पावर फोर डिवाइड करोगे तो टू अपॉन थ्री बचेगा, ये कांस्टेंट टर्म बन जाएगी एक्स की पावर फोर डिवाइड करने के बाद में। सर इसमें एक्स स्क्वायर बचेगा और एक्स जा रहा है जीरो की तरफ, तो final answer minus one upon three है अभी भी, समझ में आया? क्योंकि ये इधर डिवाइड होगा और ये इधर डिवाइड होगा, तो इसमें तो एक्स बच गया तो ये तो जीरो, इसमें एक्स बचेगा नहीं, तो टू अपॉन थ्री यहाँ से माइनस वन अपॉन टू यहाँ से, तो माइनस वन अपॉन थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर पावर्स का झोल है, आप इसमें अपनी कॉपी में एक बात जरूर लिखिएगा, डिनोमिनेटर की तरफ देखकर हम डिसाइड करते हैं कि हम कौन सी पावर पे जाके रुकेंगे। एक्सपेंशन वाले और सवाल करवाऊंगा, घबरा मत। एक हो गया जिसमें एक्सपेंशन लग रहा है, एक और देख, ऐसा नहीं है कि एक्सपेंशन आप सीधा देखते ही एक्सपेंशन, जैसे यहाँ पे साइन की पावर सिक्स दिखाई दे रहा है तो एक बच्चे के दिमाग में आ गया सर साइन एक्स उसकी पावर सिक्स का एक्सपेंशन, नहीं, पहले सिंप्लीफाई करो फिर एक्सपेंशन लगाओ। क्या हमने यहां पर डिनोमिनेटर में सीधा एक्स की पावर फोर, यहां पे चलो एक्स ही था तो हमें एक्स की पावर फोर को कैरी कर रहे थे, अब की बार यहां पर साइन एक्स है तो कोई बात नहीं, हम सीधा एक्सपेंशन नहीं लगाएंगे, पहले हम इसको सबसे पहले तो फॉर्म चेक करेंगे, उसके बाद में मैं इसको पहले रिजॉल्व करूंगा, ध्यान सुनना, सिंप्लीफाई करूंगा। एक्स जीरो ई की power zero one, one minus one zero, ये पहले वैसे ही जीरो, तो ये फॉर्म बन रही है बेटा जीरो बाई जीरो की, देख ले आराम से। इसमें एक्सपेंशन लगाने के से पहले मैंने क्या किया, पहले Standard Limit लगाई, यहाँ पे लिखा हुआ है साइन टू एक्स की पावर सिक्स, यही होता है, है ना, और x जा रहा है जीरो की तरफ, ध्यान सुनना। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे टू एक्स से डिवाइड और यहाँ पे टू एक्स की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई। क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? तो आंसर इज सर यस। कितने लोगों को Standard Limit दिखाई देगी? सर बहुत अच्छे से। Sine two x upon two x दोनों सेम है, एक्स एक्स दोनों जीरो की तरफ जा रहे हैं, इसकी वैल्यू वन। लो सर साइन गायब, डिनोमिनेटर में सिर्फ एक्स बचा, बल्ले बल्ले होगी सिचुएशन। यस सर, ये लिखा हुआ है ई की power x cube minus one minus x cube upon two की पावर सिक्स, है ना, सिक्सटी फोर इंटू एक्स की पावर सिक्स, है ना, यहां पहुंच गए सर। अब हम क्या करें, e की पावर x का एक्सपेंशन लगाओ। सर e की पावर x का जो एक्सपेंशन होता है वो एक्सपेंशन होता है ये one plus x upon one factorial plus x square upon two factorial plus x cube upon three factorial. जहां पर L-Hospital Rule बहुत ही भयंकर बनेगा वहां पर एक्सपेंशन आपके काम आएंगे, ध्यान रखना, ठीक है। आप एल एच रूल लगाइए, मुझे कोई परेशानी नहीं है। मैं आपको एल एच रूल के अलावा जो चीजें सिखा रहा हूं, because एल एच रूल में दिमाग नहीं लगता, गणित में एक बहुत सिंपल सा रूल चलता है, ध्यान रखना, ठीक है। अगर आप पेन ज्यादा चलाओगे तो दिमाग कम चलाना पड़ेगा। पेन ज्यादा मतलब डिफरेंशिएशन करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, बिल्कुल दिमाग नहीं लगा रहे हैं, चले जा रहा है पेन सर। पेन ज्यादा चलाओगे तो दिमाग कम लगेगा, और अगर दिमाग ज्यादा चलाओगे तो पेन कम चलेगा, समझ गए? हम्म। तो मैं इसका एक्सपेंशन लिखना चाह रहा हूं सर, बहुत आसान होता है इसका एक्सपेंशन। तो limit x approaches to zero, सामने देखते रहना, e की पावर में एक्स क्यूब रख दिया, तो जहां जहां पे एक्स दिख रहा है वहां पे एक्स क्यूब रख दे, तो बोलो सर लो, यहां पे x की जगह x cube upon three factorial, sorry x cube upon one factorial, x की जगह एक्स क्यूब, यहां पे एक्स क्यूब रखेगा, ये बनेगा x की power six upon two factorial, यहां पर एक्स क्यूब बनेगा सर, ये रखने के बाद में ये बनेगा x की power nine upon three factorial, infinity तक चलेगा सर, और बाहर उसने एडिशनली दो टर्म्स नेगेटिव में बिठा रखी हैं ताकि हमारा जवाब सही सही आ सके। कौन कौन सी दो टर्म्स गई सर? वन और एक्स क्यूब, वन और एक्स क्यूब। इसके बाद में एक्स की पावर सिक्स, इधर डिवाइड कर, इधर डिवाइड कर, इधर डिवाइड कर, सभी टर्म्स में डिवाइड कर, तो पहले वाली टर्म बचेगी सिर्फ और सिर्फ वन अपॉन टू। क्यों? क्योंकि उसके बाद में सर सभी में one upon two factorial one upon two ही होता है, उसके बाद में सभी में एक्स बचेगा, एक्स की पावर नाइन अपॉन एक्स की पावर सिक्स एक्स क्यूब होता है, और एक्स जा रहा है जीरो की तरफ, तो एक्स बच जाएगा उसमें, इसमें एक्स बचेगा, इसमें एक्स बचेगा, सभी में एक्स बचेगा, एक्स जीरो की तरफ जा रहा है, आगे वाली सारी टर्म्स होगी जीरो। तो ऊपर लिखा हुआ है बेटा वन अपॉन टू और नीचे लिखा हुआ है टू की पावर सिक्स, ये पूरा का पूरा लिखा हुआ है वन अपॉन टू की पावर सेवन। ये हमारा आंसर है on the basis of expansion. यहां पर एक चीज सीखने वाली है सर, आपने साइन एक्स का एक्सपेंशन नहीं लगाया, इसको पहले Standard Limit लगाकर हल्का किया, फिर हमने इसका ऐसे डील किया, याद रखिएगा प्लीज, ठीक है। <clears throat> जैसे अगला फॉर्मेट है, ठीक है, अगला फॉर्मेट है। मैंने पूछा क्या है भाई? सर ये जो सवाल है ये है, x को इंफिनिटी लेके जा रहे हो, इंफिनिटी इंफिनिटी, इसकी पावर वन बाई थ्री, सर ये भी infinity, minus x square minus two x, sir ये अपने आप में एक हमें इंफिनिटी माइनस इंफिनिटी दिख रहा है, तो मैंने कहा कोई बात नहीं, x कॉमन ले। अब क्या दिख रहा है ऐसे, x इंफिनिटी तो ये भी इंफिनिटी, ये भी इंफिनिटी, दोनों का प्रोडक्ट इंफिनिटी। तो कितने लोगों को दिखाई दिया सर ये इंफिनिटी माइनस इंफिनिटी वाली फॉर्म है? हाँ, तो answer is sir infinity minus infinity वाले में सब्सटीट्यूशन या स्लाइट चेंज। स्लाइट चेंज के नाम पे आपने एलसीएम बताया था, यहाँ पे अब एलसीएम लें किसका? तो मैंने कहा सब्सटीट्यूशन के बारे में सोच, यहाँ पर भी आप x by one by t सोच सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जीरो इंटू इन्फिनिटी और इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी दोनों में एक्स की जगह वन बाई टी सोच सकते हैं, बिकॉज होता क्या है जब आप एक्स की जगह वन बाई टी रखते हो तो जो नया वेरिएबल आएगा टी वो जीरो की तरफ जाएगा। अभी मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान सुनना। सर ये लिखा हुआ है x cube plus three x square की power one by three minus x square minus two x की पावर वन बाई टू, बहुत बढ़िया। और लिमिट एक्स जा रहा है इंफिनिटी की ओर, फॉर्म बन रहा है इंफिनिटी माइनस इंफिनिटी। मैंने कहा बिल्कुल सही। आप एक काम करो, ये वाला substitution, put x equals to one by t, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो टी बराबर वन बाई एक्स हो गया। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात जो है वो बेटा जी ये वाली है कि अगर t मतलब x जाएगा इंफिनिटी की ओर, यहां पर as x approaches to plus infinity, तो t जो है वो जीरो की तरफ नहीं, t जीरो प्लस लिखना, ठीक है। हाँ बस ये समझो यार, ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। वन अपॉन इन्फिनिटी होता है जीरो प्लस और वन अपॉन जीरो प्लस होता है इन्फिनिटी, ठीक है, आया ना। वन अपॉन माइनस इन्फिनिटी होता है जीरो माइनस और वन अपॉन जीरो माइनस होता है माइनस इन्फिनिटी, ठीक है। ये बातें याद रखिएगा प्लीज। तो one upon infinity, positive infinity, तो टी जो आएगा वो जीरो प्लस की तरफ आएगा, ठीक है। हाँ ठीक है। अब इसमें ये मत सोचना, <laughs> इसमें कुछ लोग ये सोचेंगे सर ये तो इन्फिनिटी पर आप लिमिट निकाल रहे थे और वो कन्वर्ट होगी जीरो प्लस में। नहीं जी, आप ऐसे समझो, अब जो बात बोलूंगा उससे कंफ्यूजन होगी, ध्यान रखना। इन्फिनिटी पर भी एक ही तरफ की लिमिट निकलती है। ये बात सही भी है और गलत भी है। अब ये जो बातें बोल रहा हूं ये मैथमेटिकली ऐसी बोली जाती है सर, सही भी और गलत भी कैसे है? कौन जाकर इन्फिनिटी पे चेक करने वाला है, पहले ये बताओ। जैसे बोलते हैं ना, हाँ इन्फिनिटी पर ये वाली इक्वेशन सही होती है। सर कैसी बात कर रहे हो आप, कोई सुन लेगा तो? मैंने कहा कोई बात नहीं, इन्फिनिटी पर ये सही लिखा हुआ है। अब सर इस बात का प्रूफ क्या है? मैंने कहा इन्फिनिटी पे जाके बताएँगे, अभी धरती पर है घबराओ मत, वहाँ जाके बताएँगे, वहाँ जाके देख लेना दो बराबर थ्री होता है, समझे? तो ज्यादा इनके डिटेल में नहीं जाते हैं, ठीक है। <laughs> आप ऐसे समझो कि जब आप ऐसा x को इन्फिनिटी और जब सब्स्टिट्यूशन करो वन अपॉन टी वाला, तो t zero plus की तरफ जाएगा। Logic is very clear from this. तो मैंने क्या किया, limit t approaches to zero plus, ठीक है, हम्म, जहाँ जहाँ पे x दिख रहा है वहाँ पे वन बाई टी रखो, तो one by t cube plus three upon t square power one by three minus one by t square minus two upon t power one by two, ठीक है। आफ्टर टेकिंग एलसीएम, ध्यान सुनना, सो ये लिखा हुआ है limit t approaches to zero plus, LCM लोगे तो टी क्यूब एलसीएम आएगा, यहाँ पे वन और यहाँ जाएगा थ्री टी, तो ये हो जाएगा बेटा वन प्लस थ्री टी की पावर वन बाई थ्री और नीचे टी क्यूब की पावर वन बाई थ्री जो कि होता है टी। सर यहाँ पे अगर आप एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा वन माइनस टू टी की पावर हाफ और टी स्क्वायर की पावर हाफ, तो मॉड टी आना चाहिए बट टी पॉजिटिव है इसलिए वापस से टी लिख दे रहा हूं, आएगा यहाँ पे मॉड टी, टी पॉजिटिव है इस वजह से ये। सर दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, क्या बोलते हो, सीधा सीधा टी लिख देंगे आप? जैसा कि आपसे प्रॉमिस किया गया था, आफ्टर स्लाइट चेंज और सब्स्टिट्यूशन ये इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी वाली जो फॉर्म है अब हमें जीरो बाई जीरो वाली फॉर्म दिखाई दे रही है, अब हमें ये जीरो बाई जीरो वाली फॉर्म दिखाई दे रही है। आया ना, सभी को दिख रहा है? हाँ, टी को जीरो की तरफ ले जाओगे one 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 minus one zero upon zero, ठीक है। तो बेसिकली ये फॉर्म्स तो सीधी सीधी डिसॉल्व हो जाती हैं। इसके बाद में अब आपके पास दो ऑप्शन है, you can go with L hospital also, L H rule, और मैं तो एक्सपेंशन सिखा रहा हूं इस वजह से मैं एक्सपेंशन लगाऊँगा। वन प्लस एक्स की पावर एन वाला फॉर्मेट, बहुत बढ़िया, वन प्लस एक्स की पावर एन वाला फॉर्मेट आप एल एच रूल से भी कर सकते हैं, घबराइएगा नहीं, सीखने की बात हो रही है यहाँ पे। हम्म, तो सर वन प्लस एक्स की पावर एन का फॉर्मेट क्या होता है, one plus n x, n x कर लो, एन कितना है सर, पहले तो एक्स लिख लिया, एन है वन बाई थ्री। मैंने ये एक्सपेंशन सिर्फ यहीं तक लगाया, अब मैं फिर बताता हूं ये एक्सपेंशन आपने सर आगे क्यों नहीं लगाया। One plus n x n into n minus one upon two factorial into x square, वहाँ तक क्यों नहीं गए? बिकॉज जब आप एक्स का स्क्वायर करोगे तो पावर क्या आएगी, टी स्क्वायर। मैंने आपको बोला था डिनोमिनेटर की तरफ देखा करो, डिनोमिनेटर में सबसे बड़ी जो पावर हो वहीं तक एक्सपेंशन लिखना है। सर डिनोमिनेटर में सबसे बड़ी पावर टी है तो टी सेकंड टर्म पे आ जाता है, मैं बस यहीं तक लिखूँगा। इसके आगे अगर आप लिखते हो तो वो यूजलेस है, तो हम क्यों टाइम वेस्ट करें, समझ गए? आया ना। अब यहाँ आ जाओ, सेम सर यहाँ पर भी One plus n x, n है वन बाई टू, एक्स है minus two t, with sign put होगा, ध्यान रखना, और डिनोमिनेटर में ये रहा टी। क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ है ना। नाउ अब अगर ध्यान से आप देखोगे तो ये वन और ये वन गया सर, ये थ्री और ये थ्री गया, तो t minus sir minus t और ये कितना हो जाएगा माइनस टी, समझ पा रहे हो, अपॉन टी। सर ये लिखा हुआ है टू टी अपॉन टी, क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? तो ये आ जाएगा टू। आप एल एच रूल से भी जा सकते हैं, यही जवाब आएगा, ठीक है। T minus of minus t तो plus two t upon t, t t cancel हो गया, जवाब आ गया टू, ठीक है। हम्म। इस बात को सीखने की कोशिश करें, डायरेक्टली आप तक पहुंचाई जा रही है। तो ये कुछ सवाल हुए एक्सपेंशन से। <clears throat> अब चलते हैं और क्वेश्चंस पे आगे। नाउ ये वाली जो वेराइटी है ना, इस वेराइटी को आप ऐसे नाम दें, मैं इसका नाम बताता हूं। <clears throat> This is finding unknown when limit is given. Concept वही है, finding unknown when limit is given, when limit is given. इस वैरायटी के क्वेश्चन जेई वाले बहुत पूछ रहे हैं, बहुत <clears throat> मजेदार तरीके से। अननोन पता करने अगर आपको लिमिट दे रखी हो, जैसे कि ये सवाल है आईआईटी जेई 2012 का, और भी क्वेश्चंस हम करेंगे सेम फॉर्मेट पे। इसमें आपको समझना पड़ेगा कि उसने लिमिट पहले से ही दे दी है कि x को इन्फिनिटी ले जाओगे तो जवाब ये आएगा भाई साहब। अब आप a और b के बारे में सोचें, ठीक है सर, सोचते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहां देखना जरा, यहां देखना, क्या करोगे जरा ध्यान सुनिएगा पहले। आप इसमें पहले सबसे पहले एलसीएम लो, समझ में आया? तो ये कितना हो जाएगा, limit x approaches to infinity, limit x approaches to infinity. यहां लिखा हुआ है x square plus x plus one, minus sign के बाद में बेटा यहां लिखा हुआ है ए एक्स प्लस बी, और डिनोमिनेटर से आप भेजोगे एक्स प्लस वन, दोनों का मल्टीप्लीकेशन बता फटाफट। सर ये हो जाएगा a x square plus b x, और ये हो जाएगा sir a x plus b, मतलब आप ये बोल सकते हो ए एक्स स्क्वायर और a plus b into x plus b, हाँ है ना, समझे कि नहीं समझे? A x square a plus b x plus b, और इसके आगे एक माइनस साइन लगाओ। अब मैं वापस से लिख रहा हूं, माइनस साइन, माइनस साइन, और बी आएगा तो उसके आगे भी माइनस साइन, ठीक है। और ये नीचे लिख दिया मैंने x plus one. Limit x approaches to infinity, फटाफट एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट बता। सर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पे माइनस ए, वहां पर वन, तो कितना हो जाएगा one minus a into x square. X का कोफिशिएंट बता, यहां पर वन, यहां पर माइनस ए माइनस बी, तो ये हो जाएगा one minus a minus b x, आया ना। और यहां पे लिखा हुआ है वन माइनस बी, और डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है सर x प्लस वन, ठीक है। ये पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद में जवाब वो बोल रहा है कि ये आंसर आएगा फोर, ठीक है। आपको एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी, आपको एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी, and it is very obvious, समझ में आता है, ठीक है। अगर x जा रहा है प्लस या माइनस इन्फिनिटी की ओर, ठीक है, और यहां पर पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल का फॉर्मेट है, ठीक है, तो इसका जवाब फाइनाइट तभी आता है, फाइनाइट तभी आता है, finite and non zero, finite and non zero, इसका आंसर तभी आएगा, ठीक है, इसका आंसर फाइनाइट और नॉन जीरो तभी आता है जब इन दोनों पॉलिनोमियल्स की डिग्री सेम हो। When degree of both the polynomial, degree of both polynomial should be same, should be same. दोनों पॉलिनोमियल्स की डिग्री जो है वो सेम होनी चाहिए, मतलब दोनों या तो लीनियर हो, दोनों क्वाड्रेटिक हो, दोनों क्यूबिक हो। क्योंकि जैसे ही आप एक की डिग्री बढ़ा, बढ़ा देते हो, जैसे मान लो मैं आपसे ये पूछूं x square minus three x upon x plus one, limit x approaches to infinity, ठीक है। फिर मैंने आपसे ये वाला सवाल पूछा, limit x approaches to infinity, ऊपर वाले की डिग्री छोटी कर देते हैं अब की बार और नीचे वाले की बड़ी, और अब की बार से दोनों की डिग्री बराबर कर देते हैं। इस केस में जवाब आएगा इन्फिनिटी। आराम से देख, हाँ सोच सोच, साथ में खुद भी तो सोचेगा तभी तो बात बनेगी। तो सर ये तो फाइनाइट नहीं आया तो नॉन फाइनाइट आ गया, समझ में आया? हमें जवाब चाहिए फाइनाइट एंड नॉन जीरो इस पर्टिकुलर केस में, पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल में। तो ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन लेगा, नीचे से एक्स कॉमन लेगा, तो ऊपर एक एक्स बच जाएगा। कैंसिल वैंसिल करने के बाद में ऊपर एक्स बचेगा, एक्स जा रहा है इन्फिनिटी की तरफ, तो पूरा जवाब इन्फिनिटी। अब की बार नीचे एक एक्स बच जाएगा, कॉमन लेके देखना भाई, पेन चला, तो नीचे एक एक्स बचेगा वन अपॉन इन्फिनिटी, सर इस केस में जवाब आएगा जीरो। तो ये है नॉन फाइनाइट, ये है नॉन, ये है जीरो। हमें जवाब चाहिए ना ही जीरो ना ही इन्फिनिटी, हमें चाहिए नॉन जीरो फाइनाइट। वो तब आता है जब दोनों की डिग्री क्या हो, सेम। दोनों की डिग्री सेम होना चाहिए। तो ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन, नीचे से भी एक्स स्क्वायर कॉमन, तो यहां से जवाब आएगा माइनस वन अपॉन सेवन। तो नॉन जीरो फाइनाइट आंसर किस केस में आ रहा है आप समझ गए होंगे। इसी लॉजिक को यहां लगाना है। भैया वो पहले से ही बोल रहा है कि जवाब नॉन जीरो फाइनाइट है, तो दोनों की डिग्री सेम होनी चाहिए सर। आप इसकी डिग्री तो बढ़ा नहीं सकते, हाँ है ना, इसको बढ़ा सकते हो, क्वाड्रेटिक बना सकते हो सर। एक फैक्टर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, किसी फैक्टर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेगा तो ये क्वाड्रेटिक बन जाएगा, ये क्यूबिक बन जाएगी। तो सर डिग्री सेम करने के लिए क्या लॉजिक समझ में आया सर? एक्स स्क्वायर वाली टर्म गायब हो जाए तो मजा आ जाएगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया।
तो एक्स स्क्वायर वाली टर्म गायब होने के लिए वन माइनस ए को आप क्या करें, जीरो। यहाँ से आपको पता चल गया ए की वैल्यू होगी वन, क्योंकि ए की वैल्यू वन होगी तो ये टर्म दिखेगी नहीं, डिग्री सेम होगी। इसके बाद में अगर आप यहाँ पे ध्यान से ध्यान दोगे तो जब पॉलिनोमियल अपॉन पॉलिनोमियल में इस पर्टिकुलर केस में जो आपका नॉन जीरो फाइनाइट आंसर आता है ना, है ना, वो आता है ऊपर और नीचे लीडिंग कोफिशिएंट्स के, अ, कोफि-, अ, लीडिंग कोफिशिएंट्स के कोफिशिएंट्स का रेशियो। अरे कुछ नहीं, ऊपर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है वन, नीचे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है माइनस सेवन, तो यही जवाब आया है। बिकॉज एक्स स्क्वायर यहाँ से कॉमन लोगे तो ये टर्म अकेली और ये टर्म बचेगी, बाकी सब तो जीरो हो जाएँगी। और इतना ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है नहीं वैसे। यहाँ देखो ये आपने गायब कर दिया, अब क्या बचा सर? अब सिर्फ इतनी सिचुएशन बची। मैंने कहा ठीक है, इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी को कैसे सॉल्व करते हैं सर? एक्स कॉमन लो, और यहाँ क्या बचेगा one minus a minus b plus one minus b upon x, ये ठीक है बेटा। और यहाँ से भी एक्स कॉमन ले ले, one plus one by x, ठीक है। और ये जवाब आना चाहिए चार, और लिमिट कहाँ जा रही है? एक्स इन्फिनिटी की ओर। ये, ये कैंसिल हो गया सर, ये वाला पार्ट कहाँ जाएगा? जीरो की ओर, और ये वाला पार्ट भी जीरो की ओर। हमारे हिसाब से जो जवाब आएगा वो हमारे हिसाब से वो ये आएगा one minus a minus b upon one, और ये किसके बराबर है? चार के बराबर। तो माइनस बी बराबर चार, कैसे सर? क्योंकि ए की वैल्यू आप वन ऑलरेडी निकाल चुके हो, तो यहाँ से बी की वैल्यू आ गई माइनस फोर, ए वन और बी माइनस फोर हमारा आंसर है। समझ में आया? मेरे ख्याल से ये बात समझ में आती है कि finding unknown if limit is given, इसका लॉजिक एकदम क्लियर होगा, है ना। और सवाल सॉल्व करते हैं, घबराइए नहीं, और सवाल सॉल्व करते हैं, ठीक है, है ना। आ जाओ, जैसे ये वाला है finding unknown if limit is given, ठीक है। अब की बार एक्स जीरो की तरफ जा रहा है, ध्यान रखना, सॉल्व कीजिए फटाफट, बढ़िया सवाल है ये। तो सर अब की बार तो बहुत सारे लोग आ गए, मैंने कहा हाँ ठीक है, हाँ आ जाओ। अब सुनना जरा ध्यान से। <clears throat> सर सबसे पहले तो हमें ये वाली चीज है ना, मैं इसको ऐसे लिख रहा हूं, ए ई की power x minus b cos x plus c e की power minus x whole divided by x square. जिस जिसको बात समझ में आ गई मुझे बताइएगा कि हाँ सर मुझे समझ में आ गई। हाँ कमेंट करके बताओ ना भाई। हाँ आपको चीजें समझ में आए तो बताया करो कि हाँ सर बात मजा आ गया इस बार। ये वाली सर कैसे कैसे कैसे, ऐसे ऐसे ऐसे, साइन एक्स के नीचे एक्स से डिवाइड कर दिया, जितना हल्का हो सके, लाइट वेट एकदम हल्का हल्का। हम्म। तो sine x upon x, x zero की तरफ जा रहा है, उस फैक्टर को वन कर दिया, वैल्यू पुट कर सकते हैं, एक्सप्रेशन पूरा का पूरा, बाकी एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लीकेशन में है, डिवीजन भी मल्टीप्लीकेशन होता है, और x into x x square बचा, आया ना। अब आप चाहो तो एल एच रूल से भी जा सकते हो, ठीक है, चलो एल एच रूल से करके दिखाता हूँ।
मैंने कहा अब ये हमारा सवाल है, फॉर्म चेक कर, फॉर्म चेक कर, तो डिनोमिनेटर तो सर जीरो की तरफ जा रहा है, न्यूमरेटर में क्या बचेगा, ए की पावर जीरो वन, तो यहां बचेगा ए, कॉस जीरो वन तो माइनस बी, सर ई की पावर जीरो फिर से तो ये प्लस सी, ठीक है। तो फॉर्म के हिसाब से जब मैं फॉर्म चेक कर रहा हूं, डिनोमिनेटर जीरो की तरफ, न्यूमरेटर ये बच रहा है। कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं? लॉजिक सुनना जरा ध्यान से, एक्सप्लेनेशन कि इसको भी जीरो होना पड़ेगा। A minus B plus C should be equal to zero, पहली इक्वेशन बन गई, पहली इक्वेशन बन गई कि ये जो है ये जीरो के बराबर होना चाहिए। सर क्यों? अगर ये जीरो के बराबर नहीं हुआ, जीरो को छोड़कर कोई सा भी number, sir minus one, two, five, <laughs> ये सब लोग टू होते हैं क्या? उसने बोल रखा है पहले से जवाब टू आएगा। सर ये सब तो इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी होंगे, तो हमें जवाब चाहिए फाइनाइट टू। तो सर पक्का जीरो बाई जीरो वाली फॉर्म बननी चाहिए, तभी फाइनाइट आंसर आएगा, वरना तुम उसको ऐसे कॉन्ट्राडिक्शन से सोच लो, जीरो को छोड़कर ऊपर कुछ बना और तो भैया जवाब इन्फिनिटी आ जाएगा, समझ गए? तो इस वजह से इसको जीरो जाना पड़ेगा। बहुत सही। अब जैसे ही आपने ये बोला कि ये जीरो जाएगा, तो अब बताइए फॉर्म कौन सी होगी, जीरो बाई जीरो। और जीरो बाई जीरो पे हम कौन सा रूल लगा सकते हैं? बिंदास खुल के बताइएगा, एल एच रूल। कौन सा रूल? L H rule. ऊपर वाले का डेरिवेटिव ए ई की power x, sir cos x का डेरिवेटिव माइनस होता है तो बी साइन एक्स, मतलब कॉस एक्स का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स होता है तो प्लस बी साइन एक्स हो जाएगा। और सर इसमें c as it is, e की पावर माइनस एक्स का डेरिवेटिव माइनस ई की पावर माइनस एक्स होता है, ठीक है। हम्म। और डिनोमिनेटर में आ गया टू एक्स और limit x approaches to zero. Sir आपने एल एच रूल में हमें एक बात बहुत जोरदार बताई थी और बार बार आपने उस पर इंफेसिस दिया कि फॉर्म चेक करते हैं एल एच रूल लगाने के बाद में। एक्स को जीरो लेके जा रहा हूं तो डिनोमिनेटर जीरो जा रहा है। अब अगर एक्स को जीरो लेके जाऊंगा तो न्यूमरेटर में ए, और सर यहां जीरो तो बी इंटू जीरो गायब हो गया, minus c, a minus c. क्या देख पा रहे हो आप? कितने लोग एग्री करते हैं सर ये यहां से भी हमारे पास सेकंड इक्वेशन आ गई कि ए माइनस सी को जीरो होना ही पड़ेगा। मैंने पूछा क्यों भाई? वही लॉजिक, अगर ए माइनस सी जीरो नहीं हुआ, इस पे फिर से सोच, एल एच रूल लगा के यहां पहुंचा, इसका जवाब जब मैं फॉर्म चेक कर रहा हूं तो ये आ रहा है। अगर ये जीरो नहीं हुआ, मान ले पांच हुआ तो पांच बटे जीरो तो इन्फिनिटी होता है, उसको जवाब चाहिए टू, समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो ए माइनस सी फिर से जीरो। अब अगर ये जीरो है तो जीरो बाई जीरो फॉर्म बनी, क्या मैं फिर से एल एच रूल लगा सकता हूं? बिंदास, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार और एल एच रूल, सर ए ई की power x, b cos x, sine x का derivative cos x plus c e की power minus x whole divided by two और limit x approaches to zero. देख लेना आराम से, ठीक है। अब मैंने बोला कि इसकी वैल्यू बता या फिर इसकी फॉर्म क्या बन रही है। सर वो x को जीरो लेके जाओगे, ये बचेगा a, ये बचेगा b, ये बचेगा c और ये बचेगा डिनोमिनेटर में टू। मतलब अब की बार कोई फॉर्म नहीं बनी, ये हमारा जवाब आ गया, ना ही डिनोमिनेटर में जीरो ना ही न्यूमरेटर में जीरो, हमारा जवाब आ गया ये इस स्टेप पे। और हमारा जवाब ये है, भाई साहब बोल रहे हैं कि यह जवाब आना चाहिए टू, तो कोई बात नहीं सर, ले जवाब को कर दो टू के बराबर। कितने लोग एग्री करते हैं कि a plus B plus C जो है वो फोर के बराबर होगा, a plus B plus C जो है वो फोर के बराबर होगा। एकदम विन विन सिचुएशन, तीन इक्वेशन तीन अननोन, फटाफट जवाब बता दीजिए। सर ए और सी अगर बराबर है, ए और सी बराबर है तो ए और सी बराबर मतलब ये लिखा हुआ है टू ए माइनस बी बराबर जीरो, है ना, और यहां से आप बोल सकते हो बी बराबर टू ए, ये ठीक है बेटा, टू ए माइनस बी, तो ए बी की जगह टू ए और सी की जगह भी ए बराबर फोर। सर ये आ गया फोर ए बराबर फोर ए की value one, A one B two B two और सी बी वन। आपसे पूछ रहा है A plus B plus two C, तो भैया A one B two C B two, C two नहीं है मतलब सी वन है, टू इंटू वन क्या हो जाएगा टू, तो ये जवाब आ जाएगा पांच। This is our final answer. मेरे ख्याल से लॉजिक समझ में आया होगा आपको एकदम क्लियर कट। ये देखो JEE advanced 2016 का सवाल है, फटाफट निपटाने की कोशिश करते हैं। अल्फा और बीटा जो है वो रियल नंबर है, बहुत बढ़िया। Limit x approaches to zero, इसकी वैल्यू पहले से दे रखी है भैया ने, वन आएगी। पूछ रहा है alpha plus beta into six कितना होगा, मतलब वो आपसे अल्फा बीटा की वैल्यू जानना चाह रहा है। सेम लॉजिक, फटाफट वीडियो पॉज करें और अपना जवाब बताएं मुझसे पहले। Limit x approaches to zero, ऊपर लिखा हुआ है x square sine beta x और नीचे लिखा हुआ है बेटा alpha x minus sine x, आया ना, इसकी वैल्यू पहले से ही पता है, ठीक है। हम्म। तो मैंने इसकी फॉर्म चेक करनी स्टार्ट की, फॉर्म चेक करनी स्टार्ट की, जीरो बाय जीरो, बिल्कुल सही सर, ये फॉर्म बन रही है zero by zero. Zero by zero form को आप कैसे प्रोसीड करते हैं सर? हम एल एच रूल से भी करते हैं और एक्सपेंशन से भी करते हैं। यहां पर आप चाहो तो एक्सपेंशन भी लगा सकते हो और एल एच रूल भी लगा सकते हो। चलिए फटाफट एल एच रूल देखते हैं, ठीक है।
सर ऊपर वाले का डेरिवेटिव मैं किससे सॉल्व कर रहा हूं, एल एच रूल से। ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन, न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन आप लिख रहे हो वो ठीक है, बट न्यूमरेटर में तो दो फंक्शन मल्टीप्लीकेशन में है, वहां तो भैया u into we rule लगाओगे तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आ जाएगा two x multiplied by sine beta x plus x square as it is, sine beta x का डेरिवेटिव होता है बेटा कॉस बीटा एक्स और साथ में एक बीटा। डिनोमिनेटर में सर अल्फा एक्स का डेरिवेटिव अल्फा और यहां पर आ जाएगा कॉस एक्स। एक बार एल एच रूल लगाने के बाद में क्या चीज बोली गई है चेक करनी होती है फॉर्म। अगर मैं एक्स को जीरो की तरफ ले जाता हूं तो सर डिनोमिनेटर में बनेगा alpha minus one, cos zero is one. Sir zero क्योंकि एक्स जीरो है, यहां पर भी एक्स जीरो है तो ये भी जीरो। सर ये zero upon alpha minus one बन गया। अब अगर मान लो ये वाली चीज जीरो को छोड़कर कुछ और हुई, मतलब zero upon five, zero upon two, zero upon three, तो, तो इसका जवाब जीरो आ जाएगा, वो बोल रहा है आंसर वन आएगा। तो कितने लोग एग्री करते हैं कि फॉर्म जीरो बाय जीरो बननी चाहिए, अल्फा माइनस वन क्या होना चाहिए, जीरो। एक इक्वेशन, अल्फा की वैल्यू आ गई। अब सर अब कुछ नहीं, एक बार और, जैसे ही आपको पता चला अल्फा माइनस वन जीरो है, मतलब जीरो बाय जीरो फॉर्म, एक बार और एल एच रूल लगा सकते हैं, तो आंसर इज यस। इसका डेरिवेटिव सुनना जरा, टू एक्स का डेरिवेटिव तो वन, यहां पे आ जाएगा sine beta x plus two x, sine beta x का derivative cos beta x plus two beta x, x square का डेरिवेटिव लिख रहा हूं, यहां पे आ जाएगा कॉस बीटा एक्स और plus beta x square, beta x square cos beta x का डेरिवेटिव होता है sine beta x with a negative sign और एक बीटा और, है ना, है ना। और आपने जब साइन बीटा एक्स का डेरिवेटिव किया तो यहां पर एक बीटा भी आएगा, तो टू एक्स और ये beta, two beta x cos beta x, two beta x cos beta x, तो इसको four beta x cos beta x कर दो, four beta x cos beta x minus के बाद में beta square x square sine beta x. अब बस वही है, एल एच रूल में यही परेशानी है कि रायता फैलने लगता है तो फैलता ही जाता है। अभी टर्म्स इतनी होगी। डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन, अल्फा का डेरिवेटिव जीरो, कॉस एक्स का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, तो वो हो जाएगा प्लस। अब अगर मैं फिर से देखता हूं तो ये तो भैया जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, जीरो जीरो और जीरो। ओ भाई जवाब अभी भी नहीं आया सर, एक बार और डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। अब इतनी दूर आए हैं तो अब पीछे नहीं हटेंगे, हम्म। शुरू हो जाना। सर साइन बीटा एक्स का derivative two cos beta x है ना, और साथ में बीटा का डेरिवेटिव तो फिर बीटा एक्स का derivative beta plus four beta cos beta x इसमें u into we rule है तो x है उसका डेरिवेटिव वन हो गया, तो four beta cos beta x, और फिर फोर बीटा एक्स को एज इट इज रख, कॉस बीटा एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा माइनस साइन बीटा एक्स, और जो x है बीटा एक्स में एक बीटा और आएगा, ठीक है। और फिर यहां आ जा भाई, ओहो, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव बाकी सारा एज इट इज, और सर फिर minus beta square x square sine beta x का डेरिवेटिव कॉस बीटा एक्स और एक और बीटा, तो पावर हो जाएगी थ्री, होल डिवाइडेड बाय, अब जवाब आ जाएगा भैया साइन एक्स का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स। Limit एक्स जा रहा है जीरो की तरफ, ध्यान सुनना, ऊपर मैं अगर सॉल्व करूं <clears throat> एक्स जीरो की तरफ, ये वाली वैल्यू वन, ऊपर बचा हुआ है सर टू बीटा, यहां पर ये वाली वैल्यू वन सर यहां बचेगा फोर बीटा, सर ये वाली वैल्यू जीरो गया, ये वाली वैल्यू जीरो गया, ये वाली वैल्यू जीरो, और डिनोमिनेटर में बच रहा है सर वन, है ना। तो भाई साहब ये कितना बच गया हमारे हिसाब से, बचा है six beta is our answer, और उसके हिसाब से जवाब है वन। बहुत बढ़िया। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि बीटा की वैल्यू कितनी होगी, तो सर वो होगी वन बाई सिक्स। तो अल्फा जो है वो वन और बीटा की वैल्यू वन बाई सिक्स। उसने पूछा है कि वन प्लस वन बाई सिक्स मतलब सेवन बाई सिक्स को अगर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो जवाब आ रहा है सेवन। देख लेना आराम से, ठीक है। In this situation you can also deal by expansion, expansion से भी आप जा सकते हैं, ठीक है। हाँ, उससे आप एक काम करना, छोटा सा एक्सपेंशन लगाने से पहले पहले इधर बीटा एक्स से डिवाइड और बीटा एक्स से मल्टीप्लाई कर देना, साइन वाली टर्म हटा देना, ठीक है। और इसमें से एक्स कॉमन ले लेना, या फिर ये ऐसे ही रहने दे, ठीक है। ऊपर एक्स की टर्म बचेगी, उन सारी एक्स की टर्म्स को डिनोमिनेटर में ले आना, फिर सॉल्व करना स्टार्ट करना, ठीक है। तो एक्सपेंशन से भी कोशिश कीजिएगा प्लीज, मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। चलिए जी अगला सवाल और देख लो, ये भी वही है, finding unknown if limit is given, ठीक है। बढ़िया सवाल है, jee advanced 2009 का, आराम से पढ़ेंगे। The px is a polynomial of degree 4 having extremum at 1 and 2. Extremum का मतलब होता है जहां पर उसका derivative zero, local maxima local minima को हम जनरल भाषा में क्या बोलते हैं, एक्सट्रीमम, समझ गए। हाँ अब इधर आओ सर, px एक पॉलिनोमियल है डिग्री 4 का, तो एक बच्चे ने क्या किया, px को पावर 4 वाला पॉलिनोमियल ऐसे मान लिया। अरे भाई ऐसे मानते ही कुछ जीडीबीडी हो जाएगी। वैसे आप ऐसे ही मानोगे, इसके डेरिवेटिव की दो जगह हमें वैल्यू दे रखी है, ध्यान रखना, p डैश वन भी जीरो है और p डैश टू भी जीरो है। मेरे ख्याल से बात समझ में आती है, क्योंकि लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा मतलब है पॉलिनोमियल फंक्शन का, जहां पर लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा आता है वहां पर उसका डेरिवेटिव जीरो होता है, ठीक है। सर यहां पर तो ये बहुत सारे अननोन है। <laughs> मैंने पूछा एक सवाल दे रखा है, एक चीज दे रखी है, उससे समझने की कोशिश करते हैं क्या क्या इंफॉर्मेशन और दे रखी है। Limit x approaches to zero, one plus p x upon x square, ये वैल्यू है टू। आपने बोला था वैसे तो लिमिट बांटते नहीं है, बट बांट जाए तो रीक्लब नहीं करते। मैंने कहा हाँ बिल्कुल बांट दो, एक्स को जीरो की तरफ लेके जाओ, वन तो वन ही रहेगा, बिल्कुल सही। तो ये लिमिट सीधी कहाँ आ गई, limit x approaches to zero p x upon x square पे आ गई, ठीक है जी। और वन वन रहेगा तो इधर जाएगा तो टू माइनस वन क्या हो जाएगा, वन। अब आप इस चीज को ध्यान से देखो, और इसको अगर और ध्यान से देखना है तो इसकी जगह वो सारी चीजें ले आ। ए एक्स की पावर फोर है, प्लस बी एक्स क्यूब है, प्लस सी एक्स स्क्वायर है, प्लस डी एक्स है, प्लस ई है, ये ठीक है, हाँ है ना। और अच्छे से मैं बात अगर करूं, और अच्छे से अगर मैं बात करूं तो एक्स स्क्वायर सब में डिवाइड कर, तो a x square plus b x plus c plus d upon x plus e upon x square, और एक्स इसमें जा रहा है जीरो की तरफ, मेरी बात ध्यान सुनना बेटा, ठीक है, हाँ है ना। तो सर अगर x जीरो की तरफ जाएगा तो ये वाली टर्म जीरो, सर ये वाली टर्म भी जीरो, ये वाली टर्म सी। सर अगर ये यहाँ पर d बचा, मेरी बात ध्यान सुनना, अगर यहाँ पर ये d बचा मतलब d की वैल्यू हुई five minus one three eight, तो sum non zero upon zero, तो या तो ये प्लस इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी। और वैसे ही सर अगर ये ई भी बचा तो भी ये प्लस इंफिनिटी और माइनस इंफिनिटी। तो सर अब की बार जो जवाब है, अब की बार जो जवाब है, अब की बार जो जवाब है वो वन तो नहीं आएगा। वो भैया बोल रहे हैं जब जवाब आना चाहिए वन। वन क्यों नहीं आएगा? बिकॉज ये ये डी और ई बच गए, तो, तो खुद जानता है ना भैया, five upon infinity, sorry five upon zero, तो सर ये इन्फिनिटी की तरफ जाएगा, ऐसा कुछ बचा तो। तो यहां से हमें समझ में आया कि डी और ई यहां पर होने ही नहीं चाहिए थे। अगर मैं इसमें से डी और ई हटा दूं तो क्या ये पॉलिनोमियल अभी भी फोर डिग्री का है? तो आंसर इज यस। क्या फर्क पड़ रहा है? पावर फोर वाली टर्म होनी चाहिए, उससे छोटे वाली हो या ना हो कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो डी और ई को गायब करने का वक्त आ गया और यहां से हमें पता चला कि डी और ई जो है उनको जीरो होना पड़ेगा, क्योंकि अगर डी और ई जीरो नहीं हुए तो सिचुएशन हो जाएगी खराब, सवाल में जो जानकारी दी गई है वो हो जाएगी गड़बड़, समझ गए? तो आपको डी और ई की वैल्यू क्या लेनी पड़ेगी, जीरो, ठीक है। डी और ई को जीरो लोगे मतलब ये वाला पार्ट जो है ये इतना पार्ट हट गया, रिमूव, हटा दो इसको, सिर्फ इतना ही पॉलिनोमियल बचा। अच्छा अब डी और ई मान लो नहीं है, ये वाली दोनों टर्म्स नहीं है, अब हमारे हिसाब से जवाब क्या आएगा, जीरो जीरो सी। तो हमारे हिसाब से जवाब अब क्या बचा, हमारे हिसाब से जवाब बचा सर सी। और अगर सी जवाब बचा और सी की वैल्यू उसने क्या दे रखी है, वन। कैसे? क्योंकि हमारे हिसाब से जवाब बच रहा है सी और उसके हिसाब से जवाब आ रहा है वन, तो सी का जवाब हमें पता चल गया वन। तो अब एक बार बता ले दे के हमारे पास after this analysis polynomial function बचा कौन सा? सर पॉलिनोमियल फंक्शन बचा ये, ए एक्स की power four plus b x cube plus x square, आया ना। इसके आगे मैं एक छोटा सा काम आपको दे रहा हूं, वो आप खुद करेंगे, that is do it by yourself. इसके आगे क्या लिख दे रहा हूं, do it by yourself. अब कुछ नहीं करना बेटा, लिमिट वाला जो पार्ट था वो मैंने समझा दिया। डी, ई और सी की वैल्यू उसने सवाल में दे रखी है, बचे ए और बी, इसकी वैल्यू निकालने के लिए इसका एक बार डेरिवेटिव लिख, लिख लेगा ना, four x, four a x cube, three b x square, two x, उसमें एक्स की जगह वन पटक दे, जो भी एक्सप्रेशन बनेगा वन पटकने के बाद उसकी वैल्यू जीरो कर दे, उसी एक्सप्रेशन में एक बार टू पटक दे और उसके बाद में टू पुट करने के बाद में पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू पुट कर दे जीरो। तो दो इक्वेशन दो अननोन बच जाएंगे, ए और बी दो इक्वेशन बनेगी और ए और बी दो अननोन है, वैल्यू सॉल्व कर ले। ए और बी निकल आए तो वापस यहां पुट कर देना और फिर उसके बाद में पी की जगह टू पुट कर देना। आप इसका जवाब निकाल सकते हैं। एनालिसिस या मेरी जरूरत आपको यहीं तक थी। बोलो, अच्छा ठोको ताली। <laughs> यस, बात समझ में आएगी नहीं आई? बोले सर एकदम क्लियर। अब तक जो आपने क्वेश्चंस किए हैं, अब तक जो आपने क्वेश्चंस किए हैं वो सारे क्वेश्चंस हमने देखे, infinity minus infinity, zero into infinity, ठीक है। हम्म, कुछ लोग बोलेंगे सर जीरो इंटू इन्फिनिटी वाले सवाल आपने नहीं करवाए, तो zero into infinity is nothing but zero into zero वाली फॉर्म होती है, आया ना। हाँ यार कैसी बात कर रहे हो, ऐसा लिखा हुआ है मान ले। <laughs> आंखों का धोखा है ये। ओले <laughs> सर यहाँ पे हमें ये जीरो बाई जीरो दिख रही थी, अब एक्स को जीरो के लेके जाओगे ये जीरो, वन अपॉन जीरो क्या होता है, इन्फिनिटी, जीरो इंटू इन्फिनिटी। ऐसे करके देखोगे तो ये जीरो इंटू इन्फिनिटी, वैसे देखोगे तो जीरो अपॉन जीरो, ठीक है। अब आओ इस पे, वन की पावर इंफिनिटी वाली फॉर्म का डायरेक्ट फॉर्मूला है। जब भी आपको पता चले कि ऐसा कुछ होगा, यहां पर भी वेरिएबल और ऊपर भी वेरिएबल, मतलब यहां पर भी एक्स की टर्म, यहां पर भी। सर ये जा रहा है वन की तरफ और इसकी पावर जो है वो जा रही है इंफिनिटी की तरफ, ठीक है, पावर जो है वो जा रही है इंफिनिटी की तरफ। कौन सी इंफिनिटी की तरफ जा रही है आपको उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि वो सर प्लस इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी, बिल्कुल नहीं। आप सिर्फ वन की तरफ देखो, ये वन की तरफ जाना चाहिए और ये इंफिनिटी की तरफ। ऐसा होते ही तुरंत आप इस पे आ जाओ और ये क्या लिखा हुआ बताता हूं, ई की पावर में सारी चीजों को ई की पावर में ले आओ और जो लिमिट थी उसको ई की पावर में लेके जाओ, जो पावर है वो एज इट इज रहेगा और जो फंक्शन वन की तरफ जा रहा था उसमें से एक घटा दो, ठीक है, जो फंक्शन एक की, वन की तरफ जा रहा था उसमें से एक घटा दो और इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। और जब आप इस पावर को ध्यान से देखोगे तो ये जीरो इंटू इंफिनिटी वाली फॉर्म बनेगी, This is zero into infinity वाली फॉर्म, ठीक है, आया ना। तो ये जीरो इंटू इन्फिनिटी वाली फॉर्म आप सॉल्व कर सकते हैं। इसलिए मैंने जीरो इंटू इन्फिनिटी वाले सवाल अब तक नहीं करवाए, बिकॉज जब ये वाला वन की पावर इन्फिनिटी वाले जो सवाल बनेंगे उसकी पावर में जाकर जो ये सवाल बनता है वो जीरो इंटू इन्फिनिटी के ही होते हैं। तो इस क्वेश्चन को अलग से सॉल्व करो। अलग से सॉल्व करने के बाद में एक गलती जो होती है जनरली बच्चों से, उसका जवाब जो आएगा वही टिक कर देते हैं, जबकि आपको वो ई की पावर में रखना है। तो ये तो हुआ वन की पावर इंफिनिटी का सारा खेल, ठीक है। दूसरा, कभी भी हमारे पास ऐसी फॉर्म आए जीरो की पावर जीरो या इंफिनिटी की पावर जीरो, वेरिएबल वेरिएबल यहां भी होंगे, वेरिएबल वेरिएबल यहां भी होंगे, इसका तो डायरेक्ट फॉर्मूला हमने निकाल लिया। इनफैक्ट अगर आप इस प्रोसीजर से जाओगे तभी इसका फॉर्मूला ये आता है, ठीक है। वो लॉग वॉग की टर्म आ जाती है और वो सब, आपने ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वन की पावर इंफिनिटी का सीधा इलाज ही है, अभी लगा के दिखाऊंगा। सर जब भी ऐसा कुछ आ जाए जीरो की पावर जीरो इन्फिनिटी की पावर जीरो, तो आप क्या करो, सबसे पहले आप वेरिएबल वन की पावर वेरिएबल टू को आप ऐसा लिखो, हाँ, ई की power v two L N V one, ठीक है, ये हमेशा वैलिड है, ठीक है। We one और we to दोनों पॉजिटिव होने चाहिए, समझ में आया? सॉरी we one positive होना चाहिए, we to तो कुछ भी है संभाल लेंगे, क्योंकि ये एल एन के अंदर जाके लिखा जाता है, इसलिए पॉजिटिव होना चाहिए। अब उसने अगर इस पे लिमिट लगाई है, वो आपसे इस पे लिमिट पूछ रहा है, क्योंकि यहां जीरो बन रहा है और यहां जीरो बन रहा है, मतलब दोनों जगह वेरिएबल होगा तभी तो, एक जगह कांस्टेंट होगा तो जीरो कैसे बनाओगे। तो x approaches to a, v one की पावर we to में आप क्या करो, सीधा सीधा ये लिमिट ई की पावर में भेज दो, तो limit x approaches to a v two L N V one. इस पावर में फिर से जाकर जब आप इसको देखोगे तो ये जीरो इंटू इन्फिनिटी या ऐसी कोई फॉर्म बनती हुई दिखाई देगी, जीरो अपॉन जीरो और ऐसा। तो इसको सॉल्व कर लो, आपका जवाब आ गया। तो इन दोनों का इलाज आपको क्लियर हुआ कि नहीं? सारी Exponential Limit मैंने यहां बता दी। एक्सपोनेंशियल मतलब सात थी, जिसमें से चार हमने zero by zero, infinity by infinity, infinity minus infinity and zero into infinity. Zero into infinity वाले सवाल यहां बनेंगे, वो अभी करेंगे। बाकी सारी की सारी वन की पावर इंफिनिटी, जीरो की पावर जीरो एंड इंफिनिटी की पावर जीरो, इनको सॉल्व करने का तरीका यहां समझाया जा रहा है। अब मैं आता हूं, ध्यान सुनना। जैसे मान लो <clears throat> ये वाला सवाल है, अब की बार उसने बाय डिफॉल्ट ही हमसे वन साइडेड लिमिट ही पूछी है, जीरो प्लस ही पूछ रहा है, तो हमें ज्यादा दिमाग लगाना नहीं है। हमने क्या किया, limit x approaches to zero plus, sir यहां लिखा हुआ है वन प्लस टेन स्क्वायर का रूट एक्स और की whole power one upon two x, ठीक है। मैंने कहा एक बार फॉर्मेट चेक करो भैया, तो फॉर्मेट जब हम चेक करने जाते हैं तो एक्स को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो, जीरो का रूट जीरो और टेन जीरो होता है जीरो, ठीक है। जीरो प्लस पे सर ये कहां जाएगा, इंफिनिटी।
प्लस इन्फिनिटी जा रहा है वो अलग बात है, इन्फिनिटी चाहे कोई सी भी हो, नेगेटिव हो या प्लस हो, मतलब पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, हमें ये फॉर्म चेक करनी है। तो one plus zero zero, sorry one plus zero one, one की पावर इन्फिनिटी फॉर्म बन गई। तो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, ई की पावर में Limit जो भी एक्स दे रखी है वो एज इट इज, जो भी Limit उसने दे रखी है वो एज इट इज, जो पावर है वो एज इट इज रहेगी, पावर थी वन अपॉन टू एक्स। जो ये फंक्शन होता है, जो ये फंक्शन होता है, इसमें से आपको वन घटाना होता है। तो sir one plus tan square x में से वन घटा देंगे तो ये tan square of root x बचेगा। तो मैंने पूछा tan square of root x का मतलब क्या है भाई? बोल रहा है कि sir tan of root x का होल स्क्वायर। मैंने कहा बहुत बढ़िया सर, एक्स जीरो की तरफ जा रहा है, जीरो प्लस अलग बात है, बट है तो जीरो की तरफ, बिल्कुल सही। तो मैंने क्या किया, इस ब्रैकेट को और बड़ा किया, मतलब पूरे का स्क्वायर, तो ये रूट एक्स का होल स्क्वायर है ना, रूट एक्स के स्क्वायर से मैंने डिवाइड किया तो रूट एक्स के स्क्वायर से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। कितने लोग एग्री करते हैं कि ये एक Standard Limit बन गई पूरी की पूरी, tan of something upon same something, और दोनों समथिंग जा रहे हैं भैया जीरो की तरफ, तो ये हो जाएगा वन, वन का स्क्वायर वन, और रूट एक्स का स्क्वायर बेटा एक्स ही होता है। क्या कर रहे हो यार, <laughs> बता नहीं रहे हो तुम लोग। <laughs> तो सर ये एक्स और ये एक्स कैंसिल हो गया और इसकी वैल्यू होगी वन, तो पूरे पावर में बचा क्या सर, ई की पावर में सिर्फ और सिर्फ हाफ बच गया। ई की पावर हाफ को ही बेटा रूट ई बोलते हैं। तो पी की वैल्यू आ गई हमारे पास रूट ई, बिकॉज वो बोल रहा है कि ये हमारे पास पी है। उसने पूछा है लॉग पी, लॉग पी का मतलब है एल एन पी पूछ रहा है, ध्यान रखना है ना। तो L N P, L N P का मतलब है लॉग जिसका बेस है ई और ई की पावर यहां पर है हाफ, तो ये पूरा जवाब आ जाएगा हाफ। पावर आगे आ जाती है ना, पीछे बचेगा log e with base e, वो होता है वन, तो आंसर आ गया हाफ। अब यहाँ पर कुछ बच्चों को एक डाउट जो जनरली पूछने को मिलता है, वो देखने को मिलता है, वो ये होता है कि सर जब आप लॉग पी बताते हो तो आप हमें बताते थे कि ये नेचुरल बेस के साथ होता है, नेचुरल बेस के साथ होता है। वैसे भैया अगर सवाल ये है तो आईआईटी वालों को लिखना चाहिए कि हम एल एन पी का जवाब पूछ रहे हैं, ठीक है, वैसे उनको लिखना चाहिए बिकॉज लॉग पी अगर कहीं लिख रहा है तो वो नेचुरल बेस है। बट ऐसे बहुत सारी जगह देखा गया है आईआईटी के सवालों में कि वो लॉग पी को ही एल एन पी समझ रहे हैं या लिख रहे हैं, समझ गए? मतलब वो बेस यहाँ पर ना लिखने के हिसाब से नेचुरल बेस ना सोचकर वो यहाँ पर सॉरी कॉमन बेस ना सोचकर, कॉमन बेस मतलब टेन वाला ना सोचकर वो ई मान के चल रहे हैं। वैसे उन्हें ये बात क्लैरिफाई करनी चाहिए और वो बहुत हद तक करते भी हैं, बट इस केस में आप इसको एल एन ही मानोगे। क्यों? क्योंकि अगर मान लो लॉग विद बेस टेन होता और मैं लिख देता ई की पावर हाफ, तो हमारा जवाब आता बेटा ये, इसको आगे सिंप्लीफाई नहीं कर सकते आप।
ठीक है, बट आंसर सिंप्लीफाइड दिख रहे हैं, समझ गए, आया ना। अब उस पर भी कुछ लोग और बहस करेंगे, बोले सर अगर यही ऑप्शन में होता तो, तो फिर ये टिक करके आते, समझ गए। हाँ, और कुछ नहीं, सीधा सीधा तुम बोलोगे हमें गुरुजी ने बता रखा है भैया लॉग पी का मतलब होता है कॉमन बेस, बेस टेन है, ठीक है। तो इस पे बहुत ज्यादा डिस्कशन होती है, कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर क्लास में तो आप बताते हो लॉग पी का मतलब है बेस टेन, बट यहाँ पर फील के हिसाब से। और मैं आपको फिर एक चीज बोल रहा हूँ, आईआईटी ने कई बार लॉग पी यूज किया है जिसमें वो कॉमन बेस ना यूज करके वो वहां पे मान के चल रहा है कि बेस नेचुरल है, ई है। कोई बात नहीं, संभाल लेंगे सर, इस बात पे काहे लड़े, आपने बता दिया हम संभाल लेंगे। आ जाओ, एक्स जीरो की तरफ जा रहा है, <clears throat> बताओ सवाल सॉल्व करके दिखाओ फटाफट। Limit x approaches to zero, a की पावर एक्स प्लस बी की पावर एक्स प्लस सी की power x upon three whole power two upon x, ये ठीक है। हम्म। सर ए की पावर जीरो वन, बी की पावर जीरो वन, सी की power zero one, one one one, three, three upon three one. मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि ये पूरा इंसान जो है ये जा रहा है वन की तरफ, और ये कहां जाएगा सर, टू अपॉन जीरो जा रहा है इन्फिनिटी की तरफ। कितने लोगों को वन की पावर इन्फिनिटी वाली फॉर्म बनती हुई दिखाई दी? तो आंसर इज यस। तो वन की पावर इन्फिनिटी वाली फॉर्म बनती हुई दिखाई दे रही है, तो ई की पावर में आप Limit को लेके जाओ, limit x approaches to zero. अब आप क्या करें, जो पावर है मतलब ये जो टू अपॉन एक्स है ये तो एज इट इज रहेगा, ठीक है, हाँ है ना। और जो ये हमारे पास फंक्शन होता है इसमें से एक घटाना होता है, तो a की पावर x प्लस b की पावर x प्लस c की power x upon three minus one, है ना, अपॉन थ्री माइनस वन। तो अब ध्यान से सुन लो, बस जवाब आ गया। Limit x approaches to zero, this is two upon x. ये इधर लेके जाओगे, यहीं पे एलसीएम ले लेता हूं, ध्यान सुनना। हम्म, माइनस वन था और एलसीएम लिया तो ये माइनस थ्री। इस पूरे तामझाम को ऐसे लिख रहा हूं, ए की power x minus one, b की power x minus one, c की पावर x माइनस वन, और ये जो थ्री था इस थ्री को बाहर, और जो उस थ्री की जगह एक्स था वो एक्स अंदर। हाँ है ना, आराम से देख लो क्या किया, यहां पर जो थ्री था उसको बाहर, एक्स को अंदर, एक्स को सभी के नीचे डिवाइड कर दिया। ऐसा क्यों किया सर आपने? क्योंकि ये Standard Limit बन रही है। ए की power x minus one upon x, x approaches to zero, this is L N A standard limit के हिसाब से, this is L N B and this is L N C. और यहां लिखा हुआ है सर टू बाई थ्री, और ये आ गया ई की पावर में पूरा तामझाम, ठीक है। Standard Limit, Standard Limit अलग अलग सॉल्व करो, ठीक है। हाँ मैंने क्या किया, अब की बार Limit बांट दिया, ऐसे समझो Limit बांटने के बाद में सीधे सीधे जवाब लिखा है, रीक्लब उनको नहीं किया है, ध्यान रखना। तो सर ये L N A plus L N B plus L N C क्या होता है सर? ये होता है two by three L N of A B C, ठीक है।
हाँ है ना। अब सर लॉग में एक प्रॉपर्टी होती है खास कि ये और ये अपनी जगह बदल सकते हैं, तो ये आ जाएगा ए बी सी की पावर टू बाई थ्री और यहां आएगा मल्टीप्लीकेशन में एल एन ई जो कि होता है वन, तो यही हमारा जवाब हो गया। मतलब आप देख रहे हो कि ई की पावर में यहां पहुंचने के बाद में एक सिंपल सा सवाल बन रहा है जिसको आप चाहो तो जीरो <clears throat> इंटू इन्फिनिटी का बोल सकते हो। ये जीरो इंटू इन्फिनिटी वाली फॉर्म ही है भाई, तुम्हें लग रहा है ये देखो ये कहां जा रहा है जीरो की तरफ, और ये कहां जा रहा है सर ये इन्फिनिटी की तरफ, दोनों मल्टीप्लीकेशन में है तो जीरो इंटू इन्फिनिटी, समझे? फटाफट ये वाला सवाल सॉल्व करो, अच्छा सवाल है, very good, good question it is. <clears throat> जल्दी से सर यहां क्या हो रहा है ध्यान सुनना। जब आप x को जीरो की तरफ लेके जाओगे तो sine x upon x one की तरफ जाता है, हमें ये पता है। मैंने कहा बहुत बढ़िया, ये भाई साहब कहां जाते हैं वो तो पता करो, तो इसको अलग से सॉल्व करते हैं, अभी हम फॉर्म चेक कर रहे हैं। तो मैंने देखा कि लिमिट अगर मैं x को जीरो की तरफ लेके जाऊं तो sine x upon x minus sine x कहां जाता है, ठीक है सर। अभी ये जो पावर वाला है इसका फॉर्म चेक कर रहे हैं, तो ये जीरो बाई जीरो की फॉर्म है, जीरो जीरो जीरो। मैंने बोला जीरो बाई जीरो पे क्या हम एल एच रूल लगा सकते हैं, तो आंसर इज यस। साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस, एक्स का डेरिवेटिव वन, साइन का डेरिवेटिव फिर से कॉस, और लिमिट एक्स कहां जा रही है भैया, कहां जा रहा है सॉरी <laughs> तो सर वो है जीरो की तरफ, तो कॉस जीरो कितना होता है वन, वन माइनस वन जीरो, और वन अपॉन जीरो कहां जा रहा है इन्फिनिटी की ओर। तो मैंने इसको अलग से चेक किया तो ये मुझे ये पूरी पावर ये कहां जाती हुई दिखाई दे रही है इन्फिनिटी की ओर। कौन सी फॉर्म बनती हुई दिखाई दी सर, वन की पावर इंफिनिटी। ध्यान सुनना, तो ये आ गया limit x approaches to zero, ठीक है। वन की पावर इंफिनिटी वाले में क्या होता है सर, सारे ताम झाम को ई की पावर में ले चलो, हम्म, जो पावर है वो तो एज इट इज रहेगी, that is sine x upon x minus sine x, है ना, मल्टीप्लाइड बाय जो भी आपका फंक्शन है उसमें से एक घटा दो, ठीक है, यही तो है। Now if I take LCM तो ये लिखा हुआ है sine x minus x upon x, ये ठीक है बेटा, तो answer is sir yes. Now ये तो सर बहुत आसान है, <laughs> ये और ये उड़ाओ तो माइनस वन मत भूलना, ई की पावर में minus one is the answer. Sir ये आ गया वन अपॉन ई। कैसे? Sine x upon x, x zero की तरफ जा रहा है वन, Standard Limit, ये बचा सर माइनस साइन, तो minus one upon minus one minus one, बस।
तो one upon e is the answer. यहां पर बस एक खास ध्यान देने वाली बात जो है वो इतनी सी है, खास ध्यान देने वाली बात जो है वो बस इतनी सी है कि आपने यहां पर पावर को अलग से चेक किया कि ये जा कहां रहा है, देखते नहीं पता चल रहा था। टू अपॉन एक्स टाइप की सिचुएशन होती है, एक्स जीरो की तरफ जाता है, देखते ही पता चलता है इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है, बट कभी देखते ही नहीं पता चले तो आप ऐसे जाकर अलग से एनालिसिस कर सकते हैं जैसे मैंने अभी इसमें किया। ठीक है, आ जाओ, एक ये भी एक बढ़िया सवाल है। ठीक है, मैंने पूछा कौन सा क्वेश्चन है भैया जल्दी से बताओ। सर एक्स को इन्फिनिटी लेके जाओगे, टू की पावर इन्फिनिटी इन्फिनिटी, ये भी इन्फिनिटी, ये भी इन्फिनिटी, तीन इन्फिनिटीज का एडिशन ऑल्सो इन्फिनिटी, और वन अपॉन इन्फिनिटी होता है सर जीरो, तो ये पूरी फॉर्म बनी इन्फिनिटी की पावर जीरो। कितने लोगों को बात समझ में आई? और सर इन्फिनिटी की पावर जीरो को कैसे सॉल्व करें? वो अभी आपने जो वेरिएबल की पावर वेरिएबल वाला तरीका बताया वो लगाएं, आप चाहो तो वो भी लगा लो, बट ये वैसे ही सॉल्व हो जा रहा है। ध्यान सुनना, हाँ ये बढ़िया सवाल है, इसमें क्या सीधी फॉर्म डिसॉल्व भी हो जा रही है। ठीक है, limit x approaches to infinity, two की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स, फाइव की पावर एक्स की whole power one by x. हमने चेक कर लिया इसकी फॉर्मेट इन्फिनिटी की पावर जीरो वाली है। इसमें क्या करो, जो सबसे बड़ा नंबर है ना, जो सबसे बड़ा नंबर है उसको सिर्फ कॉमन ले लो, इतने में ये फॉर्म ही खत्म हो जाएगी। हाँ थोड़ा सा चेंज करते ही सर ये फॉर्म ही खत्म हो जा रही है। ठीक है, हम्म। तो सर ये क्या आ जाएगा, फाइव की पावर एक्स जब आप कॉमन लोगे तो ये फाइव की पावर एक्स इस ब्रैकेट से निकला है तो इसकी पावर वन बाई एक्स लेकर हटेगा, और टू की पावर एक्स प्लस थ्री की पावर एक्स, ठीक है, और यहां बचेगा वन, और फाइव की पावर एक्स डिनोमिनेटर में आएगा दोनों के, ठीक है, और यहां बचेगा sir limit x approaches to infinity. ध्यान सुनना मेरी बात, और पावर यहां पर वन बाई एक्स है, ये और ये गया सर, ये आ गया फाइव। इसको अगर आप ध्यान से देखते हो तो ये लिखा हुआ है टू अपॉन फाइव की पावर एक्स, ठीक है, टू की पावर एक्स अपॉन फाइव की पावर एक्स को क्या बोलोगे बेटा, टू अपॉन फाइव की पावर एक्स, आया ना sir. Two upon five one से छोटा या वन से बड़ा है? Sir this is the number which is less than one, one से छोटा है, और इसकी पावर एक्स, और एक्स कहां जा रहा है, लेस देन वन, किसी भी वन से छोटे नंबर की पावर इंफिनिटी, सर वो होता है जीरो। हाँ कोई भी नंबर, कोई भी नंबर, अगर आप इसको ऐसे नहीं देखना चाहते तो इसको ऐसे देख ले, देखिए ऐसे लिखा हुआ है, अब ठीक है, one upon five upon two की पावर एक्स, एक्स जा रहा है इंफिनिटी की तरफ, कोई भी नंबर जो कि वन से बड़ा उसकी पावर इंफिनिटी, ये पूरा इंफिनिटी, और वन अपॉन इंफिनिटी क्या होता है सर, जीरो। तो ऐसे सोच लो। तो मतलब मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि ये भी जीरो, और ये लिखा हुआ है थ्री अपॉन फाइव की पावर इंफिनिटी, तो ये भी जीरो, और ये वन, और वन की पावर में सर इंफिनिटी आया ना, और ये एग्जैक्ट वन है, ध्यान रखना कॉमन लेने के बाद में, ठीक है जी।
अच्छा सॉरी, हाँ तो ये वाला तो हो गया हमारे पास one, one plus zero zero, और पावर में वन अपॉन इन्फिनिटी था तो जीरो, ठीक है, तो वन की पावर जीरो तो वन ही होता सर, ये कोई इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं है। आंसर आ गया फाइव, सीधा सीधा। और आप अगर उससे जाना चाहते हैं we one की पावर we to से, तो उससे भी आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपने बोला था सर इसमें क्या करना है हमें, ये है वेरिएबल वन, ये है वेरिएबल टू, तो इसमें आप क्या करोगे, we to यहाँ आएगा, L N of V one आ जाएगा, है ना, और सीधा सीधा पावर में ये वाली चीज चली जाएगी, और ये पूरा ताम झाम ये किसकी पावर में लिखा जाएगा, ई की पावर में, समझ गए। ये वेरिएबल वन है और ये पावर में वेरिएबल टू, तो V two as it is और एल एन के अंदर वेरिएबल वन। अब अगर मैं इसको ध्यान से देखता हूं तो ये वन अपॉन एक्स यहां से हटाकर यहां देख, अगर आप एक्स को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो, हम्म, एक्स जा रहा है इन्फिनिटी की ओर, ठीक है, एक्स कहां जा रहा है, इन्फिनिटी की ओर, ठीक है जी। तो एक्स को इन्फिनिटी की तरफ लेके जा रहे हो, इन्फिनिटी इन्फिनिटी इन्फिनिटी, सर ऊपर भी इन्फिनिटी और नीचे भी इन्फिनिटी, तो पावर में अब की बार जो फॉर्म बनी वो इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी, जिसके लिए हम एल एच रूल लगाएंगे, ध्यान सुनते जाना। सर ये आ जाएगा एक्स का डेरिवेटिव वन, ऊपर वाले में सर लॉग का डेरिवेटिव वन अपॉन टू की पावर एक्स प्लस थ्री की पावर एक्स प्लस फाइव की पावर एक्स, यही होता है। अब इनका खुद का डेरिवेटिव, टू की पावर एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, टू की पावर एक्स एल एन टू, ठीक है, प्लस थ्री की पावर एक्स का डेरिवेटिव थ्री की power x L N three, five की पावर एक्स का डेरिवेटिव फाइव की पावर एक्स एल एन फाइव, ठीक है। फटाफट फटाफट, वैसे एक तरीके से जवाब आ गया बट फिर भी दूसरे तरीके से देख लो, तो ये आ जाएगा वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव तो वन हो गया, और इसका डेरिवेटिव डिनोमिनेटर में लिखा जाएगा तो टू की पावर एक्स प्लस थ्री की पावर एक्स प्लस फाइव की पावर एक्स, और साथ में इनका डिफरेंशिएशन ध्यान रखना। अब इनका डेरिवेटिव ऊपर आएगा बिकॉज मैं न्यूमरेटर का ही डेरिवेटिव लिख रहा हूं, तो टू की power x L N two, three की पावर एक्स एल एन थ्री, ठीक है, और साथ में क्या आएगा फाइव की पावर एक्स एल एन फाइव, यही है। और यहां पर जो एक्स है वो कहां जा रहा है, इन्फिनिटी की ओर। बस ध्यान रखना ये पूरा का पूरा ई की पावर में रखा जाएगा। अब मैं फिर से देखता हूं तो अभी भी इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी वाली पावर जो है या फिर जो चीज है वो गायब नहीं हुई है, जो गायब नहीं हुई है, ये भी इन्फिनिटी और ये भी पूरा इन्फिनिटी, देख लीजिए आराम से, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, आपको एक चीज बताई थी, जब भी इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्म बने तो एक्स की सबसे बड़ी पावर का को, को, को कॉमन लो, यही बताया था, आया ना। अब यहां पर एक्स की सबसे बड़ी पावर नहीं, आप सबसे बड़ी टर्म के बारे में सोचो, टू की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स, फाइव की पावर एक्स, सबसे बड़ी टर्म है सर ये, और यहां पर सबसे बड़ी टर्म है ये। तो फाइव की पावर एक्स कॉमन लो, और कॉमन लेते ही जैसे ही उड़ाओगे तो जरा देखना ये बचेगा टू की पावर एक्स अपॉन फाइव की power x L N two, प्लस थ्री की पावर एक्स अपॉन फाइव की पावर एक्स एल एन थ्री, और यहाँ बचेगा एल एन फाइव, क्योंकि आप फाइव की पावर एक्स तो कॉमन निकाल गए। सर टू की पावर एक्स अपॉन फाइव की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स अपॉन फाइव की पावर एक्स, और यहाँ बचेगा वन, ठीक है। अब जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, टू अपॉन फाइव की पावर एक्स, वन से छोटे नंबर की power infinity, zero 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 zero, L N five upon one, मतलब सर ये पूरा बचा एल एन फाइव, और ये पूरा जो आपका एल एन फाइव बचा ये ई की पावर में लिखा हुआ था, ई की पावर एल एन फाइव बेटा फाइव के ही बराबर होता है। तो यहां से या यहां से जैसे आपको ठीक लगे आप जा सकते हैं। हाँ, कॉन्सेप्चुअली आपको सही रहना है बस, और कुछ नहीं, जो चीजें बता रखी है बस वो लगानी आनी चाहिए। लो एक jee advanced 2014 का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए फटाफट, ठीक है। jee advanced 2014 का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं फटाफट। इसी में ही है वेरिएबल की पावर वेरिएबल वाला। एक्स को वन की तरफ लेके जा रहा हूं, एक्स को वन की तरफ लेके जा रहा हूं, ये बचेगा माइनस ए, साइन के अंदर वन माइनस वन जीरो, तो साइन जीरो क्या होता है बेटा जीरो, और यहां बचेगा प्लस ए। बहुत बढ़िया सर, यहां कितना आ जाएगा, ये एक्स वन की तरफ तो वन माइनस वन सर ये भी जीरो, और सर ये भी जीरो, तो बेसिकली पावर ये जो अंदर वाला फ्रैक्शन है ना, यही जीरो बाई जीरो फॉर्मेट बन गई। मैंने कहा बहुत बढ़िया, पहले इसी का ही निपटारा करते हैं, है ना, पहले इसी का ही निपटारा करते हैं कि ये क्या बनेगा, और इसकी पावर में जो लिखा हुआ है सर वो कहाँ जा रहा है उसको भी देख लेंगे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? आया ना? चलो भाई, अंदर जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ध्यान रखना, पहले हम चेक कर रहे हैं कि फॉर्म कौन सी है। तो मैंने क्या किया, ए और ए को क्लब कर दिया, तो ए माइनस ए एक्स लिखा हुआ है और sine of x minus one लिखा हुआ है, ठीक है। और सर नीचे क्या लिखा हुआ है, एक्स माइनस वन, और यहां लिखा हुआ है sine of x minus one. कोई परेशानी है? हाँ, ये लिमिट एक्स को वन ले जाने पर ये जा कहां रहे हैं वो चेक करते हैं, ठीक है। अगर मैं इसमें से ए कॉमन ले लूं तो ये लिखा हुआ है वन माइनस एक्स। तो आप एक काम करो, पूरी इक्वेशन को एक्स माइनस वन से डिवाइड कर दो, है ना, पूरी इक्वेशन को एक्स माइनस वन से डिवाइड कर दो। तो डिवाइड करोगे तो यहां पे आ जाएगा माइनस ए, यहां पे माइनस ए क्यों? बिकॉज आप एक्स माइनस वन से डिवाइड कर रहे हो, बहुत सही। और यहां आ जाएगा सर ये, और लिमिट कहां जा रही है सर, लिमिट एक्स जा रही है वन की ओर। अब मेरी बात ध्यान सुनना, मेरी बात ध्यान सुनना, जब आप एक्स को वन की तरफ लेके जाओगे क्या ये Standard Limit है?
तो आंसर इज सर यस। और इसकी वैल्यू कितनी होती है? वन। क्या ये Standard Limit है? तो आंसर इज सर यस। इसकी वैल्यू क्या होती है सर? वो भी वन आया ना। अब आपको ऐसा लगेगा कि आपने एक्सप्रेशन की वैल्यू बीच में पुट कर दी। नहीं जी, मैं अब वैल्यू लिख रहा हूं, फाइनल आंसर। फाइनल आंसर के वक्त तो पुट करते ही है ना। मान लो किसी लास्ट स्टेप पे आप ऐसे पहुंचे या किसी स्टेप में ऐसा लिखा हुआ है और मैं इस कॉस एक्स की जगह वन लिख दे रहा हूं, तुम बोलोगे सर वैल्यू बीच में पुट कर दी। नहीं, मैं सवाल को आगे थोड़ी कंटिन्यू कर रहा हूं, मैं तो इसकी वैल्यू पूछ रहा हूं कि ये किस तरफ जाएगा। तो यहां माइनस है, ये वन की तरफ और ये वन प्लस वन टू की तरफ, तो ये one minus a upon two की तरफ जा रहा है। ठीक है सर, तो इस पूरे को चेक किया तो मैंने वैल्यू ही निकाल दी, तो ये जा रहा है one minus a upon two की तरफ, one minus a, one minus a upon two की तरफ। तो सर ये तो जा रहा है one minus a upon two की तरफ, इसका जो पावर है वो चेक कर लेते हैं। मैंने कहा बिल्कुल चेक करो, one minus x upon one minus root x है। ठीक है, ऊपर a square minus b square वाली फैक्टराइजेशन के हिसाब से आप इसको one minus root x into one plus root x लिख सकते हैं, है ना। और अगर आपको ये चीज नहीं समझ में आई तो यहां से यहां सोच, समझ में आता है? हम्म। और ये और ये गया, मतलब ऊपर लिखा हुआ है sir one plus root x. ये बात समझ में आई? आया ना। तो पावर तो ये बची और अंदर ये बना। तो मैंने पूछा यार ये पूरा क्या बन गया, एक बार समझा दे पूरा। तो सर Limit x को वन की तरफ ले जाने पर ये पूरा बन रहा है one minus a upon two, सुनता जाना। और इसकी पावर बचेगी ये, और जिसमें x जा रहा है वन की तरफ, तो वन का root one, one plus one ये हो जाएगा टू, और ये लिखा हुआ है वन बाय फोर। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? आया ना। तो एक बात बता भाई, ये one minus a upon two की वैल्यू क्या आ जाएगी sir? Plus minus one upon two, है ना। तो टू टू कैंसिल, तो वन माइनस ए की वैल्यू आ गई प्लस माइनस वन। एक बार आप प्लस साइन लीजिए, एक बार आप माइनस साइन लीजिए, ठीक है। तो वन माइनस ए बराबर वन और वन माइनस ए बराबर माइनस वन। यहां से जो ए की वैल्यू निकल के आ रही है वो है जीरो, वन वन कैंसिल हो जाएगा, और ए को राइट में लेके आ, माइनस वन को लेफ्ट में लेके जा, तो ये हो जाएगा टू। हमारे पास दो वैल्यूज आ गई, ए की वैल्यू एक तो जीरो और ए की वैल्यू टू, ठीक है। उसने बोला है the largest non negative integer, सबसे बड़ा non negative integer, non negative दोनों ही है, नॉन नेगेटिव मतलब जो नेगेटिव ना हो, तो ये जीरो है, ये भी नेगेटिव नहीं है, और ये पॉजिटिव है तो ये भी नेगेटिव नहीं है। इनमें सबसे बड़ा कौन सा है? तो हमारा आंसर हो गया सर टू, ठीक है। बट इसको आंसर टू टिक करने से पहले आईआईटी का सवाल है, तो भैया उन्होंने सीधा सीधा पूछा, देखो कोई फॉर्म भी नहीं बनी, मुझे लग रहा था कि वन की पावर इन्फिनिटी बनेगी, वो भी फॉर्म नहीं बनी, सीधा ये अंदर वाला कुछ बना और ऊपर में पावर टू बन गई, कंपेयर कर दिया, जवाब आ गया। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म का कोई लॉजिक ही नहीं है, ना ही मैंने कोई Limit की टेक्निक लगाई। बस उसमें अब एक, एक समझने वाली बात, और वो अच्छी बात है, ध्यान सुनना, उसमें आपको चीजें बहुत सारी क्लियर होगी। आप अगर ए की वैल्यू टू लेते हो तो ध्यान सुनना, ये वाला पूरा क्या बनेगा, जब आप ए की वैल्यू टू लेते हो सर ये बनेगा माइनस वन बाई टू, और जब आप ए की वैल्यू जीरो लेते हो तो ये बनेगा प्लस वन बाई टू। अब एक मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाता हूं जो याद रखिएगा प्लीज। कॉन्सेप्ट क्या है या जो याद रखने वाली बात है वो क्या है, ठीक है। हम्म। जब बेस और पावर दोनों बदल रहे हों, जब बेस और पावर दोनों क्या हो, वेरिएबल हो, V2 मतलब एक ये बदल रहा है और इसकी पावर भी बदल रही है, और ये यहां पर जो बदल रहा है ये बहुत सारी वैल्यूज ले रहा है, मतलब बहुत सारी वैल्यूज ले रहा है। मेरी बात समझने की कोशिश करना, आप इसको ऐसा समझ लो कि रियल, रियल, हाँ है ना, ये रियल नंबर है। सबसे पहली चेक पॉइंट क्या है, वेरिएबल मतलब बेस और पावर दोनों बदल रहे हैं, और जो पावर है वो रियल नंबर है, मतलब रैशनल इररेशनल कुछ भी हो सकती है। तो दिस चीज, this thing is only defined, समझ में आया, only defined if, only defined if, if का मतलब है इफ एंड ओनली इफ, जब ये बेस पॉजिटिव हो, बेस को क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव। समझे कि नहीं समझे? बेस को क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव। अब कुछ लोग इसको कहीं और जाके सोचेंगे, समझ में आया, कुछ और मतलब इसको किसी और से कंपेयर करेंगे। क्या करेंगे वो, ये वो ऐसा बोलेंगे कि सर किसी नेचुरल नंबर की पावर तो हम नेगेटिव भी रखते हैं, अच्छा ठीक है, और फिर बोलेंगे सर हमने तो टू की पावर में वही सेम लॉजिक, मतलब ऐसा बोलेंगे कि सर पावर में माइनस वन भी तो होता है और यहां चाहे कुछ भी हो, है ना, बस जीरो को छोड़कर। मैंने कहा अच्छा, तो आप ये यहां पर ये we one को पॉजिटिव वाली कैपिंग क्यों लगा दे रहे हो? आप मेरी बात समझ नहीं रहे हो। आप ये जो बातें बोल रहे हो ये एकदम सही है। इसमें यहां पर जो पावर है वो हर एक नंबर नहीं है, मतलब पावर ऐसी हो, ध्यान सुनना, यहां पे कुछ लिखना चाह रहे हो आप, बट उससे पहले आप पावर की तरफ देखते हो। पावर जो है वो कुछ रियल नंबर्स या कुछ नहीं, बहुत सारे रियल नंबर्स के बराबर है। मान लो मैं बोल दूं कि पावर जो है वो वन से लेके टू के बीच में है, ठीक है, मैंने सारे रियल नंबर भी नहीं बोले, बट वन से लेके टू के बीच में सर लाखों करोड़ों नंबर बोल दिया आपने, यहां पे एक्स रखा हुआ है, ठीक है, आया ना। तो मैं आपको एक बहुत लाखों करोड़ों नंबर दे रहा हूं, इंटरवल बना के मैं पावर का दे रहा हूं, और मैं यहां कुछ रखना चाहता हूं। तो अगर आप यहां कुछ रखना चाहते हो ना, और पावर ऐसी है वन से लेके टू के बीच में, तो यहां पर आप पॉजिटिव नंबर ही रखना। क्यों? क्योंकि सर अगर आपने कोई नेगेटिव नंबर रख दिया और पावर आपने बोली वन से लेके टू, तो वन से लेके टू में तो साफ साफ एक थ्री बाई टू भी आता है।
और थ्री बाई टू सर ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा। और सिर्फ एक नंबर नहीं है ऐसा, अभी बोल रहा हूं, एक तो मैंने एग्जाम्पल के लिए लिया है, इसके बीच में ही ऐसे लाखों करोड़ों नंबर है जिसपे ये नॉट डिफाइंड होगा। हाँ लाखों करोड़ों बोल रहा हूं बिल्कुल। तो सर फिर जो समझदार लोग थे उन्होंने ऐसा बोला कि पावर जब आप एक कंटिन्यूअस इंटरवल लेते हो, रियल नंबर्स लेते हो, चाहे आप वन से लेके टू तक लो या वन से लेके इन्फिनिटी तक लो, क्योंकि इसमें जितने रियल नंबर हैं उतने ही सर वन से लेके इन्फिनिटी में है, लाखों करोड़ों वहां भी हैं, लाखों करोड़ों यहां भी हैं। समझ में आ रहा है? काउंटिंग के हिसाब से बात कर रहा हूं। तो जब पावर बदल रही होगी तो इसको पॉजिटिव ही होना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये नेगेटिव हो गया तो पावर में ऐसे बहुत सारे नंबर्स आएंगे जिसपे ये पूरी चीज क्या हो जाएगी, नॉट डिफाइंड। तो समझदार लोगों ने बोला कि जब पावर ऐसा होगा तो आपको ये यहां पर पॉजिटिव लेना होगा। समझ में आया? अब मैं यहां पे इसको किस भाषा में लिखूं कि आप समझ जाओ, टेक्निकल लैंग्वेज में लिखना नहीं चाह रहा हूं, टेक्निकल मतलब वो किताबों वाली। यहां पर आपको वेरिएबल पावर, समझ गए, variable power, variable power containing real numbers, ऐसे समझ लो, ठीक है। वेरिएबल पावर है जिसमें बहुत सारे रियल नंबर्स आ रहे हैं, तो उसको पॉजिटिव ही होना पड़ेगा तभी डिफाइंड होगा। और आप जो सोच रहे हो वो आप ये सोच रहे हो सर माइनस टू की पावर टू क्या होती है, ऑब्वियसली फोर होती है, डिफाइंड है। तो सर ये देखो पावर टू हो गई और यहां पे हमने नेगेटिव नंबर रख दिया, तो भैया ये चीज मुझे क्यों दिखा रहे हो? मैंने जो बोला है वो अलग कैटेगरी है, जो आप बोल रहे हो वो अलग कैटेगरी है, दोनों को काहे मैच कर रहा है भाई? हाँ अगर मैं तुझे बोलूं कि माइनस टू के ऊपर मुझे एक ऐसा इंटरवल रखना है, बहुत सारे रियल नंबर्स रखने हैं वन से लेके टू तक, तो फिर ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा, समझे? हाँ अब आते हैं इस बात पर, ये है कॉन्सेप्ट। अब आते हैं इस सवाल के असली जवाब पर। जब आप ए की वैल्यू माइनस टू रखोगे तो ये पूरा बनेगा माइनस हाफ, ध्यान सुनना। और पावर यहां पर एग्जैक्ट टू नहीं थी, पावर थी वन प्लस रूट एक्स, मतलब एक्स की वैल्यू वन से थोड़ी सी बड़ी रखोगे और वन से थोड़ी सी बड़ी छोटी रखोगे तो यहां पर जो वैल्यू बनेगी पावर में वो बनेगी टू प्लस और कभी कभी बनेगी टू माइनस। टू प्लस का क्या मतलब है? टू प्लस का क्या मतलब है सर? टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू। अभी टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू होती क्या भाई? टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू सर इसे सिर्फ फील किया जा सकता है, लिखा नहीं जा सकता। समझ में आया? आया ना? तो टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू है ना, वेरिएबल होगी कि नहीं होगी? ध्यान सोच, इमेजिन करने की कोशिश कर, वेरिएबल कैसे होगी सर? टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, कोई बोलेगा two point zero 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 one, कोई बोलेगा सर टू पॉइंट और जीरो लगा दो फिर वन, समझ में आया? कोई बोलेगा one point nine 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 ऐसे करके, आया ना? तो ये जो नंबर आप सोच रहे हो ये किसी नेगेटिव की पावर में जा सकते हैं? तो आंसर इज नो, ये किसी नेगेटिव नंबर की पावर में नहीं जा सकते।
अब टू प्लस और टू माइनस में लाखों करोड़ों नंबर आ गए, पहले आपको यह विश्वास करना पड़ेगा। आप इस बात को विश्वास नहीं कर पा रहे हो। ये एक नंबर है नेगेटिव जिसकी पावर में टू प्लस और टू माइनस की बात कर रहा हूं। सर टू प्लस और टू माइनस कैसे? जब आप एक्स को वन की तरफ लेके जाओगे तो ये वन से थोड़ा सा बड़ा और ये वन से थोड़ा सा छोटा भी हो सकता है। तो ये पूरी चीज टू प्लस या टू माइनस ये पावर में बैठेगी। तो पावर पहली चीज बदल रही है कि कांस्टेंट है? सर बदल रही है। कितने आ रहे हैं? करोड़ों, लाखों करोड़ों। कुछ लोग सोचेंगे टू प्लस में तो एक ही नंबर होता है, नहीं जी, लाखों करोड़ों। तो यहां पर लाखों करोड़ों नंबर रख रहा हूं, तो क्या ये नंबर कभी नेगेटिव हो सकता है? तो answer is sir not defined. ये चीज क्या हो जाएगी? नॉट डिफाइंड हो जाएगी, समझे? तो ये वाला जो है ये आंसर ही रिजेक्ट हो गया। ए की वैल्यू अगर आप जीरो लेते हो तब ये बनेगा हाफ। अब चाहे सर आप हाफ की पावर में चाहे इंटीजर रखो, चाहे लाखों करोड़ों नंबर रखो, क्योंकि वो पॉजिटिव है। तो हमारे पास एक ही आंसर सेटिस्फाई कर रहा है और यही उसका जवाब है। समझ में आया? तो इसका जो फाइनल आंसर आप बोलोगे वो क्या बोलोगे? जीरो। और ए टू क्यों रिजेक्ट किया, वापस से एक बार एक्सप्लेनेशन सुनिएगा, यही इसका जवाब है। और आपको ये चीज याद रखनी है कि जब वेरिएबल पावर बहुत सारे रियल नंबर्स कंटेन करती हो, variable power containing infinite real numbers, और लिख देता हूं बिकॉज कुछ लोग स्क्रीनशॉट लेके चिपकाएंगे, फिर बोले सर आपने तो ऐसा लिखा था, जो सर बोले हैं वो भी तो समझोगे, बोले हाँ सर। तो बेस को पॉजिटिव ही होना पड़ेगा। मेरे ख्याल से समझ गए होंगे यार। आ जाओ एक और कर लेते हैं, jee advanced 2015 का भी क्वेश्चन है। <clears throat> इसमें भी वही वापस finding unknown if limit is given, limit दे रखी है पहले से ही आपको, एम और एन की वैल्यू पता करनी है। चलिए फटाफट फॉर्मेट में देखते हैं। आसान है, Limit वाले सवाल सबसे आसान। पेपर में जैसे ही जाओ jee advanced और मेंस वाले में सबसे पहले Limit वाले ढूंढ लेना। बोले कहां पर आ जाओ भाई, इनका निपटारा करते हैं। सर ई की पावर में लिखा हुआ है कॉस ऑफ अल्फा की power n minus e upon alpha की पावर एम। मैंने पूछा बच्चों से कि देखा है कहीं <laughs> ऐसा सवाल तुमने? बोले नहीं सर नहीं देखा, बहुत झंडू सवाल है। मैंने पूछा कैसे? अल्फा की वैल्यू जीरो, ये zero, zero cos zero one, e minus e <laughs> zero, अरे zero, zero by zero form है सर, क्या करें, <laughs> निपटे दो, Standard Limit से चले जाओ वरना डिफरेंशिएशन पेल दो यार, है ना। क्या बोलती है पब्लिक? डिफरेंशिएशन। अरे भाई चलो आ जाओ। तो भैया अपने तो एल एच रूल लगा रहे हैं, ठीक है। किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे सर? यहां तो एक्स दिख ही नहीं रहा, सबका डिफरेंशिएशन जीरो जीरो, वाह sir, win win situation not defined. अबे महाराज अल्फा है वेरिएबल, ठीक है, अल्फा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करें, वरना अगर आपको एक्स से ज्यादा प्रेम है, हाँ सर एक्स से तो बहुत प्रेम था, चली गई वो हमारे प्रेम के कारण। <laughs> अबे वो एक्स नहीं, ये वाला एक्स। अगर आपको एक्स से ज्यादा प्रेम है तो यहां पर एक्स रखो और फिर डिफरेंशिएट करो, ठीक है। हाँ, भावनाओं पे कंट्रोल। सर अल्फा की पावर एम का डेरिवेटिव एम, अल्फा की पावर एम माइनस वन।
ई की पावर समथिंग का डेरिवेटिव होता है बेटा ई की पावर सेम समथिंग। हाँ, ई की power same something multiplied by power का डिफरेंशिएशन। कॉस ऑफ समथिंग का डेरिवेटिव होता है minus sine of that same something. कब तक रुकेगा नहीं साला सर, जब तक नहीं रुकेगा जब तक अंदर वाले फंक्शन को हम छील के डिफरेंशिएट ना कर दें। तो ई की पावर में एक्स नहीं था, पावर थी, उसको डिफरेंशिएट। अब सर ये साइन के अंदर एक्स नहीं है, इसको डिफरेंशिएट, समझे? यही होगा ई की पावर का, मतलब ई की पावर वन का डेरिवेटिव जीरो। सर ये पूरी वैल्यू है ना माइनस ई बाई टू के बराबर आ रही है, भैया बोल रहे हैं। मैंने कहा अच्छा। <clears throat> एक बात बता तो, एक बात बताओ तो हमारे हिसाब से जवाब क्या आ रहा है? बोले सर अल्फा को जीरो की तरफ लेके जाओगे, कॉस जीरो वन ई की, आ, हाँ ये बचेगा ई, ठीक है। सर अल्फा को जीरो की तरफ लेके जाओगे, साइन जीरो तो जीरो होता है। मैंने कहा अच्छा ये समस्या है। सर यहाँ बचेगा एक एन और एक एम, ये एन और एक एम, एक ये रहा माइनस साइन, ठीक है, आया ना? कोई परेशानी है? कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। अब एक चीज देखना, एन एम निकाल दिया, ये निकाल दिया मैंने ई, और यहां एक माइनस साइन था वो निकाल दिया। अच्छा खुद ही कंफ्यूज हुआ घूम रहा हूं। अरे महाराज इसमें क्या करूं अब? ओके, साइन अल्फा की पावर एन है तो एक यहीं पे कर देता हूं यार, अल्फा की पावर एन से डिवाइड और अल्फा की पावर एन से मल्टीप्लाई। ऐसा क्यों किया सर आपने? Standard Limit, कैसी Limit? स्टैंडर्ड। हाँ सर दोनों में सेम सेम लिखा हुआ और दोनों सेम जीरो की तरफ जा रहे हैं तो वन हो गया। मैंने कहा वाह वन तो हो गया, कहीं फन तो नहीं हो गया। ये ई, ये एन एम माइनस साइन भी गया, बिल्कुल सही। अ, अब एक बात बता, अल्फा की पावर ऊपर बच रहा है टू एन माइनस वन, नीचे बच रहा है अल्फा की पावर एम माइनस वन, ये बढ़िया है, हाँ है ना। अब एक चीज बता तो, जब इसमें नेट अल्फा तू लेके जाएगा तो ये कितना आ जाएगा सर? ये हो जाएगा टू एन माइनस एम, है ना, है ना, पावर डिफरेंस ले ले तो यहां बचेगा अल्फा की power two n minus M, ये ठीक है सर। अब एक चीज बताओ तो, हमारे हिसाब से आंसर आया वो पूरा minus n upon m E और अल्फा की, अल्फा की power two n minus M, और वो बोल रहा है जवाब आना चाहिए माइनस ई अपॉन टू। कितने लोगों को ये बात समझ में आई कि एन अपॉन एम को, ये सॉरी इसको पावर को जीरो होना पड़ेगा?
है ना, इस पावर को क्या होना पड़ेगा, जीरो। क्योंकि सर बहुत सिंपल सा लॉजिक है, अगर ये यहाँ बचा और अल्फा जा रहा है जीरो की तरफ, अगर ये पावर कुछ भी बची माइनस वन या टू या थ्री, तो इसका जवाब या तो जीरो आएगा या इन्फिनिटी चला जाएगा। तो sir minus e by two तो कभी नहीं आएगा। आप चाहते हैं कि ये यहाँ नहीं बचे, तो यहाँ नहीं बचे तो ये फैक्टर पूरे कैंसिल हो जाने चाहिए, ये पावर और ये पावर। वो कैंसिल तभी होगा जब टू की power n minus m exact zero बने। कुछ लोग बोलेंगे सर ये जीरो जा रहा है, इसकी पावर भी आपने जीरो कर दी, तो ये तो सर जीरो की पावर जीरो, ये तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा। नहीं जी। या फिर ये जीरो की पावर जीरो में अपने आप में एक फॉर्म बन गई, नहीं आप गलत सोच रहे हैं, ये तो जीरो की तरफ अप्रोच कर रहा है, मैं पावर को एग्जैक्ट जीरो कर दे रहा हूं, जीरो अप्रोचिंग की power exact zero, answer one लिखवा चुका हूं सर। यहां से आप बोलोगे तो टू एन बराबर एम, एन अपॉन एम की वैल्यू आ गई सर हाफ, ठीक है। अब जब हम एन अपॉन एम की वैल्यू हाफ लेते हैं तो यहां बन जाएगा हाफ, ये माइनस साइन ये ई, तो माइनस ई बाई टू और ये पूरा एकदम सेट बैठ रहा है, समझ में आया? मतलब ये इसको भी सेटिस्फाई कर देगा, वैल्यू भी बराबर आ जाएगी और यहां से ये भी गायब हो जाएगा। तो एन अपॉन एम की वैल्यू आ गई हाफ, एम अपॉन एन की वैल्यू आ जाएगी टू। समझे? आराम से देख लीजिए, समझे कि नहीं समझे सर? एकदम खतरनाक तरीके से समझे। अगला जो हमारे पास एक तरीका और होता है क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, दैट इज Sandwich Theorem. अब तक जो आपको बातें बताई गई, standard limit, rationalisation, factorisation, L H rule, ठीक है, एक्सपेंशन, ये सब चीजें जब किसी सवाल पे नहीं लगे आपसे तो उसके बाद में समझ लेना कि उसको दो ही तरीके से और किया जा सकता है, या तो है वो Sandwich Theorem या फिर वो आर बाई एन का सवाल है। समझ में आया? कौन सा कौन सा Sandwich Theorem जो अभी बताऊंगा, या फिर आर बाई एन वाला क्वेश्चन, ठीक है। अब ये जो आर बाई एन है ये डेफिनेट इंटीग्रल में पढ़ेंगे बेटा, ठीक है, डेफिनेट इंटीग्रल्स में, बिकॉज उसमें हम क्या करते हैं, लिमिट के सवालों को, लिमिट के क्वेश्चंस को हम कन्वर्ट कर देते हैं डेफिनेट इंटीग्रल के क्वेश्चंस में। कैसे कन्वर्ट करते हैं, क्या रहेगी हमारी स्कीम, वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो हम ये चीजें वहां पढ़ेंगे डेफिनेट इंटीग्रल में। हाँ, डेफिनेट इंटीग्रल आई होप मैं ही पढ़ाने वाला हूँ, हाँ ठीक है। और Sandwich Theorem हम यही पढ़ने वाले हैं। तो मैंने आपको एक हिंट दिया कि बच्चों को सबसे पहले तो यही नहीं समझ में आता कि सर हमें कब पता चलेगा कि सवाल जो है वो Sandwich Theorem से सॉल्व करना है। तो मैंने आपको बोला जितने भी आपको तरीके सिखाए, पहले तो बिंदास वो तरीके लगाओ, बोलते ना साम दाम दंड भेद, सारा कुछ लगा दो। नहीं लगे तो आपके दिमाग में घंटी बजनी चाहिए भैया ये सवाल कहीं Sandwich Theorem से तो नहीं सॉल्व हो रहा। और सैंडविच से भी ना हो तो फिर आर बाई एन, जो कि डेफिनेट इंटीग्रल में पढ़ेंगे। मेरे ख्याल से आप समझते हैं बात। नाउ Sandwich Theorem क्या बोलती है, तीन फंक्शंस हैं जो कि इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करते हैं, तीन फंक्शंस हैं जो कि इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है। और कंटेनिंग द इंटरवल, मतलब ये इनइक्वालिटी किसी इंटरवल के लिए ट्रू है और उसमें एक पॉइंट आ रहा है सी। ग्राफिकली समझाऊंगा तो और अच्छे से बात समझ में आएगी।
ठीक है। सैंडविच, सैंडविच खाइएगा <laughs> सर, बहुत अच्छी लगती है सैंडविच मुझे, मैं तो ग्रिल चीज बॉम्बे सैंडविच भी खाता हूँ सर मैं तो। <laughs> वाह। वैसे जो चीज जिस एरिया की हो वहीं जाके खानी चाहिए, क्योंकि दूसरी तरफ पहुँचते पहुँचते ना उसका <laughs> अलग ही हो जाता है। बॉम्बे सैंडविच यहाँ पर क्या करते हैं, प्याज ठूक ठूस के थोड़ी सी आलू टिक्की और हरी चटनी पेल के बढ़िया, और ऊपर वो भुजिया वुजिया डाल के बढ़िया सा दे दो, है ना। जबकि आप ये सैंडविच बॉम्बे में जाके खाओगे ना, अच्छा बॉम्बे जो है देखने में बहुत बड़ा शहर है, बट वहाँ का जो लोकल फूड है ना, मतलब चलते फिरते वड़ा पाव दस रुपए का, ठीक है, और वहाँ पे वो क्या होता है यार, उछाल उछाल के बनाते हैं जो, ये बॉम्बे सैंडविच होगी बीस एक रुपए की, सारे जगह ठेले लगे होते हैं, खाओ बिंदास, बढ़िया बनती है। और वहाँ की बॉम्बे सैंडविच खाओ, मजे आ जाते हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा था मैं, ये यार एक चीज़ चलती है जो कि वो मट्ठी से उठा के खाते हैं अपने, यहाँ पे भी खिलाते हैं आजकल, बट वो बॉम्बे का प्रोडक्ट है, मतलब उधर का, महाराष्ट्र साइड का। मुँह में पानी भी आ गया, क्या बोलते हैं यार उसको, तुम लोगों को नाम याद आए तो बताना, ठीक है। तो ये चीज़ वहाँ पे ऐसे चलते चलते आप खाइए, कोई टेंशन नहीं है, समुंदर किनारे बैठ जाइए, आपके साथ कोई है तो बहुत अच्छी बात, वरना जिनके साथ है उनको देख लीजिए। हाँ बढ़िया, अपना चना जोर गरम वो अलग चीज़ है, मैं किसी और चीज़ की बात कर रहा हूँ यार। सेव पूरी, सेव पूरी, कच्ची दाबेली, <laughs> वाह। थोड़े दिन रहा था मैं बॉम्बे में, अच्छा लगा, यस। <laughs> ठीक है, अब इधर आ जाओ वापस से, थोड़ा इंटरटेनमेंट हो गया। सर तीन फंक्शंस है हमारे पास, एक है सबसे ऊपर एच, बीच वाला है जी और नीचे वाला है एफ। वो बोल रहा है कि किसी इंटरवल में ये इनइक्वालिटी सेटिस्फाई होती है, मतलब एच एक्स सबसे ऊपर, जी एक्स उसके बीच में और एफ एक्स सबसे नीचे, बिल्कुल सही। उसी इंटरवल में एक पॉइंट सी भी आ रहा है। उस पॉइंट सी में खास बात क्या है, जब आप एफ एक्स वाले Graph को <clears throat> सी की तरफ अप्रोच करते हो दोनों साइड से, एफ एक्स वाले Graph को लेफ्ट साइड से या राइट साइड से, तो वो एक ही पॉइंट की तरफ जा रहा है जिसकी वैल्यू है एल, ठीक है। और एच एक्स वाले Graph के साथ भी यही बात है, एच एक्स वाले Graph में भी आप जब पॉइंट सी को अप्रोच करते हो, मतलब सी को लेफ्ट या राइट से अप्रोच करते हो, तो जिस पॉइंट की तरफ जा रहा है उसका वाई कोऑर्डिनेट है एल। तो ये जो जी एक्स फंक्शन है, ये जो इनके बीच में फंसा हुआ है, ये भी जब आप इसमें सी को लेफ्ट या राइट से अप्रोच करोगे, जिस पॉइंट की तरफ जाएगा उसका भी वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, एल।
क्या मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? है ना? इसको बोलते हैं बेटा Sandwich Theorem, समझे? इसको क्या बोलते हैं? Sandwich Theorem. क्या मेरी बात समझ में आई? क्या मतलब है कि दो फंक्शंस के बीच में एक फंक्शन सैंडविच हो गया, मतलब दोनों फंक्शंस के बीच में एक फंक्शन दब गया। अब हमें इसकी और इसकी लिमिट तो पता है किसी पॉइंट पर, इसकी लिमिट हमें निकालनी है सवाल में, तो इसकी और इसकी लिमिट जो सेम होगी वही इसकी लिमिट बोल देंगे। समझ पा रहे हो? मतलब वैसे Sandwich Theorem से सवाल सॉल्व करने के लिए आपको थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग आगे के स्टेप्स देखकर चलना पड़ता है आपको, क्योंकि एक फंक्शन होगा जिसकी लिमिट आपसे पूछेगा, आपको इससे एक बड़ा फंक्शन भी मानना है और इससे एक छोटा फंक्शन भी मानना है। सिर्फ बड़ा और छोटा मानने से फर्क नहीं पड़ेगा, साथ में एक चीज और भी होनी चाहिए, जिस पॉइंट पर इसकी लिमिट पूछी है उस पर इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू सेम आनी चाहिए। इसका और इसका जवाब सेम एल एल आया तब हमने इसका जवाब एल दिया, समझ में आया? तो कॉन्सेप्चुअली ये जो सवाल है Sandwich Theorem से सॉल्व होने वाले, ये बड़े ही भयंकर हैं, बट कोई बात नहीं, आप इनको अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि इसमें दो या तीन वैरायटी काम करती है, वो मैं आपको समझाने वाला हूं। समझ गए? क्या आप तैयार हैं? हाँ, सबसे पहली वैरायटी पे आते हैं। समझ में आया? इस फंक्शन की लिमिट पूछेगा, हम इससे बड़े वाले फंक्शन और इससे छोटे वाले फंक्शन की लिमिट निकालेंगे और जो इन दोनों की सेम लिमिट आएगी वही इसका आंसर कर देंगे। ये है कहानी Sandwich Theorem की, ठीक है। लो भैया, इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट जो फॉर्मेट बनता है Sandwich Theorem में, कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट जो फॉर्मेट बनता है, उस फॉर्मेट में आप बोल सकते हो ग्रेटेस्ट इंटीजर आता है। कौन आता है बेटा? ग्रेटेस्ट इंटीजर, GIF। उस फॉर्मेट में कौन सा आता है? Greatest integer function. हाँ, एक ये एकदम बोलते हैं ना, आप चाहो तो इसको रटो मत क्योंकि सवाल सॉल्व करके दिखाऊंगा, बट हाँ इसको एज ए आप अपने दिमाग में रख सकते हो कि भैया ग्रेटेस्ट इंटीजर किसी लिमिट के सवाल में आए तो Sandwich Theorem का ध्यान रखना है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन वाले सवालों में जहां पर आपको ये दिखे और लिमिट का कुछ बात कर रहा हो तो Sandwich Theorem भी ध्यान रखिएगा। इसके लिए हमारे पास एक ही प्रॉपर्टी काम आती है कि ग्रेटेस्ट इंटीजर जो x होता है ना, वो हमेशा x या x से छोटा होता है और x माइनस वन से बड़ा होता है। ये वाली जो प्रॉपर्टी है इसकी, ये वाली जो प्रॉपर्टी है ये ही काम आती है। समझ गए मेरी बात? हाँ, कि ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर आप चाहे कुछ भी लिख दो, वो हमेशा उस कुछ भी से छोटा या बराबर होगा और कुछ भी माइनस वन से बड़ा होगा। ये वाली चीज बस। तो मैंने आपको दो चीजें बताई, इसको याद रखिएगा। फर्स्ट थिंग इज, क्या बोल रहा हूं कि किसी भी, आप चाहो तो अपनी बातों में ये लिख लो, क्योंकि जब ये बातें आपको बार बार आपको लिखी हुई सुनाई सुनी हुई दिखाई देंगी तो आपको विश्वास हो जाएगा कि किसी भी लिमिट के सवाल में ग्रेटेस्ट इंटीजर बैठा हो तो इस प्रॉपर्टी के यूज से हम Sandwich Theorem में जा सकते हैं और Sandwich Theorem से जवाब दे सकते हैं, जैसा कि यहां पर है। <clears throat> ये रहा।
ज़ीरो प्लस एक्स इंटू ये वाली पूरी कहानी, ठीक है, आया ना, एक्स इंटू ये वाली पूरी कहानी। अब इसमें हम पहले ट्राई करते हैं, सर ये कहां जा रहा है, जीरो की तरफ। One upon zero plus infinity, infinity का greatest integer infinity, infinity infinity, बहुत सारी इंफिनिटी जोड़ोगे तो सर ये जीरो इंटू इंफिनिटी वाली कहानी बन गई। ये क्या बन गई, जीरो इंटू इंफिनिटी वाली कहानी। सर जीरो इंटू इंफिनिटी में आपने वन अपॉन टी रखने के लिए बोला, वन अपॉन टी रखने के लिए बोला, तो कोई भी एक्स की जगह वन अपॉन टी रखोगे तो यहाँ वन अपॉन टी आ जाएगा। अब वो इंफिनिटी की तरफ जा रहा है, ये सारे जीरो की तरफ जाएंगे, तो अभी भी फॉर्म बदली नहीं, समझ गए। तो मैं आपको जो अभी तरीका ये जो बता रहा हूं ना, ये मत सोचना सर आप क्या बता रहे हो। पहले मैंने फॉर्म चेक की, वो है zero into infinity. Zero into infinity के लिए सर आपने हमें बहुत पहले जब वो नाइन पॉइंट्स बताए थे तो आपने बोला एक्स की जगह वन बाई टी पुट करने से सवाल जो है वो जीरो बाई जीरो या इंफिनिटी बाई इंफिनिटी में कन्वर्ट हो जाता है, है ना। तो अब की बार एक्स की जगह वन बाई टी रखोगे, वन बाई टी रखोगे तो टी कहां जा रहा होगा, इंफिनिटी की तरफ। तो अभी भी ये फिर इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी फॉर्म बन जाएगी, तो उसके आगे आप नहीं जा पाओगे। मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। आप वन बाई टी रख के देख लिए, उसके आगे आप नहीं जा पाओगे। तो इसलिए अब मैं आपको Sandwich Theorem से थोड़ा सा रूबरू करवाता हूं, मेरी बात ध्यान सुनना। ग्रेटेस्ट इंटीजर का सवाल, ग्रेटेस्ट इंटीजर देखा, लिमिट का सवाल देखा, Sandwich Theorem के बारे में सोचा, और Sandwich Theorem में सर आपने हमें प्रॉपर्टी बताई है कि किसी भी नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर उस नंबर से छोटा या बराबर होता है और उसमें से x माइनस वन से बड़ा होता है। क्या ये बात सही है? बस इसको उठाओ। ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं, मैं सिर्फ एक लेके आया हूं, यहां से अच्छे से सॉल्व करके निकलेंगे, ठीक है। एक लेके आया हूं, ध्यान सुनना। अब आप ये क्या करो, वन अपॉन एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा बेटा? टेंशन लेने की जरूरत नहीं, अंदर जो लिखा हुआ है उसको यहीं लिखना है। तो less than equal to one upon x and greater than one upon x minus one. Greatest integer वाले में इस प्रॉपर्टी को लगाने से, इस प्रॉपर्टी को लगाने से अपने आप वो बड़ा फंक्शन और छोटा फंक्शन तैयार हो जाता है, इसलिए ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले सवाल ज्यादा पूछे जाते हैं। इसलिए फिर मैंने पूछा टू अपॉन एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा बे? बे अरे भैया, ओ भाई बिल्कुल respected students, two upon x का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा? बोले सर ये, ठीक है, मेरे ख्याल से आपको मजा आ रहा होगा। फिर ऐसे ही थ्री अपॉन एक्स चलने दे, फिफ्टीन अपॉन एक्स तक चलते हैं, बिल्कुल सही। फिफ्टीन अपॉन एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाएगा sir? Less than upon, less than equal to fifteen upon x और greater than fifteen upon x minus one. अब सबको ऐड करने की बारी आई है, सबको क्या करने की बारी आई है? ऐड करने की बारी। ध्यान सुनना, one upon x, one upon two upon x, ये करके करते करते इन सभी टर्म्स को जोड़ेगा तो one upon x plus two upon x करते करते फिफ्टीन अपॉन एक्स तक, और माइनस ये वन कितनी बार जुड़ेगा सर? पंद्रह बार। सर कैसे पंद्रह बार? क्योंकि one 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 चलता ही जाएगा। कितनी बार? पंद्रह बार, पंद्रह टर्म सही है, बस ठीक है। तो x तो ले लिया कॉमन, है ना, और ऊपर fifteen into fifteen plus one upon two, ये हो जाएगा आठ, और पंद्रह इंटू आठ डेढ़ सौ होता है क्या? एट फाइव जो फोर्टी, एक सौ बीस होता है सर, कैसी बात कर रहे हो? हाँ ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा? One twenty upon x minus fifteen. सही बोल रहा हूँ क्या? हम्म। तो जैसे ही ऐड किया, ऐड करने के बाद में left hand side left hand side में, right hand side right hand side में, तो ये कितना आ जाएगा? One twenty upon x minus fifteen is greater than ये पूरा वन अपॉन एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर, फिर टू अपॉन एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर, फिर ये चलता जाएगा सर फिफ्टीन अपॉन एक्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर। ये प्रॉपर्टी लगाने के बाद में सिर्फ जोड़ना होता है, अपने आप सारी चीजें हो जाती है बस। हाँ, is less than equal to, यहां पर सर क्या होगा? One upon x, two upon x, fifteen upon x, बस। तो ये आ जाएगा सर वन ट्वेंटी अपॉन एक्स। हाँ, अब सर जो ये आपका फंक्शन बना उसमें सिर्फ एक्स की कमी है, तो पूरी इक्वेशन को एक्स से मल्टीप्लाई कर दो। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल सही, क्योंकि जहां पर बात हो रही है एक्स की वो है जीरो प्लस। जीरो प्लस का मतलब, जीरो प्लस का मतलब है जीरो से थोड़ा सा बड़ा नंबर, मतलब पॉजिटिव, और पॉजिटिव नंबर को इनइक्वालिटी में मल्टीप्लाई करोगे कछु फर्क ना पड़ेगा। तो x यहां पे मल्टीप्लाई हुआ तो कैंसिल हो गया डिनोमिनेटर से, और सर यहां पर ये आ जाएगा पूरा। हाँ, तो हमें अपने आप पता चल गया कि ये भाई साहब जो है ये इससे बड़े होते हैं और इससे छोटे होते हैं। हमने ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, उस प्रॉपर्टी की मदद से एक बड़ा फंक्शन और एक छोटा फंक्शन अपने आप तैयार हो गया। अब मैंने क्या किया, इस पूरे में लिमिट लेके जा रहा हूं x को जीरो प्लस। सर इसमें x को जीरो प्लस लेके जाओ तो इसमें भी x को जीरो प्लस लेके जाओ, और इसमें x को जीरो प्लस लेके जाओगे तो इसमें भी आप x को जीरो प्लस लेके जाओ। Now sir ये रिक्वायर्ड है, आप मुझे ये बताओ कि ये वाला पूरा जवाब कितना आएगा। जब आप x को जीरो प्लस लेके जाओगे तो ये आएगी वैल्यू 120, ठीक है, आया ना, ठीक है जी। और जब आप इसमें x को जीरो प्लस लेके जाओगे सर ये है कांस्टेंट, इसकी वैल्यू आ रही है 120। तो दोनों तरफ जो हमें Sandwich Theorem का जो रूल बोलता है वो यही कि जो छोटा फंक्शन है उसकी वैल्यू और जो बड़ा फंक्शन है उसकी वैल्यू सेम आनी चाहिए। सेम ना आए तो Sandwich Theorem फिर वैलिड नहीं है, इसके बेसिस पे हम जवाब नहीं दे सकते। सेम आ रही है तो इसलिए सर इसकी भी जो लिमिट होगी वो 120 ही होगी। समझ में आया? इसका आंसर भी क्या होगा, 120।
is equal to 120। मेरी बात समझ में आती होगी शायद, ठीक है। और x की जगह वन अपॉन टी डाल के भी पुट कीजिएगा एक बार, ठीक है, बिल्कुल सही, ठीक है। फिर एक सवाल जो है वो ये भी बनता है Sandwich Theorem में, बढ़िया सवाल है। एफ एक्स जो है वो आर से आर डिफाइंड एक फंक्शन है, पॉजिटिव इंक्रीजिंग फंक्शन है। पॉजिटिव इंक्रीजिंग फंक्शन का मतलब है कि उसका Graph हमेशा एक्स एक्सिस से ऊपर ही रह रहा है, है ना, एक्स एक्सिस से हमेशा ऊपर ही रह रहा है, मतलब ऐसा कुछ आप मान लीजिए या आप ऐसा कुछ मान लीजिए, ठीक है। हाँ, कोई भी रैंडम हमें एक Graph मानना है, ठीक है। ये भी Sandwich Theorem का क्वेश्चन है। <clears throat> पॉजिटिव है Graph क्योंकि उसने बोला पॉजिटिव एंड इंक्रीजिंग, बढ़ रहा है हमेशा और पॉजिटिव है, समझ गए ना। हाँ। उसने बोला कि f of three x upon x, x one से बड़ा, मतलब इसकी लिमिट उसने वन दे रखी है, वो पूछ रहा है। तो इसमें एक छोटी सी कलाकारी आपको करनी पड़ेगी। A I triple E two thousand ten का सवाल है। <clears throat> अच्छा, at x equals to infinity, जब एक्स इन्फिनिटी की तरफ जा रहा होगा तो पहले मुझे ये बताओ इन तीनों में से कौन सा बड़ा होगा, थ्री एक्स, टू एक्स और एक्स में से, इन तीनों में से कौन बड़ा होगा? ऑब्वियसली सर वन से बड़ा आप अगर कोई भी नंबर लेते हो तो उसमें एक्स सबसे छोटा, फिर टू एक्स उससे बड़ा, थ्री एक्स उससे बड़ा। तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि इन तीनों में से कौन बड़ा है सर, सबसे बड़ा ये है। फिर मैंने बोला कि फंक्शन इंक्रीजिंग है, इस पूरे पर फंक्शन की वैल्यू सर सबसे छोटे एक्स पर सबसे छोटी वैल्यू आएगी क्योंकि इंक्रीजिंग फंक्शन है, उससे बड़े एक्स पर उससे ज्यादा बड़ी वैल्यू आएगी और सबसे बड़े एक्स पर सबसे बड़ी वैल्यू आएगी। ये ठीक है, आया ना? आपको वो चीज पूछी है। क्या मैं इस पूरी एक्सप्रेशन को एफ ऑफ एक्स से डिवाइड कर सकता हूं? सर डिवाइड और मल्टीप्लाई करते वक्त इनइक्वालिटी में हम सिर्फ इसी बात का ध्यान रखते हैं कि जिस एक्सप्रेशन से या जिस नंबर से आप डिवाइड कर रहे हो वो पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। मैंने कहा मैं तो एफ एक्स से डिवाइड कर रहा हूं और एफ एक्स हमेशा पॉजिटिव है, ठीक है, बस डिवाइड करो बिंदास। जब मैं एफ एक्स को एफ एक्स से डिवाइड करूंगा यहां आ जाएगा वन, यहां पे आ जाएगा f of two x upon x, sorry f of two x upon f x, और यहां आ जाएगा f of three x upon f x. ये सबसे बड़ा, ये उससे छोटा और ये सबसे छोटा। ये बात हमेशा ट्रू है, ठीक है। अब एक काम करो, इस पे limit x approaches to infinity लगा दो। यहां पर भी limit x approaches to infinity लगा दिया, यहां पर भी limit x approaches to infinity लगा दिया, और यहां पर भी limit x approaches to infinity लगा दिया, ठीक है। इस पूरे की वैल्यू उसने सवाल में दे रखी है, ध्यान से देखो कि इस पूरे की वैल्यू है वन। सर ये तो कांस्टेंट है, इसमें एक्स है ही नहीं, एक्स को आप इंफिनिटी ले जाओ चाहे झुंझुनू ले जाओ, हाँ कहीं भी ले जाओ सर ये वन ही रहेगा। तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू पूछी, ये इससे छोटा था और ये इससे बड़ा था, ये वाला वन जा रहा है और ये वाला भी वन जा रहा है जब आप एक्स को इन्फिनिटी लेके जा रहे हो, तो ये भाई साहब कहाँ जाएंगे? सर Sandwich Theorem के हिसाब से ये भी वन ही जाएगा, इनके बीच में फंसा हुआ है ये, ठीक है, ये भी वन ही जाएगा, ठीक है, आया ना।
कुछ लोग बोलेंगे सर यहाँ पर इक्वालिटी नहीं आई, ठीक है, इक्वालिटी जब आप रिजल्ट लिखोगे तब आ जाएगी अगले स्टेप में, यहाँ पर और यहाँ पर, क्योंकि इन दोनों की वैल्यू वन है। व्हेन पहले दोनों कहीं और जा रहे थे, जैसे इन्फिनिटी पे गए तो जो बड़ा फंक्शन था और जो छोटा फंक्शन था वो चिपक गए, सैंडविच जो बीच में था सर वो बीच में ही रह गया फिर, समझ में आया? तो जब दोनों वन वन हुए तो ये वाली चीज भी क्या हो जाएगी, मेरी गल से समझ गए होंगे। तो ये Sandwich Theorem का दूसरा सवाल। पहला फॉर्मेट सबसे इंपॉर्टेंट जिसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर आ जाए वो वाला, दूसरा फॉर्मेट ये, तीसरा फॉर्मेट एक ये भी है जिसको हम आर बाय एन वाले फॉर्मेट से भी सॉल्व करते हैं, ठीक है, आया ना, आर बाय एन फॉर्मेट से भी सॉल्व करते हैं। जब मैं इसका जवाब पूछता हूं, पहले मैंने पूछा कि फॉर्म बता भाई, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ये लिखा हुआ है one plus one upon one plus n square, two upon one plus n square. मैंने पूछा एन जा रहा है इन्फिनिटी की तरफ, ये वाली टर्म कहाँ जा रही है, जीरो, ये वाली टर्म कहाँ जा रही है, जीरो, ये वाली टर्म कहाँ जा रही है, जीरो, और ये वाली टर्म भी जा रही है जीरो। <clears throat> एक बच्चे ने इसका जवाब जो है वो डायरेक्टली देखते ही दे दिया कि सर इसका आंसर हो गया जीरो। मैंने पूछा क्यों भाई? बोले सर सारी टर्म जीरो जीरो की तरफ जा रही हैं तो सबका एडिशन जीरो। मैंने पूछा ऐसी नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है? बोले इन्फिनिटी। तो भैया हर एक टर्म जा रही है जीरो और ऐसी नंबर ऑफ टर्म्स है इन्फिनिटी, तो this is zero into infinity की फॉर्म, ना कि इसका जवाब आप जीरो दे दोगे। समझ में आया? बिकॉज अब की बार जिस वेरिएबल की वजह से नंबर ऑफ टर्म्स इन्फिनिटी जा रही हैं वो भी एन है, और जिस वेरिएबल की वजह से हर एक टर्म जीरो जा रही है वो भी एन है। दोनों काम एक ही वेरिएबल की वजह से हो रहे हैं, इसलिए फॉर्म जीरो इंटू इन्फिनिटी है। वरना कुछ लोग ये भी बोलेंगे कि सर आपने वो अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन किया था, हाँ आ जाओ, तुम्हारे सारे डाउट क्लियर करूंगा, घबराओ मत तुम, बिल्कुल मन में कोई शंका नहीं रहने देंगे। चलते हैं चलते हैं उस सवाल पे भी। हो मैंने पूछा चांद से कि देखा है कहीं मेरे यार सा हसी, चांद ने कहा नहीं। तुम्हें शायद ये डाउट नहीं आया होगा, मैं ही बता देता हूँ। चलो सर एक बार यहां देखना जरा। मैंने कहा दिखाओ, बताओ, ध्यान सुनना मजेदार है, डाउट लाने के बाद में फिर क्लियर कर रहा हूं। सर आपने बोला ये टर्म एक्स, आपने कोफिशिएंट लिखा ही नहीं, आपने बोला कि ये एक्स जो है जीरो की तरफ जाएगा, तो ये पूरी टर्म जीरो, अगली पूरी टर्म जीरो, ये वाली पूरी term zero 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 zero, ऐसी कितनी टर्म्स हैं? इन्फानाइट। तो सर आप यहां तो two by three plus zero बोल के निकल गए और वहां बोल रहे हो कि zero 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 infinite infinite times add होगा, तो जीरो इंटू इन्फिनिटी की फॉर्म है, तो यहां पर भी आपको जीरो इंटू इन्फिनिटी की फॉर्म बोलना चाहिए था, सवाल को आगे चलाना चाहिए था। लॉजिक सुनो, अभी जिस सवाल पे जाकर मैंने जीरो इंटू इन्फिनिटी वाली फॉर्म बनाई, उसमें हर एक टर्म का जीरो जाना भी एन की वजह से था और नंबर ऑफ टर्म्स इन्फानाइट भी एन की वजह से थे। एक ही वेरिएबल दोनों खेल खेल रहा था। यहां पे number of terms infinite x की वजह से नहीं है भैया, वो तो इसकी जब आप एक्सपेंशन करते हो किसका? ये, ठीक है, binomial theorem for any index वाले में जब आप इसका एक्सपेंशन करते हो तब नंबर ऑफ टर्म्स इंफिनिटी आती है, उसमें एक्स का कोई लेना देना नहीं है। तो अब की बार हर एक टर्म जीरो हो रही है एक्स की वजह से और नंबर ऑफ टर्म्स इंफिनिटी जा रही है किसी और वजह से, एक्स का उसमें कोई रोल नहीं है। तो दोनों काम अलग अलग वजह से हो रहे हैं, इस वजह से इनका जवाब जीरो। अगर ये दोनों काम सेम वजह से होते, I can understand this is confusing, but जैसे यहां पर आ जाओ, ठीक है, यहां था, ये हमने कैंसिल करने के बाद में मैंने इसको इधर डिवाइड किया, x की पावर सिक्स डिवाइड होने के बाद वन बाई टू ऊपर बचेगा, इसमें जीरो, इसमें जीरो, इसमें जीरो, ऐसी कितनी टर्म्स होंगी जो जीरो होंगी, इनफाइनाइट। अब की बार फिर सर आपने इसको जीरो इंटू इन्फिनिटी इसलिए नहीं बोला बिकॉज हर एक टर्म जीरो हो रही है एक्स की वजह से, और नंबर ऑफ टर्म्स इनफाइनाइट किस वजह से जा रही है, क्योंकि वो ई की पावर एक्सपेंशन में नंबर ऑफ टर्म्स इन्फिनिटी आती है, उसमें एक्स का कोई लेना देना नहीं है। समझ गए, आया ना? तो जीरो हो रही है टर्म्स एक्स की वजह से, नंबर ऑफ टर्म्स इनफाइनाइट जा रही है एक्सपेंशन की वजह से। Both the reasons are different. But अब की बार जिस सवाल पे आप सर हमें आ, समझा रहे हो उस क्वेश्चन में क्या हो रहा है, नंबर ऑफ टर्म्स एंड हर एक टर्म की वैल्यू दोनों इंफिनिटी, मतलब नंबर ऑफ टर्म्स तो इंफिनिटी जा रही है एन की वजह से, वो देखो एन पे इंफिनिटी लगा हुआ, और हर एक टर्म जीरो जा रही है वो भी इंफिनिटी की वजह से। तो सेम वजह से लिख लेना इस बात को, ठीक है, सेम वजह से, आया ना। चलिए जी <clears throat> अब क्या करें सर, इसमें बहुत आसान है, ठीक है। सबसे पहली टर्म उठाओ, हाँ इसमें बाकी आप तरीके लगा के देखो पहले, जो तरीके आप लगा सकते हो, एलसीएम तो ले नहीं सकते, हम्म, तो सर ये जीरो इंटू इन्फिनिटी वाली फॉर्म बन गई, एन की जगह वन बाई टी डाल के भी देख लो, एन की जगह वन बाई टी डाल के भी देखो, तो आपको पता चलेगा कि बाकी जितने भी तरीके आपको सिखाए गए हैं वो यहाँ काम नहीं कर रहे हैं। तो काम नहीं कर रहे हैं तो फिर सर हम क्या करें, अब हम लगाएंगे Sandwich Theorem. कौन सी थ्योरम? Sandwich Theorem. आ जाइए, इसमें आप क्या करो, इसमें एक नया तरीका सिखा रहा हूं, ध्यान सुनना। ये जो टर्म्स है इनका बस सबको क्लब करने का हमारे पास एक ही नुकसान है या फिर एक ही तरीका है, मतलब ये, ये मतलब इन सबको क्लब हम इसलिए नहीं कर पा रहे, सबका डिनोमिनेटर अलग अलग है, डिनोमिनेटर सेम हो जाता मजे आ जाते। एक बात बताओ, आपको इससे एक बड़ी टर्म माननी है और इससे एक छोटी टर्म माननी है, ठीक है। एक बात बता मुझे, इनमें से सबसे छोटा डिनोमिनेटर किसका है? सबसे छोटा डिनोमिनेटर किसका है सर? सबसे छोटा डिनोमिनेटर है इसका। फिर टू प्लस एन स्क्वायर, तो इसका और बड़ा हो गया, फिर और बड़ा हो गया, और बड़ा हो गया। तो अगर आपको बड़ी टर्म माननी है तो डिनोमिनेटर आपको सबसे छोटा रखना पड़ेगा, समझ पा रहे हो? तो मैंने क्या किया, मैंने इसको ये बोला कि ये इससे ये इसके बराबर या इससे छोटा होता है, तो अब की बार इक्वालिटी होल्ड कर रही है सर, तो ये बात सही लिखी हुई है। मैं यहाँ क्या करूँगा, सभी में डिनोमिनेटर छोटा कर दूँगा, तो जो भी टर्म्स यहाँ बनेगी वो सभी टर्म से बड़ी बनेगी, आया ना। फिर इससे आपको छोटी टर्म बनानी है तो डिनोमिनेटर सबसे बड़ा कर दो। डिनोमिनेटर सबसे बड़ा क्या होगा सर? सबसे बड़ा डिनोमिनेटर ये रहा। छोटी टर्म बनाने के लिए डिनोमिनेटर सबसे बड़ा, बड़ी टर्म बनाने के लिए डिनोमिनेटर सबसे छोटा। तो इस टर्म से अगर मुझे बड़ी टर्म बनानी है तो डिनोमिनेटर सबसे छोटा, इस टर्म से छोटी टर्म बनानी है तो डिनोमिनेटर सबसे बड़ा। बस अब इस चीज को कॉपी करते जाओ। Two upon two plus n square, कितने लोग एग्री करते हैं कि ये two upon one plus n square से छोटा होगा, क्योंकि इन दोनों में से डिनोमिनेटर इसका छोटा है तो ये एक्सप्रेशन बड़ा। और कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं, कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं, यहाँ पर इक्वालिटी अब नहीं आएगी, कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं कि two upon n square plus n से बड़ा? आया ना, कोई परेशानी है, है ना? इसमें मैंने डिनोमिनेटर बड़ा कर दिया तो ये कम हो गया, बस अब चलने दो। तो सर सेम यहाँ पर three upon three plus n square आएगा तो, तो वो लेस देन हो जाएगा three upon one plus n square से, और वो ग्रेटर देन हो जाएगा three upon n square plus n से। चलने दो सर, ये आ जाएगा n upon n square plus n, कोई बात नहीं, न्यूमरेटर तो एज इट इज रख रहे हैं, यहाँ पे लिख दिया वन प्लस एन स्क्वायर, और यहाँ क्या लिखूँगा, न्यूमरेटर एज इट इज रख रहा हूँ, यहाँ पे एन स्क्वायर प्लस एन, और यहाँ पर इक्वालिटी लगा दी। अब मैं इन सबको ऐड करने के लिए बोल रहा हूँ, ध्यान सुनना, ध्यान से सुनना, अबे हट जा। लेफ्ट साइड का एडिशन क्या है सर, अब की बार ऐड करने में हमें कोई समस्या नहीं होगी बिकॉज सबका डिनोमिनेटर सेम है। तो one plus two plus three plus कहाँ तक, एन तक, तो one plus two plus three plus कहाँ तक, एन तक, और डिनोमिनेटर में आ जाएगा sir n square plus n, ठीक है। और ये किससे बड़ा होगा सर, ये बीच वाले फंक्शन से जो हमें दे रखा है, समझ में आया, जो हमें गिवन है, तो मैं ऐसा लिख दे रहा हूं, यही तो है गिवन, अरे यही बन जाएगा यार, सबको ऐड करोगे तो बोले हाँ सर। और ये इनसे छोटा किस किससे छोटा है सर, ये आ जाएगा n square plus one, denominator सबका सेम, ऊपर वन प्लस टू प्लस वही एन तक। मतलब जो ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है n into n plus one upon two, और नीचे लिखा हुआ है sir n into n plus one. Sir आपने ये क्या कर दिया, n into n plus one, पहले एन नंबर्स का सम होता है n into n plus one upon two, ठीक है। दिस इज लेस देन, यहां पर ये गिवन बन जाएगा जो हमसे पूछा जा रहा है वो वाला, और सर ऊपर क्या लिखा हुआ है, एन इंटू या फिर n square plus n upon two, और नीचे लिखा हुआ है sir n square plus one. अब आप एक काम करो, इसमें भी limit n approaches to infinity, इसमें भी limit n approaches to infinity और इसमें भी limit n approaches to infinity, और ये हमसे पूछा गया है। मैंने पूछा ये कितना आएगा ये बता, तो सर ऊपर से आपने बोला था हाईएस्ट पावर कॉमन लेनी है, यहाँ से एन कॉमन लेगा बाहर बनेगा एन स्क्वायर, यहाँ से भी एन कॉमन लेगा बाहर बनेगा n square, n square n square cancel, अलग से देख ले, ये हो जाएगा n square plus one plus one upon n और डिनोमिनेटर में टू, यहाँ पे n square plus one upon n. Sir ये तो वैसे ही दिख रहा है, ये उड़ा दो पूरा, तो ये क्या बनेगा हाफ, इसमें ज़्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ठीक है, समझ में आया? ये, ये पूरा गया तो ये लिखा हुआ है हाफ, ठीक है जी। अब मैंने पूछा ये राइट वाले फंक्शन का क्या बनेगा वो देख के बताना, तो सर ऊपर से एन स्क्वायर कॉमन लिया one plus one upon n और नीचे एक टू था ही और यहाँ पे आपने एन स्क्वायर कॉमन लिया तो one plus one upon n square, ये ये कैंसिल, एन को इन्फिनिटी लेके जा रहे हो, ये भी जीरो ये भी जीरो, वन अपॉन वन और यहाँ बचेगा टू। कितने लोग एग्री करते हैं कि सर ये भी हाफ बच रहा है? और हमारी Sandwich Theorem लगानी सफल तभी कहलाएगी जब ये दोनों सेम आते हैं। अगर ये दोनों अलग-अलग आ जाते तो हमारा Sandwich Theorem फेल हो जाता। Sandwich Theorem फेल हो जाता बोलना थोड़ा टेक्निकली गलत है, फिर हमें और तरीका लगाना पड़ता क्योंकि इन दोनों की वैल्यू सेम आनी चाहिए। तो सर ये जो फंक्शन आपने दिया है ये इसके और इसके बीच में फंसा हुआ है और इन दोनों की वैल्यू हाफ जा रही है इन्फिनिटी पर। इन्फिनिटी पर अगर ये दोनों चिपक गए तो ये जो बीच वाला है ये भी हाफ ही जाएगा। तो पूरे फंक्शन का आंसर कितना आया बेटा, या पूरी लिमिट का आंसर कितना आया? तो this limit is nothing but this is half. ठीक है, यहाँ पर मैंने एक चीज बोली थी आपको ऐसे सवालों में अटैक करने से पहले, दैट इज अगर आपको बड़ा एक्सप्रेशन बनाना है तो डिनोमिनेटर सबसे छोटा कर दो और न्यूमरेटर सेम रखो, और उससे छोटा नंबर बनाना है तो डिनोमिनेटर सबसे बड़ा कर दो, और फिर डिनोमिनेटर बदलना मत किसी के भी, क्यों? ताकि ऐड करने में आसानी हो। तो इसको बार बार देखोगे तब समझ में आएगी बात, ठीक है, बार बार देखोगे तब बात समझ में आएगी। नाउ एक टाइप के क्वेश्चंस हैं, these are very, this category is very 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 important, समझ में आया? This is very important category. इस पे हम सवाल थोड़ा बढ़िया से करेंगे, ध्यान रखना, मतलब बढ़िया सवाल करेंगे। वैसे सारे ही हमने किए हैं, ऐसा नहीं है। सर अब वो उस कैटेगरी की बात कर रहा है जहाँ पर हमें L H L R H L अलग अलग निकालने की जरूरत पड़े, जहाँ पर G I F greatest integer function fractional part mod और Signum आके बैठ जाए, ठीक है, मॉड और Signum आके जो है वो बैठ जाए, तो फिर हमें क्या करना चाहिए? ध्यान सुनना मेरी बात, मॉड आएगा तो डिफाइन करो, ठीक है, ग्रेटेस्ट इंटीजर आएगा तो उसकी जगह इंटीजर लिखो, उसकी जगह इंटीजर लिख दो।
फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स आएगा तो उसकी जगह Graph से देखकर उसकी जगह उसकी जगह लीनियर एक्सप्रेशन ऑफ एक्स आएगा, या फिर उसकी जगह Graph से देखकर वैल्यू लिखो, उसकी जगह Graph से देखकर वैल्यू लिखो, समझ गए? अभी समझाता हूं। और Signum ऑफ एक्स आएगा कहीं पर, तो इसमें तो आप पॉजिटिव नेगेटिव देखकर, इसकी तो तीन ही वैल्यूज आती है, वन, जीरो और माइनस वन, ठीक है। अब यहां पर मैंने ये क्या समझाने की कोशिश की, बेसिकली सबसे पहली चीज, जहां पर भी ये वाले लोग आ जाएंगे वहां पर आप क्या करोगे, L H L and R H L कैसे कैलकुलेट करनी है, अलग अलग, सेपरेटली। पहली चीज तो ये, और इनकी जगह आपको ये सब करना है। जैसे फॉर एग्जांपल, हम्म, जैसे फॉर एग्जांपल कि कोई सवाल है, कोई सवाल है, ठीक है, उसमें limit x approaches to two plus है, ठीक है, उसमें limit x approaches to two plus है, उसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर भी है, उसमें कहीं में कहीं पर Signum भी है, हाँ बीच में फंसे हुए हैं सबके साथ एडिशन सब्ट्रैक्शन में, घबराओ मत, और वहां पर मॉड भी है, और वहां पर हमारे पास फ्रैक्शनल पार्ट भी है। मैं आपको एक हिंट दे रहा हूं कि कैसे बढ़ते हैं बेटा आगे की तरफ, ठीक है। और यहां पर कुछ वैल्यूज ऑफ एक्स भी हैं, यहां पर कुछ एक्स की टर्म्स भी हैं। समझोगे तब समझ में आएगा, ये सारे मल्टीप्लीकेशन में नहीं है, एडिशन सब्ट्रैक्शन कुछ लगा लेना अपनी मर्जी से, ठीक है। हाँ ऐसे हमसे टू प्लस पर वैल्यू पूछी गई कि ये लिमिट कहां जाएगी, ठीक है। अभी टू प्लस की बात कर रहा हूं। तो अब आपको क्या करना है, आपको ग्राफिकली सोचना है। जो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स का Graph होता है वो ऐसा होता है बेटा, टू प्लस पर इसकी वैल्यू आती है एग्जैक्ट टू, समझ में आया? टू प्लस पर वैल्यू क्या आती है, एग्जैक्ट टू। तो यहां पर आप वैल्यू रख दोगे सर इसकी टू। हाँ, अब ये थोड़ा सा क्रिटिकल सिचुएशन हो गई, मैं बताता हूं कैसे। बच्चे बोलेंगे कि सर एक्सप्रेशन के बीच में जाकर आपने वैल्यू पुट की, तो answer is yes. Greatest integer, signum, fractional part, इनकी वैल्यू आपको रखनी पड़ेगी इनको हटा हटा के। सर ये हमेशा एक इंटीजर होगा, टू प्लस की बात हो रही है तो टू से बड़े पर इसकी वैल्यू आती है एग्जैक्ट टू, तो वो मैंने रख दिया। फिर बात आई मॉड की, तो मॉड आपको सर टू प्लस मतलब एक पॉजिटिव नंबर है तो इसकी जगह आपको एक्स रखना है, टू नहीं रखना है। डिफाइन करो, ग्रेटेस्ट इंटीजर की जगह इंटीजर आएगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर की जगह उसकी जगह इंटीजर लिख दो, जो भी वहां पे पॉसिबल है। फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स है तो उसकी जगह Graph से देखकर आपको एक्स का एक्सप्रेशन लिखना है। मॉड है तो Graph से देखकर, पॉजिटिव है तो इसलिए मॉड एक्स की जगह एक्स। Signum की जगह सर अगर ये पॉजिटिव नंबर रखा हुआ है तो ये पूरा क्या हो जाएगा, signum of a positive number one. अब सबसे ज्यादा दिक्कत होती है फ्रैक्शनल पार्ट वाले में। फ्रैक्शनल पार्ट वाले में भी समझा देता हूं, पूरा ध्यान सुनना। ऐसे चलता है Graph. अब आपसे बोला गया कि हम कहां पे डील कर रहे हैं। अच्छा पहले इन लाइंस की इक्वेशन देख लो। ये होती है लाइन y बराबर x, ये होती है लाइन y बराबर x माइनस वन। सबका स्लोप जो है वो प्लस वन है और ये वन से पास कर रही है तो x में से वन घटा दो, ये अगर टू से पास कर रही है तो x में से टू घटा दो, ये थ्री से पास कर रही है तो x में से थ्री घटा दो, ठीक है। सिमिलरली अगर ये लाइन यहां जाती तो इस लाइन की इक्वेशन हम लिखते हैं x माइनस वन, क्योंकि ये माइनस वन से पास कर रही है, तो x में से माइनस वन घटाओगे तो ये x प्लस वन हो जाएगा। अगली जो लाइन आएगी वो x प्लस टू हो जाएगी। ऐसे करके मैंने बोला कि अभी कहां पे डीलिंग हो रही है सर, वो डीलिंग हो रही है टू प्लस पे। टू प्लस पे मतलब ये वाली। अब टू प्लस पे ये जो लाइन की इक्वेशन चल रही है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x, ठीक है, as x approaches to two plus, जो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x है उसकी जो वैल्यू होती है टू प्लस पर, वो ये लाइन होती है, that is x minus two. तो आप इस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x की जगह क्या रखोगे, x माइनस टू। मेरी बात को ध्यान से समझने की कोशिश करो, मैंने क्या किया, x वाली जो टर्म्स होंगी जिनमें मॉड Signum ये कुछ नहीं आ रहा तो ये रहेंगी अनचेंज्ड, इनके साथ छेड़खानी नहीं करने का। जहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर आ जाए, देखो कहां हो रही है बात, उसकी जगह इंटीजर लिख दो, बिल्कुल सही, बीच में वैल्यू पुट करनी है, मैं बोल रहा हूं। मॉड आ जाए तो देखो डिफाइन करके एक्सप्रेशन ऑफ एक्स आएगा, ध्यान रखना, ऐसा नहीं है कि टू प्लस का मॉड तो सर टू प्लस ही होता है, यहां पे टू रख दिया, नहीं जी, वो नहीं रखना है। Signum की जगह प्लस माइनस, मतलब प्लस वन माइनस वन या जीरो में से कोई एक नंबर आएगा, वो रख दो, कोई दिक्कत नहीं है। और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स में आपको यहां से देखकर थ्री प्लस की बात हो रही होती तो मैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स की जगह एक्स माइनस थ्री रखता, जीरो प्लस की बात हो रही होती तो मैं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स की जगह एक्स रखता, इस इक्वेशन को देखकर। फिर मैं ये सब जब आप रख दोगे उसके बाद में आपको एक नया सवाल दिखाई देगा, उसको ट्राई करो, उसका जवाब निकालो। क्या आप लोग तैयार हैं? इतना मैंने ये आपको क्या समझाया, ये हमारा एक हिंट है, सवाल सामने आएंगे तब हम और अच्छे से उसको चित्त कर देंगे। बिल्कुल सही।
Greatest integer denotes the GIF function और जीरो प्लस जीरो पर वैल्यू पूछी है। तो सर सबसे पहला धर्म हमारा क्या है? जीरो प्लस पे और जीरो माइनस पे, जीरो प्लस पे और जीरो माइनस पे। और जैसे ये लोग आते देख रहे हो, ऐसे ऑप्शंस भी आने स्टार्ट हो गए। जैसे ही ये ग्रेटेस्ट इंटीजर आया तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, ठीक है, हाँ है ना, तो ध्यान सुनेंगे हम। तो जीरो प्लस पे कहां कहां पे भैया मॉड है? सर इसमें कुछ नहीं है तो इसको एज इट इज चलने दो। Tan of pi sine square x, फिर प्लस, आपने बोला था मॉड एक्स को कैसे डिफाइन करो, ओपन करो। जीरो प्लस का मतलब है पॉजिटिव नंबर, पॉजिटिव पे मॉड कैसे ओपन होता है? एज इट इज, तो यहां पे आ जाएगा एक्स, मॉड एक्स की जगह minus sine x, greatest integer of x की जगह आपने बोला इंटीजर रखो, जीरो प्लस से थोड़ा सा बड़ा, मतलब जीरो से थोड़े से बड़े नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है? एग्जैक्ट जीरो। क्या मेरी बात समझ गए? हाँ है ना? जीरो से थोड़े से बड़े पर ग्रेटेस्ट इंटीजर की जगह मैंने जीरो रख दिया, ठीक है। ये स्क्वायर कहां हो रहा है? स्क्वायर यहां हो रहा है, ठीक है जी। तो बस फिर अब ये एक फ्रेश क्वेश्चन बन गया जिसके अंदर ना ही मॉड, ना ही ग्रेटेस्ट इंटीजर, ना कुछ दिखाई दे रहा। तो सर ये हो गया गायब। अब सॉल्व करते हैं। सर ये लिखा हुआ है tan of pi sine square x, और सर ये जीरो हो जाएगा तो यहां बचेगा सिर्फ x square and this is x square, है ना, और लिमिट एक्स जा रही है जीरो प्लस की तरफ, है ना। चलिए जी अब मेरी बात ध्यान सुनना। सर एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया, ये आ जाएगा वन, और जब आप इसके नीचे इसको लिखोगे दैट इज टेन ऑफ, यहीं पे कर दूंगा सॉल्व, हाँ, तो यहां पर ये आ जाएगा प्लस वन, यहां पे जो एक्स स्क्वायर था ना उसको इससे डिवाइड कर दिया, और ये जो लिखा हुआ है ये एक्स स्क्वायर यहां, ठीक है। Standard Limit कुछ बनती हुई दिखाई दे रही है क्या? हाँ सर बहुत आसान है, इसको सॉल्व करते हैं। मैंने पूछा कैसे? बोले एक काम करो, इस एक्स स्क्वायर को हटाओ, आप टेन के अंदर जो लिखा हुआ है वो जीरो की तरफ जा रहा है, इसी से ही डिवाइड करो, इसी से ही डिवाइड कर दो और इसी से ही मल्टीप्लाई कर दो, और बाहर प्लस वन है। प्लस वन किस वजह से आया समझ गए ना? बिकॉज डिनोम यहाँ पे न्यूमरेटर में एक एक्स स्क्वायर बचेगा, उसको एक्स स्क्वायर से डिवाइड करूंगा तो प्लस वन, ठीक है। अब बस एक छोटी सी कलाकारी और कर दो सर। मैंने पूछा क्या? बोले इसके नीचे एक्स स्क्वायर लिख दो, ये भी ठीक है। Tan of something upon something दोनों सेम, दोनों जीरो की तरफ जा रहे हैं, Standard Limit के हिसाब से इसकी वैल्यू वन। सर यहां पे आएगा pi, sine of x upon x का whole square that is also one, और ये भी वन। तो ये पूरा जवाब कितना आ गया? ये आ गया बेटा पहला वाला तो पूरा पाई और दूसरे वाला वन। ये हमारे पास आई है अभी राइट हैंड लिमिट ओनली, समझ गए? आया ना? तो ग्रेटेस्ट इंटीजर मॉड ऐसे सवालों से कैसे डील करते हैं दुनिया को नहीं पता है, ध्यान रखना, कंफ्यूज होते हैं यहाँ आके। मैंने आपको तरीका बता दिया।
Limit x approaches to zero minus, left hand limit calculate करूंगा। बहुत सही, जल्दी से शुरू करते हैं। सर पहले वाली टर्म जो x के एक्सप्रेशंस हैं उनको नहीं छेड़ेंगे जी, क्योंकि उनमें सिर्फ x है। हम सिर्फ किसके साथ छेड़खानी कर सकते हैं, जहां पर mod, signum, greatest integer, fractional part ये लोग आए, बाकी किसी टर्म के साथ छेड़खानी मत करना। ये बता मॉड x में अगर x की वैल्यू जीरो माइनस रखते हो, जीरो से थोड़ी सी छोटी मतलब नेगेटिव, तो ये कैसे ओपन होगा, माइनस एक्स। अब यहां आ जा, माइनस साइन, ध्यान सुनना, x और greatest integer of zero minus क्या हो जाएगा, जीरो से थोड़े से छोटे नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस वन, ठीक है, तो यहां लिखा जाएगा माइनस वन। ये ठीक है, हाँ ना। अब सुनता जाना आराम आराम से। <clears throat> ये पूरा क्या हो गया सर, ये माइनस और ये माइनस प्लस कर दो और ठीक है बस, है ना। हाँ हम्म। तो ये पहले वाला कितना आ गया, tan of pi sine square x, ये टर्म तो as it is, minus a plus b का होल स्क्वायर, मतलब ये लिखा हुआ minus x plus sine x का होल स्क्वायर, तो माइनस एक्स का square x square, sine x का स्क्वायर साइन स्क्वायर एक्स और minus two x sine x, ठीक है। तो ये मैंने क्या किया है, माइनस ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये भैया माइनस इंटू माइनस प्लस है तो ये ऐसा लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, minus x plus sine x का होल स्क्वायर, उसी को ओपन करके लिखा है। अब जो एक्स स्क्वायर डिनोमिनेटर में था उसको अलग अलग कर दो सभी टर्म्स के नीचे, और एक एक टर्म की मुझे वैल्यू बतानी स्टार्ट करो। सर हमने ये वाली टर्म सॉल्व की है tan pi sine square x upon x square, ठीक है, सेम Standard Limit वाला फॉर्मूला, तो इस पूरे की वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, पाई। इस पूरे की वैल्यू कितनी आ रही है, pi. X square upon x square is one, sir sine x upon x का whole square standard limit one, तो सर ये कितना हो जाएगा, ये ध्यान सुनना, sine x upon x one into two, तो ये हो जाएगा माइनस टू। इस पूरे को जब मैं सॉल्व करता हूं तो ये आ रहा है पाई, तो एक Limit आई पाई प्लस वन, एक आ रही है pi. Limit does not exist क्योंकि दोनों फाइनाइट तो है बट दोनों बराबर नहीं है, एल एच एल और आर एच एल बराबर नहीं है। तो पहले आप देखिए कि क्या किया, rule number one, always calculate L H L and R H, R H L separately. Rule number two, आप एक बार देखो कि mod, greatest integer, fractional part, इनकी जगह क्या क्या रखा जाएगा, और ये एग्जाम्पल यहां से बहुत बेहतरीन है। आपको लगे कि आप बीच में वैल्यू पुट कर रहे हो तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, करिए पुट, ठीक है। इसकी जो इंटीग्रल वैल्यू है वो बीच में ही पुट होगी। क्या मेरी बात समझ गए?
हाँ है ना? Is this clear to everyone? ठीक है भाई, चलो एक और सवाल करेंगे। हाँ जरूरी है। हम्म। और आए, ध्यान रखना, jee mains 2021 में बहुत सवाल आए हैं जिसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर और Modulus और ये सब बैठे हैं, घबराने का नहीं है, तुम्हें सॉल्व करने हैं। यहाँ पर फिर से बता देता हूँ, टेक्निकली मुझे लिख के लाना चाहिए था कि ये वाला जो फंक्शन है this is FPF और ये वाला जो फंक्शन है this is GIF। ठीक है, बढ़िया सवाल है, एकदम सोचने वाला जोरदार सवाल। वापस सर ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट दिखाई दे रहे हैं, हमें क्या कैलकुलेट करना होगा? हमें सर पहले लेफ्ट हैंड Limit कैलकुलेट करनी होगी। ये लेफ्ट हैंड Limit, ठीक है जी। जो जेईई में पूछे गए हैं वो इससे हल्के, ध्यान रखना, इससे हल्के हैं, मैंने थोड़ा भारी कर दिया इसको। बस तुम तो मुझे ये बताओ, और मैं ये आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो पहले मैंने तुम्हें बताया था, अब तुम ही मुझे वापस बताओ कि as x approaches to zero plus या जीरो माइनस, ये जो टेन एक्स अपॉन एक्स वाले भैया होते हैं ये हमेशा वन की तरफ तो जाते हैं, बट वन की तरफ भी कौन सी साइड से सर? वन प्लस की तरफ। ये बात आपको पता होनी चाहिए, और नहीं पता तो मैंने इसी lecture में बताई है, क्योंकि टेन एक्स का Graph जो है वो एक्स वाली लाइन के ऊपर ही रहता है हमेशा। न्यूमेरिकली मतलब टेन एक्स हमेशा बड़ा होता है एक्स से, इस वजह से ये एक्सप्रेशन वन की तरफ तो जाएगा बट वन से बड़ा। ठीक है जी। अब जब मैं इसको सॉल्व करने गया, आगे सिंप्लीफाई करने गया, हमें जिसमें अकेला एक्स है उसको तो छेड़ना नहीं है। ठीक है जी। सर ये जो अंदर लिखा हुआ है, अच्छा अब की बार एक्स जीरो माइनस जा रहा है, इसका मतलब नहीं है यहाँ पे आप माइनस वन लिख दो। ग्रेटेस्ट इंटीजर किस पे लगा है और वो कहाँ जा रहा है वो पता करो। सर ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा है टेन एक्स अपॉन एक्स पे, टेन एक्स अपॉन एक्स जाता है वन प्लस पे, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर वन प्लस के नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है बेटा वन, वन से थोड़े से बढ़ेगा। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले नंबर की जगह, मतलब ग्रेटेस्ट इंटीजर वाले फैक्टर की जगह एक नंबर आ गया। फ्रैक्शनल पार्ट में सर अंदर जो लिखा हुआ है वो वन से थोड़ा सा बड़ा है, अंदर जो लिखा हुआ है वो वन से थोड़ा सा बड़ा है। तो कभी भी फ्रैक्शनल पार्ट के अंदर ये जो Graph है, this is Graph of fractional part of something. Something में अगर वन से थोड़ा सा बड़ा रखोगे तो उसकी वैल्यू होती है दैट समथिंग माइनस वन, आपको ये समझना पड़ेगा। ठीक है, हाँ है ना। अगर एक्स होता तो आप एक्स माइनस वन लिखते। अब यहाँ पर क्या है सर, यहाँ पर ये टेन एक्स अपॉन एक्स है तो कोई बात नहीं, तो वन अपॉन आप यहाँ लिखोगे ten x upon x minus one.
हाँ ये बना है सर सवाल, मैंने बोला तो सही था। पहले आप इन सबको हटाकर फिर आपको एक सवाल दिखाई देगा, limit x approaches to zero minus. अब जरा ध्यान सुनना, ये tan x upon x minus one क्यों आया? बिकॉज अंदर वाला जो इंसान है वो वन प्लस जा रहा है, और अगर वो वन प्लस जा रहा है तो फ्रैक्शनल पार्ट उस पर वैल्यू देता है वो समथिंग माइनस वन, ग्राफ से देखकर। जब मैं इसका एलसीएम लूंगा तो ये कितना आ जाएगा sir? This is x upon tan x minus x, ठीक है। अब मैंने बोला अब सॉल्व कर सर, ये कौन सी फॉर्म बन रही है? एक्स को जीरो वन, वन की पावर में सर ये कौन सी फॉर्म है? X upon tan x minus x. चलो चेक करते हैं। एक्स जब जीरो की तरफ जाएगा तो ये बन रहा है sir zero by zero format, ऊपर का डेरिवेटिव वन, ये आ जाएगा sec square x minus one. X zero की तरफ सेक की वैल्यू होती है one, one minus one zero, one upon zero infinity. तो मतलब सर ये वन की पावर इन्फिनिटी की फॉर्म बन गई। हाँ, fractional part of greatest integer हटाने के बाद में हमें पता चला। <clears throat> तो सर इसका इलाज क्या होता है? सर इसका इलाज बहुत ही सिंपल और बहुत ही जोरदार। ई की पावर में limit x approaches to zero minus लिखिए, जो फंक्शन है पावर वाला वो एज इट इज रहता है, और मल्टीप्लाइड बाय ये जो फंक्शन है इसमें से एक घटाना है, एक घटाना है तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अगर एक्स स्क्वायर आ गया तो ऊपर क्या आ जाएगा? X cube. अब ये जो है ये अपने आप में एक खुद एक सवाल बन गया, और वो भी कौन सा सवाल बना सर? जीरो बाय जीरो का, है ना, ठीक है। मैं इसको एक्सपेंशन से सॉल्व कर रहा हूं पावर में ही, ध्यान से देखना भैया। ऊपर एक्स क्यूब, टेन एक्स का टेन एक्स का एक्सपेंशन होता है एक्स, सारी टर्म्स ऑड की आती हैं तो अगली टर्म आएगी एक्स क्यूब अपॉन थ्री, और फिर अगली टर्म आती है टू अपॉन फिफ्टीन एक्स की पावर फाइव। और भी टर्म्स आएंगी बट वो मुझे लिखने की जरूरत नहीं है। फिर minus x, x x cancel हो गया। डिनोमिनेटर से अगर आप एक्स क्यूब कॉमन लोगे तो यहां बचेगा वन बाई थ्री, यहां बचेगा टू अपॉन फिफ्टीन की पावर साथ में एक्स स्क्वायर और ऐसे, और न्यूमरेटर में तो एक्स क्यूब है ही। ये और ये उड़ाने के बाद में, और एक्स जा रहा है जीरो की तरफ, ये वाली सारी टर्म्स क्या हो जाएंगी? जीरो। तो one upon one by three is this is three. तो ये पूरा सॉल्व करने के बाद में बचा थ्री, और फाइनल आंसर आप बोलोगे ई क्यूब। ये किसका आंसर है? अभी लेफ्ट हैंड लिमिट का। अभी ये किसका आंसर है बेटा? लेफ्ट हैंड लिमिट का। मैंने पूछा what about right hand limit, तो लो राइट हैंड लिमिट भी कर लेंगे। राइट हैंड लिमिट में भी यही निपटा देंगे और क्या है, है ना। हम्म। देखते जाना, ठीक है। हाँ, बाकी सारी चीजें एकदम सही हैं।
अच्छा एक और चीज बताओ, जीरो प्लस या जीरो माइनस से फर्क क्या पड़ेगा? कुछ पड़ेगा क्या? सोच के देखो। मान लो मैंने यहाँ पे जीरो प्लस लिखा, अगले स्टेप पे जब आप जाओगे तो आप तो यही सोचोगे ना कि टेन एक्स अपॉन एक्स कहाँ जा रहा है सर, वो अभी भी वन से बड़ा है, और वन से बड़ा है दैट मीन्स वन प्लस, तो उसकी जगह वन आएगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर आएगा, पावर में सर अगेन अभी भी ये वन प्लस है तो इसमें आप ten x upon x minus one ही लिखोगे, ठीक है। मतलब पूरी कैलकुलेशन होगी सेम, यहाँ पर जीरो माइनस की जगह जीरो प्लस लिखा होगा, अगर जीरो प्लस भी लिखा हो तो इसकी ना ही फॉर्म बदल रही ना ही कोई तरीका बदल रहा, ठीक है, ना ही फॉर्म बदल रही ना ही कोई तरीका बदल रहा, ये अभी भी वन की पावर इंफिनिटी वाला फॉर्म है और इसका जवाब अभी भी ई क्यूब ही आएगा। हाँ आराम से सोचो ना यार, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो left hand limit right hand limit दोनों सेम आ रही है, आप बोलोगे limit exist and that is equal to E cube. यहां पर मेरा मेन मोटो जो था वो ये आपको सिखाना था कि आप ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट के साथ कैसे डील करेंगे। दो हज़ार उन्नीस, दो, सॉरी, दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में Limit के ऐसे बहुत सारे सवाल आए हैं मेंस में जिसमें <clears throat> फ्रैक्शनल पार्ट और ग्रेटेस्ट इंटीजर इन्वॉल्व है। मैंने आपको बता दिया कैसे करते हैं, ठीक है जी, प्लीज ध्यान रखिएगा। नाउ एक छोटी सी चीज और है, बस we are at the end of this chapter, घबराइए नहीं। एक होता है बिल्ट इन Limit, ठीक है। बिल्ट इन Limit के लिए पहले आपको कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा और पहले आपको हिंट बताऊंगा। ऑल्दो ये थोड़ी हैवी चीज है बट फिर भी कैसे पता चलेगा? फंक्शन में पहले से ही, फंक्शन की डेफिनेशन में, फंक्शन की डिफाइनिंग में ही Limit लगी होगी। फंक्शन की डिफाइनिंग में ही Limit लगी होगी। मैं आपको स्ट्रक्चर बता देता हूं, ध्यान रखना, थोड़ा एडवांस का कॉन्सेप्ट है बट कोई बात नहीं सर, सारा मेंस एडवांस मिला के ही चल रहा है अपना, ध्यान रखिएगा प्लीज। उसमें ऐसा होगा कि जो एफ एक्स है ना, हाँ, उसमें पहले ही ऐसे लगा रखा है और यहां पर एक्स और एन का expression, expression of x and n, ये है हिंट जिसको हम बोलते हैं बिल्ट इन Limit. सवाल के अंदर ही Limit लगी हुई है जिसको हमें पहले डिफाइन करना होता है। अब सर डिफाइन किस लॉजिक पे और किस बेस पे करते हैं वो समझाता हूं, ध्यान सुनना। एक बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है, कैसा है? बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट। हम्म, कॉन्सेप्ट ये बोलता है, <clears throat> सुनिएगा ध्यान से, कोई नंबर है और उसकी कोई पावर है, समझे कि नहीं समझे? कोई नंबर है और उसकी कोई पावर है, और नंबर और पावर के बीच में खुद का कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है, समझ में आया? नंबर एक अलग कहानी है। जैसे मान लो मैं यहाँ लिखता हूँ x और यहाँ लिखता हूँ n। मैंने बोला limit n approaches to infinity, मुझे ये पता है कि n infinity की तरफ जा रहा है, x का कुछ नहीं पता है कि x कहां जा रहा है, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? X जो है वो कहां जा रहा है, आया ना? अब मेरी बात ध्यान सुनना। <clears throat> पहली चीज तो ये कोई लिमिट का सवाल नहीं है, क्योंकि इसमें पावर किसी और वेरिएबल पे डिपेंड कर रही है और जो बेस है वो किसी और वेरिएबल पे डिपेंड कर रहा है। तो इसका जवाब हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है, आया ना? अच्छा, इसमें एक काम और कर लो, यहाँ पे एक्स स्क्वायर कर लो, क्योंकि फिर वही लॉजिक, क्योंकि ये भी बदल रहा है और ये भी बदल रहा है। अगर पावर बदल रही है, इन्फिनिटी पे जाकर कौन सा नंबर आप उठाओगे, रैशनल, इरेशनल, रियल, कौन सा पता नहीं सर। तो पावर का नंबर जो है वो बदल रहा है, ठीक है। यहाँ पर मैं पहले लिख देता हूँ I am belonging या फिर I am saying n belongs to real number, समझ में आया? N belongs to real number, ठीक है, n belongs to real number. अगर n belongs to real number है, मतलब पावर बदल रही है और वो रियल नंबर में से कुछ भी हो सकता है, रैशनल इरेशनल, तो इस नंबर को पहली चीज तो पॉजिटिव होनी पड़ेगी सर, पॉजिटिव बट वन से छोटा, ठीक है, मतलब ऐसा नंबर जो जीरो और वन के बीच में है, उसकी पावर एक ऐसा नंबर जो इन्फिनिटी है, तो वन से छोटे नंबर की power infinity that is zero, one से छोटे नंबर की पावर that is infinity, वो क्या आएगा, जीरो, ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, कोई सा भी नंबर ले लो आप। फिर दूसरे में आओ, अगर x की वैल्यू एग्जैक्ट वन हो जाए, एग्जैक्ट वन की पावर इंफिनिटी सर वन, क्योंकि अब की बार नंबर वन से ना ही छोटा ना ही वन से बड़ा। और अगर आपने x की वैल्यू ली वन से बड़ी, तो वन की पावर, वन से बड़े नंबर की power infinity that is infinity. ये है लॉजिक, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो, है ना? यहां पर आपको इस नंबर को पॉजिटिव बनाना था, इसलिए आपने जीरो के राइट साइड की डिस्कशन की, ठीक है। हाँ, अगर कोई बोले कि सर एक्स एग्जैक्ट जीरो हो तो इक्वालिटी जीरो पर होल्ड करे तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। एग्जैक्ट जीरो की पावर इंफिनिटी is also zero, पहले ही लिखवा चुका हूं, है ना, तो इसको ध्यान रखिएगा प्लीज। फिर कई कई बार ऐसा भी लिखा होता है, ध्यान रखना, मतलब पावर जो है अब की बार ये कहानी लिखी गई है n belongs to real number के लिए, मतलब बहुत बड़ा नंबर है, समझने की कोशिश करना, कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत बड़ा नंबर है बट कुछ भी हो सकता है, रैशनल इररेशनल किसी भी प्रकार का हमें नहीं पता। अब की बार मैं आपको बोलता हूं, ध्यान सुनना, अब की बार n infinity की तरफ तो जा रहा है बट n एक नेचुरल नंबर है, है ना, इस पे फर्क कुछ नहीं बदलेगा, बस यहाँ पर अब आप x ला ला के और रख सकते हो। सर जैसे ही पता चला कि x एक n एक नेचुरल नंबर है, अब की बार रैशनल इरेशनल कुछ नहीं है, नेचुरल नंबर है। यहाँ पर रियल नंबर से फर्क क्या पड़ा, क्योंकि पावर बदल रही है और उसमें लाखों करोड़ों लोग आ सकते हैं। अभी भी पावर बदल रही है, इसमें भी लाखों करोड़ों आ सकते हैं, बट इंटरवल नहीं बनेगा, सिर्फ नेचुरल पावर्स आएँगी। बहुत बड़ी बड़ी पावर्स होंगी बट सिर्फ नेचुरल होंगी। तो यहाँ से फायदा क्या हुआ, जवाब अभी भी वही रहेगा। अब आप क्या करोगे, ध्यान सुनना, <clears throat> अब आप ऐसा बोल सकते हो कि इसकी वैल्यू जीरो आएगी अगर x वन और माइनस वन के बीच में कुछ भी लेते हो तो। अब देखो नेगेटिव x भी आने स्टार्ट हो गए, बिकॉज कोई भी नेगेटिव x लोगे उसकी पावर कोई भी नेचुरल नंबर सोचो दैट इज डिफाइंड, कोई दिक्कत नहीं है। समस्या रियल पावर में थी, इस वजह से हमें सिर्फ पॉजिटिव बेस लेना पड़ा। अब पावर नेचुरल नंबर है तो ऐसा लिख सकते हो। फिर अगर आप बोलते हो कि x की वैल्यू वन और माइनस वन है, प्लस माइनस वन, तो उस पर डिपेंड करता है कि आपने नेचुरल नंबर की वैल्यू क्या ली है। अब वो इवन वाला है तो पावर प्लस माइनस वन आएगी, मतलब वन और माइनस वन पे आप बोल सकते हो जवाब प्लस माइनस वन आएगा, ठीक है, जवाब जो है वो प्लस माइनस वन आएगा। अब सर प्लस माइनस वन क्यों? क्योंकि अगर आपका बहुत बड़ा नंबर है और वो ऑड है तो प्लस वन पे वन और माइनस वन पे वन, माइनस वन, और वो अगर इवन है तो दोनों पर ही प्लस वन, तो इस वजह से वो जानकर पता चलेगा हमें। और अगर आप x की वैल्यू वन से बड़ी लेते हो तो सर हमारे पास जवाब आएगा इन्फिनिटी। हम्म, और अगर इसमें ही x की वैल्यू माइनस वन से छोटी लेते हो, हम्म, तब भी जवाब आप प्लस माइनस इन्फिनिटी बोल सकते हो, है ना। हम्म, ठीक है, हाँ, बहुत छोटा नंबर माइनस इन्फिनिटी की power natural number that is also defined. <coughs> ये तो अब बस यहाँ पे फर्क क्या हुआ वो आपको जानने की कोशिश अगर करोगे तो इससे फर्क पड़ा है। पावर बदल रही हो, इंटरवल बने, तो ये पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। और बाकी आप ये चीज ध्यान रखिएगा प्लीज, ठीक है। इसमें एक डाउट ये भी आता है कि सर हम जो ये वन की पावर इंफिनिटी वाली फॉर्म पढ़ते हैं तो वन की पावर इंफिनिटी में ये सब नहीं चेक करते हैं बेटा, लॉजिक इज वेरी सिंपल। अब वापस वही, यहाँ पर वन और इंफिनिटी ये दोनों सेम वेरिएबल की वजह से काम हो रहे होते हैं, समझ में आया? इसका वन बनना और इसका इंफिनिटी बनना, this is because of same variable, इसलिए ये वन की पावर इंफिनिटी होती है। ना ही हम इसमें ये चेक करते कि इसमें वन प्लस बन रहा है कि वन माइनस बन रहा है, समझ में आया? बस वन की तरफ जाना चाहिए, हम सिर्फ ये देखते हैं कि ये वन की तरफ जा रहा है कि नहीं। बट सर जब ऐसे अलग अलग आ जाए, ये बेस है और ये पावर है, इसमें फिर हम देखते हैं कि वन से छोटा है कि वन से बड़ा है। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो, है ना? अच्छा एक सवाल ये वाला पूछूँ तो, जैसे limit x approaches to zero x तो मैंने पूछा ये फॉर्म क्या बनी, ध्यान सुनना। सर अगर आप x को जीरो लेके जाओगे zero zero point nine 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 upon one, तो मतलब सर ये बन गया पॉइंट नाइन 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 की पावर वन अपॉन जीरो होता है इन्फिनिटी। अब सर ये नंबर जो है ये वन की तरफ नहीं जा रहा है, <laughs> ये वन से पहले ही रुक गया है। आपको अब ये लगेगा कि ये वन की तरफ जा रहा है, नहीं जी, ये वन की तरफ नहीं जा रहा है, ये तो एक फिक्स नंबर है वन से छोटा, वन की तरफ जाने वाला नंबर आप लिख नहीं सकते हैं। तो ये फिक्स नंबर है वन से छोटा, इसकी पावर जा रही है इन्फिनिटी, दैट इज जीरो। समझेगी नहीं समझे? इसका डायरेक्ट आंसर क्या आएगा, जीरो। ठीक है, है ना। बस बेसिकली मतलब ज्यादा कंफ्यूज मत होना यार। वन की पावर इन्फिनिटी वाली जो फॉर्म होती है उसमें हम ये नहीं देखते कि ये वन से बड़ा है कि वन से छोटा है, सीधा हम उस पर फॉर्मूला लगाते हैं। यहाँ पर हम ये करते हैं, ठीक है। अब आ जाओ बिल्ट इन लिमिट के एक सवाल पे, बहुत बढ़िया सवाल है। जैसे आपको देखते ही ये पता चलना चाहिए कि बिल्ट इन लिमिट का क्वेश्चन है। कैसे? जो उसने फंक्शन डिफाइन किया है, जो उसने फंक्शन डिफाइन किया है उसी में ही लिमिट लगी हुई है। ये तो एफ एक्स बता रहा है अभी, इस फंक्शन में ही लिमिट लगी हुई है, और उसके बाद में उसने जीरो पर वैल्यू पूछी है कि फंक्शन की लिमिट जीरो पर क्या होगी। तो पहले हमें इसको डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। ध्यान सुनना क्या है, limit n approaches to infinity, यहां पे लिखा हुआ है tan of pi x square. अच्छा एक और मजे की बात, आपको बाकी सब टर्म्स की टेंशन नहीं लेनी है, आपको सिर्फ ऐसे फॉर्मेट्स में बिल्ट इन लिमिट वाले सवालों में जिसमें फंक्शन की डेफिनेशन में ही लिमिट लगी हो, सिर्फ ये देखना है कि एन किस किस पे टंगा हुआ है। सर ये रहा, और सर एक ये रहा, सिर्फ पावर एन को देखो, ठीक है, हाँ है ना। और जिस जिस पे एन लगा हुआ है ना उसके रिस्पेक्ट में आप ये सोचो, अच्छा अब की बार एन जो है वो रियल नंबर है, मतलब पावर जो है वो रियल नंबर है, कोई सी भी हो सकती है, रैशनल इरेशनल। तो भाई साहब ये जो नंबर है ना, पहली चीज ये पॉजिटिव होना चाहिए, पहली चीज जो है ये क्या होना चाहिए, पॉजिटिव, आप और कोई तो रख ही नहीं पाओगे। अच्छा अब जिसकी पावर में ये बैठा है एन, जिसकी पावर बदल रही है, इसके आप केस बनाओ अलग अलग। आप वो वाला केस जब x प्लस वन वन से बड़ा होगा, मतलब कि सर जब x जो है वो जीरो से बड़ा हो गया, अगर x जीरो से बड़ा हुआ तो x प्लस वन वन से बड़ा होगा, जब x प्लस वन वन से बड़ा होगा तो ये वाला पार्ट जाएगा इन्फिनिटी, ध्यान सुनना, और ये वाला पार्ट भी जाएगा इन्फिनिटी। क्या मेरी बात समझ में आती है? क्योंकि जिस नंबर की पावर में आपने n बिठा रखा है और n जा रहा है इन्फिनिटी, तो वो इंसान वो तो ये चेक करेगा कि भैया ये कैसा है, वन से बड़ा है कि वन से छोटा। तो जब जब ये वन से बड़ा है, मैंने केस बनाया कि x प्लस वन वन से बड़ा मतलब x जीरो से बड़ा, तो जब x जीरो से बड़ा मतलब ये पूरा वन से बड़ा, ये इन्फिनिटी इन्फिनिटी जाएगा, इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की फॉर्म बन रही है। कैसे सॉल्व करते हैं सर? ऊपर से x प्लस वन की पावर n कॉमन लो और नीचे से भी x प्लस वन की पावर n कॉमन लो, यहां बचेगा tan of pi x square upon x plus one की पावर एन, और जब यहाँ से कॉमन ले लोगे तो यहाँ बचेगा साइन एक्स, और सिमिलरली सर यहाँ बचेगा x square upon x plus one की पावर एन, और यहाँ बचेगा वन। ये और ये उड़ा दो, वापस इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी सॉल्व करने का तरीका। अब ये इंफिनिटी जा रहा है upon some finite number zero, sir ये इंफिनिटी जा रहा है अपॉन सम फाइनाइट नंबर जीरो, यहाँ बचा साइन एक्स, यहाँ बचा वन। तो मेरी बात आपको सुनकर बिल्कुल हैरानी नहीं होनी चाहिए कि, कि ये पूरा बचेगा साइन एक्स के बराबर अगर x प्लस वन वन से बड़ा हुआ, या फिर आप बोल सकते हो इसी में ही x जब जीरो से बड़ा होगा, समझे? और क्यों ऐसा? क्योंकि वो इंफिनिटी की तरफ जा रहा है, ठीक है। हम्म। अब आ जाओ सर दूसरी बात पे, अगर x प्लस वन एग्जैक्ट वन के बराबर हो जाए, मतलब x एग्जैक्ट जीरो हो जाए, x जो है वो एग्जैक्ट जीरो हो जाए, तो एग्जैक्ट वन की पावर इंफिनिटी मैंने आपको बताया था वो वन ही होता है, ठीक है। तो ये पूरा क्या दिखाई देगा आपको, मतलब इन दोनों की जगह वन वन आ जाएगा, तो ये अपने को फंक्शन दिखाई देगा tan of pi x square plus यहां पे आ जाएगा साइन एक्स अपॉन यहां आ जाएगा एक्स स्क्वायर, यहां आ जाएगा वन। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? हाँ है ना? तो एग्जैक्ट जीरो पर ये बनेगा एग्जैक्ट वन, उसकी पावर इंफिनिटी काम नहीं करेगी। अब आ जाइए आप अगली कहानी पर। अगली कहानी क्या है सर? एक ये भी तो होगा ना कि x प्लस वन जो है वो वन से छोटा हो परंतु पॉजिटिव होना चाहिए। पॉजिटिव क्यों? क्योंकि इसकी जो पावर है वो रियल नंबर है। तो जो x की वैल्यू है वो माइनस वन और जीरो के बीच में, तो जब x की वैल्यू जीरो और माइनस वन के बीच में होगी, अब की बार इसकी क्या कहानी बनेगी वो बताओ। तो सर जब आपने x की वैल्यू माइनस वन और जीरो के बीच में ली तो वन प्लस एक्स जो है वो वन से छोटा है। अगर ये वन से छोटा है, इसकी पावर इंफिनिटी जीरो, मतलब सर ये वाली टर्म जीरो, ये वाली टर्म जीरो, ये गायब हो गया, तो ये क्या बचेगा? ये बचेगा tan of pi upon x square upon x square, ठीक है। ये हमारे पास आया है f x, built in limit, जो पहले से लिमिट लगी हुई थी उसको हटाकर अब हमारे पास फंक्शन दिखाई दिया है। और एक ही लॉजिक है, वन से बड़े पर, वन से छोटे पर और वन पर क्या वैल्यू होगी उस हिसाब से, ठीक है। अब वो पूछ रहे हैं जीरो पर लिमिट बताओ, तो एक बात बताओ, limit x approaches to zero plus कहां से निकालूंगा? फंक्शन की अलग अलग डेफिनेशन है, समझ पा रहे हो? हाँ, एक लिमिट आपको राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट और कहां कहां पे अलग अलग कैलकुलेट करनी चाहिए। एक तो आपने सर वो पॉइंट में बताया था, यहां पर लिख भी देता हूं, घबराए नहीं। हम्म। एक तो सर आपने बताया था यहां पर, कौन सा, रुकना, कि जहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर, फ्रैक्शनल पार्ट और ये सब लोग आ जाएं। इसके साथ साथ मैं एक चीज और लिख देता हूं, घबराए नहीं। हम्म।
ठीक है, अलग अलग कैलकुलेट करनी चाहिए। एंड एंड एक और इसके साथ साथ and when fx has different definitions, when fx has different definitions या different expressions, different definition बोल दो सही रहेगा ज्यादा, definitions for different values of x। जब fx की अलग अलग कहानी चले, जैसा कि एक स्ट्रक्चर सबको पता होगा कि भैया fx इसके बराबर है जब x 1 या 1 से बड़ा है, fx इसके बराबर है जब x 1 से छोटा है, इसको बोलते हैं डिफरेंट डेफिनेशन। ऐसे में x बराबर 1 पे अगर मैं Limit पूछूँ तो 1 प्लस यहां से आएगा, 1 माइनस यहां से आएगा, तो आपको LHL और RHL अलग अलग कैलकुलेट करनी चाहिए। ठीक है, तो ये बात यहां पर लिखवा दी गई है और यही बात यहां बन रही है, समझ गए? तो मैंने पूछा कि जीरो प्लस पे कहां से निकालूं? सर जीरो प्लस पे यहां से आएगा डेफिनेशन, बिल्कुल सही, तो जीरो प्लस पे यहां से आएगी। तो एक बार बताओ जीरो प्लस पे फंक्शन कौन सा चल रहा है? साइन एक्स, और साइन में जीरो प्लस रखोगे तो सर ये पूरा जीरो की तरफ जाएगा। फिर मैंने पूछा limit x approaches to zero minus कहां से आएगी? तो देख लो सर जीरो माइनस जीरो से छोटे के लिए कहां से है, ये रहा tan of pi x square upon x square है, तो इससे पाई से डिवाइड और पाई से मल्टीप्लाई। सर ये Standard Limit टेन के अंदर जो है वही डिनोमिनेटर में है, तो ये वाले की पूरी वैल्यू होगी वन, और दोनों जीरो जीरो की तरफ जा रहे हैं तो वन वन इंटू पाई, ये हो गया पाई। ठीक है, तो limit x approaches to zero आप क्या बोलोगे इस केस में, that is left hand limit हमारे पास जीरो आ रही है, sorry right hand limit zero आ रही है और लेफ्ट हैंड Limit पाई आ रही है। दोनों फाइनाइट है बट बराबर नहीं है, इस वजह से Limit डज नॉट एग्जिस्ट। समझ गए? तो ये बिल्ट इन Limit का सवाल है, समझ में आया होगा। जिस पर एन टंगा हुआ हो उसी को पकड़ो और उसी के बेसिस पर एनालिसिस कर दो। Now last and the final rule that is Leibniz rule. Although ये भी डेफिनेट इंटीग्रल का पार्ट है, वहां पर भी हम इसको पढ़ाते हैं बताते हैं, बट Leibniz Rule में क्या होता है फटाफट देखना जरा, ठीक है। हाँ, एक आपको यहां पर दिया जाएगा f of t d t। जब आपको इंटीग्रल साइन के अंदर डिफरेंशिएशन की जरूरत पड़े, इंटीग्रल साइन के अंदर डिफरेंशिएशन की जरूरत पड़े तब। अब सर ये डिफरेंशिएशन की जरूरत कैसे पड़ेगी वो बताऊंगा, मत घबराओ। मैं अगर आपको बोलूं कि भैया इसको डिफरेंशिएट करना है, इसको आपको क्या करना है, डिफरेंशिएट करो फटाफट।
Differentiate with respect to x. तो आपको क्या करना होता है, ये जो अपर Limit है ये एक बार टी की जगह रख दो। तो मैंने क्या किया, फंक्शन के अंदर अपर Limit रख दी एक्स वाली। फंक्शन की जो ये अपर Limit थी इंटीग्रल की वो टी की जगह रखी, multiplied by derivative of upper limit, upper limit का derivative h dash x minus, अब ये लोअर Limit जो है ये आप टी की जगह रख दो फंक्शन के अंदर, तो ये बन जाएगा f of g x multiplied by differentiation of lower limit, और डिफरेंशिएशन ऑफ लोअर Limit हो जाएगा जी डैश एक्स। तो ये इसका डेरिवेटिव कहलाता है, ये इसका जो है ये क्या कहलाता है, डेरिवेटिव। समझ गए? आया ना? ये कहां पे जरूरत पड़ती है सर हमें? कुछ, अ, मतलब जो हमारे पास limits के क्वेश्चन है उसमें इंटीग्रल साइन भी दिखाई देता है, तो उसमें जहां पर भी इंटीग्रल साइन आ जाए आपको डिफरेंशिएशन करना पड़े, ये वाला रूल लगाएंगे। अभी मैं आपको लगा के भी दिखाता हूं। जैसे ये वाला सवाल है, limit x approaches to zero, x और नीचे लिखा हुआ है साइन एक्स, ये एक्स साइन एक्स है बेटा, ठीक है। आप इसको सॉल्व करें फटाफट। सॉल्व करें मतलब सर हमें तो ये सिखाया गया है, हमें तो ये सिखाया गया है कि सबसे पहले फॉर्म चेक करते हैं। मैंने कहा बहुत बढ़िया। अगर आप x को जीरो की तरफ लेके जाओगे, इसकी लोअर Limit जीरो है, ध्यान सुनना, और इसकी अपर Limit भी जीरो हो जाएगी। मेरे ख्याल से आपने इंटीग्रेशन इतना जान लिया है कि लोअर Limit और अपर Limit सेम हो जाए, टू टू थ्री थ्री, तो ये एरिया को रिप्रेजेंट करता है। टू से लेके टू तक एरिया क्या होगा सर, जीरो ऑब्वियसली। तो जब आप अपर Limit को भी जीरो कर दोगे तो ये वाला जो पूरा पार्ट है ये जा रहा है जीरो की तरफ, और लोअर Limit में जीरो रखो सर ये तो जीरो है ही, आया ना। इस सवाल में डिफरेंशिएशन लगाने से पहले, अब सर यहां पे आपको कैसे पता चला कि डिफरेंशिएशन लगेगा? Zero by zero form solve करने का कौन सा तरीका होता है? L-Hospital Rule. L-Hospital Rule में हम क्या करते हैं, न्यूमरेटर को अलग से डिफरेंशिएशन, डिनोमिनेटर को अलग से डिफरेंशिएट, हाँ है ना। तो न्यूमरेटर में जब डिफरेंशिएट करने जाओगे तो इंटीग्रल साइन बैठा है, Leibniz Rule लगेगा, ध्यान रखना। अब मैंने क्या किया, हाँ ये दिमाग आपका चलता रहना चाहिए। सर यहां पर x से मल्टी डिवाइड और यहां पर x से मल्टीप्लाई, क्या ऐसा कर सकते हैं? तो आंसर इज यस, ताकि ये साइन एक्स का तो हमें पचड़ा नहीं लेना पड़े ना। तो साइन एक्स अपॉन एक्स की जगह हमने वन रख दिया, रख सकते हैं? हाँ सर, क्योंकि इसकी वैल्यू नॉन जीरो फाइनाइट है, पूरे एक्सप्रेशन के साथ मल्टीप्लीकेशन में है, और डिनोमिनेटर में यहां लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर, और यहां बोला जा रहा है कि limit x approaches to zero, ठीक है। अब मैं यहां से यहां जाते वक्त, यहां से यहां जाते वक्त मैं लगा रहा हूं एल एच रूल, और एल एच रूल सर बहुत ही मस्त है। एल एच रूल बोलता है न्यूमरेटर का अलग से डिफरेंशिएशन और डिनोमिनेटर का अलग से डिफरेंशिएशन। लगाने से पहले हमने वेरीफाई कर लिया, फॉर्म है जीरो बाय जीरो वाली, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव सभी लोग जानते हैं टू एक्स। अब आते हैं इस पर, ये लोअर Limit, ये अपर Limit और ये रहा। आपने बोला था अपर Limit को टी की जगह रखो, तो कॉस टी स्क्वायर है तो टी की जगह एक्स स्क्वायर रखूँगा तो उसका स्क्वायर ये हो जाएगा एक्स की पावर फोर। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? तो कॉस के अंदर एक्स की power four multiplied by differentiation of upper limit. आप अगर रूल ध्यान से देखोगे तो इसमें कहीं पर भी एफ डैश मतलब एफ के ऊपर डैश नहीं आ रहा, अपर लिमिट और लोअर लिमिट डिफरेंशिएट हो रही है सिर्फ। एफ के अंदर जी और एच सिर्फ रखे जाते हैं, समझ गए? एफ का कहीं डेरिवेटिव नहीं होता, तो इसके अंदर रख दिया। अब ऊपर वाली का derivative that is two x minus lower limit को इसके अंदर रखोगे टी की जगह, that is cos of zero multiplied by derivative. Sir ये कांस्टेंट है, जीरो का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में जीरो होता है, तो ये वाली पूरी टर्म ही गायब हो गई। This upon this two x two x cancel, x जा रहा है जीरो की तरफ, कॉस जीरो होता है बेटा जी वन। इस पूरी लिमिट का सवाल आ गया, जवाब आ गया वन। समझ में आया कि आपको Leibniz Rule क्यों बताया गया है? समझ गए? एक और करोगे क्या? अरे सर आग लगा देंगे, करिए फटाफट। सेम अब की बार ऊपर नीचे दोनों जगह है, हाँ ठीक है। अगर x को जीरो लेके जाओगे sir, lower limit upper limit same, ये जीरो और ये भी जीरो, तो मेरे ख्याल से ये जीरो बाय जीरो की फॉर्म बन गई। नाउ ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन तो आप डायरेक्टली कर दोगे चलो, बट नीचे वाले के डेरिवेटिव में गड़बड़ है, क्योंकि ये एक x का अलग फंक्शन है और ये एक x का अलग फंक्शन है। तो अगर आप इसको डिफरेंशिएट करोगे तो u into we rule लगेगा, ठीक है, u into we rule लगेगा, या फिर आप ऐसे समझो कि एक बार डिफरेंशिएशन में बात बनेगी नहीं, ठीक है, हाँ है ना, एक बार डिफरेंशिएशन में बात बनेगी नहीं, दो बार करना पड़ेगा। तो या तो आप दो बार डिफरेंशिएट करो, या फिर सर कुछ ऐसा तरकीब लगाओ ना, चलो दो बार कर देंगे डिफरेंशिएट, ठीक है, हाँ जल्दी से आ जाओ। हाँ मैं कौन सा रूल लगा रहा हूँ? L H rule, because zero by zero form बन रहा है। एल एच रूल लगाने गए तो न्यूमरेटर का डेरिवेटिव इंटीग्रल साइन आ रहा है, अपर लिमिट रख दो एक्स की जगह। अच्छा यहां पर ये एक्स दे रखा है तो भी घबराने की जरूरत नहीं है, इस एक्स को आप टी ही मान के चलें, समझ में आया? यहां पे अगर टी भी होता तो क्या फर्क पड़ता, समझ गए? तो यहां पे टी ही मान के चलें, ये टी ही है, ठीक है, हाँ घबराइएगा मत प्लीज। तो टी कर लेना, मिसप्रिंट समझ के इसको, वरना यहाँ पे एक्स हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपको तो अपर लिमिट यहाँ पर इंटीग्रेटिंग वेरिएबल की जगह रखना होता है, जहां जहां पे अंदर वेरिएबल दिख रहा है वहां पे पटक दो, तो लियो सर, ठीक है। तो one minus multiplied by differentiation of upper limit that is one minus lower limit रखोगे जीरो तो ये पूरा जीरो ही आ जाएगा। कैसे? Zero cos zero one, one minus one zero और जीरो का डिफरेंशिएशन भी जीरो, ये तो न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन हुआ। एक्स का डेरिवेटिव वन और ये वाला पूरा expression as it is plus x as it is. अब इसका डिफरेंशिएशन, तो एक्स को रखा एक्स के अंदर यहां पर इसकी जगह, multiplied by derivative of upper limit that is x का डेरिवेटिव वन, लोअर लिमिट जीरो तो वो जीरो, समझ गए होंगे मेरी बात। तो ये पूरा टेन एक्स ही आ रहा है डिफरेंशिएट करने के बाद में।
ठीक है, और Limit कहाँ जा रही है जी, x अप्रोचेस टू जीरो। इसीलिए मैं बोल रहा था कि चलो कुछ नहीं, अभी भी क्या जीरो बाई जीरो फॉर्म है, तो answer is sir yes. X को जीरो की तरफ लेके जाओगे, कॉस जीरो होता है one, one minus one zero, और यहां पर भी सर ये जीरो और ये भी जीरो। तो एक बार और हम एल एच रूल लगाएंगे, ध्यान सुनना, एक बार और L H rule. One minus cos two x का डेरिवेटिव सर माइनस की जगह प्लस साइन टू एक्स आ जाएगा और टू एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा टू, होल डिवाइडेड बाय इसका डेरिवेटिव लिखते हैं हम सर, वो आ रहा है टेन एक्स, हम ऑलरेडी बता चुके हैं, प्लस एक्स टेन एक्स का डेरिवेटिव सर ये टेन एक्स है ना, एक्स का डेरिवेटिव, तो एक्स इंटू और यहां कितना हो जाएगा भाई, टेन एक्स का डेरिवेटिव होता है sec square x, tan x का डेरिवेटिव कितना हो जाएगा sec square of x. Now अब अगर ध्यान से देखोगे तो अभी भी ये जीरो बाई जीरो वाली फॉर्म खत्म नहीं हुई है, जीरो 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 जीरो, बहुत बढ़िया। अब क्या करें सर, एक बार और करो फिर एल एच रूल, और क्या है, तो ये कितना हो जाएगा, ये टू यहां पर भी आ जाएगा कॉस टू एक्स, ठीक है, क्योंकि इसका डेरिवेटिव होगा cos two x into two, तो टू बाहर। और सर ये लिखा हुआ है टू टेन एक्स, तो टू टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है बेटा, टू टेन एक्स का डेरिवेटिव होता है टू सेक्स स्क्वायर एक्स। इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव आएगा सेक्स स्क्वायर एक्स, एक्स का, और x as it is sec square x का derivative two sec x into sec x tan x. ओ भाई, अब यहां से सीधी सीधी वैल्यू आएगी। जब आप x को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो तो कॉस जीरो होता है वन, ऊपर आएगा फोर। सर ये वन ये वन, तो ये नीचे लिखा हुआ है टू प्लस वन थ्री, है ना, ये जीरो ये भी जीरो, तो ये पूरा जीरो, तो फोर बाई थ्री हमारा आंसर आ गया, ठीक है। फोर बाई थ्री जो है वो क्या आ गया, हमारा आंसर आ गया। कोई परेशानी है? आया ना, मेरे ख्याल से बात समझ में आती है, ठीक है। इसको एक तरीके से और भी कर सकते हो, चलो वो भी बता देता हूँ, ठीक है। हाँ बस लास्ट है, घबराइएगा नहीं। हमने क्या किया, पहले ही जब मुझे दिख रहा था कि डिफरेंशिएशन बहुत बड़ा बनेगा, सर आपको कैसे दिखाई दिया हमें भी आप बता दो ताकि हम भी ध्यान रखें। तो यहां पे देख नीचे एक तो इंटीग्रल साइन है, साथ में एक एक्स का फंक्शन भी आ रहा है मल्टीप्लीकेशन में, एक तो इंटीग्रल साइन है साथ में एक एक्स का फंक्शन भी आ रहा है मल्टीप्लीकेशन में, इस वजह से तो यहीं पर ही इसको थोड़ा सेट करते हैं। पहले ही मैंने इसको ऐसे लिख लिया, जीरो से लेके x one minus cos two x d x, ठीक है, है ना, और यहां पर हो गया एक्स, है ना, और है ना, हम्म, ध्यान सुनना, एक एक्स से ऊपर मल्टीप्लाई किया तो एक मैंने यहाँ पे डिवाइड कर दिया, हाँ है ना। इनफैक्ट एक एक से काम नहीं चलेगा, दो दो से चलेगा। सोचने वाली बात है, सोचने वाली बात क्यों है? मैंने यहाँ पे लिखा एक्स स्क्वायर, यहाँ लिखा एक्स क्यूब, अभी समझ में आएगा। एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब, ये अभी भी सवाल वही है। अब मैं इसको एज ए अलग सवाल सॉल्व कर रहा हूं। जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो ये अपने आप में एक जीरो बाई जीरो फॉर्म बनाए बैठा है। ऊपर वाले का derivative sir one minus cos two x और नीचे वाले का डेरिवेटिव थ्री एक्स स्क्वायर। ठीक है, सुनता जाना। सर जब आप इसको अलग सवाल की तरह सॉल्व करोगे, ये भी अपने आप में एक जीरो बाई जीरो फॉर्म है और इसमें ऊपर वाले का डेरिवेटिव टू एक्स, नीचे वाले का डेरिवेटिव टेन एक्स। ठीक है, एक्स अभी भी जीरो की तरफ जा रहा है तो कितने लोगों को एक्स अपॉन टेन एक्स की वैल्यू दिखाई दी? सर या टेन एक्स अपॉन एक्स की वैल्यू वन रखोगे तो एक्स अपॉन टेन एक्स की भी वैल्यू वन, तो ये आ गया टू। सर इसमें क्या होता है, इसमें आप एक काम करो, one minus cos two x और टू एक्स का होल स्क्वायर होना चाहिए, है ना, टू एक्स का क्या होना चाहिए, होल स्क्वायर। ठीक है, और यहां पर था थ्री और ये टू एक्स के होल स्क्वायर से आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो यहां पे आप ले आओ फोर, क्योंकि Standard Limit में क्या होता है भाई, one minus cos two x के नीचे उसी का ही स्क्वायर, तो यहाँ पे फोर एक्स्ट्रा आ रहा है, एक्स स्क्वायर तो था, तो फोर से मल्टीप्लाई फोर से डिवाइड, इस पूरे की वैल्यू जो है ये आती है हाफ, तो ये आ गया फोर अपॉन सिक्स, जिसको आप टू अपॉन थ्री बोल सकते हो, और ये आ रहा है टू, तो मतलब उसकी वैल्यू आई sir finally two upon three और इसकी value I two, that is four upon three, और यही जवाब हमने फोर अपॉन थ्री यहां पे निकाला था। अब सर आपको कैसे पता चला कि यहां पर एक्स स्क्वायर और यहां पे एक्स क्यूब की जरूरत पड़ेगी? वो ऐसे मैंने एक स्टेप इमेजिन करके देखा कि डिफरेंशिएशन के बाद में, क्योंकि अगर यहाँ पे एक्स रहता तो डिफरेंशिएशन के बाद में डिनोमिनेटर में तो टेन एक्स बचेगा, और यहाँ पे अगर अकेला एक्स होता तो वहां पे एक्स तो गायब हो जाएगा, इसलिए एक पावर यहाँ पे जरूरत पड़ेगी ज्यादा और यहाँ पर एक पावर यहाँ पे ज्यादा जरूरत पड़ेगी। ठीक है, मतलब यहाँ पे क्यूब और यहाँ पे एक्स स्क्वायर, नेट कैंसिल होने के बाद में एक्स ही चाहिए। यहाँ पे एक्स स्क्वायर क्यों सर, डिफरेंशिएट करोगे तो तब जाके एक्स स्क्वायर बचेगा, और one minus cos two x के नीचे एक्स स्क्वायर होता तब जाके Standard Limit बनती है। तो ऐसे भी कर सकते हो अलग अलग करके, सेम। ठीक है जी, चलिए जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए हैं लिमिट के, वो आसान आसान से क्वेश्चंस हैं और बहुत आसान आसान सा ही चैप्टर है। इसके अलावा इसके बाहर और कुछ नहीं बचा। एक आर बाई एन के क्वेश्चंस बचे हैं, आर बाई एन फॉर्म के, जिसमें हम लिमिट के सवाल को डेफिनेट इंटीग्रल में कन्वर्ट करते हैं, वो क्वेश्चन हम करेंगे डेफिनेट इंटीग्रल वाले में। ठीक है, हाँ, होप अगर वो मैं ही चैप्टर पढ़ाऊंगा तो मैं ही करूंगा, वरना जो भी चैप्टर आपको पढ़ाएंगे, जो भी टीचर पढ़ाएंगे, वैसे मैं ही पढ़ाऊंगा, घबराओ मत। हाँ, डेफिनेट इंटीग्रल मैं ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो आई होप एंड बिलीव आपको limits में मजा आया होगा। हाँ, सारी चीज़ें कवर कर दी है। इसके बाद का जो आपका होमवर्क है वो मैं पहले ही बता देता हूँ। All P Y Qs of all P Y Qs of JEE 2021, 2021 के सारे P Y Q lecture complete होते ही यही आपका काम है, और जो जो होमवर्क करेगा उसी में मजा आएगा, उसको ही मजा आएगा, ध्यान रखना। And special focus on, special focus जहां पर बच्चों से गलती होती है, special focus on the question containing GIF, greatest integer function, mod, signum and FPF, fractional part function. Special focus इन पे दीजिएगा क्योंकि इस पे बच्चों से गलती होती है। और अगर आपको इन पे डाउट आए तो मैंने जहां पर ये चीज पढ़ाई है वहां जाके देखो कि क्या करना सिखाया है, फिर आप आगे बढ़ो, समझ गए? हाँ, ठीक है जी। Thank you so much, love you all, बहुत बहुत शुक्रिया। मेहनत जारी रख, जरूर सफल तेरा काम होगा, कदमों में तेरे जहां और सबसे ऊपर तेरा नाम होगा, ठीक है। Bye bye, love you all, बहुत जल्द मुलाकात होगी एक और अमेजिंग सेशन के साथ। Thank you.